आज से हजारू सालों पहले, जब ना तो पृत्वी बनी थी और ना ही कोई जीवन था, तब प्रकृती एक चमतकार करती है और ब्रह्मांड का निर्मान होता है। इस ब्रह्मांड के निर्मान के समय एक बहुत ही तेज उर्जा निकलती थी, जिसमें सब कुछ नश्ट करने की शक्ती थी। उस असीम उर्जा ने समय के साथ एक पूरुष के आकरती को धारन कर लिया था, और वो उस समय के दैत्तियों से भी ज्यादा ताकतवर हो चला था, उस आकरती के भीतर इतनी ताकत थी, जो ब्रह्मांड को भी खाक कर सकती थी। इस आसमित उर्जा को अन्यंत्रित होते देख, ब्रह्मांड के निर्मांड करताओं ने उस पुरुष उर्जा श्टोत को कैद करके एक खास यंत्र में बदल दिया, और उस यंत्र को नाम दिया, ब्रह्मयंत्र। उस ब्रह्मयंत्र में कत्रित वहूर्जा ब्रह्मांड की गहराईयों में गूमते हुए हजारों, लाखों ग्रहों की यात्रा करके, आखिरकार प्रकेटी की सबसे अनमोल रचना, यानी पृत्वी पर चलाता है। प्रित्वी पर अपने हजारों सालों की यात्रा में, उस ब्रह्मयंत्र ने मिस्र से लेकर युनान तक कई सब्वेताओं को बनते बिगड़ते देखा था। वो ब्रह्मयंत्र जिसके पास जाता था, उसे असीम ताकत मिलती थी, और उसे हरापाना मुश्किल था। प्रित्वी के आम लोग उस ब्रह्मयंत्र के मिलने के बाद प्राप्त होने वाली ताकत से परिचित्तो थे। लेकिन प्रित्वी वासियों को उस ब्रह्मयंत्र के भीतर पैड़ उस पुरुश औरजा श्रोत के बारे में नहीं पता था। कुछ ग्यानी लोग कहते जरूर थे कि इसके भीतर कुछ तो बेहत शक्तिशाली जरूर है। लेकिन इसके बारे में किसी के पास भी पूरी जानकारी नहीं थी। और ये बस कहानियों का हिस्सा बनकरी रह जाता है। उधर ब्रह्म्यंत्र की भीतर कैद हो जा तथा उससे बनी आकरती को भी ब्रह्म्यंत्र से निकलने का इंतजार था। आज से तक्रीबन हजार साल पहले ये ब्रम्यंत्र शुंग राजघराने के राजाओं के मिलता है पीड़ी दरपीड़ी ये ब्रम्यंत्र उनके परिवार के उत्तराधकारियों को मिलता गया और या आखिर कार शुंग राजगराने के उत्तरादिकारी और कोशल देश के महराज उगरिसेंच के पास आता है महराज उगरिसेंच से उनके पूरवज़ो द्वारा इस ब्रह्म्यंत्र की किसी भी हाल में रक्षा करने की बात कही गई थी लेकिन वो कहते हैं ना किसा कारात्मक शक्तियों के साथ नकारात्मक शक्तियां भी मुफ्त में मिलती है उस ब्रह्म्यंत्र के आने के साथ महराज उग्रसेन को कई शक्तियां तो मिली और उन्होंने कई युद्धे भी जीते लेकिन इसके साथ ही उनका बुड़ा वक्त दे शुरू हो जाता है उस दोरान कौशल राज जी के लोगों को एक ऐसा तारा दिखाई देता है जो दो साल तक अस्थी नहीं होता शुंग राज घराने के जोतिश्यों के मताबिक इस तारे के दिखाई देने का मतलब था कि आगे कुछ बहुत बड़ा अपशकुन होने वाला है सेनापती, सेनापती, राजपरोज जी कहा है वो आज सुबह ही मुझसे मिलने वाले थे वो अभी तक राजदरवार में क्यों नहीं आए अपने सिंगहासन के पास खड़ा महराज उग्रिसेन अपने सेनापती बिम्बिसार से ये सवाल करता है महराज उग्रिसेन को इस तरह वेचेन होता देख उसके राजजे का सेनापती और महराज का पुराना दोस्त बिम्बिसार उनसे कहता है महराज राजप्रोहित को आपके आने के सूचना दे दी गई थी सैनिकों के मुताबिक वो कुछ जोतिशिये गणनाओं को सही कर रहे थे अपनी गणनाओं को पूरा होते ही वो यहाँ चले आएंगे बिम्बिसार की बात पूरी होती है उससे पहले ही दरवार में आरी खड़ाओं की आवास को सुन उग्रिसेन समझ जाता है कि राजप्रोहित आ चुके है प्रणाम गुरुवर गुरुवर मैं जो जानना चाहता हूँ उसे आपने ही मुझे सिखाया है अब मेरी इस समस्या का समाधान भी आप ही कर सकते है इतना क्या है उग्रिसेन अपने दोनों हाथ राजप्रोहित के सामने जोड़ देता है उग्रिसेन को इस तरह हताश देख राजप्रोहित उसे शांत रहने के लिए कहते है आयश्मान भवा उग्रिसेन उग्रिसेन वीर इस तरह धेरज नहीं खोते है हर विकट परिस्थिती का कुछ न कुछ समाधान जरूर होता है राजपरोहित की इन बातों को सुन उग्रिसेन खुद को थोड़ा शांत करता है और तुरंथ ही राजपरोहित से कहता है गुरुवर मैं खुद को कैसे शांत करनू अब मुसीबत मेरे घर तक आन पड़ी है उस दिन राजपरोहित में आए एक जोतिशी ने उस तारे को देखकर ये भवशवानी किये कुछ न कुछ अनर्थ जरूर होगा गुरुवर आप तो जानते हैं कि मुझे अपने जान का भै नहीं है मुझे तो बस इस ब्रह्म्यंत्र की चिंता है मेरे पूरवज पिछले कई पीडियों से इसकी रक्षा करते चले आ रहे है अब इसकी रक्षा करने की जिम्मेदारी मेरी है क्या मैं इसकी रक्षा नहीं कर पाऊंगा गुरुदेव इतना कह है उग्रसेन एक छोटे बच्चे की तरह राजपुरोहित का चेहरा देखने लगता है उग्रसेन की इस मनोस्थिती को राजपुरोहित अच्छे तरीके से समझ रहे थे वो उग्रसेन को समझाते हुए कहते है उग्रसेन इसके रक्षा की जिम्मेदारी तुमारी है और तुम्हें इसके लिए पूरी मेहनत करनी होगी उसके आगे क्या होता है ये तुमारी जिम्मेदारी नहीं है इसलिए बेटा उग्रसेन तुम चिंता न करो मैंने तुम्हारे लिए एक उपाई सोच रखा है तुम इस ब्रह्म्यंत्र को अपनी बेटी की पहली संतान को बेट कर दो अब इसके रक्षा के जिम्मेदारी उसकी होगी ब्रह्म्यंत्र की शक्तियों से राजपुरोहित कुछ हद तक परीजित थे उन्हें इस बात का आभास हो गया था कि ब्रह्म्यंत्र के अंदर कोई बेहद ही शक्तिशाली उर्जा कह दे राजपुरोहित की इस बात को सुनते ही उग्रिसेन ने उसकी तरफ देखते हुए का गुरुदेव इस राजपुरोहित मुस्कुराते हुए कहते हैं तुम बस कर्म करो उग्रिसेन उससे जो भी फल निकले उसे स्विकार करना इतना क्या राजपुरोहित दरवार से चले जाते हैं राजपुरोहित की बातों को सुनने के बाद उग्रिसेन की चिंता और भी बढ़ गई थी थोड़े दिन तक विचार करने के बाद वो एक दिन अपने सेनापती बिम्बिसार से कहता है बिम्बिसार तुम इस राज्य के सेनापती होने के साथ मेरे पुराने मित्र भी हो तुम्हारा बेटा भानू भी तो शादी योग्य है वो काफी बहादूर भी है और उसने कई युद्धों में भी बढ़ चड़ कर हिस्सा किया है क्या तुम अपनी बेटी की शादी मेरी बेटी से कर सकते है बिम्विसार मुझे नहीं लगता कि इसे राजजी को कभी भानू से अच्छा कोई रक्षक मिलेगा उग्रिसेन की इस बात को सुनने के साथ ही बिम्विसार उसके आगे हाँच चोड़ लेता है माहराज मैं आपका सेवक हूँ इसनाते आपकी ये च्छा मेरे लिए आग्या बन गई है मैं इस प्रस्ताव पर आज ही अपने बेटे से चर्चा करूँगा इतना कै बिम्विसार राजित दर्बार से निकल जाता है वो जल्दी ही अपने बेटे को बुलाता है बेटा भानू क्या तुम महराज की बेटी से शादी करोगे अपने पिता के इस प्रस्ताव पर भानू तुरंथ ही मुश्कुरा कर सहमती दे देता है भानू की सहमती मिलते ही बिम्विसार रिष्टा पक्का होने की बात महराज को बताता है और फिर पूरे राज्जे में शादी की तैयारियां शुरू हो जाती है। उधर शादी के दिन ही भानू किसी के पीछे-पीछे काफी घनी जंगल में चला जा रहा था। सुनो तु मेरी बात तो सुनो तुम रूपपती। तुम्हे हुआ क्या है। एक बेहदी सुन्दर कन्या के पीछे चला जा रहा भानू उससे बार-बार रुकने की विनिती कर रहा था। उस लड़की को रुकता ना देख भानू उसका हाथ पकड़ लेता है। अरे क्या हुआ तुम्हें तुम इस तरह घुसा क्यों हो गई। भानू की इस बात को सुनते हि रूपवती विफर पढ़ती है और रोते हुए कहती है। अपनी प्रेमी का रूपवती को इस तरह रोता देख भानू उससे गले से लगा लेता है। रूपवती रूपवती इस धरती पर मैंने सिर्फ तुम से ही सच्छा प्रेम किया है तुम चिनता ना करो यह समय हम दोनों के भविश्य के लिए कर रहा हूं भानु की बातों को सुन उसके प्रेमिका का रोना कम नहीं होता है वो घुसे में कहती है इसमें मेरा क्या फ्रादा होगा भानू और तुम मुझे छोड़कर जाओ के तो मेरा भाविशे कहां बचेगा रूपवती को भानू चुप कराते वे कहता है रूपवती एक बार उस उग्रिसेन की बेटी से मेरी शादी हो गई न तो मैं तुरंत ही राजा बन जाओगा राजा बनने के बाद सारे अधिकार मुझे मिल जाएंगे और फिर एक राजा तो कई शादिया भी कर सकता है न बाज करेगी भानू की बातों को सुन रूपवती को रोना थोड़ा कम होता है भानू तुम तुम कहीं बदल तो नहीं जाओगे न रूपवती का ये सवाल सुनने के बाद भानू उसके दोनू हाथों को पकड़ लेता है मेरे प्यार की सौगंध रूपवती अपने किये वादे को मैं जरूर पूरा करूँगा इतना कह भानू शादी के मंड़क की तरफ चल देता है रूपवती से किये गए अपने इस वादे को भानू अपनी शादी के अगले महिने ही पूरा कर देता है उग्रिसेन से सत्ता मिलने के बाद भानू सबसे पहले अपनी फ्रेमी का रूपवती से दूसरी शादी करता है उग्रिसेन और उसकी बेटी के लिए घटना काफी बड़ा सदमा थी अपने कमरे में बिम्बिसार के साथ पैठा उग्रिसेन काफी चिंतित था दिम्बिसार तुम सेनापती होने के साथ मेरे मित्र भी थे तुमने मुझसे ये बात क्यों छुपाई उग्रिसेम की बातों को सुन दिम्बिसार उसके सामने हाथ चोड़ते वे कहता है महराज मुझे इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था मैं अपने बेटे की सौगन दिखाकर ये बात कहता हूँ महराज आप कहेंगे तो मैं अपने बेटे को उसकी इस उदंड़ता का दंड आज ही दे दूँगा ये कहते हुए बिम्बिसार भी गुर्से से बार चुका था बिम्बिसार की बातों को सुन उग्रिसेन उससे कहता है नहीं बिम्बिसार भानुबी काफी बड़ा युद्धा है और सैनिकों के बीच उसकी काफी चलती है वो तुरंट विद्रो कर देंगे उग्रिसेन की बातों को सुन बिम्बिसार उससे कहता है महराज मेरे लिए तो सदैव आप ही महराज रहेंगे और मैं आपकी सदैव रक्षा करूँगा बिम्बिसार के इस प्राण के बारे में भानु को भी पता चलता है रूप वती के साथ अपने कमरे में बैठा भानु काफी चिंतित था पेता जी भी न लगता है इन्हें मेरा राजा बनना पसंद नहीं आ रहा है इन्होंने उस उग्रिसेन की रक्षा करने का प्रण ले लिया है भानु को इस तरह चिंतित देख रूप वती उससे कहती है आप तो खुद महराज बन गये हैं आप अगर उग्रिसेन और उसकी बेटी के हत्या का आदिश दे देंगे तो भी आपको कौन रोकेगा रूप बती की इन बातों को सुन भानु एक लंबी सांस लेता है मेरे पिता जी इस राज्य के काफी वफादार रहे हैं अगर वो मेरे खिलाफ हो जाते हैं तो सिना के पड़ा हिस्सा भी मेरे खिलाफ हो जाएगा उस वक्त भावनाओं के वेग में बैकर पड़ोसी राज्य के राजा भी उनका साथ दे सकते हैं इसलिए अब हमें पिता जी के मौत का इंतिजार करना होगा भानू अब अपने पिता जी की मौत का इंतिजार कर रहा था पर उधर समय भी अपने वेग से घूमता जा रहा था उस दोरान भानू को महराज की बेटी नीलम से एक पुत्री तथा पुत्र की प्राप्ती हुई भानू और रूपवती को भी एक पुत्री की प्राप्ती हुई लेकिन भानू के लिए सिर्फ रूपवती से हुई संतान ही सब कुछ थी और वो अपने बाकी संतानों को कुछ नहीं समझता था काफी चिन्ता और कला के बीच राज्य में समय तेजी से बीता जा रहा था और अब भानू तथा उसकी पहली पत्नी नीलम की बेटी नलनी 20 साल की हो चुकी थी भानू और रूपवती की बेटी भैरवी भी तकरीमन इसी के उम्र की थी इसे बीच भानों की 20 सालों की इच्छा पूरी होती है और बिम्विसार भगवान को प्यारा हो जाता है बिम्विसार के मिर्ट्यों के साथ ही राज्ये पर आने वाले संकट का अंदाजा उग्रिसेन को हो चुका था वे तुरंत ही अपनी पोती नलिनी को बुलाता है नलिनी बेटा ये ब्रह्मियंतर तुम रख लो और इसकी हर हाल में रक्षा करना अपने छोटे भाई को लेकर तुमा जी इस राज्ये को छोड़ कर चली जा अपनी बेटी के साथ बैठा उग्रिसेन नलिनी से ये बात अपने दिल पर पत्थर रख कर कह रहा था उग्रिसेन की बातों को सुन नलिनी उससे कहती है नाना जीप मैं भी एक युद्धा हूँ मैं किसी को भी नहीं छोड़ूँगी आप मुझे यहीं रहने दीजी नलिनी की मनों स्थिती को उसकी मां समझ रही थी बेटा नलिनी मुझे तुम्हारी बहादुरी के बारे में पता है लेकिन अभी उनकी संख्याँ जादा है बेटा उनके पास पूरी फाज है तुम भी अपनी फाज बनाना और उन्हें दंड जरूर देना नलिनी को बहुत ही मुश्किल से समझाने के बाद उग्रिसेन और उसकी बेटी उसे वहां से भेजते हैं उग्रिसेन का ये निरणे बहुत ही जल्द सही साबित होता है अपने पिता के मिर्तियों के बाद भानू अब पूरी तरह से निरंकुश हो चुका था वो ब्रम्यंत्र कहां है नलिनी कहां है नलिनी को ब्रम्यंत्र मिलने के खबर मिलते ही भानू ने अपने ससुर उग्रिसेन और अपनी पत्नी को बंदी बना लिया था ब्रम्यंत्र के बारे में कोई ख़वर ना मिलता देख भानू का घुस्सा उसके काबू से बाहर हो चुका था और अगले शण वो उग्रिसेंद था उसकी बेटी का सर धड़ से अलग कर देता है बानू के आदेश पर राज महल में खून की नदिया बादी जाती है और उग्रिसेंद के सभी रिष्टेदारों का कटल कर दिया जाता है अपने भाई के साथ दर दर की ठोकरे खारी नलनी को जब इस बात का पता चलता है तो वो तूट जाती है बानू बानू आद से तुम मेरे पिता नहीं हो मैं इसका बदला तुम से जरूर लूँगी परिस्थितियों की गंभेरता को समझती हुई नलनी खुद को समालती है और सबसे पहले अपने भाई को अपने प्रेमी के यहाँ छोड़ दिये अब मेरा भाई सुरक्षित रहेगा अब समय आ गया है अपनी माँ नाना तथा उन सभी निर्दोशों के खुण का बदला लेने का यही सोच नलनी भानू के खिलाफ युद्ध शुरू कर देती है उधर भानू भी जोर शोर से नलनी की खोज में लगा हुआ था साम, दाम, दंड, भेद का प्रियोग करके भानू ने नलनी का पता लगा लिया था कौशल राज्य की सबसे उची चोटी के किनारे पर खड़ी नलनी अब शारूर तरफ से गिर चुकी थी तबी भानू हसते वे कहता है नलनी वो ब्रह्म्यंत्र मुझे दे दो वरना तुम्हारे नाना और मा के साथ जो हुआ न वही तुम्हारे साथ भी होगा भानू की तलवार सामने खड़ी नलनी की तरफ थी एक और हजार फीट गहरी खाई थी तो दूसरी और भानू और उसकी पूरी फौज थी अपने पिता के तलवार के नूप पर खड़ी नलनी अब कैसे बचाएगी अपनी जान क्या इस ब्रह्म्यंत्र को हासिल करने में काम्याब हो जाएगा बानू या ब्रह्म्यंत्र में छिपी उर्जा दिखाएगी कोई और भी खेल ब्रह्म्यंत्र की रक्षा करते करते हैं महराज उग्रिसेन और उनकी बेटी नीलम के साथ उनका पूरा कुन्बा अपनी जान कवा चुका था उधर इतने खून खराबे के बाद भी राजा भानू को अभी तक ब्रह्म्यंत्र नहीं मिला था और वो इसके लिए अभी और खून खराबा करने के लिए भी तैयार था भानू को पता था कि ब्रह्मियंत्र कुस्की और नीलम की बेटी नलिनी के पास है नलिनी का पता लगाने के लिए भानू काफी कोशिश कर रहा था पर आखिरकार उसकी कोशिश सफल होती है काशल देश के सबसे हुची पहाड़ी के आखरी किनारे पर खड़ी नलिनी के सामने उसका पिता अपनी सेना के साथ खड़ा था तो दूसरी और नलिनी के पीछे हजार फीट कैरी खाई थी नलिनी के नाना महराज उगरिसेन और नलेनी की मा नीलम की हत्या की बाते बता कर भानू हस्ते जा रहा था भानू की पिशाची हसी को सुन नलेनी का खुन ज्वाला मुखी के लावा की तरह उबल रहा था है जो थी जो में भानू मैंने अस तक तख तुम में छोड़ा था क्योंकि तुम इरे पिता थे हलाकि मैंने ऐसा कभी नहीं माना था पर महां के बहने तुम्हें जिंदा छोड़़ रख था लेकिन तुमने मेरी माम और नाना का कतल करके अपनी मौत निश्चित कर लिए आज इसी पहाड़ी पर मैं तुम्हारा गला काटूंगी और इस कौशल राज जी को सदा सदा के लिए तुम्हारे आतंक से मुक्त कर दूंगी नलिनी की बातों से अधिक उसकी लाल हो चुकी आँखों से क्रोध जलक राता भानू के साथ खड़े सैनिक नलिनी का ये रूप देखकर थर थर काप रहते तभी भानू थोड़ा आगे बढ़ते हुए कहता है तो अभी ये गरईया चलेगी बाज की चाल तुम मेरा गला काटोगी जरा मुझे भी बताना तो तुम ये कैसे करोगी वैसे तुम्हारे नाना की उस बूरी गर्दन को जब मैं काट रहा था तब मुझे जरा भी अच्छा नहीं लग रहा था वह वेचारा बेजान भूद भी नहीं कर पाया हां तुम्हारी मा की बात अलग थी विचारी खूब छट पटाई ही लेकिन आखिरकार मैंने उसका भी सर उसके धड़ से अलग कर ही दिया ब्रह्म्यंत्र को बचाने में जुटी नलिनी को अपनी मा के मिर्थ शरीर का दर्शन भी नहीं हुआ था पिछले कई दिनों से मा की मिर्थ्यों का बोज अपने सीने पर लेकर घूम ड़ही नलिनी पिता की इन बातों से तूट जाती है उसकी आँखों से आसों की धारा निकल पड़ती है और वो अपनी मा को याद करके चीख उटती है मा, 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 इस पापी ने जो तुमारे साथ जो भी किया मैं उसका बतलब, जरूर लूँगी मा, मुझे तुम्हें छोड़ कर नहीं जाना चाहिए था मा, नहीं जाना चाहिए था मा के साथ हुए इस क्रूरतम वैवार के वारे में सुन, नलिनी घुस्से से काप रही थी उधर उसके सामने खड़ा भानू अभी वी क्रूर अठाहस किये जा रहा था अपने पिता का ये वैवार देख, नलिनी खुद पर काबू नहीं रख पाती है जमीन पर अपने घुटनों के सारे बैठी नलिनी अच्छानक जटके के साथ अपनी तलवार निकालती है और बिजली की टेजी से भानू की और दौर पारती है उस पहाडी पर अगर भानू अकेले होता, तो नलिनी उसकी गर्दन को अभी तक अलग कर चुकी होती लेकिन नलिनी के तलवार भानू के शरीर को छूती उससे पहले ही उसके अंगर अक्षक नलिनी के आगे कूत पड़ते है अचानक हुए इस हमले से भानू भी घबरा गया था लेकिन उसके वफादार सैनिक भानू की ढाल बन कर सामने आ जाते है नलिनी का ये वार व्यर्थ जाता है और सैनिक उसे धक्का देकर जमीन पर गिरा देते है तब ही भानू कहता है वार नलिनी वार मैं सच कह रहा हूँ अगर तुम मेरी और रूपमती की संतान होती न तो तुम इस दुनिया की सबसे महान युद्धा होती लेकिन अब महान कहलाने का हक सिर्फ और सिर्फ मेरी और रूपमती बेटी भैरवी को है इसलिए तुम व्यर्थी या कड़ छोड़ दो और ब्रह्म्यंत्र मुझे दे दो भानू पर उसका वार व्यर्थ जाने से निराश नलिनी जमीन पर गिरी हुई थी भानू की बातों को सुन वो उठती है और भानू की ओर देखते हुए कहती है इस ब्रह्म्यंत्र को तो मैं अपने साथ लेकर जाऊंगी फिर चाहे मुझे तुमारे उपर कितने भी वार करने पड़े क्या तुमारे कितने भी सैनिको का गला क्यों न काटना पड़े नलिनी के आखों में उबलता लावा शांत होने का नाम ही नहीं ले रहा था नलिनी और भानू ब्रह्म्यंत्र के लिए एक दूसरे की जान लेने के लिए आमदा थे तब ही भानू के सैनिकों के बीच से नलिनी को उदय आता हुआ दिखाई देता है उदय को देखते ही इस मुश्किल वक्त में भी नलिनी के चहरे पर मुस्कान आ जाती है उदय उदय यहां आ गया अब मैं और उदय मिलकर भानू और उसकी सेना को पल बर में धूल चटा देंगे हाँ हाँ उदय तो मेरी आधी ताकत है और फिर वो एक महानी उद्धा भी है मेरा मेरा प्यारा उदय मुसीबत की घड़ी में अपने प्यार को सामने देख नलिनी को उम्मीद की एक किरण दिखाई देती है उदय को सामने खड़ा देख नलिनी खुद को रोक नहीं पाती और वो दोड़ते हुए उदय की तरफ चल देती है नलिनी की आखें एक बार फिर आसों से भर चुके थे और वो उदय से जाकर लिपट चुकी थी उदय, उदय, मुझे पता था तुम मेरा साथ सरूर दोगे और मेरी तरफ से लड़ने आओगे अब हम साथ मिलकर न, भानू और उसकी सिना को खत्म कर देंगे नलिनी को उदय से गले लगकर ऐसा लगता है जैसे उसने जंग जीत लियो उदय उसकी ताकट की तरह था और नलिनी उससे बहत प्रेम करती थी लेकिन वो कहते हैं न, वक्त खराब हो तो अपने और परायों की पहचान मुश्किल हो जाती है उदय से गले लगे नलिनी को अचानक बहत दर्द का हैसास होता है दर्द से उठी नलिनी की ये करोण पुकार उस पूरे पहाड में गुन जाती है इस प्रेमी के भरोसे नलिनी इस जंग को जीतने का सपना देख रही थी उसी उदय ने नलिनी के पीठ में सच का खंजर गोप दिया था उदय को खुद से दूर करती हुई नलिनी के मुँ से रक्त की एक धारा निकल पड़ती है लड़काडाती हुई नलिनी किसी तरह खुद को समालती और उदय के और देखते हुए कहती है उदय उदय आकिर क्यों तुमने मेरे साथ ऐसा किया मैंने तो तुम पर कितना भरोसा किया था तुमने तु मेरी ताकत बनने का वादा किया था ना फिर तुमने तुमने ये मेरे पीट में ये खंजर कैसे घुप दिया हुदे। नलिनी की आँखों में अब दर्द से ज़्यादा विश्वास खात के आंसू थे। अपने प्यार के हाथों जक्म खाकर नलिनी अब बिल्कुल तूट गई थी। उधर दूसरी और अपने हाथों पर लगे नलिनी के खुन को साफ कर रहा उदय नलिनी की और देख भी नहीं रहा था। उदय को इस तरह नजरे चुराते देख नलिनी उससे एक बार फिर से कहती है। क्या हुआ उदय नजरे नहीं मिला पा रहे हो क्या। इतना कहने के साथ ही नलिनी खासने लगती है। और उसके मूँ से एक बार फिर रक्त बाहर आने लगता है। जमीन पर अपने घुटनों के साहरे बैठी नलिनी अपने एक हाथ से मूँ से निकलते रक्त को रोकने की कोशिश करती है। तो दूसरे हाथ से अपने पीट के जखम को टटोलने की कोशिश कर रही थी। नलिनी को इस तरह खासते देख उदह उसकी और देखता है और कहता है नलिनी मुझे भी ये सब मजबूरी में करना पड़ा। दरसल राजा भानू के बाद इस राज घराने का राजा वही बनेगा जो भैर्वी से शादी करेगा। मैं प्रेम तो तुमसे करता था लेकिन भैर्वी भी मुझसे बहत प्रेम करती थी। इसलिए मैंने भैर्वी के साथ शादी करने का फैसला किया। तुमसे ये ब्रह्म्यंत्र लेने के बाद मैं इसे भैरवी को दे दूँगा, फिर हमारा राज्य इस पूरे पृत्वी का सर्वश्रेष्ट राज्य होगा, हम पूरे पृत्वी पर शार्सन करेंगे। उदय के इस लालच और मकारी को देख नलनी को अब खुद पर शर्म आ रहे थी, तब ही नलनी को कुछ याद आता है और वो उदय की और देखते वे खहती है, उदय, उदय, मेरा भाई, मेरा चोटा भाई नैन कहा है, मैंने तुस्य तुमारे पास छोड़ा था ना। आज कल अन्होनियों के साथ ही गलबहिया करे ही नलनी, एक और अन्होनी का अंदेशा होते ही सहम सी जाती है। नलनी को इस तरह सहमता देख उदय उससे कहता है, तुम चिंता मत करो नलनी, अभी तुम्हारा भाई जिन्दा है। इतना कह, उदय सैनिको को इशारा करता है। थोड़ी देर में सैनिक एक बड़ी सी थैली ले आते हैं और उसे नलनी के सामने पटक देते हैं। थैली के पटकते ही उसके भीतर से कहराने की आवास आती है। उस थैली के भीतर से आती कहरानी के आवास सुन नलनी को अंदेशा हो जाता है, कि ये उसका भाई है, वो किसी तरह वहाँ पहुचती है और थैली को उपर से खुलती है, नयन, नयन, तुम ठीक हो न, नयन, अपनी आखे खुले मेरे भाई, थैली के भीतर से करा रहे नयन की आ दिदी इन्होंने मुझे बहुत मारा, मैं चट पटा रहा था तो इन्होंने मेरे हाथ पैर को बांध कर मुझे इस थैली में डाल दिया और फिर उसके बाद मुझे जानवरों की तरह मारा दिदी। इतना कै नैन की आँखों से आसू निकल पड़ते हैं। नैन को इस तरह दर्द में देख और उसकी इन बातों को सुनने के बाद नलिनी की आँखों से आसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। अपने छोटे भाई को इस दर्द में देख नलिनी तो मानो अपना दर्द ब तुम्हारे इस हालत की जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मैं हूँ। मैंने इस कमीने पर विश्वास करके तुम्हें इसके साथ छोड़ दिया था। तुम्हारी ये आज हालत मेरी बज़े से हुई है भाई। मुझे माफ कर दो। नलनी की इन बातों को सुन नैन की आखें भी आस्वों से भर गई थी। भाई बेहन के इस करुण विलाप को देख भाणू के साथ है सैनेकों के भीतर भी एक पल के लिए हमदर्दी पैदा हो जाती है। लेकिन भाणू को इससे कोई फर्क नहीं पढ़ रहा था। नलनी और नैन को रोते देख तो वो उनके थोड़े नस्दीक चाता है। और नलनी से कहता है तुम्हारे नाना और मा तो अब बचे नहीं। तुम्हारे पास अब एकलोता भाई यही बचा है। तुम उस ब्रह्मियंत्र को मुझे दे दो अगर मुझे दया आ गई तो मैं तुम दोन का नलनी कोई जवाब नहीं देती। उससे पहले ही नैन अपने धीमे स्वर में कहता है। नहीं देती। आप इस ब्रह्मियंत्र को इस भापी को नहीं दे सकती। हमारी मा नाना और उनके पूरे खंडान ने इसे बचाते हुए अपनी जान देती है। हमें इसे किसी दुष पाती पर एक लाद्दे मारता है। तुमारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे इस तरह से बात करने की। इतना कहने के साथ ही भानू अपने पैर को नैन के चोटों के उपर रख उसे और भी दबाने लगता है। पहले से ही अदमारी हालत में पड़े नैन के लिए चोट और बरदाश्ट से बार दे। मार मुझे भी यहां से ले चलो मार। दर्थ से यूं करा रहे नैन के लिए अम मौत ज़्यादा असान लगने लगी थी। भाई की इस हालत को देख नलनी भानू के पैरों को पकड़ते हुए उसे हटाने की कोशिश कर दिये। पीठ में लगे पैर नैन के 36 से अटानी की कोशिश कर रही है नलनी उसे कहती है। हम तो तुमारी संताने तुम इसके साथ ऐसा क्यों कर रहे हो। मैं तुमारे पैर पकड़ती हूँ उसे छोड़ दो छोड़ दो इसे। नलनी को इस तरह गिड़गडाते देख भानू को काफी मजा रहा थ अब आई तुम अपनी उकात पर। मुझे तुमारी मा बिलकुल भी पसंद नहीं थी और इस वज़ा से तुम दोनों भी मुझे पसंद नहीं हो। इस सिंगासन पर सिर्फ मेरी बैटी भैरवी का हक है और यहां उसी का साशन चलेगा। चलो वो ब्रह्म्यंत्र मुझे अलब पर जह रहा था और वो उसे भानु को देने या ना देने के फैसले के बीच उLJीवी थी। क्या अपने भाई की जान बचाने के लिए ब्रह्म्यंत्र को भानु को सौप देगी नलनी। अपनी माँ और नाना के मिर्त्यू तथा अब अपने प्रेमी से दोखा खाने के बाद क्या होगा नलिनी का अगला कदम नलिनी ने खुद की जान देकर भी ब्रह्म्यंत्र के रक्षा की कसम खाये थी लेकिन अब अपने भाई को मुसीबत में देख नलिनी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था नलिनी अब ब्रह्म्यंत्र को भानू को सौपने या ना सौपने के फैसले के बीच उलजी वी थी उधर अपनी बेहन को इस तरह दुविदा में देख नयन एक बार फिर से नलिनी को समझाते हुए कहता है नहीं देदी आप इस ब्रह्म्यंत्र को किसी और को देने के बारे में सोचेगा भी नहीं देदी हमारी मां और उनके पूरे खांदान ने ब्रह्म्यंत्र की रक्षा के लिए अपना सब कुछ austerवान कर दिया अब मैं इस कुरवानी पर पानी नहीं फेर सकता देदी आप किसी भी तरह से यहां से निकल चाहिए और मेरी चिंता मत कीजिए नलेनी के सामने घायल अवस्था में पड़ा नयान ये जानता था कि आगे उसके मिर्त्यों नुश्शित है वो किसी भी हाल में उस ब्रह्म्यंतर को भानू को नहीं सौपना चाहता था नयान की बातों को सुन नलेनी उसकी आँखों में देखते हुए कहती भाई मैं क्या करूँ मुझे मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है नलेनी अपनी बातों को पूरा करती उससे पहले ही भानू एक बार फिर से अपना पैर नयन के सीने पर रखते हुए कहता है आह बहुत जुमान चल रही है तेरी तुझे क्या लगता है तेरी बहन यहां से बिना ब्रह्म्यंत्र दिये चली जाएगी अरे मैं तो तुम दनों पर दया करके तुमारी जान बक्षने की बात कर रहा था वरना किसी में अब हिम्मत नहीं है जो इस ब्रह्म्यंत्र को मुझे न दे अपने घाओ पर भानु का पैर पढ़ने के साथ ही नैम छटपटा उड़ता है उसके मुझे से निकलने वाले चीख उस पहाड़ी में गूंज रही थी अपने दर्द से परिशान नलनी भाई की इन चीखों को सुन अपना दर्द भूल जाती है उसे तो याद भी नहीं रहता कि किसी ने उसके पीठ में खंजर उतार दिया है जमीन पर बैठी नलनी अपने भाई के शरीर से भानू का पैर हटानी की कोशिश कर दिये छोड़ो इसे यह भी बच्चा है इसे कुछ समझ नहीं है मैं इसकी तरफ से माफी मांगती हूँ नैन के शरीर से भानु का पैर हटाने के लिए नलिनी उसके आगे हाथ जोड़ चुकी थी. अपने दोनों आखों को बंद कर वो भानु से नैन को जाने देने की विनिती कर रही थी. तब ही अचानक नलिनी के चहरे पर रक्त की एक धार पढ़ती है और उसे जोर की एक चीक सुनाई देती है. अपने हाथों को नलिनी जब अपने चहरे पर ले जाती है तो उसका चहरा पूड़ा रक्त से भर गया था. अपने चेहरे से खून को पोच्छते हुई नलनी जब अपनी आखें खोलती है तो उसकी सांसे ही धंग जाती भाई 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 ये ये क्या अनर्थ हो गया तुम तुम अपने बेटे के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो भाणू मेरे भाई अपनी आखे खोलो मेरे भाई अपनी आखे खोलो भाणू के सामने नलिनी के हाथ जोडने के बावजूत भाणू उसके भाई के सीने में अपनी तलबार गुसा दी थी नलिनी की आँखों के सामने अब उसके भाई का बेजान शरीर पढ़ावा था अपने भाई के सर को अपनी गोद में रखते वे नलिनी को इस बात पर यकीन नहीं हो रहा था कि उसका भाई अब इस दुनिया में नहीं रहा नायन है नायन देखो तुम्हारी दीदी तुम्हारे सामने बैटी है नायन भाई मेरे भाई आके खुल लो नायन चलो दीदी के साथ खिलने नहीं चलोगे मैं बाई जिस भाई को नलिनी ने अपनी गोद में खिलाया था और उसका उसने बिल्कुल एक मा की तरह ख्याल रखा था उसके मिर्थ पड़े शरीर में भी नलिनी को अपना छोटा खेलता हुआ भाई ही दिख रहा था नैयन के मिर्थ शरीर के साथ इस तरह नलिनी को विलाप करते हुए देख वहाँ सब चुप थे तब ही भाई हसते हुए कहता है लगता है भाई के मरने के गम में अब ये भी नहीं बचेगी जाओ उसके भाई के शरीर को यहां से नीचे फिक दो और इससे ब्रह्म्यन तरचीन कर लिया जाओ बानों की आज्या मिलते ही उसके सैनिक नलिनी की तरफ बढ़ते हैं तब ही नलिनी एक घायल शेरीन की तरफ पीछे मुड़ती है नलिनी से उसकी तलवार तो काफी पहले ही अलग हो गई थी अपने अगल बगल में कोई अस्तर शश्तर ना मिलते देख नलिनी अपने पीट के घाव पर अपना हाथ ले जाती है और वहाँ धसे हुए खंजर को बाहर निकाल लेती है खंजर निकालने के साथ ही नलिनी के पीट से रख्त का फवारा निकल पड़ता है और उसे भैंकर दर्द का हैसास होता है दर्द से कहराती नलिनी काफी जोर से चीखती और चीखते हुए कहती है अगर कोई भी अब मेरे भाई या ब्रह्म्यंत्र की तरह बढ़ा मैं उसका गला अभी काट दूँगी नलिनी को इस तरह पीट से खंजर निकालते देख और फिर उसकी चीख को सुनने के बाद अब किसी भी सैनिक की उसके पास जाने की हिम्मत नहीं हो रहे थी नलिनी को अभी भी इस बात पर यकीन नहीं हो रहा था कि उसका भाई अब इस दुनिया में नहीं रहा उसकी आखों से आते आशों की धारा से वहां की मिट्टी को पूरी तरह से गिली कर चुकी थी अपने भाई को अपने गोद में समेटे हुए नलिनी उससे कहती है उसके पास चोड़ा भाई अगर फिर कभी किसी जन में मिले तो मैं तुम्हारी रक्षा जरूर करूंगी नलिनी की इन बातों को सुन दूर खड़ा उदय उसके पास आता और कहता है देखो जो भी हुआ उसका दुख मुझे भी है नलिनी लेकिन अब वक्त के आगे हम कर भी क सकते हैं तुम यह ब्रह्मियंत्र समराट भानू को सौब दो मैं उसे विन्ती करके तुम्हारी जान बक्ष देने की बात करूंगा उदय के इतना कहते ही नलिनी अपनी लाल हो चुकी आँखों से उसकी और देखती है इस हालत में भी नलिनी का शरीर एक आग की गोली की तर जलता है उदय को डरता देख भानू आगे आता है क्या हुआ उदय अभी तुम इस लड़की से डरे जा रहे हो तो तुम आगे राज कैसे चलाओगे देखो मैं किस तरह इससे ब्रह्मियंत्र चीन कर लाता हूं इतना कह भानू आगे बढ़ने ही वाला होता है कि तभी नलि नलिनी के एक हाथ में खंजर था तो दूसरे हाथ में उसने अपने भाई के मिर्त शरीड को उठा रखा था अचानक इस तरह से खड़े होने की वजह से नलिनी के घाव पर भी काफी दवाब पड़ता है और उसके पीट से रक्त भी काफी तेजी से निकलने लगता है नलिन समेट वहां मौजूद सभी लोग अब एक टक निगाहों से नलिनी को देखे जा रहे थे उधर खड़ा होने के साथ ही नलिनी ने कुछ मंत्रों का जाब शुरू कर दिया था नलिनी को इस तरह जाब करते देख उदय भानू से कहता है समराठ ये नलिनी क्या कर रही है ये म शांत रहने का इशारा करता है नलिनी के मंत्रों को समझने के साथ ही भानू का चैरा उतर जाता है वो कहता है साबधान ये नलिनी तो खुट को नश्ट करने का मंत्र पढ़े रही है इसके मंत्रों के पूरा होने के साथ ही इसका शरीर विस्पोर्ट का काम करेगा और वहां उदे कहता है लेकिन समराट ये शक्ति तो सिर्फ पांचमें श्रेणी से उपर के युद्धाओं को मिलती है फिर नलिनी के पास ये शक्ति कहां से आई इस पूरे कौशल देश में पांचमें श्रेणी से उपर के युद्धा तो सिर्फ आप उग्रिसेन और सेनापती बिंब करतो इतना के भानु अपनी तलवार को उदे की और उच्छाल देता है भानु का तलवार पकड़ने के बाद उदे जैसे ही नलनी की तरफ आगे बढ़ने वाला था कि उससे पहले ही नलनी उन मंत्रों का आवान शुरू कर देती है इस जगत के निर्माता मैं दशो दिशाओं आप से ये विनिती करतियों की आप मुझे अपने इस शरीर को नश्ट करने की शक्ति दीजिए इतना के नलनी खुद की आँखे बंद करती है और अपने मन को एक जगर समेट कर अपने आपको इस ब्रहमांड में मिला देने के लिए अपने शरीर को छोड़ देती है नलनी क द्वारा इन मंत्रों का आवान करते ही उस पूरे पहाडी घाटी में बादलों का गरजना शुरू हो जाता है पुरे अकाश में बिजलियां चमकने लगती है और बिजली धारती से जाटक राई जिसे देख सब का कलेज़ा तहल रहा था वहां काफी जोर की हवाई भी चलन कर रही थी लेकिन सामने खड़ा भानू उदय और उसकी पूरी फॉच इस द्रिश को देख आतंकित हो चुके थे उन्हें अब अपना अंत नस्दीक नजर आ रहा था लेकिन नलेनी को उस वक्त काफी जोर का जटका लगता है जब आवहान के बाद भी उसके शरीर में कोई परिवर्तन नहीं होता है ये देख नलेनी अपने आखे खोलती है तो बाहर भी सब कुछ समानने हो चुका था उस घाटी में गरचते बादल चमकती हुई विजलिया और हवाओं का चलना बिलकुल बंद हो चुका था सभी चीजों के इस तरह समानने होते ही भानू के चेहर की, खत्म होगी तुमारी नौतंकी, तुम तो किसी काम की नहीं हो, ना तुम से आज तक घर पर कोई काम हुआ है और ना तुम यहां किसी काम की हो, अब जल्ली से वो ब्रह्मियंत्र मुझे दे दो पर ना तुमारी मात और भी ज़ाधा खतरनाक होगी अपनी शक्तियों का इस्तमाल करने के बावजूद भी खुद को नश्ट ना कर पाने की वज़े से नलनी काफी निराश्ती हो गई थी काफी रक्त बह जाने की वज़े से नलनी का बेजान शरीर उसे ज्यादा देर तक खड़ा रहने की अनुमती नहीं दे रहा था और वो एक बार फिर से जमीन पर बैठ गई थी भानु की हसी उसे काफी चुब रही थी और ये सब नलनी के लिए बरदाश्त से बाहर था अपने भाई के शब को गोद में लिये हुए नलनी भानु की तरफ देखते हुए कहती है तुझे ज़्यादा खुश होने की जरुवत नहीं है भानु तुझसे मैं अपना बदला जरूर लूगी तुम्हारी और इस सुधय की मात मेरे ही हाथो होगी मैं तुम्हारे पूरे खांदान को बरबाद कर दूँगी इतना कहते कहते नलनी के मूँ से एक बार फिर से रक्त निकलने लगता है नलनी के मूँ से निकलते रक्त और उसे इस तरह जमीन पर धराशाई देख भानु को उससे तनिक भी डर नहीं लग रहा था वह हस्ते व्वे कहता है तूने अपनी हालत देखी है, जो तू मुझसे बदला लेगी लड़की, मुझसे बदला लेने के लिए तेरा जिन्दा होना जरूरी है लेकिन मैं तेरी मौत हभी पक्की कर देता हूँ भानू अभी आगे कुछ बोलता, तभी नलनी उसकी ओर मुड़ती है मैं नलनी, अपनी मा नीलम की बेटी और महराज उग्रिसेन की नतनी मैं आज ये कसम खाती हूँ कि मैं अपने भाई, मा और उनके पूरे खांदान के मात का बदला जरूर लूँगी यहां मौजूद सभी लोगों को मैं सज़ा जरूर दूँगी फिर चाहे मुझे कही जन में क्यों नलेना पड़े इतना कैनलनी एक बार फिर अपना नजर घुमाती है और वहां माजूद सभी लोगों को देखती है भानू तथा उदय नलनी को इस तरह सब को देखते हुए कुछ समझ नहीं पा रहे थे उन्हें नलनी का अगला कदम समझ नहीं आ रहा था तभी नलनी अपने भाई के शरीर को उठाती है और उस पहारी से छलांग लगा देती नलनी को इस तरह छलांग लगाते देख सभी हैरान रह जाते है भानू तुरंट दोड़ते हुए किनारे पर आता है और अपने सैनिकों से कहता है तुम सब तुरंट निचे जा और उसे ढूंडो मुझे उसका मिर्थ शरीर चाहिए अब भी अपने बदले को पूरा करने के लिए क्या अब दूसरा जन्म लेगी नलनी क्या नलनी का बदला हो पाएगा पूरा या भानू बना रहेगा एक निरंकुष शासक ब्रह्मियंत्र को पाने की सनक ने भानू को एक राक्षस बना दिया था और अब अपनी पत्नी के बाद उसने अपने बेटी की भी हत्या कर दे थी अपने भाई, माँ और अपने पूरे खानदान की मौत सेहाथ नलनी खुद के शरीर में विस्पूट कर सब कुछ नश्ट कर देना चाहती थी लेकिन उसके आवान के बाद भी ऐसा नहोने की वज़र से वो अपने भाई के मिर्थ शरीर को लेकर पहाड से कुझ जा दिये उस पहाड से कूदने के बाद नलनी की आँखें बंद हो रही थी हवा को काटते वे नीचे गिरती चली जारी नलनी अब सिर्फ चीजों को महसूस कर सकती थी नलनी का होश खो रहा था अचानक नलनी को लगता है उसके आत्मा उसके शरीर का साथ छोड़ रही है नलनी को अब सब कुछ महसूस होना बंद हो चुका था और वो चाहकर भी अपनी आँखों को नहीं खोल पा रही थी ये, ये मैं कहां जा रही हूँ मेरे चारो तरफी अचीब सनाटा क्यों है मेरा, मेरा भाई का है खुद से ही ये सवाल किये जा रहे नलनी का मन और मस्तिष्क शुन्य होता जा रहा था नलनी का मस्तिष्क अब पूरी तरह काम करना बंद कर चुका था और नलनी एकदम शुन्य हो जा दिये थोड़े समय के बाद जब नलिनी को होश आता है तो अपनी आँखों को खोलने के साथ ही नलिनी को अब काफी अजीब महसूस हो रहा था नलिनी को इस बात का हैसास था कि उसने अपनी आँखों को ज़्यादा समय के लिए नहीं बंद किया था लेकिन उसे लगता है इन दो चार पलों में ही उसने सैकड़ो साल जी लिये हैं उसे कुछ भी ठीक महसूस नहीं हो रहा था नलिनी को उस वक्त और भी ज़्यादा आजीब लगता है जब उसे अपना शरीर बदला बदला सा लगता है मेरे हाथ पैर तो इतने पतले नहीं थे ये मेरा शरीर अचानक इतना पतला कैसे हो गया है मुझे तो मेरे शरीर की लंबाई भी छोटी लग रही है ये मैं कहां आ गई हूँ और यहां इतना अंधेरा क्यों है इनी बातों को सोच नलिनी जब अपने हाथ को इधर उधर गुमाती है तो उसे हैसास होता है कि वो किसी ताबूत में बंद है ताबूत में बंद नलिनी की सांसें रुकने लगी थी दम घुटने की वज़़े से नलिनी जोर-जोर से खासने लगती है और वो अपने हाथों से उस ताबूत को अंदर से खोलने के कोशिश भी कर रही थी लेकिन इसमें नाकामियाब रहने की वज़से वो उसे पीटना शुरू कर देती उधर दूसरी तरफ बंद पड़े ताबूत के पास सिर्फ एक बुड़ी अम्मा बैठी हुई थी उस ताबूत के सामने जल रहे दिये और उसके उपर चढ़ाए गए फूलों से ऐसा महसूस हो राता मानो वहां किसी की मृत्ती हुई है और उसके शरीर को ताबूत में रखा गया है ताबूत के अंदर साथ ही आवाजों को सुन उस बुड़ी अम्मा का दिल घबराने लगता है यह क्या हो रहा है कहीं इसके अंदर भूत तो नहीं है ताबूत के अंदर साथ ही आवाजों को सुनने की वज़ा से बुड़ी अमा को उसे खुलने में डर लग रहा था लेकिन अंदर से आरी खासने के आवाज को सुन वो ताबूत को खुल देती है ताबुत का दर्वाज़ा खुलने के साथ ही नलिनी सबसे पहले तो खुल कर सांस लेती है उधर उसे देख सामने खड़ी बुड़ी अम्मा डर के मारे थोड़ी दूर जाकर गिड़ जाती है सामने खड़ी अम्मा को इस तरह हैरान होते देख नलिनी कहती है क्या हुआ अमा, आप मुझे देखकर हैरान क्यों हो रही है, मेरा भाई का है, मेरा छोटा भाई का है नलिनी अभी इन सवालों को कर ही रही थी, कि तभी उसे ब्रह्मियंत्र का ख्याल भी आता है ब्रह्मियंत्र को खुद के पास ना देख नलिनी की बेचेनी बढ़ते ही चली जा रही थी उधर थोड़ी ही दूर पर गिरी हुए अम्मा अभी भी नलिनी को घूरे जा रही थी नलिनी को भी काफी आजीब महसूस हो रहा था वो तुरंत ही खड़ी होकर ताबूत से बाहर निकलती है ताबूत से बाहर निकलते ही नलिनी की नजर सामने रखे आएने पर पढ़ती है उस आएने में खुद का चैरा देखते ही नलिनी की चीखे निकल जाती है ये कौन है ये तुम्हे बिल्कुल नहीं। ये मैं कहाई है, ये मेरे शरीर नहीं है, ये लड़की कौन है, कितनी कमजोर है ये। नलिनी का शक सही साबित होता है और ये शरीर वास्तम में उसके पुराने शरीर से काफी अलग था खुद को किसी और के शरीर में पाकर नलिनी को काफी ज़्यादा अजीब महसूस हो रहा था नलिनी का सर भी काफी भारी लग रहा था और उसके सर में भायानक दर्द भी था नलिनी को ये समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे तब ही वहीं खड़ी अम्मा उसकी तरफ आती है और उसके दोनों हाथों को पकड़ कर कहती है बेटी बेटी नेना तुम जिन्दा हो मुझे तो अपनी आखों पर यकीन ही नहीं हो रहा कि तुम जिन्दा हो उन दुष्टों ने तुम पर बहुत जुल्म किया है बेटी राजवैद ने का है कि तुम्हारी सांसे रुक गई है तो वो तुम्हें एक जटके में ही यहां फिक कर चले गए वो तु सेना पती को जब मैंने तुम्हारे भाई की याद दिलाई धब जाकर उन्होंने तुम्हारे शरीर को रखने के लिए ताबूत दिया है बुड़ी अम्मा की इन सारी बातों से नलिनी का दूर दूर तक कोई सरुकार नहीं था नलिनी को उनका कहा हुआ कुछ भी समझनी आ रहा था वो उस बुड़ी अम्मा को बीच में रोकते हुए कहती है आप ये क्या बोल रही अमा, मैं कहा हूँ, मेरा शरीर इतना बदला बदला क्यों है नलिनी की इन बातों को सुन अमा उसकी और देखते वे कहती है ये तुम क्या कह रही हो बेटी, लगता है तुमारे सर पर चोट लग गई थी न, तब ही तुमारे सांसे बंद हो गई होगी बोड़ी अमा जितना बोल रही थी, नलिनी के उलजन उतनी बढ़ती जा रही थी वो फिर से कहती है, अमा ये नैना कौन है, और मेरा शरीर इतना कैसे बदल गया, आप मुझे पर दिया केजिए और मुझे मेरी सच्चा ही बताइए नलिनी को इस तरह निविदन करते देख, वो बोड़ी अमा कहती है, बेटी, तुम ही तो नैना हो, और फिर ये शरीर भी तो तुमारा ही है न, उन दुष्टों ने तुम पर जुल्म की इतनी इंतहा की है, लगता है उसी वज़े से तुम अपनी याददास्त खो बैठी हो बोड़ी अमा की बातों को सुन, नलिनी को इतना तो हैसास हो गया था, कि वो किसी और के शरीर में आ गई, लेकिन नलिनी को काफी अजीव अनुवव हो रहा था, नलिनी अपने पुराने शरीर में पांचमें श्रेणी के युद्धा का ज्यान हासिल कर रहे थी, और अपने नई शरीर में वो मात्र, एक साधारन सी लड़की बन कर रहे थी, नलिनी को यू सदमे के स्थिती में देख बुड़ी अमा कहती है, क्या हुआ बिटी, तुम एतने शांत क्यों हो, क्या तुमें आभी तक कुछ भी याद नहीं आया, बुड़ी अमा की बातों को सुन नलिन उनकी तरफ देखती है, लेकिन इस वक्त वो क्या महसूस कर रही थी, ये वो किसी से बया नहीं कर सकती थी, नलिनी उस बुड़ी अमा से सिर्फ इतना ही कहती है, अमा, यहां की सबसे उची पहाड़ी किस तरफ है, अचानक इस सवाल को सुन, वो बुड़ी अमा थोड़ा चौकते वे कहती है, तुमें वहां क्यों जाना है, तुम वहां जाकर क्या करोगी, बुड़ी अमा की बातों को सुन, नलिनी कहती है, मुझे थोड़ी शांती चाहिए, आप मुझे बस वहां का पता बता दीजी, नलिनी की इस बुरी हालत को देख, बुड़ी अमा कहती है, ठीक है बेटी इस महल से निकलने के बाद तुम पूरब की और जाने वाले रास्ते को पकड़ लेना कुछ समय तक लगातार चलने के बाद तुम यहां की साबसे उची चोटी पर पहुँच जाओगी अम्मा से रास्ता सुनने के बाद नलिनी दोड़ना शुरू करती है दोड़ते दोड़ते बेसूत की तरह राज्य से बाहर एक पहाड के किनारे पर पहुँच चुकी थी उस पहाड के किनारे पर पहुँचने के साथ ही नलिनी खुबजोर से चीखती और चीखते वे कहती है हे भगवान तुम मेरे साथ ये कौन सा खेल खेल रहे हो तुमने पहले मुझसे मेरी माँ और उनके परिवार को चीन लिया और अब मुझसे मेरे भाई को भी चीन लिया मैं इसके बाद भी खुद को नश्ट करके सब का बदला पूरा करना चाहती थी लेकिन तुमने मुझे ना तो मेरा बदला लेने दिया और ना ही मुझे मरने दिया तुम चाहते क्या हो भगवान और तौर मेरा ब्रम्यंतर भी मुझसे चीन लिया आखर प्रकेर्टी के नयाय का सिद्धानत कहा गया मेरे साथ ही प्रकृती इतना अन्या क्यों कर रही है इतना कहते कहते नलिनी की आँखों में पानी भराता है हलांकि उपर वाले से नलिनी की शिकायत अभी भी खत्म नहीं हुई थी वा आगे कहती है भगवान तुमने मुझे मर कर तो मेरा बदला नहीं लेने दिया लेकिन ये क्या है तुमने मुझे दूसरा जीवन भी दिया तो इतने कमजोर शरीर में दिया है जिससे बदला लेने के लिए मुझे फिर से सभी सिक्षाओं को ग्राण करना पड़ेगा तुमाकिर मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो भगवान मेरे इस जीवन का उद्देश ही क्या रह गया है मैं अपने इस शरीर को भी नश्ट कर लेती हूँ अब अगर मुझे कोई दूसरा जन मिलेगा मैं अपना बदला तब ही पूरा करूँगी यही सोच नलनी एक बार फिर से पहाड के किनारे पर खड़ी थी पहले अपना बदला ना पूरा होने और अब दूसरा जीवन मिलने पर इतना कमजोर शरीर मिलने की वज़़ से नलनी काफी गुशे में थी उसे अब अपने शरीर को खत्म करना ही उचित लग रहा था नलनी अपना पहला कदम जैसे उस पहाड़ी से छलांग लगाने के लिए आगे बढ़ाती है उसे एक आवाज सुनाई देती है रुख जाओ नलनी तुम इस शरीर को ऐसे ही नश्ट नहीं कर सकती हो इस शरीर को खोजने के लिए भी मुझे दो पल में खरोडो मिलो की याथरा करनी पड़ी थी अपने पीछे से आतिस आवाज को सुन नलनी अपना पैर पीछे खीच लेती है इसके बाद जब नलनी पीछे मुड़ कर देखती है तो उसे कोई भी दिखाई नहीं देता है नलनी हैरानी भारी निगाहों से चारों तरफ देखती है और कहती है कान है कान है याँ ये सवाल करने के बाद भी नलनी को वहाँ कोई नहीं दिखाई देता ये देख नलनी फिर से कहती है जो भी यहाँ था वो जल्दी से बाहर चले आओ अब अगर मुझे गुस्टा आ गया ना तो मैं यहाँ से कुदने से पहले तुम्हारी बात भी नहीं सुनूगी हाँ नलनी की इन बातों को सुन ना कहीं मुझे सामने से देख तुमारे दिल की धड़कन न रुख जाए नलनी को अभी भी वहाँ सिर्फ आवास सुनाई दे रही थी लेकिन किसी को सामने न देख नलनी एक बार फिर से कहती है तुम जो भी हो जल्दी से सामने आजाओ नहीं तो इसका अंजाम काफे बुरा होगा नलनी के इतना कहते ही अचानक वहाँ एक आकरते प्रकट होती है टन टन आटन आपने पुकारा और मैं आ गया ये देखो मैं आऊँ अपने सामने अचानक प्रकट हुए इस आकरते को देख नलनी की धड़कने सही में रुकने लगी थी वो किसी तरह खुद को समालती और उस आकरते की और देखती है नलनी के सामने खड़ी वो आकरते अब एक बेहदी सुंदर युवक का रूप धारण कर चुकी थी कंधे तक लंबे बाल बेहदी सुंदर नै नक्ष और सुडोल शरीर उस युवक की खुद्सूर्ती देख नलनी उसकी और देखती रह जाती तभी वो युवक कहता है नलनी अब तो तुम अपनी आत्मा और नैना के शरीर को नश्ट नहीं करोगी न उस युवक का सवाल सुन नलनी हैरानी भरी निगाहों से उसकी और देखते वे कहती है तो तुम कौन हो और तुमने मुझे कैसे बचा लिया मैं इस नैना के शरीर में कैसे आगई मुझे मेरे सवालों का जवाब चाहिए नलनी को यू सवाल करता देख वो युवक कहता है शान्त नलनी शान्त मैं तुमारे सारे सवालों का जवाब दूगा उस युवक से इतना सुनते ही नलनी कहती है मुझे सारे सवालों का जवाब बाद में देना पहले तुम अपना परिचे दो तुम हो कौन और तुम अचानक कहां कैसे आगे नलिनी के सवालों को सुन वो युवक कहता है मैं हूँ आर्यमान मेरी भुजाओं में हैं लाखों शेरों की ताकत और मैं हूँ भर दिल अजीज आर्यमान की बातों को सुन नलिनी अब हैरानी भरी निगाहों से उसकी तरफ देखे जारी थी क्या है आर्यमान का रहस्य नलिनी का यू शरीर बदल कर नैना के शरीर के भीतर जाने का क्या है मकसद क्या अब नलिनी को मिल पाएगा उससे अलग हुआ प्रम्यंत्र काशल देश की सबसे उची पहाड़ी पर भानो और उसके सैनिकों से घेरी नलिनी ने नीचे छलांग तो लगा दी थी लेकिन इस हाथसे में मृत्यू की जगा नलिनी की आत्मा अब एक दूसरे शरीर में आ गई थी अपनी मा, नाना और भाई को खोने के बाद भी नलिनी को एक बेहदी कमजोर शरीर मिला था और अब उसे ब्रह्म्यंत्र को खोने का भी डर सता रहा था नलिनी के सामने अच्छानक प्रकट हुए आरेमान को देख नलिनी को कुछ समझ नहीं आ रहा था वो हैरान होते हुए आरेमान से कहती है आरेमान तुम कौन हो और तुम मुझे यहां कैसे ले आए मैं तो कौशल देश में थी और मैंने वहां की पहाड़ियों से चलांग लगा दी थी फिर मैं ये किस देश में आ गई हूँ आरेमान मेरे साथ मेरा ब्रह्म्यंत्र भी था वो कहा गया आरेमान को सामने खड़ा देख नलिनी उसके उपर सवालों की बचार कर देती है नलिनी अपने सवालों का जल्द से जल्द जवाब चाती थी लेकिन आरेमान अभी बे चुप था उसे चुप खड़ा देख नलिनी कहती है आर्यमान से अपने सवालों को पूछते हुए एक तरफ नलनी काफी बेचैन हो रहे थी तो अधर दूसरी ओर आर्यमान अभी भी खड़े-खड़े मुस्कुरा रहा था वो मुस्कुराते हुए कहता है शान्त नलनी शान्त मैं तुम्हें कितनी बार शान्त रहने के लिए बोलू आर्यमान के इतना कहते ही नलनी की साधारन से दिखने वाली आँखें बड़ी होने लगती है ये देख आर्यमान उससे कहता है नलिनी गुसा नहीं तुम गुसा करने के बदले खुद के भीतर एक बार जहांक कर देखो तुम्हें क्या दिखाई दे रहा है अपने मन को शांत करो और खुद को इस दुनिया से दूर ले जाकर अंतरिक्ष की गहराईयों में जाते हुए महसूस करो तुम्हें तुम्हारे कई सवालों का जवाब मिल जाएगा आरेमान की बातों को सुन नलिनी सबसे पहले खुद को शांत करती है खुद को शांत करने के बाद नलिनी अपनी आँखों को बंद करती है और अपने मन के भीतर जहांकने की कोशिश करती है लगातार सामने आ रही परेशानियों और अपने को खोने का गम नलिनी के उपर इस कदर हावी था कि उसे कुछ सूजी नहीं रहा था नलिनी चाह कर भी अपने मन और मस्तश्क को इस वक्त एक जगा केंदरित नहीं कर पा रहे थी अपनी कोशिश में असफल रहने के बाल नलिनी आर्यमान की और देखते वे कहती है आर्यमान तुम जो भी बता रहे हो ना मैं इस वक्त उसे देख पाने मां समर्थ हूँ अपने पुराने शरीर में मैं पांच में श्रेणी की युद्धा थी और मेरा अध्यात में ग्यान भी अपने चरम पर था लेकिन इस नए शरीर के साथ मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है पता नहीं ये लड़की जिन्दा भी कैसे थी नलिनी अब अपने गुस्से के चरम पर थी और ये सारी बाते वो काफी गुस्से में बोल रही थी तब यारेमान कहता है नैना नैना नाम इस लड़की का इस राज्जी के सबसे महान युद्धा विरभद्र और टतिभा की बेटी है नैना नैना का इस तरह से परीचे सुन नलिनी उसकी और देखते वे कहती है अगर इसके माता पिता इतने महान थे तो फिर इसके पास कोई भी शक्ती क्यों नहीं है ये मेरी हम उम्र है लेकिन इसी उम्र में मेरे पास दुनिया की सारी शक्तिया थी फिर ये इतनी कमजोर क्यों र कि यह तुम्हें बहुत जल्द पता चल जाएगा वैसे तुमने जो सवाल किया था कि मैं कौन हूं और तुम्हें मैंने क्यों बचा है आरेमान के इतना कहते ही नलिनी बीच में बोलते वे कहते हैं हाँ मुझे इन सवालों का जवाब चाहिए नलिनी की उत्सुकता को देख र जिसके बाद जिन उसका सेवक बन जाता है अपने मस्त मौला अंदाज में इन बातों को बता रहे आरेमान की बातों को सुन नलिनी कहती है हाँ मैंने सुना है तो क्या तुम वही जिन हो लेकिन मेरे पास तो कोई अंगटी ही नहीं फिर तुम यहां कैसे आगे नलिनी का इस नलिनी की बातों को सुन आर्यमान कहता है अरे नहीं नहीं भबाब मैं कोई जिन्विन नहीं हूँ मैं तो साधारन सा आर्यमान हूँ बस इतना समझ लो कि तुमने मुझे अपने पूरे दिल से पुकारा था तुम्हें मेरी मदद की दरकार थी इसलिए मुझे आना पड़ा मै मैं उस जिन की तरह तुम्हारी मदद करूंगा आर्यमान की इन बातों को नलिनी बेहदिक गंभीरता के साथ सुन रहे थी उसकी बातों को सुन नलिनी को अब कुछ-कुछ चीज़ें समझ आ रही थी आर्यमान क्या तुम ब्रह्मियंत्रो क्योंकि मैंने तो अपनी रक्षा के लिए ब्रह्मियंत्र को याद किया था क्या तुम ही ब्रह्मियंत्रो नलिनी अब हैरानी भरी निगाहों से आर्यमान की ओर देखे जा रही थी नलिनी को इस तरह अपनी और देखते देख आरेमान खुब जोर से असता है नहीं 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 तुम इस तरह मेरी और मत देखो मैं ब्रह्म्यंत्र नहीं हूँ, मैं तो बस उसका एक अंशू हूँ मैं तुम्हारी पुकार पर तुम्हारी साहता के लिए आया हूँ आरेमान का परिचे जानने के साथ ही नलिनी उससे कहती है आरेमान तुम मेरे पास पहले क्यों नहीं आय थे? मैंने तो ब्रह्म्यंत्र से काफी मदद मांगी थी नलिनी की इस बात को सुनते ही आरेमान उसे जवाब देते हुए कहता है नलिनी उस वक्त मेरे आने का समय नहीं हुआ था, मेरा जब समय होता है, मैं तब ही आता हूँ आरे मान के इतना कहते ही, नलिनी का गुस्सा एक बार फिर से भड़क उड़ता है अरे तुम्हारे ब्रह्मियंत्र को बचाते बचाते मेरी मा, नाना और उनका पूरा खंदान कुर्बान हो गया मेरे भाई की उन्होंने निर्मम्ता से हत्या कर दी और तुम अभी मेरी मदद के लिए आयो तुमने मुझे उस पहाड से गिरने के साथ ही मरने के लिए क्यों नी छोड़ दिया तुम मेरे परिवार को बचा सकते हैं ना, लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया न मैं तुमें कभी माफ नहीं करूंग या आरेमान, तुमारी वज़े से मेरा पूरो खंदान बरवाद हो गया इतना कहते ही नलेनी की आखों से आसु निकलने लगते हैं नलेनी को यूं रोता देख, आरेमान उसकी तरफ आता है और कहता है नलेनी, तुम्हारे परिवार को बचाना या उन्हें मरने देना, ये कभी मेरे हाथों में नहीं था मैं तो ना जन्म देने वाला हूँ, और नहीं मैं किसी की मिर्ति निश्चित करता हूँ इस जगत के निर्मान करता और परम शक्ति शाली स्वैम, मा प्रकरती जब तक मुझसे कुछ नहीं कहती, तब तक मैं कुछ नहीं करता हूँ और फिर समय से पहले और भाग्य से अदिक, किसी को कुछ नहीं मिलता है, तुमारे भाग्य में अपनों की मृति लिखी भी थी, इसलिए वो तुमारे साथ हुआ आरेमान नलिनी को समझाने की कोशिश कर रहा था लेकिन नलिनी का गुस्सा कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था वो गुस्से में चीखते हुए कहती है बस कुछ पल की बात थी अगर तुम कुछ समय पहले आ जाते ना तुम मेरे भाई की जान बच जाती जब तुम मेरे भाई की जान नहीं बचा सकते तो तुमने मेरी जान क्यों बचाई नलिनी को अभी भी इस तरह घुसा देख आरेमान कहता है मैं तुम्हारी परिशानी को समझ रहा हूं नलिनी लेकिन जब तुम्हारे दिल की आवाज पूरी शुद्धता के साथ मेरे पास पहुची तब ही मैं तुम्हारी मदद के लिए यहाँ आपाया हूं इससे पहले जब भी तुमने मुझे पुकारा था तुम्हारा कोई ने कोई स्वार्थ शिपा हुआ था लेकिन इस पार तुमने मुझे बिना किसी स्वार्थ के पुकारा था तुम्हारी पुकार काफी पवित्र थी और उसमें वो करोणा थी जो अंतरिक्ष में कभी सुनाई नहीं दे थी इसलिए मैं चला आया आर्यमान अपने आने और ना आने का कारण नलिनी को बता चुका था लेकिन नलिनी का घुसा और उसका रोना अभी भी कम नहीं हुआ था वो रोते रोते ही कहती है चाहे जो भी ओ आर्यमान लेकिन मैं तुम्हें अब कभी माफ नहीं करूँगी आर्यमान के उपर नलिनी को काफी घुसा आ रहा था लेकिन उसके सवाल अभी भी खत्म नहीं हुए थे वो कहती है अगर तुम मेरी मदद के लिए आयो और तुम्हारे अंदर इतनी शक्ती भी है तो फिर चलो हम अभी सब को पराजित करके आते हैं मेरा बदला तो अभी ही पूरा हो जाएगा ना नलिनी जल्द से जल्द अपना बदला पूरा करना चाहती थी उसके इस उतावले पन को देख आर्यमान एक लंबी सांस लेते वे कहता है नलिनी ये लड़ाई तुम्हारी है इसके उपर तुम्हें खुद ही जीत पानी है मैं बस तुम्हें इसके लिए तयार कर सकता हूँ लेकिन मैं तुम्हारी लड़ाई में इस वक्त हिस्सा नहीं ले सकता आर्यमान की ये बाते नलिनी का घुसा और भी बढ़ा रही थी अपने दांतों को पीसते हुए नलिनी कहती है इसका मतलब मुझे मेरा बदला अकेले ही लेना होगा लेकिन आर्यमान तुमने मुझे इतने कमजोर शरीर में क्यों डाल दिया इस शरीर का मैं क्या करूँ नलिनी की बातों को सुन आर्यमान का हस्ता मुस्कुराता चहरा बिलकुल भाव शुन्ने हो जाता है वो नलिनी की और देखते हुए कहता है नलिनी ये शरीर नैना का है जिस तरह से तुमारे उपर जल्म हुए हैं न उसी तरह के जल्म इस बिचारी पर भी हुए थे तुम जब उस पहाड से गिर रही थी उस समय से लेकर तुमारे शरीर के जमीन से टकराने के बीच मैंने इस पूरे पृत्वी की साथ बार परिक्रमा की थी इस तोरान मुझे सिर्फ नैना ही ऐसी दिखी जिसका शरीर उसके आत्मा से अलग हो रहा था और साथ ही उसका मन भी पवित्र था नैना की आत्मा की पवित्र था उस वक्त तुमारे उस करून पुकार की पवित्र था से मिल खा रही थी इसलिए तुमें ये शरीर मिला है अब इस शरीर को तुम स्विकार करो और इसी के साथ जिना सिख लो आरेमान की बातों को ध्यान से सुन रही नलिनी कहती है नैना के उपर जुल्म किसने किये थे पर इसका कातिल कौन है नलिनी के सवाल को सुन आरेमान कहता है अपनी आखों को बंद करो नलिनी अपने मन को अपने दिमाग पर ला करके इंद्रित करो कुछ तुम याद करने की कोशिश करो कुछ मैं तुम्हें याद दिलाता हूँ आरेमान की बातों को सुन नलनी अपनी आखों को बंद करती है अपने मन मस्तश को खुले गगन में छोड़ नलनी ने ध्यान धर लिया था उधर उसके सामने खड़ा आरेमान कुछ-कुछ बातों को दहराते हुए उसे सब याद दिला रहा था थोड़ी देर में नलनी अपनी आखी खोलती है उसकी दोनों आखे आँसों से भरी हुई थी वो आरेमान की और देखते हुए कहती है आरेमान, मैं आज से नेना के शरीर को धारण कर रही है और अब लोग मुझे नेना के नाम से ही जानेंगे मैं नेना की मौत का बदला जरूर लूँगी इसके कातिलियों को मैं इतनी दर्दनाक मौत दूंगी जो नहोंने कभी सोची भी नहीं होगी इतना केह नेना, अपनी आखों को बंद कर लेती है उधर दूसरी और खड़ा आरेमान, नेना की आखों से निकलते आसों को ध्यान से देख रहा था नैना की आखों से निकलते आसों को देख आर्यमान उससे कहता है नैना, इन आसों को तुम बचा कर रखो ये आसों नहीं बल्कि उन दुश्मनों को नाश करने का आस्तर है तुम अपने आसों को अपना आस्तर बनाओ नैना और इस दोनों जन्म के बदले को पूरा करो आर्यमान की बातों को सुन नैना उसकी ओर देखते वे कहती है आर्यमान, मैं नैना और नलेनी दोनों का बदला पूरा करूँगी लेकिन पहले मुझे ब्रह्मियंतर को हासिल करना होगा अगर तुम सिर्फ उसका एक अंशो तो वो ब्रह्मियंतर कहा गया मुझे ब्रह्मियंतर को हासिल करना बेहर जरूरी है क्योंकि वो तो मेरी अमानत है मैं अपने माँ भाई की कुरवानियों को बरबाद नहीं ने दे सकती अगर वो नलिनी में शरीर के साथ होगा तब तो वो भानू के हाथ भी लग सकता है नैना के सवाल को सुन आरेमान काफी गंभीर हो जाता है उसके चहरे पर आए गंभीरता के इन भाउं को देख नलिनी को भी डर लगने लगता है वो आर्यमान के जवाब के प्रतिक्षा में थी तब ही आर्यमान उससे कहता है नैना ब्रह्मियंतर तुम्हारी तो सिर्फ अमानत है लेकिन मेरे वजूद के लिए वो बहुत जरूरी है अगर तुमने ब्रह्मियंतर को जल्दी नहीं खो जा तो मेरा अस्तित्व भी ज़्यादा देर तक नहीं रहेगा आर्यमान की इन बातों को सुन नैना के चेहरे पर चिंता के एक बड़ी लकीर उबराती है वो डरते डरते आर्यमान से पूछती है लेकिन आर्यमान इस ब्रह्मियंतर को मैं कैसे खोजू मुझे तो उसे खोजने का कोई रास्ता भी नहीं मालूम है नैना की बातों को सुन आर्यमान उससे कहता है ब्रह्मियंतर कहा है ये जबाब तो तुम्हें खुद से ढूनना होगा तुम अपने मन के उपर नियंतरन प्राप्त करो और अपनी अध्यात्मिक शक्तियों को जाग्रेट करो इसके बाद तुम्हें ब्रह्मियंतर से जुड़ी जानकारिया मिल जाएगी इतना क्या है आर्यमान नैना के सामने से अच्छानक गायब हो जाता है आर्यमान की इन बातों को सुन और उसे इस तरह गायब होते देख नैना की दुविदा तो दूर नहीं हुई थी लेकिन वो अब ब्रह्मियंतर को लेकर काफी परिशान हो दे थी क्या ब्रह्मियंतर को ढूंड आर्यमान के अस्तित्व को बचा पाईगी नैना क्या है नैना की सचाई जिसकी हाकिकत देख उसका बदला लेने के लिए तैयार हो गई है नलनी ब्रह्मियंतर आर्यमान और नलनी तथा नैना के बीच नलनी या फिर कहे नैना काफी उलच चुकी थी नैना को ब्रह्मियंत्र के खोने का डर सता रहा था और वो उसे खोजने के लिए काफी बेचेंट थी लेकिन अचानक आर्यमान के वहां से गायब हो जाने के बाद नैना को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था आर्यमान आर्यमान तुम कहा गए पहले तुमने मेरे परिवार को नहीं बचा है और अब तुम मेरी भी मदद नहीं कर रहे हो आर्यमान को खोजने के बाद भी उसके नाम मिलने की वज़े से नैना परेशान थी आखिरकार अक हार कर वो वहीं लोटने का फैसला करती है जहां उसकी आँखे कुली थी नैना के शरीर में वास्तो नलनी की आत्मा का हो गया था लेकिन अब नैना के शरीर के भीतर बसे नलनी के उपर सबका बदला लेने की जिम्मेदारी थी ये नैना की भी जिन्दगी गजब थी इसके पिता वीरभद्र और माता प्रतिभा जल्दी गुजर गए बेहदिक कमजोर और कम अकल नैना की जिन्दगी को तो सब नर्क बना डालती लेकिन भगमान ने उसे कवच के रूप में एक बड़ा भाई प्रताप दिया था कुछ याद दिला दिया था और अब वो उन्हीं बातों को याद कर आगे चली जा रही थी नैना के मरने की खौइश रखने वाले तो कई हैं लेकिन मुझे नैना को मारने वाले इंसान का चैरा क्यों दिखाई नहीं दे रहे मुझे उस आत्मी का चैरा दूंडला क्यों दिखाई दे रहे आरेमान ने मुझे ये तो याद दिला दिया है कि प्रताप के जाने के बाद नैना से राजा के पोते ने उसके भाई प्रताप के बारे में कुछ बोला था और इसलिए नैना उससे उलज गए थी इसके बाद राजबरिवर के सैनीकों ने नैना की खुब पिटाई بھی की थी नैना के दादाजी तो यहां की सेना के सेनापती हैं लेकिन उस कमसोर से दिखने वाली नैना को बचाने वाला यहां कोई नहीं था अंत में वो लोग उसे फेक कर चले गे लेकिन भीषी में नेना की मौत कैसे हुई मुझे नेना को मारने वाले का चैरा आखिर दिखाई क्यों नहीं दे रहे अपने कातिलों के बारे में याद करते हुए नेना वापस उसी रास्ते पर चली जा रही थी नेना के शरीर पर जख्म तो कहीं नहीं है फिर मेरे मिर्ट्यों आखिर कैसे हुई मुझे अपने सवालों का जवाब अब वो बुड़ी अम्मा ही दे सकती है हाँ रास्ते में चलते वक्त नेना के दिमाग में कई तरह के ख्याल आ रहे थे वैसे तो नलिनी के लिए ये रास्ता और राज्य दोनों नहीं थे लेकिन नेना को ये सभी याद थे उसकी यादों से नलिनी को भी ये समझ आ गया था कि हिमाले की पहाड़ियों से काफी आगे बसा हुआ ये कुसान देश है और यहाँ पर वर्मन परिवार का शासन है नैना का परिवार राजमहल के पीछे सिनापती को मिलने वाले भवन में रहता था राजमहल के भीतर प्रवेश करते ही सब नैना को ऐसे घुड रहे थे बात तो जरूर है ओफ मैं भी तो पगली हूँ मैं तो मार कर जी गई हूँ हाहा इसलिए सब मुझे खुर रहे हैं हाँ कोई बात नहीं है देखो और देख लो पहले तुम सब ने मेरी मात का तमाशा देखा था और अब तुम मुझे देख रहे हो इनी बातों को सोचते अपने दिमाग को और समझने की कोशिश करते हुए नैना आखरकार एक बार फिर से उसी बुड़ी अम्मा के पास पहुँच चुकी थी नैना को अब तक ये भी याद आ चुका थ ये उसकी दाई अम्मा रह चुकी है नैना को अपने पास देखते ही बुड़ी अम्मा कहती है नैना मेरी बेटी तुम उठकर आचानक से कहां चली गई थी बेटी तुम्हारे जिंदा बचने की मुझे काफी खुशी है लेकिन मेरी तुमसे विनती है तुम यहां से भाग जो बेटी राज परिवार के सैनिको को पता चल गया है कि तुम जिंदा हो और वे फिर से तुम्हें ढूंडते वे यहां आये थे बेटी तुम चली जाओ वरना वे तुम्हें माट ढालेंगे इतना कहते कहते बुड़ी अम्मा के सांसे फूलने लगी थी बुड़ी अम्मा को इस तरह परिशान होते देख नैना को उनकी चिंता होने लगी थी वो उसे समझाते वे कहती है अम्मा आप चिंता मत करो मेरा कोई कुछ बिगार नहीं पाएगा अम्मा अपने मेरा बहुत ध्यान दखा है लेकिन अब आप इसकी चिंता मत कीजिए मैं खुद को समाल लू वो नैना से कहती है नैना बिटी तुम्हारी मा जब मुझसे मिली थी तो तुम्हारे पालन पोशन की जिम्मेदारी उन्होंने मुझे दी थी बिटी आज तो लगा था मैंने तुम्हारी मा से किया हुआ वादा तोड़ दिया है तुम्हारी सासों को ना चलता देख बिटी मेरी तो जान ही निकल रही थी, वो तो भगवान का लाख लाख शुक्रिया है, जो उन्होंने तुझे सही सलामत रखा, बेटी, अब मैं तुम्हें दुबारा से मरने के लिए नहीं छोड़ सकती, तुम यहां से चली जाओ, चली जाओ, और अपनी जान बचाओ. नैना ने कोई बहुत बड़ा गुणा नहीं किया था, उसने सिर्फ वर्मन परिवार के वारिस से जगड़ा कर लिया था, लेकिन दाईयम्मा बार-बार उसे अपनी जान बचानी के लिए कह रही थी, यह सुन्ना का माथा ठणक जाता है, वो दाईयम्मा से कहती है, दाईयम् नैना इस सवाल के जरीए अपने कातिल के बारे में भी जानना चाहती थी नैना के इस सवाल को सुन अम्मा कमरे के दर्वाजे को बंद करने लगती है वो कमरे के दर्वाजे को काफी जल्दी जल्दी में बंद कर रही थी ऐसा करता देख, नैना को इस बात का अंदाजा तो हो गया था कि उसे मारने की कोशिश करने वाला कोई बहुत बड़ा आदमी है अम्मा को यू घबराते देख, नैना उससे कहती है अम्मा, आप इतना घबरा क्यों रही है? मुझे कौन मार सकता है अम्मा? कमरे का दर्वाजा बंद कर लेने के बाद भी, नैना के सवाल का वो बुड़ी अम्मा कोई जवाब नहीं दे रही थी डर के मारे उसका हलक सुखने लगा था और वो अभी तक पानी के कई घूट अपने गले से नीचे उतार चुकी थी अम्मा को इस तरह डरता देख, नैना उनसे एक बार फिर से सवाल करती है अम्मा, राज परिवार के उन चम्चो की पिटाई से मैं सिर्फ घायल हुई थी इसके बाद उन्होंने मुझे राजमहल का ही बगीचे में फेक दिया था अम्मा किसमें हुआ मेरी जान लेनी चाहिए थी और आप, आप अभी भी फिर से मेरी जान लेनी की बात कर रही है वो कौन हैं मा? आप मुझे उसकी सच्चाई क्यों नी बता रही? नैना सच्चाई जानने के लिए जितना जिद कर रही थी अम्मा का डर उतना ही बढ़ते जा रहा था वो नैना के पास आते वे कहती है बेटी, यहां दीवारों के भी कान होते हैं तुम यहां यह से बाते मत करो वरना वो अभी आ जाएगा उससे कोई नहीं जीत सकता बिटा उसके हाने के बाद मौत पक्की होती है तुम बहुत भाग्यशाली थी जो बच गई, नहीं तो उसके वार से कोई बच नहीं सकता बुड़ी अम्मा अब डर के मारे थर थर कांप रही थी उनका ये डर देख नलिनी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था वो अम्मा को शांत करने के लिए कहती है अम्मा, आप शांत हो जाएए आप मुझे कुछ मत बताएए बस मुझे इतना जानना है कि इतनी छोटी सी बात पर मेरी जान लेने की कोशिश कौन कर सकता है नैना के इन सवालों को सुन बुड़ी अम्मा की आँखों में अब आंसु आने लगे थे वो नैना की और देखते वे कहती है बेटी, तुमारे मरने की ख्वाइश रखने वाले तो तुमारे अपने ही हैं लेकिन जिसने तुमें मारा था वो तुमारा ही नहीं बलकि तुमारे पिता का भी दुश्मन था शायद इसी दुश्मनी का वो तुमसे बड़ला ले रहा था तुम्हारे अपनोंने तुम्हारे बगीची में पड़े होने की जानकारी उसे दी होगी और जान बूचकर तुम्हें उस जंगल से सटे बगीची में फेक दिया होगा तभी वो जानवर यहां आया होगा किसी जानवर के हाथो अपनी मात के बारे में सुन नैना की हैरानी और भी बढ़ते जा रही थी वो चौकते हुए कहती है अम्मा जानवर कोई जानवर भला मुझे क्यों मारना चाहेगा मेरी किसी जानवर से क्या दुश्मनी हो सकती है नैना के सवाल तो कम होने का नाम ही नहीं ले रहते लेकिन इन सवालों से बोड़ी अम्मा का डर बढ़ते जा रहाता वो कापते हुई आवाज में कहती है बेटी वो सिर्फ जानवर नहीं है उसका आधा शरीर इंसानों का है और आधा शरीर भेडिये का है इनसानी भेश में भेडिया या भेडिये के भेश में इनसान तुम उसे कुछ भी कह सकती हो अपने बीस वर्षों के संघर्ष भरे जीवन में नलिनी ने ऐसे किसी इनसान या जानवर के बारे में कभी नहीं सुना था इस जानवर के बारे में सुनने के बाद उसका अश्यर बढ़ता ही जा रहा था वो अम्मा से कहती है अम्मा इस जानवर के बारे में तो मैंने कभी नहीं सुना था और अपने ही परिवार के लोग मुझे मारने के लिए किसी जानवर को क्यों बुलाएंगे अमा फिर अगर मुझे मारने के लिए किसी जानवर ने मेरे उपर वार किया था तो उसका कोई जख्म मेरे शरीर पर क्यों नहीं है कमरे को बंद कर नैना को डरते डरते बुड़ी अमा काफी कुछ बता चुकी थी लेकिन नैना के सवाल कम होने का नाम ही नहीं ले रहे थे उसकी बातों को सुन बुड़ी अम्मा कहती है आज से पहले किसी ने उस जानवर को बुलाय भी नहीं था और फिर उसके बारे में जिक्र करने से भी लोग डरते हैं उसका खाफ ऐसा है कि उसका नाम लेने भर से लोगों की दिलों की धड़कन रुकने लगती है इतना कहते कहते बुड़ी अम्मा भी शान्त होने लगी थी थोड़े समय की चुप्ती के बाद वो नैना से कहती है नैना बिटी मैं तुमें अब इससे ज़्यादा कुछ नहीं बता सकती हूँ रही बात तुम्हारे शरीर के जख्मों की तो चोटो भरा तुम्हारा शरीर तुम्हारे भाई प्रताब को नहीं दिखाय जा सकता था इसलिए तुम्हारे दादा जी के आदेश पर मैंने कुछ खास चड़ीबूटियों से तुम्हारे कहाओ को बर दिया था नैना को अभी भी उसके सवालों का जवाब नहीं मिला था लेकिन वो आगे कोई सवाल करती उससे पहले कोई उस कमरे के दर्वाजे को खटखटाता है दर्वाजा खटखटाने के आवाज को सुन बुड़ी अम्मा डरते हुए दर्वाजा खुलती है तो सामने सैनिक खड़े थे नैना को माराज ने हमारे दर्वार में पेश करने का आदेश दिया है इसलिए हम नैना को अभी ले जा रहे है सैनिको की बातों को सुन बुडी अम्मा अभी कुछ कहती उससे पहले ही नैना आगे बढ़ते हुए कहती है चलो मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूँ बुडी अम्मा मैं थोड़े समय बात आपसे मिलती हूँ इतना कह नैना उन सैनिको के साथ चल देती है सैनिको के साथ चल रही नैना के दिमाग में अभी भी उस इंसान रूपी बेडियां तथा उसकी मात की खौईश रखने वाले अपनों की बात गूम रही थी जो उसे दायम माने बताई थी क्या है इस इंसान रूपी भी बेडिये का रहस से और वो क्यूं लेना चाहता है नैना की जान नैना के खिलाफ अपने ही क्यूं कर रहे हैं साथ चुश और राजदरवार में आज क्या है नैना के पेशी का मकसद नलिनी की आत्मा ने जिस नैना के शरीड में अपना नया घर बनाया था उसकी मात की दास्तान सुन नलिनी ने हमेशा के लिए उसका शरीड धारण कर नैना बनकर ही जीने की कस्म खाली थी उधर नैना के सामने जैसे जैसे उसकी मौत की सच्चाई आ रहे थी उसका दिमाग वैसे ही घुमता जा रहा था मेरी मौत की चाहत तो मेरे अपनों के ही थी लेकिन मुझे मारने वाला एक ऐसा जानवर है जो आधा भीडिया और आधा इंसान है दाही अम्मा के मुताबिक वो जानवर फिर से मेरे उपर हमला कर सकता है इस सब है क्या मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा शायद इसी वज़े से मुझे अपनी यादों में उसका चेहरा भी साफ साफ दिखाई नहीं दे रहा था इन्ही बातों में खोई हुई नैना सैनिकों के साथ राज दरवार की और बढ़ते जा रहे थी नैना की मौत और उसके फिर से जिन्दा होने की कहानी पूरे राजमहल के लिए चर्चा का विश्य बन गए थी राजमहल में रहने वाले सभी लोग इस वक्त अपने घरों से बाहर निकल कर नैना को देखने के लिए सडकों पर आ गए थे इस दरिश को देख नैना को काफी घुसा आ रहा था ये लोग अभी जिस तरह से तमाशा देखने के लिए सड़कों पर आगे हैं अगर ये उस जानवर के हमले के समय बाहर आये होते तो शायद मेरे उपर वो हमला नहीं करता मुझे तो ये पुरा राज जी ही अपने पतन की और अग्रिसर दिखाई पड़ रहा है थोड़ी देर में नैना राजदरवार के दरवाजे पर आ खड़ी होई थी कुसान देश का राजदरवार इस वक्त पूरा सजा हुआ था और सभी महत पूरुन मंत्री अपनी जगों पर बैठे हुएथे राजदरवार में प्रवेश करने के साथ ही नैना की नजरें अपने दादा की उपर पढ़ती है ओ, तो यही है मेरे दादा और कुसान देश के सिना पदी यहां के राजकुमार के साथ बैस जैसी चोटी सी बात पर भी इनके सैनिकों ने मेरी पिटाई करके मेरी हालत मरने लाइक कर दी थी लेकिन मेरे दादा जी मुझे बचाने के लिए क्यों नहीं आया थे राज दरवार में प्रवेश करने के साथ ही राजा के बगल में लगी दूसरी सबसे उची कुरसी को देख नैना अपने दादा सेनापती अमाद्ते की पहचान कर चुकी थी उधर दूसरी तरफ अपनी पुती नैना को जिन्दा देख अमाद्ते बेहदी आश्र चकित था उस राक्षस के हमले के बावजूद ये नैना जिन्दा कैसे बच सकती है इस मनपुत्ती के पास तो दूसरे श्रेनी के युद्धा की भी ताकत नहीं है और फिर इसके मिर्थ शरीर को तो मैंने भी दिखा था प्रताब की वज़े से मैंने इसके शरीर के गाउं को ढखने के लिए बोला था लेकिन वो आखर जिन्दा कैसे बच गई यही सूचते हुए आमत्ते अपनी बड़ी बड़ी आँखों से नैना को घूरे जा रहा था मंत्रियों, सैनिकों और आम जनता से खचाखच बरे इस दर्वार में नैना को आज उसके गुनाह के लिए पेश किया जा रहा था नैना को उसके गुनाहों से कहीं अधिक सजा पहले ही मिल गई थी लेकिन दाजा के पोते का दिल अभी भी नहीं बरा था नैना को राज दर्वार में पेश करने के साथ ही वहाँ खड़ा एक सैनिक पूरी सभा को शांत करता है और कहता है कुसान देश के विद्वानों और मंत्रियों से भरी सभा में आज सेनापती आमत्ते की पोती नैना की पेशी हो रही है नैना के उपर ये आरोफ है कि इसने महराजा धिराज इस राज जी के पालक और हम सभी के राजास सिंग वर्मन जी के उत्तराधिकारी और कुसान देश के युवराज देव वर्मन की सभी के सामने बेज़्यती की है और उन्हें अपशब्द का है नैना की इस गलती के लिए हम सभी अधिक से अधिक दंड की मांग रखते हैं सैनिक की इस बात को सुन पूरे राज दर्वार में शान्ती थी सभी अब राजा सिंग वर्मन से कुछ बोलने का इंतिजार कर रहे थे उधर दूसरी तरफ सिंग वर्मन के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था वो बैठे बैठे ही कहता है सेनापती आमत्य हमारे राज जी की सुरक्षा के लिए पिछले काफी सालों से लगातार काम कर रहे हैं हम सभी जानते हैं कि सेनापती आमत्य का पूरा जीवन इस राज जी की उन्नती और इसकी सुरक्षा के लिए सोचते हुए गया है इनकी पोती नैना ने मेरे पोते देव वर्मन का अपमान किया है एक दादा होने के नाते मैं इनकी पोती को माफ भी कर सकता हूँ सिंग वर्मन के इतना कहते ही पूरे राजदर्वार में खुसुर खुसुर मच जाती है सिनापति आमत्य और नैना समित पूरे राज़ दर्वार उसकी उर्देखने लगता है तब ही सिंग वर्मन कहता है लेकिन देव वर्मन मेरा पोता होने के साथ इस राज्य का उत्तराधिकारी भी है वो इस वक्त कुसान राज्य का युवराज है और एक युवराज की बेज़्यती हम बरदाश्ट नहीं कर सकते हैं सिंग वर्मन की ये बात सुनने के साथ ही पूरे राज दरवार में होरी खुसुर फुसुर एक बार फिर से शुरू हो जाती है आमत्य और नैना की नजरें अभी भी सिंग वर्मन को ही देखे जा रही थी उधर सिंग वर्मन की पूरी बात अभी खत्म नहीं हुई थी राज जी का राजा और बहुत बड़ा राजनितिक सिंग वर्मन नैना को सजा सुना कर प्रजा के सामने अपनी छवी खराब नहीं करना चाता था साथ ही वो नैना को सजा दिये बिना छोड़ना भी नहीं चाता था इसलिए वो गेंड को सेनापती अमत्य के पाले में डालते हुए गहता है सेनापती अमत्य के ओधे और उनके इस राज जी के प्रती समर्पन को देखते हुए मैं ये फैसला करता हूँ कि नैना के लिए दंड का निर्धारन वही करेंगे सिंग वर्मन की इन बातों को सुन पूरा राज दरबार वाह वाह कर उठता है हरे महराज कितने दयालू हैं सेनापती के परिवार का सदच से होने के बावजूद इस लड़की को सजा देने का हक उन्होंने सेनापती को ये दे दिया है ऐसे ही बातें इस वक्त पूरे राज दरबार में सुनाई दे रही थी उधर सिंग वर्मन की बातों को सुन अमात्ते उसका चहरा देखता है इसी के साथ दोनों के चहरे पर एक शैतानी हसी आती है और इस हसी को नैना देख चुकी थी नैना की अब काफी इच्छा हो रही थी कि वे सभी को जबाब दे लेकिन परिस्थितियों को देखते वे नैना और थोड़े समय तक चुप रहने का फैसला करती है तभी अमात्ते कहता है महराज के द्वारा दिये गए इस अधिकार के लिए मैं उनका सदा सदा अभारी रहूँगा महराज के द्वारा दिये गए इस अधिकार का उप्योग करते हुए नैना को मैं ये हुक्म देता हूँ कि वो अभी देव बर्मन के कदमों में गिर जाए और उनसे माफी मांगे इसके आगे देव बर्मन जो भी फैसना लेंगे वो मुझे मन्जूर होगा अपने दादा की इन बातों को सुन नैना उसका चहरा देखने लग जाती है मेरे दादा जी को तो सारी सच्चा ही पता है इन्होंने तो इतनी चोटी सी बात के लिए मुझे मरनासन में भी देखा था इसके बात भी ये मुझे माफी मांगने के लिए कह रहे हैं लगता है दाई अम्मा ने जिन घर के दुश्मनों की बात की थी वो यहीं से शुरू होते हैं यही सोचते हैं वे नेना अमात्ते का चहरा देखती रह जाती है नेना को इस तरह खड़ा देख अमात्ते उससे एक बार फिर से कहता है नेना तुम खड़े खड़े मेरा चहरा क्या देख रही हो तुम अभी युवराज से माफी मांगो राज दर्बार में कब से अपने उपर हो रहे अन्याएं को देख रही नैना की सहनशक्ती अब समाप्त हो चुकी थी वो तुरंथी पूरी गंभीरता के साथ कहती है मैं माफी मांगू और वो भी इस उदंड देव वर्मन से पैसा कभी नहीं हो सकता आप सभी जानते हैं देव वर्मन ने पहले मेरे बड़े भाई का नाम लेकर उसे अपशब्द कहती इसलिए मैंने देव वर्मन से बहस की थी मैं इस देव वर्मन से माफी नहीं मांग सकती हूँ नैना के इतना कहते ही अमात्ते घुस्से में उबल पड़ता है वो अपने दोनों दांतों को पीशते हुए कहता है पहले तुमने युवराज की बेज़ज़ती की और अब तुम्हारी इतनी हिम्मत जो तुम युवराज को नाम से संबोधित करोगी उदंड लड़की अभी क्या भी युवराज के कदमों में गिर कर माफी मांग लो वरना मैं यहीं तुम्हारी जान ले लूँगा अमात्ते की इन बातों को सुनने के साथ ही नैना हस पड़ती है उसकी यहासी पूरे राज दरबार में सुनाई देती है हस्ते हस्ते ही नैना कहती है सेना पती अमात्ते आप मुझे माट डालेंगे उसी तरह क्या जैसे आपके सैनीकों ने मुझे आज सुबह पीट-पीट कर मारी डाला था अमात्तक के पूरे खांदान में आज तक उसे किसी ने ऐसे संबोधित नहीं किया था नैना के मूँ से निकले इन शब्दों को सुन वो सोच में डूप जाता है इस नैना के इतनी एक कैसे हिमत होगी जो ये मुझे नाम से संबोधित कर रही है इसके बोलने का तरीका और इसका हत्म विश्वास भी पूरी तरह से बदल चुका है जो लड़की दिना गलती की अपना परीचे भी नहीं दे सकती थी वो आज पूरे राजदरवार के सामने इतनी इस प्रश्टता के साथ बात कैसे कर ली है यही सोचते हुए अमाद तक उसका चहरा देखी जा रहा था तभी नैना कहती है सेना पती अमाद ते हैं दो बाते तो जान ले पहली बात यह कि मैंने आपके युवराज की बैज़्जती नहीं की है मैंनो तो सिर्फ उनका सच से सामना करवाया था और दूसरी बात यह कि इस बात की सजा आप लोग मुझे दे चुके है पहले मुझे यहां के इन गुलामों सैनिकों ने पीटा और फिर मुझे मरने के लिए बगीचे में फेका है इसलिए युवराज देव वर्मन से मैं किसी भी हालत में माफी नहीं मागूंगी नैना की इन बातों को सुन अमात्य कुछ बोलता उससे पहले इस सिंग वर्मन अपना सिंगासन छोड़ खड़ा हो जाता है सिंग वर्मन को ऐसा करता देख पूरे राजदरवार में खलचल मच जाती है तब इस सिंग वर्मन की तीर जैसी नुकिली आवास पूरे राजदरवार में कुँच पड़ती है तुछ लड़की तेरे इतनी हिम्मत जो तु मेरे बोते को इस राजजे के इवराज की बेज़्यती करे मैं अभी तेरा गला काट दूँगा सिंग वर्मन का ये गुस्सा देख पूरा राजदरवार कापने लगता है लेकिन नैना अभी भी उसके सामने निर्विक होकर खड़ी थी वो कहती है महराज आप एक बहुती अनुभवी और प्राकर्मी युद्धा है अगर आप मेरा गला काटेंगे तो लोग क्या बोलेंगे इसलिए मैं आपसे ये विन्ती करती हूँ कि आप युवराज देव वर्मन का मुकाबला मेरे साथ करवाई नैना की इन बातों को सुन सिंग वर्मन कुछ बोल पाता इससे पहले ही देव वर्मन खड़ा हो जाता है और कहता है इस लड़की को अभी तलवार दी जाए मैं अभी इसके साथ युद्ध करूँगा और इसकी गर्दन को इसके शरीर से हलक कर दूँगा देव वर्मन की इन बातों को सुन रही नैना जानती थी कि उसका शरीर अभी बेहत कमजोर है वो तुरंथ ही सिंग वर्मन की ओर देखते हुए कहती है महराज यहाँ पर हर कोई जानता है कि उवराज अभी पांचवी श्रेणी के युद्धा बन चुके है जबकि मैं तो दूसरी श्रेणी की युद्धा भी नहीं हूँ नैना की इन बातों को सुन देव कहता है लगता है डर के मारे इसकी हालत खराब हो गई है सब लोग सची कहते हैं कि नैना किसी काम की नहीं है अमात्ते के परिवार की सबसे कचड़ा सदस्य हो तुम देव वर्मन की इन बातों को सुनने के बाद भी नैना अपना धीरज नहीं खोती वो कहती है नहीं माराज मैं डर नहीं रही हूँ मुझे बस तैयारी के लिए थोड़े दिनों का समय चाहिए इसलिए मैं आपसे एक महने की महलत मांगती हूँ नैना के इतना कहते ही देव फिर से बीच में बोलते हुए कहता है ठीक है तुम एक महने और जिन्दा रह लो इसके बाद मैं तुमसे एक महने के बाद होने वाली राजस्तरिय युद्ध कौशल प्रतियोगिता में मिलूँगा और वहीं सब के सामने तुम्हारा गला काटूँगा देव की इन बातों को सुन नैना कहती है गला किसका कटेगा और कौन जिन्दा रहेगा ये तो अब वक्त ही बताएगा बाकि इस प्रतियोगिता का इंतजार मुझे भी रहेगा इतना कै वहीं खड़ी नैना मुस्कुराने लगती है उदर सिंग वर्मन और सिनापती अमात्ते कभी एक दूसरे का तो कभी नैना का चेहरा देखी जा रहे थे क्या होगा जब एक महिने बाद होने वाली राजस्तर्य युद्ध कौशल प्रतियोगिता में जब भीडेंगे नैना और देव वर्मन अमात्ते की नैना के साथ दुश्मनी की क्या है कहानी और इतने दुश्मनों के बीच अब कैसे रहेगी नैना एक महान युद्धा की बेटी होने के बावजूद नैना को कभी भी उसके खांदान में इज़त नहीं मिली थी काफी छोटी उम्र में ही नैना के माता और पिता का देहान थो गया था नैना के पास उसका देहान रखने वाला सिर्फ उसका भाई और उसकी दाई अम्मा थी भाई के भी युद्ध पर चले जानी की वज़़ से नैना को बचाने वाला अब कोई नहीं था और राजमहल में उसके उपर बहुत सारे जुल्म हो रहे थे आलाकि वापस लौटी नैना ने बीच राजदरवार में युवराज देव वर्मन को चुनोती देकर सबको अचराज में डाल दिया था कुसान देश के राजा सिंग वर्मन के बगल में सिनापती के आसन पर बैठा अमात्ते भी अपनी पोती के इस रूप को देखकर हैरान था ये लड़की इतना बोलना कब से सीख गई इसे न तो ठंक से बात करने आता था और नहीं इसे युद्ध का कोई तरीका मालूम है फिर ये पांचवे श्रेणी के युद्धा ये वर्मन को कैसे आरा पाईगी यही सोचता हुआ अमत्तिया हैरानी भरे निगाहों से नैना की और देखे जा रहा था भरे दर्बार में नैना के इस रूप ने अमत्तिय को इतना चिंतित कर दिया था कि उसके दिमाग में कई तरह के ख्याल आ रहे थे ये लड़की आखिर सैनिकों की पिटाई और उसके बाद उस जानवर के वार से बचके से गई ये तो मुझे नैना लगी नहीं रही है कहीं ये दूसरी लड़की तो नहीं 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 इसका शरीर तो पूरे समय तक मेरे सामने था लगता है इसकी सांसे बस थोड़ी देर के लिए रुक गई थी लेकिन इसके अंदर इतनी हिम्मत कहां से आ गई जो ये युवराज को ललका रही है उधर युवराज देव को प्रतियुगिता के लिए चुनौती देने के बाद नैना राज दर्वार से निकल गई थी नैना यहां आई तो एक कैदी की दरह थी लेकिन वापस जाते जाते उसने कई लोगों का सम्मान अरजित कर लिया था राज दर्वार से बाहर निकलने के साथ थी नैना की मुलाकात अपनी चचेरी बेहन हिना से हो जाती है नैना को इस तरह देख लेक हिना के भी आश्चेर की कोई सीमा नहीं थी वो नैना से कहती है नैना ये तुमने क्या किया तुम्हारी जान बज़ की थी इसके बाद भी तुमने अपनी जान को दुबारे से खत्रे में क्यों डाल दिया नैना को हिना अच्छी तरीके से याद थी उसके भाई की गैर मौजूदगी में हिना ने भी नैना को काफी परिशान किया था नैना को ये सारी बाते याद आती है लेकिन इसके बाद भी वो बेहदी शान्ती पूरवक तरीके से हिना से कहती है इना, मेरी प्यारी बेना, तुम चिंता ना करो, इस बार मैं युवराज देब को पूरे राज्जी के सामने हराऊंगी, उस घमंडी देव वर्वन को मैं सबक सिखा कर रहूंगी नैना की इन बातों को सुनने के साथ ही इना का घुसा भड़क उठता है इना के मन में नैना के लिए जरा भी हमदर्दी का भाव नहीं था, वो नैना से कहती है अरे ओ नैना की बच्ची, तुम युवराज देब को हराने का सपना मत देखो, तुमें पता भी है, युवराज देब के पिता कितने बड़े युद्धा हैं और तो और युवराज देब को युद्ध कौशल की सिख्षा देने वाले, उनके गुरू, इस कुसान देशी क्या, हिमाले से इधर के पूरे शेतर के सबसे बड़े युद्धा हैं, तुम ने हराने के बारे में सोच भी कैसे सकती हो नेना को हिना के इस वैवार तद्धा अपने प्रती उसकी नफरत के बारे में अच्छे से पता था, वो हिना के इन बातों का कोई भी जवाब नहीं देती है, और सिर्फ मुस्कुरा कर आगे बढ़ जाती है, नेना के इस कुटिल मुस्कान को देख, हिना भी उसका चेहरा देखते रह जाती है राजमहल से निकलने के साथ ही नैना की नजरें अपनी बुड़ी अम्मा पर पड़ती है उनके पास जाने के साथ ही नैना कहती है क्या हुआ अम्मा आप यहां क्या कर रही है नैना को अपने पास सही सलामत खड़े देख दाई अम्मा उसको अपने गले स तुम कैसी हो, मुझे तुम्हारी बहुत चिंता हो रही थी, इसलिए मैं यहाँ चली आई, उन जानवरों ने तुम्हें परिशान तो नहीं किया ना। अम्मा को इस तरह परिशान होते देख, नैना उन्हें एक जगह बिठाती है, और कहती है, अम्मा अब वो दिन गए जो कोई भी मुझे परिशान करके चला जाता था, अब इस नैना को परिशान करने वाले खुद परिशान हो जाएंगे, खल तक इस राजमहल में सब अपनी चलाते थे, लेकिन अब अपना समय आ गया है, नैना की बातों को सुन, दाई अम्मा हैरानी भरी लिगाहों से उसका चेहरा देख रही थी, ये तुम क्या कह रही हो बेटी, तुम्हारा बड़ा भाई प्रताब भी या नहीं है, अगर तुमने कुछ कर दिया तो तुम्हें यहां कोई बचाने वाला भी नहीं है, उतनी छोटी सी बात पर तो उन्होंने तुम्हें मारी डाला था, अब तुम फिर से उनसे मत उलजो बेटा, दाई अम्मा को नैना की काफे चिंता हो रही थी, दाई अम्मा की उम्र और उनको यू चिंता करते देख, नैना उन्हें जादा कुछ बताने का फैसला नहीं करती है, वो उनसे कहती है, दाई अम्मा, आप चिंता मत कीजे, मैं किसी से उलज नहीं रही हूँ, आप जाकर अराम कीजे, मैं थोड़ी दे टहल कर आ रही हूँ, इतना कहने नैना दाई अम्मा को उनके कमरे की और भेश देती है, वो चुप चाप, एक बार फिर से उसी पहाड़ी की और निकल जाती है, एक महीने बाद मुझे उस देव से प्रतियुकता करनी है, नैना के इन शरीर के साथ तो मैं उसके आगे दो पल भी नहीं टिक सकूँगी, अगर मेरे पास नलिनी की ताकत होती, तो फिर बात दूसरी होती, यही सब सोचते सोचते नैना एक बार फिर से कुसान देश के सबसे उची चोटी पर पहुँच चुकी थी, उस चोटी पर पहुचने के बाद नैना को आरेमान के वहीं मिलने के उमीद थी, लेकिन नैना को वहाँ कोई नहीं दिखाई देता है, नैना को पहले से ही आ आरेमान पर काफे घुसा अरा था, इसलिए वो आरेमान पर जादा ध्यान भी नहीं देती है। उस पहाल की चोटी पर कुछ समय तक इधर उधर गूमने के बाद नैना थोड़े देर तक ध्यान लगाने का फैसला करती है। योग की मुद्रा में बैठने के बाद नैना अपनी आँखों को बंद करती है और अपने अंदर जाकने की कोशिश करने लगती है। नैना के इस शरीर के पास ज्यादा अध्यात्मिक ज्ञान तो नहीं था। लेकिन वो काफी संजीतगी के साथ अपने पूरे शरीर के भीतर ज्याक रही थी। तब ही नैना को कुछ अजीब सा मैसूस होता है। यह क्या है। यह तो मेरे शरीर के चक्र है। मुझे अपने शरीर के साथो चक्र जागरित क्यों दिख रहे है। मानव शरीर का निर्मान साथ चक्रों से होता है। इन में से कुछ चक्र तो हर किसी के जागरित हो जाते हैं। लेकिन सातों चक्र के एक साथ जागरित होने का मतलब था कि वो इंसान महा मानब बन चुका है। अपने शरीर के भीतर सातों चक्रों के जागरित होने का एसास मिलते ही नैना की आँखे खुल जाती है। अपनी आँखों की खुलने के बाद, नैना अपने पूरे शरीर को देखते हुए सोचती है। जैसे कोई उसके सर के पीछे किठया है यह महसूस होते ही नेना तुरंथ पीछे मूडती है आर्यमान तुम… तुम मेरे सवालों का जवाब दिये बिना कैसे चले गे थे नेना की बातों से उसका हुस्सा साफ चलग रहाता उसकी बातों को सुन आर्यमान उससे कहता है शान्त शान्त बाली का शान्त हर समयों गुस्से में रहना सहत के लिए अच्छा नहीं होता वैसे भी इस शरील के साथ तुम गुस्टा करने के लाइक भी नहीं हो इतना के आरेमान हस पड़ता है आरेमान की हसी नैना को काफी चुपती है और वो और भी ये क्या बहुत की बरा मजाख है? वैसे तुम्हें मैं ये बता दूँ, हैशा शरीर भी मुझे तुमने ही दिया है. नैना की इन बातों को सुन, आरिमान कुछ नहीं बोल पाता है. हाँ, नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं क्या करूँ? नैना को कोई भी स्पष्ठ जवाब नहीं दे पाता है. क्या हुँआ आरिमान, तुम हकला क्यों रहे हो? साब-साब बोल दो कि तुम्हारे पास कोई स्पष्ठ जवाब नहीं है? इतना क्या नैना खड़ी हो जाती है. नैना की बातों को सुन, आरेमान बातों को बदलते हुए कहता है देखो तुम मेरे साथ युद्ध तो कर रही हो ना ना लेकिन तुम शायद ये भूल रही हो कि एक मैने बाद युद्ध के लिए तुमने किसी और को ललका रहा है इसलिए अभी तुम्हारी असली चिंता वो होनी चाहिए ना कि मैं आरेमान की बातों को सुन नैना थोड़ा शान्त होती है हाँ ये बात तो सही कह रहो एक मैने बाद भी इस शरीर के साथ तो मैं धेब को कभी हरा नहीं सकती इस राज्य में तो मुझे सिख्षा देने वाला कोई आचारे भी नहीं मिलेगा नैना अभी ये सब सोची रही थी कि तभी आरेमान उससे कहता है नैना ये तो तुमारी चिंता का सिर्फ सौवा भाग है तुमारे और मेरे सामने तो अभी इससे भी बाड़ा संकट मौझूद है आरेमान के इशारों को नैना समझ रही थी मुझे जल्द ब्रह्मियंत्र को खुजना है मुझे ये बात याद है इतना कह नैना पहाड़ी के किनारे पर जाकर खड़ी होती है और डूपते हुए सुरी को देखने लगती है नैना को यूँ उदास देख आरेमान उसके पास जाते हुए कहता है क्या हुआ नैना तुम इतनी उदास क्यों हो रही हो हम मिलकर इस मुसीबत का सामना करेंगे ना आरेमान के इतना कहते ही नैना पीछे मुड़ती है और हस्ते वे कहती है क्या कहा तुमने हम मिलकर इस मुसीबत का सामना करेंगे तुम भी न अच्छा मज़ाग कर लेते हो आरेमान क्योंकि अगर हमने मिलकर काम किया होता न तो आज मेरा भाई जिन्दा होता और शायद मैं अपनी माँ और उनके खांदान के मौत का बदला ले चुकी होती इतना कहने नैना एक बार फिर से सुरी की और देखने लगती है नैना की बातों को सुनने के बाद आरेमान थोड़ी देर तक चुप रहता है और फिर कहता है नैना जो बीट गई सो बात गई तुम आज की बात करो न मैं आज तुम्हारी मदद के लिए आखड़ा हूँ उस समय ये सारी बाते मेरे वश में नहीं थी आरेमान की इन बातों से नैना का घुस्सा और भी भड़क उठता है तुम यहाँ पर मेरी मदद के लिए भी नहीं आये हो अगर तुम्हें मेरी मदद करनी होती न तो तुम मेरे लिए युद्द लड़ते और तुम्हारी इन शक्तियों के साथ आभी तक मैं दोनों जगहों पर बदला ले लेती लेकिन तुम जैसे कल फालतू थे न वैसे याज भी फालतू हो मुझे तुम्हारे होने या ना होने का कोई फाइदा तो दिखाई नहीं दे रहा है इसलिए तुम्हें जो करने आना वह करो तुम नैना की इन बातों को सुन रहा आरियमान अपनी जगह पर चुप चाप खड़ा था क्या नैना की इन कड़वी बातों के बाद अपना रास्ता बदल लेगा आरियमान नैना कैसे जीते की प्रतियों गिता और कैसे पूरा होगा उसका दोनों जिन्दगियों का बदला आरियमान से समय पर मदद ना मिलने की वज़़ा से नैना उससे काफी जादा गुस्सा थी और आज उसने आरेमान को काफी सुना भी दिया था उधर नैना की बातों को सुनदा आरेमान चुप चाप उसके सामने खड़ा था नैना की बातों को आरेमान खत्म होने तक सुनता है और नैना के चुप हो जाने के बाद कहता है नैना अब तुम चाहे जो भी मानो ब्रहम्यंत्र की वज़े से मेरा और तुम्हारा रिष्टा जुड़ गया है अब तुम इन सब बातों को छोड़ो और खुद के उपर ध्यान दो ऐसी पतली और कमजोर लड़की के साथ युद्ध करने से तो अच्छा है देव आत्मत्या कर ले इतना के आरेमान कभी नैना को देख रहा था तो कभी उससे नजरे चुरा रहा था आरेमान की इन बातों को सुन नैना का घुसा और भी बढ़ जाता है वो अपने दान्तों को पीसते वे कहती है इप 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 मैं तुम्हारा क्या करू आरेमान मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मेरा वश सलता ना तो मैं तुम्हारी जान ले लेती नैना को यू गुसा करते देख आरेमान एक लंबी सांस लेता है और कहता है मैं सच बता रहा हूँ अगर तुम खुबसूरत होती तो मैं खुद ही तुम्हारे लिए अपनी जान दे देता लेकिन अपसोस तुम खुबसूरत भी नहीं हो मतलब खुबसूरत हो लेकिन इतनी दुबली पतली होने की वज़े से लगती नहीं हो अगर तुम आने वाले दिनों में थोड़ा अपनी खुबसूरती पर काम करती हो तो मैं जरूर अपनी जान देने पर विचार करूँगा आर्यमान की इन बातों को सुन नैना हैरानी भरी निगाहों से उसकी और देखते जा रही थी नैना की आँखें उसके घुसे को बया तो कर रही थी लेकिन इस तरह की बाते सुनकर उसके मूँ से कोई शब्द ही नहीं निकल रहे थे थोड़ी देर बाद नैना अचानक मुडती है और आर्यमान के उपर अपने मुक्के से वार कर देती है उधर आर्यमान पहले से ही काफी चकनना था नैना के पीछे मुडते ही वो भी तयार हो गया था और उसके वार को वो अपने हांथों से रोक लेता है ओ नैना तुम क्यों अपनी इन कोमल कलाईयों को कश्ट दे रही हो इन कोमल कलाईयों को देव वर्मन के साथ युद्ध के लिए समाल कर रखो वैसे भी इतनी कोमल कलाईय और इस शरीर के साथ तुम क्या ही युद्ध करोगी इसका अंदाजा मुझे तो लग चुका है आर्यमान ने नैना पर काफी गंबीर तंज किया था आर्यमान की बातों को सुन रही नैना अपने हाथ को उससे छुडाती है और कहती है आर्यमान मैं किसी अच्छे गुरू से सिख्षा लोगी और फिर देव वर्मन से युद्ध करूँगी युद्ध सिख्षा में पारंगत होने के बाद मैं किसी को भी हरा सकती हूँ इसलिए तुम मेरी चिंता मत करो आर्यमान के तंज को नैना ने काफी गंबीरता से ले लिया था और इन बातों को वो काफी आत्मविश्वास के साथ कह रही थी हलाकि नैना के इस आत्मविश्वास का आर्यमान के उपर कोई प्रभाव नहीं पड़ा रहा था वो हस्ते हुए ही कहता है क्या बोला तुमने नैना तुम डेव वर्मन को एक महिने में युद्ध कला सीख कर हरा दोगी अच्छा मजाग था आर्यमान को इस तरह हसते देख नैना उससे घुसा होते कहती है क्या हुआ आर्यमान मेरी इन बातों को सुन तुम्हें हसी क्यों आरी क्या मैं युद्ध नहीं कर सकती तुमने मुझे क्या समझ रखा है यह शरीर भले ही नैना का है लेकिन इसके भीतर की आत्वा तो नलिनी की है न और यह नलिनी भी पाँचमे श्रेनी की युद्धा रह चुकी है यह नैना की बातों को सुन आर्यमान उससे सहमत होते वे कहता है आँ-ाँ नैना बात तो तुम्हारी सही है लेकिन शायद तुम्हें ये नहीं याद है कि इस वक्त नैना दूसरे श्रेनी की भी युद्धा नहीं है अब देव वर्मन से युद्ध लड़ने के लिए नलिनी तो आने वाली है नहीं न वो तो नैना कोई लड़ना होगा रही बात एक महने में युद्ध कला सीखने की त तब भी तुम्हें पांचवे श्रेनी का युद्धा बनने में धाय वर्षों का समय लग जाएगा आरेमान की इन बातों को सुन रही नैना अब चुप थी वो कुछ भी बोल नहीं रही थी और सिर्फ आरेमान की बातों को सुन रही थी उसके चहरे से उदासी साफ जलक रह जी थी नैना को यूँ उदास होते देख आरेमान उससे कहता है नैना ओ नैना इधर तो करो जरह अपने नैना इतना कह वो हस पड़ता है आरेमान को हसते देख नैना एक बार फिर से उसको घूरने लगती है ये देख आरेमान उससे कहता है मुझे माफ करना मैं जरा कभी इदर कभी उधर निकल जाता हूँ वैसे मैं ये कह रहा था कि तुम इस बात को लेकर चिंता मत करो कि तुम एक मैने में देव वर्मन को कैसे हरा पाओगी क्योंकि इस दुनिया का कोई सिक्षक तुमें भले ये न सिखा सकता हूँ लेकिन ये आरेमान ऐसा जरूर कर सकता है आरेमान की बातों को सुन नैना उससे कहती है ठीक है आरेमान मेरी सिक्षा कब से शुरू होगी नैना युद्ध कला को सीखने के लिए काफी बेचेन थी दरसल अपनी पिछली जिंदगी में नलिनी ने अपने पूरे 20 वर्ष लड़कों के साथ युद्ध करते और युद्ध सीखते हुए ही बिता दिये थे वही नैना को इन सब में जरा भी रूची नहीं थी और इसीलिए उसके पास ज्यादा युद्ध कला का ज्यान भी नहीं था यही वज़त ही कि नैना अभी तक सिर्फ दूसरे श्रेनी की युद्धा ही बन पाई थी नलेनी की आत्मा तो नैना के शरीर में आ गई थी लेकिन उसकी युद्ध कला कम अध्यात्मिक ज्यान तथा कमजोर शरीर को देख नलेनी को काफी बेचैनी महसूस हो रही थी नलेनी की बेचैनी को देख आर्यमान उससे कहता है तुम्हारी सिक्षा तो आज से ही शुरू हो जाएगी नैना लेकिन हमें इसके साथ ब्रह्यंत्र को भी खोजने पर ध्यान देना होगा बिना ब्रह्यंत्र के मैं जादा देर तक तुम्हें सिक्षा नहीं दे पाऊँगा ब्रह्म्यंत्र की गैर मौजूदगी में मैं बस तुम्हें एक सिड़ी चड़ा सकता हूँ लेकिन इसके आगे उपर बढ़ने के लिए तुम्हें खुती रास्ता बनाना होगा आर्यमान की बातों को सुन नैना गैरी चिंटा में डूप जाती है मैं इस ब्रह्म्यंत्र को कहां खुजूँ मैं इसके लिए क्या करूँ मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है नैना की बातों को सुन आर्यमान उससे कहता है नैना इस समस्या का समाधान इस तरह परिशान होना नहीं है तुम्हें ब्रह्मियंत्र को खोजने के लिए अपनी अध्यात्मिक शक्तियों को जागरित करना होगा तुम अपनी अध्यात्मिक शक्तियों को बढ़ाओ और फिर ब्रह्मियंत्र को अपने मन से जुड़ने दो तुम्हें उसका पता मिल जाएगा आर्यमान की ये बातें नैना के समझ से बहार थी वो आर्यमान की तरफ देखते हुए कहती है तुम ये सब क्या कह रहे हो आर्यमान ब्रह्मियंत्र का पता मेरे मंद से कैसे चल जाएगा वो मुझसे कब जुड़ गया नैना के इन सवालों को सुन, आरियमान मुस्कूर आता है नैना, जिस वक्त तुमने सच्चे दिल से ब्रह्म्यंत्र से मदद मांगी थी और ब्रह्म्यंत्र ने तुम्हारी मदद के लिए अपने आप से मुझे मुझे मुख़् कर यहां भेजा उसी समय से तुम्हारा और ब्रह्म्यंत्र का रिष्टा जुड़ गया है तुम अब उससे जुड़ गई हो इसलिए खुद की अध्यात्मिक शक्तियों को थोड़ा जागरित करो और ब्रह्म्यंत्र को खोजने की कोशिश करो आरिमान की बातों से सहमत होते हुए नैना कहती है ठीक है आरिमान मैं ऐसा कोशिश जरूर करूँगी वैसे अभी जब तुम यहां नहीं थे उस बक्त भी मैंने ध्यान लगाने की कोशिश की थी जिसके बाद मुझे ऐसा मैसुस हुआ जिसे मिरे शरीर के सभी चक्र जाग उठें लेकिन जब मैंने अपनी आँख्यों को खोला तो मुझे ऐसा कुछ भी महसूस नहीं हुआ नैना की बातों को सुन आरिमान हैरानी भरी निगाहों से उसकी तरफ देखे जा रहा था इस लड़की को ऐसा अभास कैसे हो सकता है अगर ऐसा है तो इसका मतलब यही है कि ब्रह्म्यंत्र कुछ इशारा कर रहा है लेकिन इसकी शक्तियों को देखिये तो बिल्कुल भी नहीं लगता कि इसके सभी चक्र जागरित हो चुके है प्रित्वी पर ऐसे महामानफ तो आज तक सिर्फ गिने चुने लोगी हुए है आरेमान नैना की और देखते हुए इन बातों को सोचने में डूबा हुआ था तब ही नैना उससे कहती है आरेमान आरेमान कहां खो गए हो तुम नेना की बातों को सुन आरेमान उसकी और देखते वे कहता है। कहीं नहीं, वैसे तुम्हें फिर से अगर कबी ऐसा महसूस होता है तो मुझे जरूर बताना। आरेमान ने नेना के सभी चक्र के जागरित होने की बात को काफी संजीट्गी से लिया था। उसकी इस संजीतगी को देख नैना कहती है, ठीक है आर्यमान, मैं तुम्हें इस बारे में बता दूँगी, वैसे तुम मुझे अभी कुछ ग्यान देने की बात कर रहे थे न, मुझे उस बारे में कुछ बताओ न, नैना, आर्यमान को पसंद तो बिलकुल भी नहीं करती थी, लेकिन उससे ग्यान प्राप्ट करना उसकी मजबूरी थी, नैना की इन बातों को सुन, आर्यमान उससे कहता है, नैना, अध्यात्मिक शक्तियां और युद्ध शक्तियां आपस में जुड़ी हुई है, तुम जैसे जैसे युद्ध कला में अपनी श्रेनी बढ़ाती में विना प्राप्ट करके मैं बस तुमें अध्यात्मिक ज्ञान की पहली सीड़ीं चला सकता हूं। इसके बाद तुमें ये बात पहले भी बताई थी, बिना प्राप्ट करके में चलदी नहीं है, अगर तुमने उसे जल्दी पर भी संकट है और मैं भी गायव हो सकता है। आर्यमान के इतना कहते हुए अचानक वहां हवा चलने लगती है और वो धीरे धीरे भाइब होने लगता है। अचानक इस द्रश्य को देख नैना को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। आरिमान आरिमान ये तुम्हें क्या हो रहा है आरिमान को इस तरह धीरे धीरे घायब होते देख नैना काफी गंबिर हो चुकी थी तब ये आरिमान उसके सामने एक बार फिर से सही सलामत आ पहुंचता है आरेमान को इस तरह सई सल्मत देख नईना उसे कहती है आरेमान, तुम्हें क्या हो ग्या था? कहाँ चले गेते तुम नईना की बातों को सुन आरेमान हसते हुए कहता है मैं कहीं गया नहीं था, मैं तो बस तुम्हें ये दिखा रहा था कि ब्रहम्यंत्र के ना मिलने पर मैं कैसे गाइब हो सकता हूँ बस आरेमान की इन बातों को सुन नैना घुस्सा करते हुए कहती है अरे ये कोई मजाक का समय है बताओ मुझे क्या ये मजाक के लिए सही समय है मुझे अब बस मेरी सिक्षा के बारे में होता हूँ मैं कैसे अपनी अध्यात्मिक शक्तियों और अपने युद्दिग्यान को बढ़ा सकती हूँ नैना की बातों से उसकी गंभीरता साफ जलक रही थी ये देख आरेमान अपने जेप से एक कागस का टुकड़ा निकालता है और नैना को देते वे कहता है इन्हें लेकर जब इतना कै आरेमान वहां से अच्छानक खायब हो जाता है क्या आरेमान की सहायता से ब्रह्मियंत्र को खोच पाने में नैना हो पाईगी काम्याब क्या है नैना के सभी चक्रों के जागरी धोने के एहसास का रहसी है कुसान देश की सबसे उची पहाड़ी पर खड़ी नैना अपनी आखों के सामने सूरज को ढलते हुए देख रही थी आस्मान में उड़ता पक्षियों का जुंट अपने घुंसनों की ओर बढ़ रहा था तो उसे पहाड़ से नीचे किसान अपने पश्वों को अपने घर की ओर लेकर जाते हुए दिखाई दे रहे थे आर्यमान नैना के हाथों में कागस का एक टुकड़ा पकड़ा कर गायब तो हो गया था लेकिन नैना को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था वो आर्यमान से और भी जानकारी चाहती थी लेकिन आर्यमान को बुलाने का कोई तरीका इस वक्त उसके पास नहीं था पहाड़ी पर खड़ी नैना खुब जोर जोर से आवाज लगाती है आर्यमान आर्यमान तुम कहा हो आर्यमान नैना के काफी चिलाने के बाद भी आरेमान वहां पर नहीं आता है लगता है आरेमान ऐसे यहां नहीं आएगा एक बार फिर से पहाड़ी के किनारे से कुदने का नाटक करती हूँ हाँ, इस तरीके से तो वह यहां जरूर आ जाएगा नैना यह सोचते हुए पहाड़ी के किनारे की तरफ बढ़ रही थी तब ही उसके पीछे ख़ड़ा आरेमान उससे कहता है हाँ, इस बार उस किनारे पर गई न, तो मैं खुद तुम्हें धक्का दे दूँगा आरेमान के अवाज सुनते ही, नैना पीछे मुड़ते हुए कहती है आरेमान, तुम बिना पूरी बात पताए कहां चले जाते हूँ तुमसे पूरी बात जाने मिना मैं आगे क्या करती और फिर मेरे पास तुम्हें बुलाने का कोई तरीका भी तो नहीं है न इसलिए मैं ये रास्ता अपना रहे थी नैना की बातों को सुन, आरेमान अपने सर पर हाथ रखते हुए कहता है अरे तुम इसका तरीका मुझसे भी पूच सकती थी वैसे मुझे बुलाने के लिए तुम्हें जादा कुछ नहीं करना है तुम बस सच्चे दिल से मुझे याद करना, मैं वहाँ चला आउंगा आरेमान की बातों को सुन, नैना उसकी और देखते हुए कहती है ठीक है आरेमान, वैसे तुमने ये कौन सा पर्चा मुझे थमा दिया है इस पर्चे का तो कुछ मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मैं इसका क्या करूँ? नैना की बातों को सुन, आरेमान उस पर्चे को अपने हाथों में ले लेता है नैना, ये जड़ी बूटिया है, तुमें इने किसी दवाखाने से लेकर आना है आरेमान इतना कह है, पर्ची एक बार फिर से नैना को थमाने लगता है ये देख नैना समझ जाती है कि आरेमान गायब होने वाला है नैना उस पर्ची को वापस लेने से पहले ही आरेमान से कहती है नहीं नहीं अभी मुझे मेरे कुछ और भी सवालों के जवाब चाहिए तुम इन आश्टियों से क्या करोगे और ये मेरी कैसे साहता करेंगे ब्रह्मियंत्र से मैं ग्यान कैसे अर्जित करूँगी और वो मेरी कैसे साहता करेगा मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा आरिमान तुम पहले मेरे सभी सवालों का जबाब दो उसके बाद यहां से जाना नैना के पास काफी सवाल थे ये देख आरिमान उससे कहता है तुम अभी इन आश्टियों को खरीद लो इसके बाद जब तुम कल मुझे से मिलोगी न मैं तुम्हें आगे की सारी बात बताऊँगा ब्रह्मियंत्र के बारे में पूरी जानकारी तो मैं तुम्हें कल भी नहीं दे पाऊँगा क्योंकि उसे जानने के लिए तो इनसानी जन भी कम पड़ जाएगा लेकिन तुम ब्रह्मियंत्र के बारे में कल बहुत सारी बाते जान जाओगी अब ये पर्ची पकड़ो मैं याँ से जा रहा हूँ इंसानों के पास अभी तक ब्रह्मियंत्र के बारे में जादा कुछ जानकारी नहीं थी और इसलिए नैना को भी इससे जुड़ी ज्यादा बातें नहीं पता थी उधर आर्यमान के इतना कहने के बाद भी नैना परची को नहीं पकड़ती है नैना को इस तरह दूर हटते देख आर्यमान उससे कहता है अब क्या हुआ नैना, अब तुम इस पर्ची को क्यों नी पकड रही हो आरेमान की इस बात को सुन नैना उससे कहती तुम भी मेरे साथ बाजार चलो आरेमान, सूरज रहलने वाला है अगर हम अभी पहुँचे, तब ही हमें दवा मिल पाएगी पर फिर हम खल सुबे आगे का गाम शुरू कर सकते हैं नैना की बातों को सुन आरेमान हैरान होते वे कहता है तुम भी चलो, मैं तुमारे साथ बाजार क्यों चलो, मुझे वाँ कोई काम नहीं है आरेमान के इतना कहने से पहले ही, नैना अपना पहला ख़दम बढ़ा चुकी थी वो अब पहाड़ी से नीचे उतर रही थी और चलते चलते ही आरेमान से कहती है मेरे पीछे आओ, मैं तुमारी कोई भी बात नहीं सुनने वाली हूँ तुम्हें मेरे साथ चलना ही होगा, आखिरकार मैं अबोद नैना, उन जड़ी बूटियों को कैसे पहचान पाओगी, सोचो ज़रा इतना कह, नैना मुस्कुराते वे आगे बढ़ जाती है नैना की बातों को सुन, आरेमान को मन मार कर उसके पीछे पीछे चलना पड़ता है नैना, ये सही बात नहीं है, मैं तुमारी मदद के लिए आया हूँ इसका मतलब ये नहीं है कि तुम उसे यूँ हर काम करवाओगी, मेरी भी कोई अपनी इज़त है आरेमान की बातों को सुन, नैना उससे कहती है उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, अगर तुम मुझे सूरज ढलने से पहले बाजार में बनी सबसे बड़ी दवा के दुकान के पास पहुँचा देते तब मैं तुम्हारी इज़त भी करती, लेकिन ऐसे में इज़त के बारे में, क्या ही बोलू, नैना की इन बातों को सुन, आरेमान उसके बरावर में आता है सुनो, पहुचाने के लिए तो मैं तुम्हें चांद तक पहुचा सकता हूँ, लेकिन एक जवान लड़की और एक इतने खुबसूरत लड़के को एक साथ देख, ये जमाना क्या सोचेगा आरेमान की बाते नैना को बकवास लग रही थी, वो आरेमान से कहती है, आरेमान पहली बात तो यहां वहां की है नहीं, दूसरी बात तुम इसकी चिंटा मत करो, अगर पहुचा सकते हो, तो मुझे वहां पहुचा दो नैना की बातों को सुन आर्यमान कहता है हम दोनों का भी एक दूसरे को जानना जरूरी है पैदल चलते हैं रास्ते में बाते करते हुए हमारी भी जान पेचान हो जाएगी इतना कह आर्यमान मुस्कुराने लगता है थोड़ी देर तक लगातार चलने के बात नैना और आर्यमान आखिरकार कुसान शहर में बने सबसे बड़े दवाखाने तक पहुँच गये थे सूरज अब ढल चुका था और सभी लोग दुकान को बंद करने में लग गये थे उस दवाखाने के भी बंद होने का समय हो चला था कि तब ही नैना और आर्यमान वहाँ पहुच जाते हैं कुसान शहर के सबसे बड़े दवाखाना शाही दवाखाना में आपका स्वागत है यहाँ पर आपको प्रित्वी पर मौजूद वो सारी दवाएं मिल जाएगी जिनें भी आज तक मानवत्ता के ध्यास में खो जा गया है नैना और आर्यमान के उस दवाखाने में जाते ही वहाँ की विशिष्टा उसे सुना ही पढ़ने लगती है इस आवाज को सुन नैना और आर्यमान अपनी नजरें इधर उदर गुमाते हैं तो उन्हें वहाँ बैठा हुआ एक दोता रिखाए देता है वही दोता इन बातों को लेकर वहाँ आने वालों का स्वागत कर रहा था शाही दवा खाने के इस खूबी को देख नैना काफी आश्यर चकित होती है उदर आर्यमान की नजरें अपने अगल बगल की सबी चीजों को देख रही थी आर्यमान को वहाँ कुछ एसास हो रहा था इस जगह पर कोई तो है जो हम पर नजर रख रहा है आर्यमान को उस दवा खाने में जाते ही इस बात का एहसास हो गया था कि कोई उस पर नजर रख रहा है मैं नैना की नजरों के सामने से गायब भी नहीं हो सकता हूँ हमारा यहाँ जारा समय तक रुकना सही नहीं है यही सोचते हुए आर्यमान जल्द जरूरत की जड़ी बूटियों को लेकर वहाँ से निकलना चाहता था थोड़ी देर में नैना के सामने एक आदमी आ खड़ा होता है और उससे कहता है आपको क्या चाहिए महतरमा उस आदमी की बातों को सुनते ही नैना आर्यमान से लिया वह पर्चा उसकी तरफ बढ़ा देती है उस पर्चे को देख वह आदमी कहता है ठीक है मैं अभी इन जड़ी बूटियों को निकाल देता हूँ इतना कह वह आदमी आगे बढ़ता है तब ही पीछे से आती एक आवाज उसे रोक लेती है हरो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं तुमने कहा था इस दवा से मेरा दाथ ठीक हो जाएगा लेकिन वो भी अभी तक ठीक नहीं हुआ है एक बेहदी सजे धजे भेश में वहाँ खड़ी औरत इतना कह दवा की कुछ शिश्यों को लकड़ी की बनी मेच पर पठक देती है ये देख सबकी निगाहें उस औरत की और मुड़ जाती है उस औरत का चैरा देखते हुए वही खड़ा आदमी उससे कहता है महतरमा आप इस दवा को लेकर कल ही गई थी आपके दाग को ठीक होने के लिए आपको इसे अपने चैरे पर कम से कम पंदरा दिनों तक लगाना होगा उस आदमी की बातों को सुनते ही वह औरत भड़कते वे कहती है अरे तुमारी हिम्मत कैसे ही मुझसे जुबान लड़ाने की मैं वर्मन परिवार चाती हूँ तुमारे इस दवा खाने को नो मैं आज ही बंद करवा दूँगी हाँ उस वारत की बातों को सुन दुकान का वो आदमी मुस्कुराते वे कहता है महतरमा शायद आपने इस शाही दवा खाने को कोई आम दवा खाना समझ रखा है लेकिन आपको ये पता नहीं है कि सिर्फ कुसान शहर और देशी नहीं बलकि अन्ने कई बड़े बड़े राज्यों के भी राजा और सेट यहां इलाज के लिए आते हैं इसलिए आप इसे बंद करने की धमकी ना ही दीजिए तो अच्छा है अब अगर आप यहां से शांती पुर्वक तरीके से नहीं गई तो हम आपको यहां आने से प्रतिबंदित कर देंगे इसके बाद आप कभी भी इस दवा खाने में अपने कदम नहीं रख पाएंगी उस आदमी की इस पश्टता को देख नैना और आरेमान दोनों हैरान थे उधर उस आरत को भी ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसने पूरे वर्मन परिवार की धज्यां उड़ा कर रख दियो दुकानदार की इन बातों को सुन वो औरत तुरंट वहां से निकलने लगती है और जाते जाते कहती है हाँ हाँ मैं इस दवा खाने को बंद करवा करी दम लूंगी अब ना तुम अपनी उल्टी गिंती शुरू कर दो उस औरत के दवा खाने से निकलने के साथ ही वहां ख़ड़ा आदमी नैना और आर्यमान से कहता है माफ कीजिएगा लेकिन मुझे अब इस घटना को यहां के मालिक से बताना होगा मैं अभी आता हूँ इतना कह है वो आदमी दोड़े दोड़े सीड़ियों के उपर चला जाता है उस आदमी को उपर जाते देख आर्यमान को अपना शक सही लगने लगता है मैं सही था जरूर कोई नो कोई हम पर नज़र रख रहा था उपर बैठा वो आदमी वही होगा आर्यमान उन आदमीयों की बातों को सुनना चाहता था लेकिन नैना की वज़े से वो वहां से जा नहीं पाता है उधर शाही दवा खाने में खड़ा वो आदमी उपर पहुचते ही कहता है चोटे मालिक वो वर्मन परिवार की वारत वो आदमी अभी अपनी बातों को पूरा कर पाता उससे पहले उसके सामने बैठा शक्स उसे रोकते वे कहता है अरे उसकी धमकियों का मेरे उपर कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है मेरी चिंता तो इस वक्त ये सामने खड़ी लड़की है उस शक्स की बातों को सुनते ही दवा दुकांदार कहता है चोटे मालिक लेकिन ये लड़की तो अभी यहां आई है और इसने बेहत साधारन जड़ी बूटिया लाने को कहा है फिर आपको इसे लेकर चिंता क्यों हो रही है दुकांदार की बातों को सुन वो शक्स बेहदिक गंभीरता के साथ कहता है हर वक्त चिंता दुश्मनों की नहीं होती कभी-कभी इंसान अपनों को भी देख चिंती थो उड़ता है शाही दवा खाने में मिले इस शक्स का नैना के साथ क्या है रिष्टा क्या आर्यमान की मदद से अपनी आध्यात्मिक शक्तियों को जागरित कर ब्रह्म्यंत्र को ढूंड पाईगी नैना आर्यमान के साथ दवा खाने से जड़ी बूटिया लेने गई नैना को वहाँ वर्मन राजपरिवार की एक जगडालू आरत मिल जाती है अलाकि नैना का उस आरत से कोई विवाद नहीं होता है लेकिन वह आरत वहां मौचूद दुकांदार से जगडा करके चली जाती है इसके बाद वह दुकांदार तुरंथ ही अपने मालिक को इस घटना से जूड़ी जानकारी देने के लिए दुकान के उपर बने कमरे में चला जाता है उधर नीचे खड़ा आरेमान इधर उधर देख काफी परेशान हो रहा था इस दवा खाने में कुछ न कुछ खिचड़ी तो जरूर पक रही है यह दुकांदार भी कपसी उपर गया है लेकिन अभी तक यह नीचे नहीं आया है जरूर यह लोग नैना से ही जुड़ी कुछ बाते कर रहे हैं आरेमान का यह शक बिलकुल ही सही था उपर से सभी बातों पर नजर रख रहा दुकांदार का मालिक नैना को लेकर काफी चिंतित था उसे इस तरह परिशान देख दुकांदार कहता है क्या हुआ चोटे मालिक आप इतना परिशान क्यों हो रहे हैं इस लड़की से आपका क्या रिष्टा है दुकांदार की बातों को सुन वो शक्स खड़ा हो जाता है शाहिद तुमने इस लड़की को नहीं पहचाना है ये साधारन से दिखने वाली लड़की इस संसार के सबसे महान युद्धा वीरभद्र की बेटी है वो शक्स की बातों को सुनते ही दुकांदार बहुचक्का रह जाता है चोटे मालिक क्या बूलने आप ये ये वीरभद्र बाबू और प्रतिभा बेटी की बेटिया है क्या ये सच है लेकिन आपने आज तक मुझसे ये सारी बाते क्यों चुपाई दुकांदार की ये बातों को सुन वो शक्स कहता है मैं तुमसे क्या बताता आज से पहले इस लड़की को देख कोई कहनी सकता था कि ये उसी वीरभद्र और प्रतिभा की बेटी है वीरभद्र और प्रतिभा का बड़ा बेटा यहां युद्ध में नाम पर नाम कमा रहा है सिर्फ उसके नाम से सामने वाली सेना आदी खाली हो जाती है उसी वीरभद्र और प्रतिभा की छोटी बीटी, मन्द बुद्धी है, इसे तो तलवार तक भी पकड़ना नहीं आता लेकिन आज इसका रूप काफी बढ़ला हुआ है, आज इसकी वीरता की कानी पूरे महल में गुंच रही है बस, इसलिए मैंने आज तुम्हें इसकी सचाई बता दी, उस शक्स की बातों को सुन दुकांदार कहता है इस दुनिया ने वीर्भद्र और प्रतिवा के साथ काफी अन्याय किया है, उनके साथ बहुत बुरा हुआ ये कहते हुए दुकांदार की आँखों में आशु आने लगते है इन आशुओं को देख सामने खड़ा शक्स कहता है रो मत रामु काका, वीर्भद्र और प्रतिवा पर अन्याय करने वाले तो हमी थे न? न जाने हमने उनको अलग करने के लिए कितनी कोशिशे की थी, उनके उपर कितने जुल्म हुए थे मुझे तो आज भी विश्वास नहीं होता कि कोई उतना जुल्म सह कैसे सकता है इन से मिलेंगे? दुकानदार की इन बातों को सुनते ही, उस शक्स के चेहरे के भाव अचानक से बदल जाते है वो काफी गंबीर होते वे कहता है, नहीं रामु काका, आप जाएए, आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपके चेहरे पर ऐसा भाव बिल्कुल ना है, जैसे आप उसे जानते हैं, वैसे वो जो भी दवा ले जाए, आप उसके बारे में मुझे भी बताईएगा उस शक्स की इन बातों को सुनने के साथ ही, रामु नीचे चला जाता है नीचे आने के साथ ही, रामु एक बार फिर से पूरी तरह से दवा दुकानदार के भेश में ढल जुका था वो नीचे आने के साथ नैना की और देखे बिना ही कहता है आपको जो जड़ी बुटी चाहिए, वो बहुत ही आम है, मैं अभी उन्हें आपके लिए बान देता हूँ इतना कहने के बाद, रामु तुरंत काम में जुट जाता है और कुछी मिनटों में वो नैना के जरुरत की सारी जड़ी बुटियों को एक जुले में डाल कर लियाता है ये रही आपकी जरुरत के हिसाब से सारी जड़ी बुटियां इन जड़ी बूटियों के लिए आपको दस स्वरन मुद्राएं देनी होगी, आप इने जमा कर दीजिए। दस स्वरन मुद्राओं के बारे में सुनते ही, नैना की हालत खराब होने लगती है। दरसल नलिनी तो शुरू से एक राज परिवार में पली बढ़ी थी, इसलिए उसके पास पैसों की कोई कमी नहीं थी, लेकिन नैना के हाला ठीक इसके विपरित थे, उसे हर पाई के लिए संघर्ष करना पड़ता था। उसने जड़ी बूटियां तो ले ली थी, लेकिन उसके पास कोई स्वरण मुद्रा नहीं थी, वो उदास निगाहों से आर्यमान के और देखती है, लेकिन आर्यमान भी अपनी भटी जिब दिखाने लगता है। नैना की इन बातों को सुन, रामु कहता है, अरे कोई बात नहीं बेटी, तुम इने ले जा और धन कल दे जाना, वैसे भी तुम काफी हच्छे परिवार की लग रही हो, मुझसे जूट थोड़ी ने बोलोगी। पीछे मुड़ मुड़ कर उस शक्स को देखे जा रहा था। उस दवा दुकान में हुए अजीब एहसास को आरेमान अभी भी नहीं बूल पाया था। आरेमान के सवाल का जवाब देते हुए। नैना कहती है, नहीं आरेमान, वो मेरे रिष्टेदर क्यों होंगे। वैसे तुम मुझे एक बात बताओ, दुनिया में जितने भी जिन होते हैं न, वो अपने साथ वालों को मुँ मांगी दौलत देते हैं, उन्हें हर तरह की सुक्षिविधाएं देते हैं, और एक तुमो, तुमारे पास दस सुने के सिक्के भी नहीं है। नैना के हाथों यू बज़ती होते देख, आरेमान परेशान हो चुका था, वो कहता है, देखो मैंने जिन के जैसा कहा है, जिन नहीं कहा है, और फिर जर्वत तुमें है तो धन भी तो तुम ही दोगी, अपनी जिम्मेदारियों से तुम पीछे क्यों अट रही है, पैसे भ तुम बड़ी-बड़ी बाते बनाना जानते हो, अगर मेरी इतनी परवार हैती न, तो कबसे मैं इस जोले को उठा कर चल दी हूँ, तुमने इसे पकल क्यों नहीं लिया है, नैना की बातों को सुन, आरेमान उससे कहता है, राजमेल अभी हाँ से थोड़ी ही दूर है, इतन तुम अकेले इतनी देर रात तक कहा थी, तुम्हें तो पता है न, ये दरवाजा संदिया होने के साथ ही बंद कर दिये जाते हैं, सैनिक की बातों को सुन नैना कहती है, अकेले कहा, मेरे साथ तो ये था, इतना कहा, जैसे ही नैना पीछे मुड़ती है, आरेमान गायब हो आरेमान के गायब होने की वज़े से नैना को दूसरा बहाना बनाते हुए कहना पड़ता है, बस आज थोड़ी खरीदारी में ज्यादा समय लग गया, नैना का जवाब सुन, सैनिक उससे थोड़ी देर तक और पूछताश करता है, और फिर अंदर आने देता है, राजमहल म अंदर आने के साथ ही, नैना तुरंट अपनी दाई अमा के पास चली जाती, इतनी रात गए, नैना को आते देख, दाई अमा उसे खाना खिलाती और कहती है, बेटी नैना, तुम इतनी रात गए, अकेले मत गुमा करो, यहाँ पर तुमारे काफी सारे दुश्मान है बेट कौन बचाएगा? अमा की बातों को सुन, नैना कहती है, आप चिंता मत किजी अमा, अब मैं तुरंट ही आ जाए करूँगी, वैसे अमा आपने सुबह उस धेडिये की कहानी पूरी नहीं बताई थी, अब अभी कोई दखल नहीं देगा, आप मुझे उसकी पूरी कहानी बत कहती है, क्या हुआ अमा, आप इतनी चिंता में क्यों आ गई हैं? नैना की बातों को सुन, अमा उसकी ओर देखते वे कहती है, बेटी, तुम मुझ से उसके बारे में मत पूछो, अगर मैंने तुम्हारी और उसकी दुश्मानी का कारण बताया, तो वो मुझे माट इतना क्या अमा थर थर कापने लगती है, अमा को यूँ डर से कापते देख, नैना उससे कहती है, अमा आप चिंता मत कीजी, किसी को भी कुछ पता नहीं चलेगा, वैसे अगर आपको उसकी और मेरी दुश्मानी के बारे में बताने में डर लग रहा है, तो आप मुझे उस लोग साथ इसी राजमहल के आस पास में ही बिदाई थी, लेकिन उसे आज तक ऐसे किसी भी जानवर के बारे में नहीं पता था, आज इस जानवर के बारे में पता चलने के बाद से नैना इसे जानने के लिए काफी उथ शुत थी, नैना की बातों को सुन, दाई अमा केहती नैना बेटी, मैं तुम से इस बारे में बात ही नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन तुम भी बहुत जिद्धी हो, बिना इसके बारे में जाने नहीं मानोगी, चलो, मैं तुम्हें इस जानवर की जन्म की कहानी पताती हूँ. दाई अम्मा के इतना कहते ही, नैना काफी खुश हो जाती है, वो दाई अम्मा के पास ही अपना बिस्तर लगा लेती है, और वहीं लेट जाती है। उसका जादू उसके इश्ट देव से मिला वर्दान था। नैना के सर पर हाथ फेर रही दाई अम्मा उसे कहानी सुनाए जा रही थी। और नैना उनकी बातों को काफी ध्यान से सुन रही थी। क्या है जादूगर और उस रहस्मई जानवर के बीच का संबंध। क्या शाही दवा खाना में है नैना का कोई शुबचिन तक या वो भी है कोई दुश्मन। दाई अम्मा से इनसान रुपी भेडिये की कहानी सुनने के लिए नैना ने काफी जिद की थी। और आखिरकार दाई अम्मा भी नैना को इस इंसान रुपी भेडिये की कहानी सुनाने को तैयार हो गई थी। दाई अम्मा के पासी लेटी नैना काफी ध्यान से उनकी कहानी को सुन रही थी। दाईयम्मा कहती है। उस जादुगर के पास काफी शक्तियां थी, पर वो काफी शक्तिशाली भी था। उसकी शक्तियों को देख, लोग भी उसे जादुगर कम और जादु टूना करने वाले ज़्यादा समझने लगे थे。 कई लोगों का ये भी कहना था कि वो जादूगर ज्यादा शक्तियां प्राप्त करने के लिए इनसानों की बली भी देने लगा था कहते हैं अमावस की काली रात में एक गाउं के कुछ बच्चे लायब हो गए ये खबर जब उस गाउं के मुख्या को मिली तो फिर सब उन बच्चों को खोजने के लिए निकल गए दाई अमा की बातों को ध्यान से सुन रही नैना अचानक उन्हें रोकते वे खेती है अमा वो गाउं कौन सा था नैना के सवाल को सुन दाई अमा उससे कहती है बेटी इस बारे में मुझे भी ज़्यादा नहीं पता तुम आगे की कहानी सुनो इतना क्या है दाई अमा फिर से अपनी कहानी शुरू कर देती है काफी देर तक मुख्या के नित्रित में उस गाउं के लोग उन बच्चों को खोजते रहें लेकिन उन्हें कोई सुराग नहीं मिला रात काफी गैरी हो गई थी और पूरे जंगल में भी सन्नाटा पसर गया था इसके बाद भी मुख्या और उस गाउं के लोग बच्चों को खोजना जारी रखते हैं तबी मुख्या की नजर एक गुफा से आरी रोशनी पर पढ़ती है मुख्या और गाउं के लोग जब वहां पहुंचते हैं तो उन्हें वहां वो जादुगर दिखाई देता है साथ ही बच्चे भी वहां दिखाई पढ़ते हैं लेकिन जादुगर उनका गला काटनी वाला था ये देख मुख्या अपनी तलवार निकालते हैं और बिजली की गदी से उस जादुगर का गर्दन कलम कर देते हैं इतना सुनते ही नैना कहती है दाई अमा जब ओ जादुगर मरी गया था तो फिर आखिरकार इस जानवर ने कैसे जन्म ले लिया नैना को फिर से बीच में बोलता देख दाई अमा उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहती है जरा धीरच रखो बेटी धीरच से इस कहानी को सुनोगी तो खुद सब कुछ सामने आ जाएगा दाई अमा की बातों को सुन नैना चुप हो जाती है और दाई अमा अपनी कहानी के अगले हिस्से को सुनाना शुरू करती है उस जादुगर को मार कर मुखिया ने उन बच्चों को बचा लिया और वहां से उन्हें ले आया लेकिन उस जादुकर ने मरने से पहले ही शैतान की पूजा शुरू कर दी थी अब उस पूजा का प्रवाब था या संयोक ये तो पता नहीं लेकिन अचानक वहाँ एक भेडिया आता है कहते हैं उस भेडिये ने जादुकर के गिरे हुए खून को चाट लिया इसके बाद जादुकर की आत्मा उस भेडिये में आ गई और वो आधा इनसान तदा आधा भेडिये के रूप में बदल गया इसके बाद उस भेडिये ने मुखिया पर भी हमला कर दिया और इनसानों से उसकी दुश्मानी की शुरूआत हो गई वो बेडिया समय के साथ और भी दाकतवर होता गया और अब इनसानों द्वारा उसे हराए जाना काफी मुश्किल है दाई अम्मा की कहानी को सुनने के साथ ही नैना के मन में धेर सारे सवाल आ रहे थे लेकिन उसने दाई अम्मा से पहले ये वादा कर रखा था कि वो जादा सवाल नहीं करेगी सोने की कोशिश कर रही नैना के मन में कई तरह के सवाल चल रहे थे अगर इस इंसान के रुबाले भेडिये का जन्म ऐसी ही वाय तो भी इसकी मेरे साथ क्या दुश्मनी हो सकती है मुझे सच्चाई का पता लगाना ही होगा इनी बातों को सोचते हुए नैना की आँखें लग जाती है और वो सुभ़ दाई अम्मा के जगाने के बाद ही जाकती है सुभ़ जागने के साथ ही नैना को एक साथ कई काम याद आते है मुझे आज आरेमान से भी मिलने जाना है लेकिन उससे पहले मुझे शाही दवा खाने वाले को भी दस स्वरन मुद्राएं देनी है मेरे पास तो अभी एक फूटी कोड़ी भी नहीं है मैं दस स्वरन मुद्राएं कहां से लाऊंगी स्वरन मुद्राएं ना होने के वज़े से नैना काफी चिंता में डूबी हुई थी दाई अम्मा से मांग लो क्या नहीं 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 उनके पास भी इतने पैसे कहां से आएंगे यही सोचते सोचते नैना अपने कमरे से बाहर निकल जाती है राजमहल की शानों शुकत को घूरते हुए नैना सेनापती के निबास से निकल कर मुख्य सड़क तक आ चुकी थी तभी नैना से एक लड़की टकराती है अरे नैना तुम? तुम कहां घूम रही हो? मैं तुमें कल से ढून रही हूँ? नैना को भी इस लड़की का चेहरा अच्छी तरीके से याद था ये नैना की दोस्त निशा थी निशा, मेरी सकी, मैं इस राजजी को और तुम्हें छोड़कर कहां जाऊंगी? मैं यही हूँ नैना की बातों को सुन निशा कहती है बेन, तुम इतनी भी भोली मत बनो पूरे राजमहल के साथ साथ इसके बहार भी आजकल तुमारे ही चर्चे है सब बस तुमारे बारे में बात कर रहे है कि कैसे तुमने उस कमीने देव को प्रतियोगता के लिए ललका रहा है मुझे तो इस बात से बेहादी खुशी हुई है देर से ही सही लेकिन तुमने भी कल दिखाई दिया कि तुम महान युद्धा वीर भद्र की बेटी हो तुमारे पिता इस राजजी के साथ साथ हिमाले से इधर के पूरे शित्र के सबसे महान युद्धा थे उन्होंने तो राजजी स्तरिय के साथ हंतर राश्टिय युद्धा का भी खिता था मुझे बहुत गर्व है कि तुम अपने पिता के ख़द्मों पर आगे बढ़ रही हो अपने पिता से जुड़ी ज़्यादे तो नैना के पास नहीं थी लेकिन उनकी यू तारीफ सुन नैना को उन पर काफी गर्व हो रहा था नैना की आँखों में ये गर्व साफ साफ दिख सकता था तब ही नैना के दिमाग में कुछ ख्याल आता है अभी मैं निशा से बीस सुरन मुद्राइं उधार ले ले दी हूँ इसके लिए ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी ये सुरन मुद्राइं या उनके बड़ले कोई कीमती वस्तू मैं इसे जल्दी वापस कर दूँगी यही सोच नैना अपने दोस्त निशा से कहती है निशा मुझे कुछ काम है और इसके लिए मुझे सुरन मुद्राइं चाहिए क्या तो मुझे बीस सुरन मुद्राइं उधार दे सकती है नैना के इतना कहते ही निशा तुरन अपनी पोटली खुलती है और नैना के हाथों में बीस सुरन मुद्राइं थमा देती है निशा के इस कदम की उम्मीद नैना को भी नहीं थी वो कहती है सकी, मैं तुम्हें जल्दी ये वापस कर दूँगी, अभी मुझे बहुत सरूरी काम है, मैं चलती हूँ, तुमसे जल्द मिलूँगी नैना की बातों को सुन निशा मुस्कुराते हुए कहती है कोई बात नी है नैना, वैसे भी जो मेरा है, वो तेरा है इतना के निशा हस पढ़ती है, निशा की बातों को सुन नैना भी मुस्कुराती है और उससे विदा लेकर आगे बढ़ती है थोड़ी देर में नैना शाही दवा खाने के दरवाजे पर खड़ी थी जल्दी से इनका उधार चुका देती हूँ, फिर मुझे आरेमान से भी मिलने जाना है यही सोचते हुए नैना अंदर जाती है, लेकिन उसे आज काउंटर पर वो आदमी नहीं दिखाई देता है नैना अपनी नजरें इधर उधर गुमाती है, लेकिन फिर भी उसे कोई दिखाई नहीं देता अजीब बात है, कोई ऐसे दुकान को खुला छोड़कर कहां जा सकता है, वो गल वाला तोता भी आज यहां नहीं है यही सोचते हुए नैना आवाज लगाती है इस तरह आवाज लगाने के साथ ही नैना को अचाना उपर सीडियों पर किसी के चलने की आहट मैसूस होती है लगता है उपर चे कोई आ रहा है यही सोचते हुए नैना चुप होकर किसी के सामने आने का इंतजार करती है नैना को यह सुनाई दे रहा था कि धीरे धीरे वो शक्स सीडियों से नीचे उतर रहा है थोड़ी ही देर में नीचे पर आने के बाद वो शक्स नैना से कहता है जी कहिए आपको क्या खरीदना है दुकान के पटल पर खड़ा वो शक्स वही था जो कल उपर के कमरे में बैठा हुआ था नैना उसे देख पहचान नहीं पाती है कल यहाँ पर कोई और बैठा हुआ था मैं उनसे कुछ जड़ी बूटियां खरीदी थी मुझे उन्हें धन लोटाने है नैना की बातों को सुन वो शक्स कहता है हाँ, रामू काका ने मुझे बताया था आपके दस स्वर अन्मुद्राएं बाकी हैं आपों मुझे दे दीजिए मैं रामू काका को इस बारे में बता दूँग अपने सामने खड़े उस शक्स को देख नैना को काफी अजीब मैसूस हो रहा था क्या मैं इनने जानती हूँ इनने देख ऐसा क्यों लग रहा है जैसे मैं इनसे पहले मिल चुकी हूँ उस शक्स को देख नैना उसके बारे में याद करने की कोशिश करने लगती है लेकिन फिर भी नैना को कुछ नहीं यादा रहा था उधर नैना को यूँ चुपचाप खड़े देख वो शक्स कहता है क्या हुआ आप इस तरह चुप क्यों खड़ी है आप मुझे पैसे दे दीजिए मुझे और भी काम है नैना को इस तरह सामने खड़ा देख उस शक्स के भी दिल की धड़कने बढ़ रही थी मैं इसके सामने ये जाहिर नहीं कर सकता हूँ कि मैं इसे जानता हूँ ये तो मुझे नहीं पैचानती होगी इसलिए भी अंजान बनकर रहना ही सही है हाँ उस शक्स को देखने के साथ ही नैना के मन में उसे जानने की दिल्चस्पी बढ़ने लगी थी वो शक्स से कहती है देखिए मैं आपको जानती नहीं हूँ अगर आप मुझे अपना परिचे देंगे मैं तब ही आपको ये सोरन मुद्राय दे सकती हूँ नैना की बातों को सुन सामने खड़ा शक्स मुस्कुराते वे कहता है ठीक है मैं इसके लिए तयार हूँ मेरा नाम हर्शवर्धन है और मैं इस दवा की दुकान का मालिक हूँ क्या इतना जानना आपके लिए काफी है आप अब मुझे धन दे सकती है या मैं अपनी पूरी कुंडली आपके सामने लेकर आओ ये बाते कहते वे हर्शवर्धन के चहरे पर मुस्कान थी हर्शवर्धन को इस तरह मुस्कुराते देख नैना को कुछ समझ नहीं आ रहा था हर्शवर्धन की मुस्कान ने नैना को और भी उल्जन में डाल दिया था वो हर्शवर्धन की तरफ दस सोने के सिक्के बढ़ाते वे कहती है ये रहे आपकी दस स्वर्ण मुद्राएं आप इने मिला लिजे वैसे हर्शवर्धन जी क्या मैं आपसे एक निजी प्रशन पूछ सकती हूँ नैना का ये सवाल सुनते ही हर्शवर्धन उसकी और देखते वे कहता है हाँ पूछे आप कोई भी प्रशन पूछ सकती है हर्शवर्धन के इस जवाब को सुन नैना उससे कहती है हर्शवरधन जी मैंने आपको पहले कभी नहीं देखा है लेकिन मुझे ऐसा हैसा है कि हम पहले मिल चुके हैं क्या हम सच में पहले कभी मिलें क्या हमारी मुलाकात पहले हो चुकी है क्या आप मुझे पहले से जानते हैं नैना के इन सवालों को सुन हर्षवर्धन शांत भाव से उसके चेहरे को देख रहा था क्या नैना के सवालों के बाद उसे सारी सच्चाई बता देगा हर्षवर्धन इन जड़ी बूटियों के साथ क्या करने वाला है आरिमान और कैसे ब्रहम्यंत्र को डूंडे की नैना जड़ी बुटियों का धन चुकाने के लिए नैना शाही दवा खाना पहाँच चुकी थी और वहां उसकी मुलाकात हर्षवर्धन से होती है हर्षवर्धन की नजर कल से ही नैना के उपर थी और वो उसके बारे में हर बात जानता था उधर नैना को भी हर्षवर्धन से मिलकर काफी अजीब एसाज होता है और वो हर्षवर्धन से अपनी पहचान के बारे में पूछ लेती है नैना के इस सवाल को सुन हर्षवर्धन चुप चाप वहीं खड़ा था हर्षवर्धन को इस तरह खड़ा देख नैना उससे कहती है क्या हुआ हर्षवर्धन जी आपने मेरे सवाल का जबाब नहीं दिया नैना की ये बात सुन हर्षवर्धन मुस्कुराते हुए कहता है नहीं ऐसी कोई बात नहीं मैं बस जरा याद करने की कोशिश कर रहा था वैसे ये दुनिया काफी चोटी है तो हो सकता है कि हम पहले भी मिल चुके हो या हो सकता है कि हम ना भी मिलें नैना के सवाल का हर्षवर्धन को इस पश्ट जवाब नहीं देता है उसकी बातों को सुन नैना सोचती है मुझे ही कुछ गलब फैमी हो रही होगी पिछले कुछ दिनों मेरे लिए काफी मुश्किल रहे हैं वो सकता है यह उसी का असर हो यही सोचते हुए नैना पैसे देकर चुपचाप वहां से निकल जाती है शाही दवाखाना से निकलते वक्त नैना के दिमाग में कई तरह की बाते चल रही थी लेकिन इन बातों को अपने दिमाग में दबा कर वो एक बार फिर से कुसान देश के सबसे उचे पहाड की तरफ बढ़े चले जा रही थी पहाड के उपर चड़ रही नैना कभी इंसान रूपी भेड़ी है तो कभी उस दवा खाने के बारे में सोच रही थी अगर यहाँ पर कोई ऐसा भेड़िया रहता है तो यहाँ का राजा उसका शिकार क्यों नहीं कर रहा है अगर ऐसा कोई भेड़िया कौशल देश में होता है तो मैं तो अभी तक उसके शरीर में अपने कई बान उतार चुकी होती कौशल देश के बारे में याद करते ही नैना की आँखें भरने लगती है अपने पिछले शरीर को छोड़ने से पहले नैना ने अपनों की मौत देखी थी और इस बात ने उसे तोड़ कर रख दिया था अपनों को खोने का नैना के दिल पर काफी बड़ा बोश था और इसकी याद आते ही उसके रफतार धीमे पड़ जाती है नैना अब बहद ही धीमी गती से उस पहाड के उपर चड़ रही थी पहाड के उपर जाने वाले उस रास्ते पर जल्दी कोई आता जाता नहीं था और नैना अकेली ही उपर जा रही थी नैना को उपर चड़ते समय अपने दोनों तरफ सिर्फ जंगल ही जंगल दिखाई दे रहा था इस रास्ते से तो मैं कल भी गई थी फिर भी ऐसा लग रहा है मानो यहां का जंगल और भी घना हो गया है यह आसपास से कैसी हाट आ रही है कोई मेरे पीछे तो नहीं है कि कोई उसके पीछे पीछे आ रहा है लेकिन उसे कोई दिखाई नहीं देता है कोई ने कोई तो यहां जरूर है कहीं वो भाई इंसान रूपी भेड़िया तो नहीं है मुझे अब काफी चुकरना रहना होगा यही सोचते हुए नैना अपने कदमों की रफ़तार को थोड़ा बढ़ाती है उपर जाती नैना के दिमाग में अचानक आर्यमान को बुलाने का ख्याल आता है लेकिन अगले सेकेंड वो इस ख्याल को अपने दिमाग से निकाल देती है अगर मैंने आर्यमान को बुलाया तो वो मदद करने के करीब जाते जा रहे थी उसका यह एसास और भी गहरा होते जा रहा था अचानक उसे महसूस होता है कि जैसे जाडियों मेंसे कोई उस पर नजर रख रहा है नैना के पास कोई हथियार तो नहीं था लेकिन वो तुरंत ही एक पेड़ की टहनी को तोड़ती है और जाडियों क कि तरफ देखने लगती है कौन है कौन है कौन है यहां मैं कहती हूं बहार आजा वरना अंजाम काफी बुरा होगा नैना के इस तरह धमकी देने के बाद भी उसके सामने कोई नहीं आता है जाडियों से आती सरसराट की आवास नैना को अब डराने लगी थी आस तक तो मुझे ऐसा ऐसास कभी नहीं हुआ फिर आज ये क्या है यही सूच नैना एक जगा पर खड़ी हो जाती है अचानक नैना को मैसूस होता है जिसे कोई उसके दाई तरफ की जाडियों में पैठा हुआ है यह आभास होते ही नैना आउनो देखती है नताव और अप बचाओ जी बचाओ मुझे मुझे कोई बचा लो मेरी जान बहुत कीमती है मुझे कोई बचा लो जी बेहदी सुरीली सावास को नैना ने पहले भी कहीं सुना था ये ये तो उस दवादुकान वाले तोते की आवास है इसका मतलब यहां कोई इंसान नी बलकि तोता है नैन की बात सुनते ही जाड़ियों के पीछे से एक बड़ा सा जंगली तोता उड़ते हुए बहार निकलता है अईयों रामा तुम बहुत खतरनाक जी तुम तो अभी हमको मारी डालता मैं चोटा सजीब और तुमने मुझे पर डंडे चामला किया ये सही नहीं जी इस तोते को यहां क्या कर रहे हो तुम तो उस दवा दुकान में काम करते हो न फिर तुम्हारे यहां आने का क्या करने और ये तुम इस तरह से बाते क्यों कर रहे हो नैना की बातों को सुनते ही लाल और हरे रंग का वो तोता हसने लगता है लगता है आपको भी सब की तरह घलत फहमी ह जोगे जी, वो शाही दवा खाना में काम करने वाला मैंनी जी, वो मेरा भाई मंगू और मैं चंगू, मैं चंगू, वो मंगू, हम दोनों जुडवा भाई होता जी, लेकिन वो उस दवा दुकान के मालिक ने उसको अपना मुफ्त का दो आरपाल बना लिया, मैंने तो उसे न कुलियवा कापी पसंद जी उस तोते ने एक बार फिर जो बोलना शुरू कर दिया तो चुप होने का नाम ही नहीं ले रहा था ये देख नैना उससे कहती है हरे अरे चुपो जा भाई तुम उस तोते के भाई या रिष्टेदार जो भी हो तुम यहां क्यों आयो और मेरा पी कैसी दुनिया जी मुझ जैसे शरीप पर कोई ऐसा इलजाम कई से लगा सकता जी आप मुझे क्यों बदनाम करती जी माई तो शरीप मेरे घर में भी मा बेन है मैं आपको कैसे चेड़े सकता जी तोता चंगु की इन बातों को सुन नैना हैरानी भारी निगाहों से उसकी और देख रही थी तुम कितने बड़े नाटक बाज हो बचसे तो तुम मुझे छेड़ सकते भी नहीं हो लेकिन मैं तुम्हें ये नहीं कह रही कि तुम मुझे छेड़े रहे हो मैं तो तुम से ये पूछ रही हूं कि तुम मेरे पीचे क्यों आये हो नैना के इतना कहने के अब एक पेड की डाल पर बैठ जाता है उस डाल पर बैठे बैठे चंगु तोता कहता है ऐसा नहीं बोलने का जी पहले मैं भी बहुत सारी लड़कियां छेड़ता मुझे इसमें मज़ा बहुत आता फिर मेरी जिन्दगी में मैं सोनू आती सोनू ने मुझे बिल्कुल बदल कर रख दिया मैं सोनू का बहुत ऐसान बन जी सोनू मेरी चान चंगु की इन बातों को सुन नैना सोचती है ये तोता अभी तक काफी बखवास कर चुका है अब अगर ये सच्चाई नहीं बताता है न तो मुझे इसे अभी खत्म करना पड़ेगा ये सोच नैना काफी गंबीर होते वे कहती है चंगु या मंगु तुम चाहे जो भी हो आप अगर तुमने सच्चाई नहीं बताई न तो मुझे तुमारी जान लेनी पड़ेगी मुझे बस मेरे सवाल का जवाब चाहिए नैना के चेहरे से अब गंबीरता साफ जलग रही थी नैना को इस तरह गंबीर देख चंगु कहता है आप बहुत गुस्से वाली जी मैं तो बस कल से ही आपको देख रहा हूं जी आप अकेले इस रास्ते से उपर जाती मुझे बहुत चिंता होती ये रास्ता सुंसान न जी इसलिए मैं आपके साथ देती अगर आप मुझे गुलाम नहीं बनाती तो मैं हमेशा आपके साथ रहती चंगु की इन बातों को सुन नैना के चेहरे की गंभीरता थोड़ी कम होती है आला कि उसे अभी भी चंगु की बातों पर जरा भी यकिन नहीं था ये तोता चूट बोलने वाला भी हो सकता है या फिर ये भी हो सकता है कि उस दवा दुकान के मालिक ने इसे मेरे पास भेज दिया हो अभी मैं इसे अपने साथ ले चलती हूँ आरे मानी अब इसकी असली पहचान करेगा यही सोच नैना उस तोते से कहती है ठीक है तुम मेरे साथ चलो लेकिन अब पुरे रास्ते कुछ मत बोलना नैना की बातों को सुन चंगु से कहता है मैं तो बाप से कुछ नहीं बोलता जी लेकिन आपको सुनू की कहानी तो सुनाना पड़ता सुनू की कहानी मैं आदी नहीं चोड़ सकता सुनू मेरी महिला मित्र बेदी सुन्दर उसके गरदन पर एक दिल का एक निशान भी होता उसी निशान को देख मैंने सुनू का अपना दिल दे बैठा जी सुनू दिल की बहुत अच्छी हम दोनों में बहुत प्यार लेकिन हर कहानी का कोई न कोई खलना एक जरूर होता मेरी कहानी कभी होता नैना के लाख मना करने के बावजूद भी चंगू उसे सुनू की पूरी कहानी सुना कर ही दम लेता है पूरे रास्ते चंगू की बक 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 सुनते सुनते नैना पहाड़ी के सबसे उची छोटी पर आ चुकी थी वहां आते ही वो चंगू से कहती है चंगू पहाड़ी के किनारे की तरफ चलो इतना के नैना थोड़ा आगे बढ़ जाती है नैना के आगे बढ़ते ही वहाँ आरेमान आ जाता है और नैना से कहता है इतनी देर अगर इतनी देर करोगी तो सिख्षा कैसे गरण करोगी इतना कहते ही आरेमान की नजर उस तोते पर पढ़ती है आरेमान भी उसे तुरंद पहचान जाता है वो हैरान होते हुए नैना की तरफ देखता है और कहता है तुम्हारे हाँ पहले से काफी दुश्मन है अब तुम इस तोते को क्यों यहां ले आई हो ये तो उस दवाखाने का तोता है न आरेमान की बातों को सुन नैना उसके पास जाते हुए धीमे आवाज में कहती है इसका कहना है कि ये उस तोते का भाई है मैं इसकी पहचान के लिए इसे तुम्हारे पास ले आई हूँ मुझे भी उस दवाखाने में थोड़ा आजीब लगाता अगर ये तोता दवाखाना वाला तोता साबित होता है तो हम इसे पकल कर इससे पूछताज भी कर सकते है नैना की ये बाते आरेमान को भी सही लगती है और वो उस तोते को ध्यान से देखने लगता है क्या इस रहस्माई तोते की सच्चाई का आरे मान लगा पाएगा पता क्या चंगु तोता बोल रहा है सच या फिर वो सही में कर रहा है नैना की जासुसी क्या पता है उल वो सही में कर दा इसलिए स्चाई का आरे मान लगाद़ झाल शींग। शाही दवा खाने वाले एक तोती की तरह, एक और दूसरा तोता देख नैना, उसे आरेमान के पास ले आई थी. वो तोता तो दवा खाने वाले तोते का भाई होने का दावा कर रहा था. लेकिन नैना को उसकी बातों पर यकीन नहीं था, और इसलिए वो उसे आरेमान के पास ले आई थी. उस तोते को अपने सामने देख, आरेमान भी काफी हैरान था, और वो उन दोनों में फर्क पता करने की कोशिश कर रहा था. खुद के तरफ इतनी ध्यान से आरेमान को देखता देख, वो तोता कहता है. तुम कोन होता जी? तुम हमको इतना क्यों कूरता? मैं तो इन मोतरमा के साथ आता, मुझे नहीं पता था. इनके साथ मुफ्त में एक साथ भी आता. आयो, मैं भी तुमारी तरह लड़का होता. तुम मुझे इतना मत न भूलो जी, मुझे शर्म आता न. चंगू की बकबक पहले की ही तरह चालू थी. ये देख नैना उससे कहती है. चंगू, शांती से बैठो. पहले हमें सच्चाई का पता चलने दो. तुम सच बोल रहे हो या फिर तुम वही दवा खाने वाले तोता हो? नैना की बाते खत्म होने के साथ ही, आरेमान उससे कहत है. सच्चाई का पता चल चुक है. मुझे समझ मागया है कि सच्चाई क्या है? आरेमान के इतना कहते ही, नैना और चंगू, उसकी तरफ देखने लगते हैं. आरेमान को चुप देख, चंगू कहता है. बताओ जी, आपको किस सच्चाई का पता चलता? मुझे भी आते हुए कहता है सच्चा ये की ये तोता सच बोल रहा है ये उस दवा खाना वाला तोता नहीं है अब ये उसका भाई या फिर कोई और ये मुझे नहीं पता आरेमान की बातों को सुन चंगु कहता है तोते की इन बातों को सुन आरेमान उससे कहता है वैसे तुम यहां क्यों आया है तुम्हारा यहां आने का मकसद क्या है कड़क अवाज में पूछे गए आरेमान के इन सवालों को सुन चंगु कहता है चंगु ने फिर से बोलना शुरू कर दिया था और वो अब चुप होने का नाम ही नहीं ले रहा था उसकी बातों को सुन नेना उसे चुप कर आते हुए कहती है चुप हो जा मेरे भाई मुझ पर रहम कर और चुप हो जा वैसे मेरा एक काम है तुम मेरे लिए नीचे जाकर नजर रख सकते हो कोई भी उपर आये तो मुझे आकर बता देना नैना की इन बातों को सुन चंगू कहता है चंगू की बातों से उसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी नैना को मिल चुकी थी वो तुरंथी प्यार से कहती है ठीक है चंगू अब मैं और तुम मित्रें चंगू तुम मेरी मदद नहीं करोगे तो और कौन करेगा इसलिए मेरी बात माल लो तुम मेरी थोड़ी मदद कर दो न मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ नैना की इन बातों को सुन चंगू थोड़ा खुश होते हुए कहता है इतना के चंगू उड़ जाता है और नीचे की और चला जाता है चंगू की इन बातों को सुन आरेमान अपना सर पकड़ते हुए कहता है अरे अरे ये कितना बड़ बोला है तुम इससे थोड़ा बचकरी नैना नैना आरेमान की बातों को सुन नैना उसकी तरफ देखती है और कहती है तुम मेरी चिंता मत करो, वैसे तुम्हें कैसे पता चला, वो सच बोल रहा है नैना के सवाल को सुन, आरिमान कहता है दवा खाना वाला तोता पालतू था, इसलिए उसके पंक को समय समय पर काटा जाता रहता था लेकिन इस तोते का पंक पूरी तरह जविक्सित था, इसलिए मुझे इसका पता चल गया वैसे तुम यह सब छोड़ो, मैंने जो पर्ची दिया था, तुम उन जड़ी बूटियों को तो लेकर आई हो न आर्यमान की बातों को सुनते ही, नैना पोटली की तरफ इशारा करती है जड़ी बूटियों को देख, आर्यमान उसे अपने पास लाने के लिए कहता है एक और नैना और आर्यमान मिलकर, जड़ी बूटियों के साथ कुछ नया करने जा रहे थे दोधर दूसरी और शाहिद दवाखाने में भी अभी उनकी ही बाते चल रही थी दवाखाने के दूसरे तल पर खड़ा रामू, अपने सामने बैठे उस शक्स से कहता है चोटे मालिक, आप नैना के सामने भी गये, आपने उससे मिल भी लिया आपने उसे अपना जूटा नाम भी बता दिया, ये सब क्या है चोटे मालिक? दवाखाने के उपर बने उस कमरे में, सामने की दिवार पर बने एक सुराख से प्रकाश की एक किरण अंदर आ रही थी, वो कमरा काफी बड़ा था और राशनी की किरण उस कमरे के अंधेरे को दूर करने के लिए काफी नहीं थी अंधेरे में ही बैठा वो शक्स रामू से कहता है रामू काका, हमने अभी सिर्फ नैना की बहादूरी की बाते सुनी है उसने अपना प्रदर्शन अभी तक नहीं दिखाया मैं उसके सामने अपनी पहचान अभी कैसे जाहिर कर सकता हूँ उस शक्स की बातों को सुन, रामू कहता है लेकिन छोटे मालिक, वो आपकी भांजी है भगवान न करे अगर आपका भांजा प्रताप युदिस से वापस नहीं आया तो इसी के उपर कितनी जिम्मेदारिया होगी आपके राजगराने के लोग इसे अपनी आँखों का तारा बना कर रखेंगे आपको उससे अपनी पहचान बता देनी चाहिए थी रामू की बातों को सुन, वो शक्स थोड़ी देर तक चुप रहता है उसके चुप भी उस कमरे के अंधेरे को और भी गहरा कर रही थी थोड़ी देर तक चुप रहने के बाद वो शक्स कहता है रामू काकाप, आप अच्छी तरह से ये जानते हैं कि हमारा खानदान जल्दी किसी के साथ रिष्टे नहीं जोड़ता है विरवद्र की हमारे खानदान में काफी इज़त थी क्योंकि वो एक महान युद्धा था उसके पास स्वर्क से लेकर नर्ख तक हर जगह युद्ध जीत कर अपना जंडा फैराने की काबलियत थी अब अगर ये भी उस तरह की युद्धा नहीं हुई तो इसे हमारी खानदान में कभी इज़त नहीं मिलेगी अपने छोटे मालिक की बातों को सुन रामू काफी परेशान होते वे कहता है छोटे मालिक लेकिन आप भी जानते हैं उस अमात्ते के खानदान में नैना के कितने दुश्मन भरे पड़े हैं फिर भी आपने उसे उन भेडियों के बीच में अभी तक यूँ ही रहने दिया है आपको उसे पहले ही यहां ले आना चाहिए था रामू की बातों को सुन वो शक्स एक लंबी सांस लेता है और कहता है रामू काका मैं आपको पहले भी इस बारे में बता चुका हूँ नैना अगर कमजोर रहती तो हमारा खानदान उसे कभी नहीं अपनाता नैना को हमारे परिवार के साथ आने के लिए उसे पहले अपनी शमता को साबित करना होगा उसके बाद ही मैं नैना को अपने खांदान मिला सकता हूँ इतना कह वो शक्स दिलकुल चुप हो जाता है रामु भी समझ जाता है कि बिना अपनी कुशलता को साबित किये हुए नैना को अपनी ही माँ का खांदान सुईकार नहीं करेगा वो मुड कर वहां से जाने लगता है तब ही वो शक्स कहता है रामु का का अगली बार वो आया है तो आप उसे अमात्तिक या परिवार से बचकर तहने के लिए समझा देना इन बातों को सुन रामु ठीक ठीक है मालिक कहता है और नीचे उतर जाता है उधर इन बातों से बिलकुल अंजान नैना आर्यमान के साथ पहाड़ी के किनारे पर खड़ी थी वो आर्यमान से कहती है आर्यमान मैं इन जड़ी बूटियों को जब से लाई हूँ तुम कुछ समानों को जमा करने में जूटे हो तुमने मुझे बताया नी की हम ब्रह्मियंत्र को कैसे डूंगने वाले है नैना के लिए सबसे पहला काम ब्रह्मियंत्र को डूंगना था वो उसके बाद ही बाकी किसी काम में हाथ लगाना चाहती थी नैना की बातों को सुन आर्यमान हसते वे कहता है नैना दीरज रखो, मैं तुम्हें सारी जानकारी दूँगा आरिमान की बातों को सुन नैना कहती है सारी जानकारी छोड़ा आरिमान, तुम मुझे बस इतना बताओ तुम इन जड़ी बुटियों से क्या करने वाले हो नैना की ये बात सुन आरिमान उसके सामने खड़ा होता है और कहता है नैना अमारा पहला काम ब्रह्मियंत्र को ढूंडना है ब्रह्मियंत्र एक बहुत शक्तिशाली अंत्र है उसकी शक्तियां अपार है लेकिन उस ब्रह्मियंत्र को धारन करके उसकी शक्तियों का इस्तमाल करने के लिए इनसान का ताकतवर होना भी बहुत जरूरी है तुम्हारी करुण पुकार की वज़े से ब्रह्मियंत्र का पहला दर्वाजा खुल गया है और उसने मुझे तुम्हारे साथ जोड दिया है लेकिन जब ब्रह्मियंत्र तुम्हारे पास आएगा तो उसका अगला दर्वाजा खुलने के लिए ये जरूरी होगा कि तुम आठवी श्रेनी की युद्धा बन चुकी हो बिना आठवे श्रेनी के युद्धा बने उसका अगला दर्वाजा तुमसे नहीं खुलेगा और तुम उसके शक्तियों का जादा देर तक इस्तेमाल नहीं कर पाओगी आरिमान की इन बातों को सुन नैना उससे कहती है तुम कैसी बेबकुफो वाली बाते कर रो आरिमान अभी मैंने ब्रह्मियंत्र को खोजा नहीं और तुम उसके अगले दर्वाजे को खोलने की तैयारी करने लगे पहले हमारा ब्रह्मियंत्र को खोजना जरूरी है नैना बात बात पर आरिमान के उपर भड़क उठती थी नैना को घुसा करते देख आरिमान उसे समझाते वे गहता है नैना हम अभी एक तीर से दो शिकार करने जा रहे है ब्रह्मियंत्र के अगले दरवाजे को खोलने के लिए तो तुम्हारी श्रेनी का बढ़ना जरूरी है साथ ही ब्रह्मियंत्र को खोजने के लिए भी तुम्हारी श्रेनी का बढ़ना आवश्यक है उसके बाद ही तुम अपने अध्यात्मिक शक्तियों का प्रयोक करके ब्रह्मियंत्र को खोच सकती हो आर्यमान की बातों को सुन नैना हैरान होते वे कहती है आर्यमान तुमने मेरे ग्यान को बढ़ा कर मुझे बहतर युद्धा बनाने की बात कहिए लेकिन मुझे ब्रह्मियंत्र कब मिलेगा मैं उसे कैसे खोजूँगी नैना की बातों को सुन आर्यमान घाटी की और देखते वे कहता है यही चिंता तो मुझे भी खाया जा रही है नैना अगर तुमने जल्दी ब्रह्मियंत्र को नहीं खोजा तो अगले कुछ दिनों में मेरा अस्तित्व हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा क्या ब्रह्मियंत्र को खोज आर्यमान का अस्तित्व बचा पाएगी नैना नैना को जल्द एतनी ताकत के लिए सिक्षा कैसे दे पाएगा आर्यमान ब्रह्मियंत्र को खोजने के साथ ही उसके अगले दरवाजे को खुलने के लिए भी नैना को अब अपने ज्ञान के अस्तर को बढ़ाने की जरूरत थी अगला कि उसके लिए पहली प्रात्मिक्ता ब्रह्मियंत्र को खोजने की थी उधर आर्यमान ने ब्रह्मियंत्र के बिना उसका स्तित्व जल्द खत्मोने की बात करके नैना को और भी चिंता में डाल दिया था आरिमान की बातों को सुन नैना उससे कहती है आरिमान तुमने मुझसे बात कई बार की है क्या तुम मुझे बता सकते हो कि हमारे पास इसके लिए कितने दिनों का समय है पहाडी के किनारे पर ख़ड़ा आरिमान नैना की इस बात को सुन पीछे मुड़ता है नैना इस बारे में मुझे ज़्यादा तो नहीं पता लेकिन तुम उसे जितनी जल्दी खोज लो उतना अच्छा है ब्रह्मियंत्र ने मुझे कोई समय तो नहीं बताया किन्तु मैं उसके बिना ज़्यादा समय तक और जावान नहीं रह पाऊंगा देरे देरे मेरी ओर्जा शिन होते जाएगी और फिर मुझे अंतरिक्ष का अंधकार अपनी और खींच लेगा इन बातों को कहते कहते आरेमान की नजरे खुद से ही आसमान को निहारने लगती है उसका हसमक चहरा गहरी चिंता में डूबा हुआ था और नैना उसके चहरे से ही उसकी चिंता का अंधाजा लगा रही थी आरेमान के चहरे को देख नैना उससे कहती है आरेमान तुम्हारी चिंता सही है लेकिन मैं तनी जल्दी अपने युद्धा किश्रेणी को कैसे बढ़ाओ तुमने ये तो कह दिया कि मुझे इसमें ज्यादा परिशानी नहीं होगी लेकिन युद्धाओं को इसमें सालू लग जाते हैं अगर तुम्हारे पास कोई तरकीब है तो तुम मुझे बताओ ना नैना की इन बातों को सुन आरेमान सोचता है एक युद्धा तो तुम्हारे भीतर भी है नैना तो मैं फिर इसे युद्धा किश्रेणी को बढ़ाने के लिए जादा मदद की ज़रत तो नहीं पढ़नी चाहिए लेकिन फिर भी मैं तुम्हारी मदद करूँगा आरेमान को यूँ चुप खड़ा देख नैना उससे दुबारा सवाल करती है आरेमान मेरे अध्यात्मिक शक्तियों को बढ़ाने के लिए तुमने क्या हुजना बनाई है तुमने इन जड़ी बूटियों को भी मंगवा है तुम इनके साथ क्या करने वाले हो नैना के आवास सुनते ही आरेमान उसकी तरफ देखता है और कहता है हाँ नैना आज हम कुछ नए प्रयोग करने वाले हैं अलाकि ये प्रयोग नए नहीं और मेरे लिए कटिन भी नहीं है लेकिन तुम्हें उनके उपर ज्यादा ध्यान देना होगा मैं एक इंसान नहीं हूँ इसलिए मैं इन प्रयोगों को नहीं कर सकता हूँ मैं सिर्फ तुम्हारा मार्क दरशन करूँग और इसके बाद की सारे प्रक्रिया तुम्हें खुद से पूरी करनी होगी आरिमान की बातों को सुन नैना कहती है ठीक है आरिमान तुम मुझे बताते चलो मैं तैयारी शुरू करती हूँ इतना कहनेना और आरेमान नई शक्तियों को हासिल करने के लिए तैयारी में जुट जाते हैं उधर वर्मन परिवार के नीजी आरामग्री में सिंग वर्मन अपने अस्थान पर बैठा आराम फर्मा रहा था उसके बगल में बैठा उसका पोता देव वर्मन अपने दादा के साथ मिलकर राज जी के हिसाब किताब से जुड़े कामों को देख रहा था तब इस सिंग वर्मन के कमरे में देव की बहन और उसकी खुट की पोती मेंका का आगमन होता है अपने दादा के सामने आते ही मेनिका उसकी और देखते हुए कहती है दादा जी मैंने आपके मंतरी को कली बता दिया था कि उस शाही दवा खाने वाले की दुकान मुझे बंद चाहिए लेकिन उसकी दुकान अभी भी चालू क्यों है मेनिका की इन बातों को सुन सिंग वर्मन की भोएं तन जाती है वो मेनिका को अपने पास बुलाता है और उससे बेहदी धीमे स्वर में कहता है कई काम इंसान के वश्च के बाहर के होते हैं और ये भी वही काम है मंत्री ने मुझे ये बात कली बता दी थी किन्तु ये संभव नहीं है तो मैं इस तरह वहाँ पर जाकर अंगामा नहीं करना चाहिए था मेनका अपने साथ कई अर्मान लेकर अपने दादा के पास आई थी लेकिन सिंग वर्मन ने उना अर्मानों को कुचल कर रख दिया था ये देख वहीं बैठा देव वर्मन खड़ा होता है और कहता है दादा जी आप इस राज जी के राजा हैं और मैं यहां का यूव राज हूँ फिर हम एक दवा की दुकान को कैसे नहीं बंद कर सकते हैं अगर मेरी बहन उसे बंद करने की धंकी देकर आई है तो मैं अभी अपने सैनी को को लेकर जाता हूँ और उस दुकान को तहस नहस करके उसके मालिक को बंदी बना कर लेकर आता हूँ कोई मेरी बहन की बजज़ती करे और वो इस राज्जे में अपना वैपार नहीं कर सकता। देव को इस तरह घुसा करते देख, सिंग वर्मन उसे बैठने का इशारा करते हैं। शान्त हो जाओ देव वर्मन, तुम अभी राजनीती नहीं समझते हो। इस दुनिया में केवल कुसान राज्जी ही नहीं है, और यहां केवल वर्मन परिवार ही नहीं है। उस शाही दवा खाने में लोग यहां ही नहीं बलकि सुदूर के कई राज्जीों से भी दवा खरीदने आते हैं। इमाले के उत्तर तरफ के कई राज परिवार के सदस्य उनके पास ही दवा लेने आते हैं और फिर उस दुकान का मालिक भी कोई आम इंसान नहीं है इसलिए तुम अभी शान्त हो जा, अभी हम कुछ नहीं कर चकते इसके बाद सिंग वर्मन मेंका की तरफ देखते वे कहता है मेंका तुम कल मेरे साथ शाही दवा खाना में चलोगी और अपनी उस उदंड़ता के लिए उनसे माफी माँगोगी देव वर्मन दवा खाना ना तोड़े जाने की बात पर तो शान्त रह गया था लेकिन उसके लिए ये सुनना बेहदी और सहनिय था कि उसकी बेहन वहाँ जाकर माफी माँगे सिंग वर्मन की इस बात को सुनते ही वो तुरंत भड़ते वे कहता है दादा जी आप कह क्या रहे हैं मुझे राजनीती नहीं आती लेकिन मेरी बेहन और आपकी पोती जब माफी माँगेगी तब आप अंदासा लगए ये कि हमारे इज़त का क्या होगा सभी लोग वर्मन खंदान के बारे में क्या सोचेंगे फिर आप ये क्यों बोल जाते हैं हिमाले के उत्तर दिशा की और बसे इन साथ राजियों का जो समू है उस सामराज जी के होने वाला राजा की पत्नी हमारी अपनी बेहन है वो शाही दवा खाने चाहे किसी का भी हो लेकिन इस सामराजी के होने वाले समराट के आदेश के खिलाब भी तो वो कुछ नहीं कर सकता है ना अपने दादा जी से राजनीती सीखते सीखते देव वर्मन ने आज उन्हें ही राजनीती सीखा दी थी दरसल हिमाले के उत्तरी तरफ बसे साथ राज्यों को मिला कर एक सामराज जी का निर्मान होता था और उस सामराज जी का समराट सभी राज्यों और देशों में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली होता था सिंग वर्मन की पोती और देव वर्मन की बड़ी बहन इस सामराज जी के होने वाले समराट की पतनी थी इसलिए देव उनके भी नाम का फाइदा उठाना चाता था देव की बातों को सुन सिंग वर्मन उसकी तरफ देखते हुए कहता है देव और मेनिका तुम दोनों कान कुल कर सुन लो इस सभी राजियों से बने सामराज के युवराज और भविश में इस सामराज के होने वाले समराज का जनम दिन कुछ दिनों में आ रहा है परत्मान समराज ने इस बार ये जिम्मदारी वर्मन परिवार को दिये कि वो युवराज की जनम दिन के तैयारियां कुसान राज्य के राज्य महल में ही करें इसलिए तुम लोग इन सब छोटी छोटी बातों पर जगड़ा करना बंद करो और युवराज के जनम दिन के तैयारियों में जुट जा इस बार सातो राज्जियों के राजा और बड़े बड़े वैपारी सेथ यूवराज के जन्म दिन के लिए कुसान देश में पधा रही है इसलिए तुम दोनों इन सारी बातों को छोड़कर अपनी बेहन और इस समराजी के होने वाले समराज के स्वागत की तैयारियों में जूड़ जो सिंग वर्मन की बाते सुनने के बात देव के पास उनका कोई जवाब नहीं था आखिर बात सातों राजियों के विवराज और होने वाले समराज की थी अपनी बड़ी बहन की मदद से देव विवराज के काफे खरीब रहना चाता था और ज्यादा ताकतवर होना चाता था साथी वर्तमान समराज का भी ये लिखी दादिश था कि वराज का जन दिन इस बार कुसान देश में मना जाए इसलिए अब अच्छे तरीके से तैयारी करना उसकी जिम्मेदारी बन गई थी वो तुरंत ही उड़ता है और अपने दादा के सामने से दूर चला जाता है देव वर्मन तो अपना स्वार्थ देख वहां से चला गया था लेकिन मेनका अभी भी वहीं खड़ी थी वो अपने दादा से कहती है लेकिन दादा जी मेरी कोई घलती नहीं थी फिर मैं उस दवा दुकान वाले से माफी क्यों मांगू मुझे तो इसमें बहुत ही जादा शर्मिंदगी महसूस होगी इतना कह मेनका अपनी नजरों को नीचे चुका लेती है मेनका की बातों को सुनने के बाद भी सिंग वर्मन का दिल नहीं पसी जा था वो काफी तेज आवाज में कहता है मैंने जो कह दिया उसे तुम पत्थर की लकीर समझो तुम्हें वहाँ जाकर माफी मांगनी होगी तो बस मांगनी होगी मुझे अब और कुछ नहीं सुनना इस बारे में बस सिंग वर्मन का इतना कहना उसके घुसे के बारे में बताने के लिए काफी था सिंग वर्मन की बातों को सुन अब मेनका के खुद हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो उससे कुछ कहे वो चुप चाप वहां से निकल जाती है वर्मन परिवार के इस नाटक से दूर सुदूर पहाड़ियों के सबसे उची चोटी पर नैना ठक कर बैठ गई थी और आर्यमान के तरफ देख रही थी ये कर क्या रहा है इसकी तैयारियां से तो ऐसा लग रहा है कि मानो ये जड़ी बूटियों से कुछ बनाना चाह रहा है लेकिन अगर ऐसा है तो फिर ये ध्यान लगाने के लिए आसन क्यूं लगा रहा है इसकी ताकत तो देखो, चुटकी बजाकर सामान को इधर से उधर कर दे रहा है यहां की हर वस तुमानो इसी के इशारे पर नाच रही हूँ लेकिन यह सब इसका नाटक है, इसने ताकत होते हुए भी मेरी बंदत तो नहीं की न, मैं तो इसे छोड़ूंगी नहीं आरे मान के सामने बैठी नैना, यही सोचते हुए उसे घूरे जा रही थी तब ही नीचे से चंगू तोता उड़ते हुए उपर आता है, और नैना के पास आते हुए कहता है अपने सामने इस तरह अचानक तोते को देख, नैना को कुछ जवाब नहीं सूज रहा था वो आरे मान के तरफ देखे जा रहे थी, और आरे मान नैना की ओर देख रहा था दोनों को इस तरह चुप देख, चंगू तोता कहता है तुम दोनों एक दूसरे का चैरा क्यों देखता जी? तई तुम दोनों ऊपर कुछ गारबार तो नहीं करता है जी? चंगू तोता की बातों को सुन, अभी भी नैना को कोई जवाब नहीं सूज रहा था मैंने तो सोचा था, यह सिर्फ बोलने में तेज है लेकिन इसके पास तो इंसानों के जैसे सोचनी की शक्ती है यह तो सबी चीजों को दियान से देख रहा है कुछ न कुछ तो गड़बर ज़रूर है यह सोचते हुए नैना चंगू तोते की और देखते जा रही थी उधर अपने सामने पड़ी औश्टियों और इस तरह की तैयारी के बारे में चंगू तोते को क्या बता है जै यह सोच आरेमान भी परेशान था चंगू तोते को क्या चल जाएगा सच्चाई का पता क्या सही साबित होगा नैना का डर नैना के साथ मिलकर क्या करने की योजना बना रहा है आरेमान अपने सामने अचानक चंगू को देख नैना और आरेमान को कुछ जवाब नहीं सूज रहा था उधर चंगू तोते की इंसानों की तरह सोचने समझने की शक्ती को देख कर नैना भी काफी हैरान थी थोड़ी देर तक छुप रहने के बाद नैना चंगू तोते से कह दी है सुनो चंगू तुम इस तरह बिना बताय उपर कैसे आगे तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था अभी हम बहुत जरूरी काम करने वाले थे अगर तुम्हें उसे देख लिया होता तो फिर क्या होता नैना की बातों को सुन चंगू हैरानी भरी नजरों से उसकी तरफ देखते वे कहता है चंगू की इस बात को सुन काफी गंभीरता के साथ खड़ा आरेमान अपनी हसी नहीं रोक पाता है आरेमान को इस तरह हसता देख नैना भी शर्म से लाल हो जाती है वो घुसे में चंगू की तरफ देखते वे कहती है मेरा मतलब था कि हम लोग यहाँ पर कुछ जरूरी प्रेयोग करने वाले हैं तुम ना ज्यादा की फालतों की बाते मत सोचो नैना को घुसा होता देख चंगू थोड़ा उपर उड़ते वे कहता है चंगू को इस तरह जानकारी निकालने की कोशिश करते देख नैना का शक उसके उपर और भी गहराते जा रहा था आरे मान भी इन बातों को समझ रहा था वो चंगू तोते से कहता है चंगू भाई तुम इतनी चिंता मत करो हम लोग बस यहां शस्त्र विद्या से जुड़ा ग्यान अरजित करने वाले अगर तुम्हें यह देखना है तो तुम यहां रुख सकते हो आरे मान की बातों को सुन चंगू आसमान में थोड़ी देर के लिए उड़ना बंद करके एक जगा ठहर जाता है और कहता है ठीक जी आप लोगों को धोड़ी करना आप करो मैं तो नीचे जाता वहां गाउं से खरी लड़की आती वो खाना पकाने के लिए लख़ी लेने जी इतना के चंगू नीचे चल देता है चंगू को नीचे जाते देख नैना रहत की सांस लेती तब ही आरेमान उसके पास जाता है और कहता है तुम चिंता मत करो नैना मैं तुमारे साथ ऐसा वैसा कुछ नहीं करूँगा उस तोते की बातों को तुम ज़्यादा कम भीरता से मतले न आरेमान से इतना सुनने के साथ ही नैना खुसे से भर जाती तुम ये सब फालतों की बखवास बंद करो आरेमान तुम्हारी और मेरी कोई जोड़ी बनी नहीं सकती इसलिए ये सब ख्याल अपने दिमाग में भी मतलाना नैना के यूँ गुस्सा करने का आरेमान के उपर कोई खास असर नहीं पड़ता है वो नैना से कहता है तुम ऐसा मत बोलो नैना तुम्हारी और मेरी जोड़ी तुम बन सकती है लेकिन बस तुम्हें अपने उपर थोड़ा और काम करना होगा तुम्हें सबसे पहले अपने इन होटों का ख्याल रखकर इसे थोड़ा नरम बनाना होगा और इसके उपर सुर्ख खुलाप की पत्तियों को मल कर इनका रंग थोड़ा गाड़ा करना होगा इसके बाद तुम्हें अपने इन बालों को थोड़ा बढ़ाना होगा तुम्हारे बदन की कसावट तो सही है लेकिन तुम अभी थोड़ी दूबली हो हलाकि मुझे उसकी चिंता नहीं है क्योंकि युद्ध कला सीखते सीखते तुम बिल्कुल तंदरुस्त हो जाओगी इसके बाद तुम्हारे उपर जो निखार आएगा ना आहा क्या बला की खुबसूरत लगोगी तुम आरेमान की इन बातों को सुन रही नैना सर से लेकर पाऊं तक गुस्से में लाल होते जा रही थी वो चीखते हुए कहती है आरेमान अपने दिमांग में तुम मेरे बारे में इतनी फालतु बाते ला भी कैसे सकते हो इनसान हो या जानवर हो या जिन हर जगह मर्दों का वही हाल है इतना कह नैना आगे बढ़ जाती है नैना को आगे जाते देख आरेमान हसते वे कहता है हरे हरे लगता है तुम बुरा मान गए मैं तो बस तुम्हारे खुबसूरत नहीं होने कारण तुम्हें बता रहा था आरेमान की इन बातों को सुन नैना कहती है आरेमान तुम मुझे यह खुबसूरत बनाने आया हो या फिर अपना काम करने आया हो तुम जिस काम के लिए आयो न, उसके उपर इध्यान दो नैना को इस तरह घुसा देख, आरेमान समझ जाता है कि इस वक्त मजाग का समय नहीं है वो कहता है, हाँ नैना, तैयारियां पूरी हो गई है अब बस हम आगे की प्रक्रिया शुरू करेंगे आरेमान आगे की प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी में था लेकिन नैना के दिमाग में अभी और भी कई सवाल थे वो आरेमान से कहती है आरेमान, तुमने प्रक्रिया शुरू करने की बात तो कर दी है लेकिन हम करने क्या वाले हैं और फिर वो चंगू भी तो अचानक से तपक पड़ता है। तुमने आज उसके सवालों को सुना ना, वो बिलकुल इंसानों की तरह सोच रहा था और सवाल कर रहा था। कोई पक्षी आखिर इंसानों की तरह कैसे सोच सकता है। और फिर अगर उसने यहां कुछ देख कर किसी को बता दिया तो हम क्या करेंगे। हम उस पर तुरंट भरोसा नहीं कर सकते ना। नैना की ये चिंटा जायस थी। चंगू का वैवार आरेमान के मन में भी शंका बैदा करना था। वो नैना से कहता है, तुम्हारे पहले सवाल का जवाब अभी थोड़ी देर में तुमको मिल जाएगा। मैं तुम्हे पहले दूसरे सवाल का जवाब दे देता हूँ। चंगू के वैवार की वज़े से उसको लेकर चिंटा तो मेरे मन में भी हो रही थी। इसलिए मैंने इस पूरे शित्र को अपनी माया से घेरने की योजना बनाई है। इसके बाद चंगू या फिर कोई भी हमें नहीं देख सकेगा और उन्हें सब कुछ समानने दिखाई देगा। आरेमान की इस योजना से तो नैना सहमत हो जाती है। लेकिन उसके मन में अभी भी कुछ सवाल बचे हुए थे। नैना की इस छिंता को आरेमान समझते हुए कहता है। नैना अब हम जो करने बाले हैं न वो तुम्हारी आस था मेरे वग्यानिक दृष्टिकोन और ब्रह्म्यंत्र के आशिरवाद का एक महासंगम होगा। नैना इस प्रयोक के जरिए इन जड़ी बूटियों से हम एक ऐसा द्रव तैयार करेंगे। जिसे पीने के बाद तुम आम इनसानों की तुलना में पांच गुना ज्यादा तेजी से अपनी शक्तियों को बढ़ा सकती हो। साथ ही इससे तुमारे शरीर के भीतर के दोश भी दूर होंगे और तुम अपने शरीर के भीतर होने वाले बदलावों को आसानी से स्विकार कर सकोगी आरियमान के समझाने के बाद नैना को सारी प्रक्रिया थोड़ा थोड़ा समझा रही थी लेकिन उसके सारे सवालों का जवाब अभी भी नहीं मिला था वो आर्यमान से कहती है जब हम इन और श्टियों से दवा बनाने वाले हैं तो फिर इस आसन की क्या ज़दत है मैं यहाँ ध्यान क्यों धरने वाली हूँ आर्यमान तुम मुझे अब पुरी बात बताओ ना नैना की बातों को सुन आर्यमान उसकी तरफ देखते हुए कहता है नैना यह प्रक्रिया काफी आधुनिक दिखती तो है लेकिन यह बहुत ही ज़्यादा पवित्र प्रक्रिया है अगर तुम बिना किसी लाला चौर मन से नफरत प्रेम घिरना को निकाल कर इसे करोगी तब ही आष्टी बनाने की यह देविय प्रक्रिया पूरी हो पाईगी इसलिए तुम पहले ध्यान लगा कर खुद को इन सभी माया मोह के बंदन से मुक्त करो आर्यमान की बातों को सुन नैना कुछ सोचती है और फिर आर्यमान से कहती है आर्यमान मैं मोह माया से इस वक्त कैसे मुक्त हो सकती हूँ मुझे अपनों की मौत का बदला लेना है मैंने जिस शरीर को धारन किया है उसके उपर हुए अन्यायों का मुझे बदला लेना है मैंने भूल तो बिल्कुल भी नहीं सकती न अपना बदला पूरा किये बिना मेरे इस जन का क्या ही महत्वर है जाएगा नैना का अब एक ही मकसद था बदला और वो उसे किसी भी शर्थ पर नहीं भूल सकती थी नैना की बातों को सुन आरीमान उसकी तरफ देखते वे कहता है नैना मुझे पता है तुमारे लिए बदला क्या माइने रखता है लेकिन तुमें इन सब को हमेशा के लिए खुद से अलग नहीं करना है तुमारी आत्मा काफी पवित्र है तुम बस इस बदले वाली बात को थोड़ी देर के लिए भूल जा तुम इने भूल कर बिलकुल ही प्रकृती की संतान बन जा और आश्टी बनाने की प्रक्रिया को पूरी कर सको इसके लिए तुमें ने किये ध्यान लगाने की योजना बनाई है तुम इसके जर्गे खुद को आश्टी बनाने के लिए पूरी तरह से समर्पित कर सकती हूँ आर्यमान की बातों को सुनने के बाद भी नैना को उस पर यकिन नहीं हो रहा था वो आर्यमान से कहती है नहीं आर्यमान अगर मैं अपना बदला हमेशा के लिए भूल गई तो फिर मेरे ताकतवर होने का कोई मतलब भी नहीं रह जाएगा मुझे तो इसमें बहुत ज़्यादा गडबड लग दी है नैना की शंका को देख आर्यमान उसे एक बार फिर से समझाते वे कहता है देखो नैना आश्टी बनाने की एकला आज से हजारों साल पहले भी प्रित्वी पर मौजुद थी इस तरह की आश्टीयां बनाने के लिए तो उस समय कई कार खाने थे तो क्या हर युद्धा अपना सब कुछ भूल जाता था नहीं न ध्यान लगाकर खुद को खुद समय के लिए मौमाया से दूर रखने की ये कला इसलिए रिक्सित की गई थी ताकि इससे आश्टी का उत्पादन हो सके धीरे धीरे ध्यान लगाने की ये विधी गाइब होती गई और लोग इस आश्टी को बनाना भी भूल गए आज तुम्हारे जर्ये विधी एक पर फिर इसे धर्ती का कोई संतान जानेगा आरेमान की इन बातों से नैना का विचार बदलता है और वो ध्यान के लिए तैयार हो जाती है नैना के तैयार होते ही आरेमान कुछ जड़ी बूटियों को जला देता है और नैना से कहता है नैना इन जड़ी बूटियों के सुगंद से तुमें खुद को एक जगा केंदरित करने में काफी मदद मिलेगी। तुमें पहले खुद को एक जगा केंदरित करना होगा और फिर उसके बाद अपने मन को अंतरिक्ष की गहराईयों में जाने देना इत्वी, इस सूरिय और उससे भी आगे की ना देखने वाली गहराईयों में ले जाना और खुद में ठहराव लानी की कोशिश करना। तुम्हें ऐसा महसूस होगा, मानो तुमसे सब कुछ छूट रहा है, तुम्हारे सबी लोग तुमसे दूर जा रहे हैं। तुम्हें जाने देना और फिर जब तुम्हें सब कुछ शुनने लगने लगे, तुम अपनी आखे खुल लेना। इसके बाद हम आश्दी बनाने के प्रक्रिया शुरू करेंगे। आर्यमान की इन बातों से नैना की दिल की धलकने बढ़ने लगी थी। उसे डर तो काफी लग रहा था, लेकिन अपनों के लिए उसे ये सब कुछ करना भी था। यही सोचते हुए नैना ध्यान लगाने की मुद्रा में बैठने की तयारी में जुट जाती है। उधर आर्यमान अपनी माया का जाल बिखे रहा था और उस पूरे शित्र को एक अद्रिश शित्र में बदल रहा था। नैना अब अपनी आखों को बंद करके ध्यान के लिए बैठ चुकी थी और जड़ी भूटियों की सुगंद उसे एक अजीब एहसास दिला रही थी। क्या खुद को मो माया से मुक्त कर इस जादूई आशदी का निर्मान कर पाएगी नैना। क्या नैना कुछ देर के लिए भूलेगी अपना बदला या उसके दिमाग से या हमेशा हमेशा के लिए हो जाएगा गाया। अपने युद्धा की श्रेणी को जल्द बढ़ाने के लिए नैना एक आशदी का उत्पादन करने वाली थी। चुकी थी। उसके आसपास जल्दी वी जड़ी बूठियां उसके दिमाग को अब चेतन अवस्था में ले जा रही थी। और वो जल्दी खुद से दूर जाने लगी थी। आर्यमान के कहे अनुसार। नैना सबसे पहले खुद को शांत करती है और अपने मन को एक जगा किंदरित करने की कोशिश करती है। इस आर्यमान ने सबसे पहले मन को एक जगा किंदरित करने को कहा था। लेकिन मेरा मन तो स्थिरी नहीं हो रहा है। इसके भीतर तो भावनाओं का समंदर है और ये उमरता ही चला जा रहा है। नैना इस वक्त मन को एक जगा किंदरित करना चाहती थी, लेकिन उसके लिए ये काफी मुश्किल साबित हो रहा था। नैना के चहरे पर आ रहे हैं इन भावों को देख, आरिमान को भी ये बात समझ आ जाती है। लगता है इसके मन को एक जगा किंदरित करने में काफी परिशानी हो रही है। नौसिकियों को ऐसी तकलिफों का सामना करना ही पड़ता है। मुझे जड़ी बूटियों के प्रवाव से इसके दिमाग को और भी शान्त करना होगा। ये सोच आरेमान और भी जड़ी बूटियों को जला देता है। जड़ी बूटियों की मात्रा बढ़ने के साथ ही नैना का दिमाग थोड़ा और शान्त होने लगता है। नैना के दियान लगाने के इच्छा अब मजबूत होती जा रही थी और वो अब खुद को ज़्यादा किंद्रित रख पा रही थी। थोड़ी समय में नैना को ये एहसास होने लगता है कि उसका मन बिलकुल किंद्रित होने लगा है। ये एहसास, इस एहसास को तो मैंने आस तक कभी महसूस नहीं किया था। जब अपना मन अपने वश में हो तो ये दुनिया कितनी हसीन लगने लगती है। मन के अपने वश में होने के साथ ही, नैना अब खुद को आरेमान के कहे अनुसार अंतरिक्ष की गहराईयों में डुबाते चली जा रही थी। थोड़ी देर में नैना को ऐसा महसूस होता है, मानो वो इस प्रित्वी पर मौजूद ही नहीं है। मेरा शरीर तो मुझसे दूर जा रहा है। मैं ये कहा गई? यहां सब कुछ इतना शांत क्यों है? यह अंदेरा इतना घणा क्यों है? मुझे तो यहां डर लग रहा है। इन्ही बातों को सोच रही नैना अंतरिक्ष की गहराईयों से निकलने की कोशिश करने लगती है। थोड़ी देर तक कोशिश करने के बाद भी नैना उस अवस्था से बाहर नहीं निकल पाती है। अचानक उसे महसूस होता है जैसे कोई उसे आवाज लगा रहा है। देदी, देदी, नलेनी देदी, मैं इधर हूं देदी, देखो न, पापा ने मेरे उपर हमला कर दिया, उन्होंने मेरे पूरे बधन को चीर कर रख दिया। बहुत, बहुत दर्द हो रहा है देदी, अब जीने की इच्छा नहीं बची है। अपने भाई को खुन से लटपत, इस हाल में रोते देख, नैना की हालत खराब होने लगती है। भाई, मेरे भाई, तुम जिन्दा हो, तुम चिंता मत करो भाई, देदी तुम्हें बचा लेगी, देदी एक खास दबा भी बना रही है, इसे पीकर तुम भी बहुत ताकतवर हो जाओगे, फिर हम सबका बदला लेंगे, और सबसे ताकतवर राजा बनेंगे हम। खुद से ही बाते कर रही नैना, एक बार फिर से अपने पुराने शरीर और उसकी दुनिया में पहुच चुकी थी, उसे अपना भाई, खुन से लटपत रोता हुआ दिखाई देता है, दीदी, मुझे नहीं लग रहा मैं बच पाऊंगा, मुझे अपना अंत नस्दीक दि और उसे लग रहा था, वो अभी अपना बदला पुरा कर दे, उधर नैना की यहालत आरे मान भी देख रहा था, इसकी भुएं तनी हुई है, इसका मुझ भी टिड़ा हो रहा है, लगता है इसने कुछ देख लिया है, और इसका ध्यान भटक गया है, मुझे इसे अभी आरे मान को जल्द, नैना को उसके यादों से बाहर भी निकालना था, लेकिन उसे कुछ महसूस नहीं हो रहा था, थोड़ी देर तक सोचने के बाद, आरे मान के दिमाग में कुछ विचार आते हैं, मैं नैना के पिता की आवास में उसे बुलाता हूँ, हाँ, फिर नैना की आताश्त काम करना शुरू करेगी और वो इस शरीर में सुरक्षित रह पाईगी, इतना सोच आरे मान, बहदी धीमे आवास में नैना को उसके पिता के आवास में बुलाता है, नैना, नैना बेटी, अपनी आखों को खोलो नैना, पापा तुम्हें बुला रहे हैं बेटी, अपनी आखों को खोलो नैना, आओ, पापा के पास आओ बेटी, बेटी नैना, कहा हो तुम्हें जल्दी से अपने पापा के पास आजाओ, आओ बेटा, अपने पिता की आवास नैना के याददाश्त पर काफी असर डालती है, उसकी आखें आसूं से भर जाती है, और नैन अगले ही शन अपने होश में आ जाती है पापा पापा कहा है आप पापा आप मुझे बुला कर कहां चले ग subscribers अपनी आखों को कोलने के बाद अपने पिता को सामने नीनग देख नैना उदास थी नैना की नजरें अपने पिता को खूज रही थी तो उधर आर्यमान नैना को देख रहा था इसका तो पूरा शरीर काप रहा है इसकी हालत बेहदे खराब हो रही है मुझे इसे अभी ताजी हवा में ले जाना होगा इसके बाद आर्यमान तुरंट अपनी माया की दिवार को हटाता है और नैना को बाहर ले जाता है पहाड़ी किनारे एक पत्थर पर बैठी नैना ताजी हवा में आने के बाद काफी अच्छा महसूस कर रही थी वो आर्यमान की और देखते वे कहती है आर्यमान मुझे मेरा भाई दिखाई दिया क्या इसका मतलब यह कि वो अभी जिन्दा है नैना के इस सवाल का आर्यमान कोई जवाब नहीं देता है वो बिलकुल चुप चाप खड़ा था आर्यमान को यूँ चुप देख नैना कहती है आर्यमान, क्या हुआ? मुझे कोई गलती हो गयी क्या? नैना की बातों को सुन आर्यमान उसकी और देखते वे कहता है नहीं नैना नौसुकियों के साथ ऐसा हो जाता है तुम अंतरिक्ष की गहराईयों में जाकर डरों मत तुम्हें वहीं खुद को समालना होगा नैना को आर्यमान ने ये बात बता तुदी थी लेकिन उसने उससे ये बात छुपा ली थी कि अभी कितना बड़ा अनर्थ होने से बचा है आर्यमान नैना को सच्चाई बता कर उसे डराना नहीं चाहता था लगता है नैना अपने पिता के आवास बाली बात भूल गई उसे अभी इसके बारे में याद नहीं दिलाना ही सही है यही सोच आर्यमान चुप रह जाता है थोड़ी देर तक ताजी हवा में सांस लेने के बाद नैना अब काफी बहतर महसूस कर रही थी वो आर्यमान से कहती है आरिमान, मुझे अब काफी बहतर महसूस हो रहा है, क्या हम फिर से ये प्रयोक शुरू करें? नैना की इन बातों को सुन, आरिमान थोड़ा मुस्कुराता है, उसकी ये मुस्कुराहट काफी कुछ बया कर रही थी वो नैना से कहता है, मुझे बहुत अच्छा लगा, कि तुम इसके लिए तैयार हो गई हो, लेकिन हम ये अब आज नहीं कर सकते हैं, तुमने शायद ध्यान नहीं दिया, लेकिन आज अब शाम होने लगी है, इसलिए तुम अभी घर जाओ, मैं इन सामानों का द्रिश कर दे कल तुम सुबह जल्दी आ जाना, आरिमान की बातों को सुन, नैना ठीक है कहती है, और वहां से जाने लगती है, तब ही उसे कुछ याद आता है, वो पीछे मुरती है और आरिमान से कहती है, आरिमान, शंगू तो अभी तक नहीं आ है, तुम्हें इस बात से कोई शंका नह हो रही है, उसे तो आजाना चाहिए था ना, नैना की बातों को सुन, आरिमान का ध्यान भी उसके उपर जाता है, वो कहता है, हाँ नैना, बात तो तुम्हारी सही है, इसका हम कल कोई उपाई खुज लेंगे, तुम अभी अपने घर जाओ, आरिमान की बातों को सुन, नैन पहाड़ी से उतरती है और थोड़ी देर में वो राजमहल के भीतर पहुँच चुकी थी राजमहल के भीतर आज काफी रौनक थी और सबी लोग राजदरवार की तरफ जा रहे थे नैना ये दृष्ष देख सोच में पढ़ जाती है सब लोग इतनी शाम को राजदरवार की तरफ क्यों जा रहे है इनमें तो मेरे जैसे उमर के लड़के लड़कियों की संकिया सबसे अधिक है यही सोचते सोचते नैना दाई अम्मा के पास पहुँच जाती है कमरे में अंदर जाने के साथ ही दाई अम्मा नैना को अपने पास बलाती है बेटी तुम पूरे दिन कहां थी बेटी मुझे तुमारी कितनी चिंता हो रही थी तुम इस तरह गायब मत हुआ करो इस बुढ़िया को कुछ तो बता कर जाय करो अम्मा की बातों को सुन नैना प्यार से उन्हें एक जगह पर पकड़ कर बिठाती है और कहती है कहीं नहीं अम्मा बस ये जलालत भरी जिंदगी मैंने बहुत जीली है इसलिए अब थोड़ी मेहनत कर रही हूँ और नहीं बाते सीखने की कोशिश कर रही हूँ नैना की बातें अब काफी घुमाबदार होती थी उसके अंदर हुए इस परिवर्दन को दाई अम्मा भी महसूस कर सकती थी वो नैना से कहती है ठीक है बेटी तुम भी अपने जीवन में अपने भाई की तरह काफी अच्छा नाम करो दाई अम्मा की बातों को सुन नैना मुस्कुरा देती है और अम्मा से खाना निकालने के लिए कहती है नैना के खाना मांगने की बात से अम्मा को अचानक कुछ याद आता है वो नैना से कहती है बेटी कुछ दिर पहले तुमारे दादा जी ने कहा है कि सभी युवाओं को आज राज महल में जाना है इसमें सबको अनिवारे रूप से हिस्सा लेना होगा और सबके खाने की विवस्था भी वही होगी नैना का बदन ठक कर चूर हो रहा था उसे अब कहीं भी जाने के इच्छा नहीं कर रही थी लेकिन चीजों को जानने की ललक उसे वहां ले जाती है मैं भी तो देखूं आज आखेर सभी युवाओं को ही वहां क्यों बुलाए जा रहा है यही सोचते हुए नैना तेज कदमों से राज दर्बार की ओर दोड़ पड़ती है राज दर्बार के मुख्य इमारत पूरी तरह से युवाओं से भरी वी थी आज राजमहल के साथ पूरे कुसान देश की युवा इस सभा में पधा ले थे इस भीड में खड़ी नैना को कुछ समझ नहीं आ रहा था और वो अपने सामने बने मंच की तरफ देखे जा रहे थी राजमहल में हो रहे है इस आयोजन का क्या है मकसद क्या अपने मन को काबू करके इस प्रियोग को कल पूरा कर पाईगी नैना राजमहल में सभी युवा लड़के और लड़कियों को बुलाई जाने की बात पता चलने के साथ ही नैना राजमहल के लिए चल देती है आशदी बनानी के लिए आज किये गए प्रियोगों के दोरान नैना को काफी अजीब अजीब अहसास हुए थे और यह अहसास अभी भी उसके मन में थे उन अहसासों को अपने मन में दबाए हुए नैना राज दरबार की मुख्य इमारत में खड़ी थी सैकडो अंजान चेहरों के बीच खड़ी नैना को कोई भी अपना दिखाई नहीं दे रहा था पता नहीं आज इन्होंने राजमहल में इतनी भीड क्यों खटा कर रखी कोई न कोई खास बात तो जरूर है नैना अभी अपना दिमाग दोड़ा ही रही थी कि तभी दरबार में सिंग वर्मन और नैना के दादा जी सेनापति अमात्ते का प्रवेश होता है नैना को इन दोनों से अब डर तो नहीं लगता था लेकिन दोनों को एक साथ देख उसके मन में कई तरह के ख्याल आने लगे थे विल्कुल शान्ती के साथ खड़ी नैना सिंग वर्मन के कुछ बोलने का इंतिजार कर रही थी नैना का ये इंतिजार जल्दी समापत होता है दरवार में आने के साथ ही सिंग वर्मन अपने सिंग हासन के पास जाता है और वहां खड़े सभी लोगों को संबोधित करते वे कहता है यहाँ पर आप सभी लोगों को एक विशेश थारण से बुलाया गया है जैसा कि आप सभी जानते हैं इमाले के उत्तरी तरफ बसे साथ राज एकी समराजी के अंतरगत आते हैं और मुझ जैसे राजाओं से भी बड़ा राजा इस समराजी का समराठ होता है समराठ का ओधा काफी ज्यादा उचा है और साथो राज़ियों के राजा उनके नीचे ही काम करते मैं सेनापती अमाठ्य और हम जैसे कई युद्धा इस समराजी और समराठ के लिए युद्ध लड़ चुके हैं और ना जाने कितनों ने जान गवाई है अभी भी हमारे जैसे कई युद्धाओं के बेटे समराट के लिए अलग-अलग दिशाओं में युद्ध कर रहे हैं अभी तक सिंग वर्मन की बातों से नैना को कुछ भी पता नहीं चला था लगता है महराज आज हमें भुगोल का ज्यान देने वाले हैं यही सोचते वे नैना मुस्कुरा उठती है तब ही नैना को एक लड़की की आवाद सुनाई देती है क्या हुआ नैना तुम अकेले-अकेले इतनी मुस्कुरा क्यों रही हूँ इतना सुनते ही नैना पीछे मोड़ कर देखती है यह निशा थी निशा को देखकर नैना की चेहरे की रौना काफी बढ़ जाती है वो निशा से कहती है खुछ नहीं बहन बस ये बकवाद सुनते सुनते अब उप चुकी हूँ नैना की बातों से सहमत होते हुए निशा भी हां में अपना सर हिला देती है उधर सिंग वर्मन का बोलना अभी खत्म नहीं हुआ था वो आगे बोलते हुए कहता है हमने अभी तक समराट की पूरे जी जान से सेवा की है और आज हमें इसका फल भी मिला है परसो समराट के बेटे और इस समराट जी के नई युवराज का जन्म दिन है इस अफसर पर समराट ने आदेश दिया है कि इस बार इवराज का जन्म दिन कुसान देश में मनाये जाएगा परसो इवराज स्वैम यहां पर पहुँच रहे हैं वैसे आप लोगों के मन में यह सवाल जरूर उठ रहा होगा कि आप सभी को यहां क्यों बुलाया गया है आप सभी के इन सवालों का जवाब देने के लिए मैं यहां सिनापती अमात्य क्यों बुलाता हूँ सिंग वर्मन के द्वारा बुलाई जाने के बाद सिनापती अमात्य तुरंत ही मुख्य मंच के पास जाता है वहाँ जाने के बाद वो कहता है आप सभी जानते हैं कि समराट हमेशा उतकरिष्ट सैनिकों की भरती अपने सेना के लिए करते हैं उतकरिष्ट सैनिक पैदा नहीं होता बलकि उसे बनाये जाता है इसलिए कल युवराज के साथ इस सामराज जी नहीं बलकि इस पूरी दुनिया के सबसे खास लड़ा के पैदा करने वाले गरुन सैनने बलकि कुछ विशेशग्य भी यहां आएंगे और यहां मौजूद युद्धाओं में से सर्वश्रेष्ट युद्धाओं का चैन किया जाएगा समराट का ये आदेश है कि कुसान देश के सभी सोला से पचीस वर्ष के युवा इसमें हिस्सा ले साथ ही राज्जी के हर वेक्ति का युवराज के जनम दिन में हिस्सा लेना अनिवार यह है इसलिए परसो आप सभी को किसी भी हाल में दोपहर तक राजमहल में पहुँच जाना है अपनी बातों को पूरा करते ही अमात्य की नजरें नैना के उपर पड़ती है नैना के उपर नजर पड़ते ही अमात्य कहता है सोला से पचीस वर्ष के सभी युवा मतलब सभी युवा फिर चाहे आपके युद्ध कला के ग्यान कास्तर दो हो या पाँच आपको इसमें हिस्सा लेना ही होगा मेरी ये बात पत्थर की लकीर जैसी है इसमें हिस्सा नहीं लेने वाले युवाओं के लिए तो समराट ने कोई दंड निर्धारित नहीं किया है लेकिन उनके परिजनों को काफी कष्ट जिलना पड़ सकता है इसलिए आप सभी अपने दिमाग में इस बात को अच्छे से डाल लीजिए आप सभी यहां से खाना खा करी जाईएगा अमात्तिक की बातों को सुनने के साथ ही सभी लोग खाने में लग जाते हैं अमात्तिक के इशारे को नैना समझ चुकी थी और वो दिल्कुल चुप खड़ी थी नैना को इस तरह चुप देख निशा उसे कहती है क्या हुआ नैना? मुझे पता है तुमारे दादा जी ने दूसरे चरण की उद्दा वाली बात तुमारे लिए कहती लेकिन जाने देना, अब क्या ही कर सकते हैं? निशा की बातों को सुन रही नैना मुस्कुराए जा रही थी थोड़ी देर में वो दोनों खाना खाने के बाद बहार आ चुके थे रास्ते में एक साथ चल रही नैना और निशा अपनी सुख दुख की बातों को साजा कर रही थी तब ही अचानक निशा नैना से कहती है नैना तुम शादी क्यों नहीं कर ले रही हो शादी करके तुम यहां से कहीं दूर चली जाओ ना कम से कम ठटोतों में कोई परिशान करने वाला नहीं होगा निशा की इन बातों को सुन नैना मुस्कुरातेवे कहती है तुम भी ना क्या बात कर रही हो नैना अभी तो हम खुद बच्चे हैं ऐसे हम हम शादी कैसे कर सकते हैं इन बातों को सुन दोनों सहलियां हस पड़ती है और परसों मिलने का वादा करके अपने अपने घर की ओर चल देती है रास्ते में चलते वक्त नैना को ऐसे कई लोग दिखाई देते हैं जो उनके राज्जी में यूवराज के आने की बात सुन कर काफे खुश थे हरे भाई सुना तुमने इस पूरे सामराज्य के यूवराज अपना जन्मदिन मनाने के लिए खुद यहां आ रहे हैं तब ही दूसरा शक्स कहता है हाँ हाँ वाई ये सब हमारे राजा सिंग वर्मन जी की मैनत का ही परिणाम है पहले उन्होंने अपनी पोती की शादी यूवराज से करके उन्हें इस राज्य का दमाद बना दिया और अब अपना संबंद मदूर कर रहे हैं हमारा राजा तो काफी काम के हैं भगवान करे ऐसा समराज सबको मिलेैं नैना को किसी भी समराज के यूवराज या समराट में इस वक्त जारہ भी रूची नहीं थी बदले की आग में जल रही नैना के लिए ये सारी बातें फाल तुकी थी और उसे सुनों काफी गुसा भी उसे आ रहा था नैना जानती थी कि वो जादा देर तक बाहर रहने पर खुशी को काबू नहीं रख पाएगी और इन लोगों से भिड़ जाएगी इसलिए नैना काफी तेजी में अपने घर जाने के लिए निकल जाती है घजब के बेवकूप लोग भड़े पड़े हैं इस राज़े में सबको यहाँ खाना तक नसीब नहीं हो रहा और इवराज का जन्दिन बनाने के लिए राज़िक की तिजोरी खाली की जा रही है यही सोचते सोचते नैना अपने दाई अम्मा के पास पहुंच चुकी थी बिस्तर पर लेटने के साथ ही नैना की आखे लग जाती है और वो अगले दिन सुबह ही जगती है सुबह सुबह जगने के साथ नैना को आज आरेमान की बाते याग ती वो तुरंथी पहाडी की और जाने के लिए निकल जाती है पहाडी के ऊपर चड़ रही नैना को इस बात की उम्मीद थी, कि आज भी रास्ते में उसकी मुलाकात चंगुत दोते से होगी, लेकिन उसे वो कहीं नहीं दिखाई देता है। उपर पहुचने के साथ ही नैना एकदम चौक चाती है। उसे इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि आज आरेमान वहाँ पहले से बैठा मिलेगा। वैसे तुमने इस बात पर गोर किया कि चंगुत थोता आज भी आनी है, तुम्हें ये बात थोड़ी अजीब नहीं लगी। नैना की बातों को सुन, आरेमान कहता है, हाँ इस बात पर तो मैंने भी गोर किया था, लेकिन जाने दो, अब हम क्या ही कर सकते हैं। हर बात में आरेमान का एक जैसा जवाब सुन, नैना का गुस्सा एक बार फिर से उबाल मारने लगता है। आरेमान, तुम्हें तो हर बात ठीकी लगती है, पहले मेरे परिबार की बरवादी तुम्हें ठीक लग रही थी, और अब हमारी जासुसी भी तुम्हें ठीकी लग रही है, मैं ध्यान मुद्रा में बैठने जा रही हूं। इतना कहने के साथ ही निशा ध्यान में बैठने के लिए लगायागे आसन पर बैठ जाती है। निशा के आसन पर बैठने के साथ ही आरेमान उस पूरे शित्र को एक बार फिर से अद्रिश करने लगा था। पूरे शित्र को अद्रिश करने के साथ ही आरेमान नैना को सही तरी बारे में सोचना है आर्यमान की बातों को सुन रही नैना थोड़े समय तक लंबी लंबी सासी लेती है और फिर अपनी आखों को बंद कर लेती है आर्यमान के कहे अनुसार नैना कुछ देर में अपने मन को काबू कर लेती है नैना को इसमें भी काफी संघर्ष करना पड़ता और अब वो अंतरिक्ष की गहराईों में गोते लगा रही थी। नैना को आरिमान की बाते तो अच्छी तरीके से याद थी। लेकिन इस वक्त उन पर चल पाना नैना के लिए काफी मुश्किल साबित हो रहा था। उधर नैना के चेहरे के बदलते हुए भाओं को आरिमान भी काफी ध्यान पुरवक्त देख रहा था। नैना के चेहरे के बदलते भाओं को देख आरिमान को उसके अंतरिक्ष की गहराईों में होने का अंदाजा हो गया था। इसी के साथ आरेमान के वे दिल की धड़कने थेज हो गए थी। क्या खुद को सभी मो माया से दूर कर आश्टी बनाने में इस बार काम्याबी हासिल कर पाएगी नैना। क्या होगा जब पूरे सामराज्य के युवराज से होगी नैना की मुलाकाप। परिवार को ना बचा पाने की वज़े से नैना आरेमान के उपर काफी ज़्यादा घुसा थी। और समय समय पर उसका ये घुसा दिखता भी रहता था। लेकिन इस वक्त नैना आरेमान के बताय रास्नों पर चल कर खुद के शरीर से मोह माया को थोड़ी देर के लिए त्याग कर पवित्रता प्राप्त करना चाहती थी। इस पवित्रता को प्राप्त करने का नैना का एक मात्र मकसद उस आश्टे द्रव्य को बनाना था। जिसे पीकर नैना के लिए अपने युद्धा के स्तर को बढ़ाना काफी आसान होने वाला था। ध्यान में बैठी नैना इस वक्त अंतरिक्ष की कहराईयों में गोते लगा रही थी। नैना को इस बार भी अंतरिक्ष का अंदेरा महसूस हो रहा था और उसे डर भी लग रहा था। लेकिन इस बार वो अपने शरीर को अंतरिक्ष में ही मिल जाने के लिए छोड़ देती है। नैना के इस कदम से उसका चहरा काफी शान्थ हो जाता है। नैना के चहरे पर उभर रही शान्थी के इन भावों को देख आर्यमान की विच्चिंता थोड़ी कम होती है। लगता है नैना ने खुद को अंतरिक्ष के साथ मिलने के लिए छोड़ दिया है। अगर इस बार नैना हिम्मत नहीं हारी तो उसे पजितरता का रास्ता जरूर मिल जाएगा। अंतरिक्ष की कहराईयों में तैर रही नैना के मन में। सब कुछ धीरे धीरे समाप्त हो रहा था। अपने लोक, अपना घर परिवार, दोस्त इन सब को छोड़कर नैना काफी आगे निकल चुकी थी। नैना को महसूस होता है, मानो सब कुछ शुन्य होते जा रहा है। शुन्य? आर्यमान ने तो यही कहा था। जब सब कुछ शुन्य महसूस होता हूँ, अपनी आखों को खोल देना। इसका मतलब मैं अपनी आखों को खोल सकती हूँ। मन में इस एहसास के आते ही, नैना तुरंत अपनी आखें खोल देती है। आखों को खोलने के साथ ही नैना आर्यमान से कहती है। आरिमान, ये सब कितनी जल्दी हो गया, दो पल में ऐसा लग रहा है, जैसे सब कुछ बदल गया है, ये सब इतनी जल्दी कैसे हो गया आरिमान नैना की बातों को सुन आरेमान वहीं खड़ा मुस्कुरा रहा था उसकी मुस्कुराहाट ऐसे इशारा कर रही थी मानों उसमें कई राज शिपे हुए हो आरेमान को मुस्कुराते देख नैना को कुछ समझ नहीं होता है वो आरेमान से कहती है क्या हुआ आर्यमान तुम इस तरह मुस्कुरा क्यों रहे हैं कोई बात है क्या नैना की बातों को सुन आर्यमान मुस्कुराते वे कहता है अंतिरिक्ष की गहराईयां बहुत ज्यादा गहरी हैं नैना वैसे भी वहाँ और किसी को समय का पता नहीं चलता और तुम पिछले 24 घंटों से अंतिरिक्ष की उसी गहराईयों में गोते लगा रहे थी थब जाकर तुम्हें पवित्रता का ये वर्दान प्राप्त हुआ है अब चलकर जल्दी से ओश्दिये द्रव्वे बनाने का काम शुरू करते हैं आर्यमान की इस बात पर नैना को यकीन ही नहीं हो रहा था नहीं नहीं इतना समय नहीं हो सकता दो पल में इतना समय कैसे बीच सकता है अभी इस ओश्दिये द्रव्वी को बना लेती हूँ इसके बाद तब सच का पता करूँगी उदर आर्यमान अपनी चुटकी बजाता है और थोड़ी ही देर में एक दिव्य पात्र एक देहकती भी भट्टी के उपर तयार हो जाता है उस भट्टी को दिखाते हुए आर्यमान कहता है अभी तक तुमने अध्यात्म और अपनी श्रद्धा का परिचे देखा है लेकिन अब तुम वग्यानिक्ता को देखोगी यह भट्टी इस वक्त इतनी गर्म है जितनी गर्म प्रिथमी का केंद्र है इस गर्म भट्टी के आसपास सिर्फ वही जा सकता है जिसने प्रकृती को अपने वश में करके पवितरता का वरदान प्राप्त किया है नैना तुम अब प्रकृती के एक संतान बन चुकी हो इसलिए तुम जा और मेरे दिये सुत्र के अनुसार अपने लिए उस देव्य शक्तियों से भरपूर दिव्य द्रव्य का निर्मान करो नैना भी इसी लम्हे के इंतिजार में थी आर्यमान की बातों को सुनने के बात नैना बिलकुल निर्भीक होकर उस देखती वी भट्टी के पास जाती है भट्टी के पास जाने के साथ ही नैना को उसके उपर चड़ा हुआ दिव्य पात्र दिखाई देता है नैना से थोड़ी दूरी पर खड़ा आर्यमान नैना की और देखते वे कहता है नैना तुमें सभी जड़ी बूटियों को उनके क्रम के अनुसार इस दिव्य पात्र में डालनी है इस ब्रह्मान की सर्वष्टेश्ट धातु से बने इस पात्र में डालने के बाद वो जड़ी बूटिया एक हजार चोटे चोटे अद्रिश च्छनियों से होकर गुजरेंगी और फिर इतने गरम पर उबल कर तुम्हारे लिए दिव्य द्रव तैयार करेगी आर्यमान की बातों को सुन नैना के आश्चर की कोई सीमा नहीं थी वो काफी हैरान थी नैना को यूँ हैरान देख आर्यमान कहता है क्या हुआ नैना तुम इतनी हैरान की हो आर्यमान की बातों को सुन नैना उसकी तरफ देखते हुए कहती है इन यंत्रों के बारे में तो हम जानते भी नहीं फिर तुमने इन सब को कहां से प्राप्त किया इतने आदुनिक यंत्रों को कोई कैसे बना सकता है? इनी यंत्रों को देख कर हैरान हो रही नैना को अभी ब्रह्मियंत्र के संपूरुन ताकतों के बारे में पता ही नहीं था. उसकी बातों को सुन आर्यमान मुस्कुराते वे कहता है. प्रिट्वी पर सिर्फ मानवी आदुनिक है. ऐसा सोचना तुम्हारी सबसे बड़ी बेवकुफी है. करोडों अकाश गंगाओं में से एक अकाश गंगा के एक प्रहमांड के एक सौर मंडल के एक छोटी से ग्रह पर रहने वाले तुम मानब. सोच भी कैसे सकते हो कि तुम य जादा बुद्धिमार और ताकतवर है. इसलिए इन भातों को छोड़ो और तुम प्रयोग पर ध्यान दो. आर्यमान से इतना लंबा चोड़ा भाशन सुनने के बाद, अब नैना के पास बोलने के लिए कुछ बचा भी नहीं था. वो चुकचाप आर्यमान के कहे अनुसार उस दिव्य पात्र में जड़ी बूटियों को सही अनुपात में डालने लगती है. एक और नैना इन प्रयोग में व्यस्त थी, उधर दूसरी और शाही दवा खाने में भी इस वक्त काफी गहमा गहमी थी. रामु दोड़े दोड़े, दवा खाने के उपर जाता है और वहा रामु की बातों को सुन, उसका छोटा मालिक खड़ा होता है. उसके सर के उपर से उसका चोंगा हट चुका था. और आज वह अपने असली रूप में था. दवा खाने के दूसरे माले में आज रौशनी आने के लिए भी कई रास्ते खोल दिये गए थे. अपने छोटे मालि कोई सतरह उनके वास्तविक रूप में देख, रामु सब कुछ भूल जाता है. वो चिलाते वे कहता है, छोटे मालिक, छोटे मालिक, आज हमें कहीं प्रस्थान करना है क्या? मैं सार्ती को रत तयार करने का आदेश दे कर आता हूँ. रामु के इतना कहते ही, उसका छोटा म उसके शरीर पर उसके स्वरण कवच प्रकाश को अपने उपर आने के साथ ही उसे परावर्तित करके पूरे कमरे में राशनी फैला रहे थे. अपने छोटे मालिक को अंधकार से निकलते देख, रामु खुश तो हुआ था, लेकिन उसने कभी भी छोटे मालिक को इस रूप आतिक विखेता है. रामु काका आप भी जानते थे, ये दवा खाना मेरे लिए बस समय काटने का एक जरिया बर था. अब समय ऐसा आगी है कि मुझे वापस अपने घर, अपने परिवार के पास जाना होगा. पिछले कुछ दिनों में ऐसी बहुत सी घटनाएं घटी हैं, ज इंगल परिवार की राजनीती पर ध्यान देना होगा. अगर मैं अभी वहाँ नहीं गया, तो बहुत कुछ गलत हो सकता है. चोटे मालिक की इन बातों को सुन, रामु की हालत खराब हो रही थी. वो कहता है, लेकिन क्यों, क्यों चोटे मालिक, आप वहाँ अकेले क्यों जा है. वो कहता है, रामु काका, मैं यहाँ आपको काफी जरूरी काम से छोड़ कर जा रहा हूँ. आपको अब नैना के उपर नजर रखनी है, और उसकी समय समय पर परिक्षा भी लेते रहनी है. नैना के अंदर हुए बदलावों नहीं मुझे यहां से अपने राज्य जाकर स आप भी इस दवा खाने को बेच कर मेरे पास लोट आईएगा. छोटे मालिक की बातों को सुन, रामु के आँखों में आसु आ रहे थे. वो बेहदिशान तरीके से कहता है. जी जी छोटे मालिक, आपका ये सेवक आपके इस आदेश का भी पालन उसी निष्ठा से करेगा, जैसे इसने अभी तक आपके सिवा की है. रामु की आँखों से याँसु नहीं, बल्कि वो सम्मान जलक रहा था, जो उसके मन में उसके छोटे मालिक के लिए था. रामु की भावनाओं को समझते हुए, उसका छोटा मालिक मुस्कुराता है, और उससे कहता है, रामु का का रामु को पोचता है और कहता है, जी छोटे मालिक, आज राजमहल में गरुन सेने बल के मुखे गुरू के साथ और कई विशेशग्यों का भी आगमन हुआ है, आप तो जानते हैं ये बल कितना खतरनाक है, और इस पूरे सामराज्जी में सिर्फ सिंगल परिवार, यानि कि आपका परिवारी इससे नहीं डरता है, आपका इनके साथ पुराने हिसाब किताब को देख, मुझे लगा है कि आपको इसकी खबर दे देनी चाहिए, रामु की बातों को सुन वो शक्स अपने सर पर हाथ फेरते हुए कहता है, गरुन सेने बल के मुख्खी गुरू यानि आपके वरिष्ट सिनापती गुरू जगदीश की बात कर रहे हैं, उस शक्स की बातों को सुन रामु कहता है, जी जी छोटे मालिक, मुझे इस बात का भी डर है कि कहीं वो जगदीश नहीना को नुकसान न पहुँचा दे और अपना पुराना हिसाब किताब न चुकता करन किया नैना को उस दिव्य द्रव्य को प्राप्त करने में मिलेगी कामियावी। मौझूद लोगों के बीच, चर्चा तो इस बात की थी कि आखिर युवराज के साथ गरून सेने बल के मुख्य गुरू और इस खास बल के विशेशक वहां क्यों आ रहे हैं। रामू से नैना के उपर खतरे की बात सुन। उसका छोटा मालिक कहता है रामू का काप आखिर आपको ऐसा क्यूं लग रहा है। जगदीश नैना के साथ दुश्मन ही निकाल सकता है। अपने छोटे मालिक का ये सवाल सुनते ही रामू उन्हें जवाब देते वे कहता है। वो कहता है नहीं रामू का का जगदीश कभी इन तरीकों से नैना को नुकसान नहीं पहुँचाएगा। गरुन सेने बलकि सिर्फ इस राज जी या समराज जी में ही नहीं बलकि उससे आगे भी काफी प्रतिष्ठा है। जगदीश कुछ भी करेगा लेकिन गरुन सेने बलकि प्रतिष्ठा कभी धूमिल नहीं होने देगा। इसलिए आप चिंता मत कीजिए। छोटे मालिक की इन बातों को सुन रामु काका की चिंता थोड़ी कम होती है। इतना कह वो शक्स दवा खाना के सीड़ियों से नीचे उतरने लगता है। अपने मालिक को इस तरह जाते देख रामु की आँखों में एक बार फिर से आसू भर चुकी थे। उधर इन बातों से अंजान नैना जड़ी बूटियों से दवा निकालने की प्रक्रिया में व्यस थी। एक एक करके सभी जड़ी बूटियों को उनके क्रम के अनुसार नैना उस खास यंतर में डालते जा रही थी। और इससे नैना को बूंद बूंद कर वो दिव्यद्रव मिलते जा रहा था। सबी जड़ी भूटियों को मिलाने के प्रक्रिया तकरीबन पूरी होने वाली थी अचानक नैना को ऐसा लगता है मानों उस भट्टी पर रखा यंत्र हिलने लगा है आरिमान आरिमान ये क्या हो रहा है आरिमान नैना आरिमान को आवाज लगा रहे थी लेकिन उसकी आवाज को सुनने वाला उस वक्त वहाँ कोई नहीं था तब ही नैना की नजर यंत्र में उस हिस्से पर पड़ती है जिसमें सारा द्रव्य जमा हो रहा था ए भगवान ये तो द्रव्यों का पात्र हिल रहा है अगर मैंने इसे नहीं समाला तो सारा द्रव्य नीचे गिर जाएगा लेकिन मैं इस बट्टी पर कपसे रखा गया ये यंत्र तो काफी गर्म हो चुका होगा अगर मैंने इसे नंगे हाथों से चुआ तो मेरे हाथ भी जल जाएगे नैना अभी सोच में डूबी हुई थी कि अचानक उस यंत्र के हिलने की रफ्तार काफी ज्यादा तेज हो जाती उस यंत्र में द्रव्य को एकत्रित करने वाला पात्र और भी ज्यादा तेजी से हिल ला था और उसी के साथ उसके बीच में जमा होता हुआ द्रव भी अब उससे उचल कर नीचे गिरने को बेताब था मेरे पास अब समय नहीं है आरीमान भी पता नहीं कहां चला गया मुझे अपने हादों से इस यंतर को बचाना होगा नैना के पास अब ज्यादा सोचने के लिए वक्त नहीं था वो तुरंत ही दौरती है और सुरी के जैसे तपते हुए उस यंतर में रखे प्याले को पकड़ ले थी उस यंतर से दिव्य द्रव को निकालने की प्रत्रिया तो समात हो चुकी थी लेकिन भट्टी अभी भी चल रही थी और वो पात्र कल्पना से भी अधिक गर्म था उस गर्म पात्र को पकड़ते ही नैना की चीख्यों निकल जाती है माँ ए माँ नैना को ऐसा महसूस होता है जैसे उसकी चमड़ी उसी पात्र से चिपक गई है और सहनिय दर्द के बावजूद नैना ने उस पात्र को यंत्र से अलग करके दिव्य द्रव को तो बचा लिया था लेकिन इस दौरान नैना की पूरी कलाई गल चुकी थी और नै मुझे अपने पास बुला लो यह तर्द यह यह मेरी जान ले लिए माँ अथेलियों की गल जाने से नैना को और सहनिय पीड़ा हो रहे थी नैना की करूण पुकार ऐसी थी जो आसमान में भी सुराख कर दें लेकिन आर्यमान के माया जाल की वज़े से उसकी चीखें बाहर ही नहीं निकल पाती है और सहनिय पीड़ा से गुजर रही नैना काफी परिशान थी तभी वहां आर्यमान आता है आर्यमान को देखते ही नैना काफी कुछ सुनाना चाहती थी लेकिन आर्यमान उसे रोकते वे कहता है तुमें जो कुछ भी कहना ना तुम बाद में कहना पह नैना को इस तरह परिशान होता देख, आर्यमान कहता है, नैना, तुम इस प्याले में सीधे अपना मूँ लगा, ध्यान दे, एक भी बून नीचे निगरनी चाहिए, आरेमान की बात मानते फिर नैना उस प्याले में अपना मूह लगा देती है और उस दिव्य द्रव को पीने लगती है बिल्कुल ही स्वाधीन उस द्रव्य को पीते समय नैना को कुछ महसूस नहीं हो रहा था तब ही वहां अगले शण कुछ ऐसा होता है जिसके उम्मीद नैना को भी नहीं है आरेमान ये क्या हो रहा आरेमान ये ये जादू कैसे हो आरेमान उस दिव्य द्रव का सेवन करते ही नैना को ऐसा लगता है मानू किसी ने जादू कर दिया उसका गल चुका हाथ एक बार फिर से ठीक होने लगता है नैना के शरीर पर जितने भी पुराने जखन थे सभी ठीक होने लगते हैं नैना को अपने भीतर असीन उर्जा का एसास हो रहा था वो एसास नैना के लिए बिलकुल ही नया था उसे ऐसा लगता है, मानो वो अब दुनिया की किसी भी बंदिशों को तोड़ देगी नैना के शरीर की सनरचना भी अब काफी हद तक सुधर चुकी थी खुद को ठीक होते देख नैना आरिमान से कहती है यह क्या है आरिमान, मैं ठीक कैसे होगी और तुम जरूत के वक्त कहां चले गे ते क्या तुम कभी भी मेरी मजबूरी में मेरे काम आओगा आरिमान नैना के चहरे के भाव यह बताने के लिए काफी थे कि ठीक हो जाने के बाद भी वो काफी गंबीर थी नैना के चहरे को देखता आरेमान थोड़ी देर तक चुप रहता है और फिर कहता है बुरा वक्त तब ही आता है नेना जब हम कमजोर होते है अब मैं तुम्हें इतना मजबूत बना रहा हूँ कि तुम खुद अपने बुरे वक्त को हरा सकोगी नेना मैं तुम्हें अभी छोड़कर गायब नहीं हुआ था बलकि ये तुम्हारी परिक्षा थी ये दिव्य द्रव तुम्हें शक्ती दे सकता है तुम्हारे युद्धा के स्तर को भी बढ़ा सकता है लेकिन उसके लिए तुम्हारी आत्म शक्ती काफी मजबूत होनी चाहिए ये दिव्य द्रव के पात्र का हिलना और फिर उसे बचाना उसी परिक्षा का हिस्सा था तुम अपने परिक्षा में सफल हुई और इसका इनाम तुम्हें मिल गया आरेमान की बातों को सुनकर अब नैना को पूरा माजरा समझा रहा था वो आरेमान की बातों को ध्यान से सुन रही थी आरेमान उससे आगे कहता है नैना इस द्रव के सेवन के साथ ही तुमने तपस्या करके मुह माया से जो मुक्ति पाई थी वो समाप्त हो गई है, मो माया ने एक बार फिर से तुमें घिर लिया है, साथी तुम अब तीसरे श्रेनी की युद्धा भी बन गई हो, ताकत के महत्व और ताकत, इन दोनों को पहचानो नैना, इतना कह आरेमान वहां से गायब हो जाता है, आरेमान के जाते ही उसका माय जा भी गायब हो जाता है, और अब नैना बहार की दुनिया को देख सकती थी, सूरज को आस्मा के किनारे से मिल, उसे डूपते देख नैना को काफी हैरानी होती है, आरेमान ने कहा था, मैं एक दिन से ध्यान में लगी हुई थी, अगर ऐसी बात है तो फिर, अभी तक तो में युवराज के जन्म दिन के लिए उतसब शुरू होने वाला था, राजमहल के दौर पर ही खड़ा नैना का दादा, अमात्य, अपने सैनिकों को निर्देश देने में व्यास था, तुम सभी जाओ, और अभी उस बुढ़िया से पूछो, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं उसी दिन उसे अपने हाथों से माट डालता, अमात्य की बातों को सुन सभी सैनिक, नैना को खोजने के लिए अलग-अलग दिशाओं में चले जाते हैं, आम दिनों में अमात्य के परिवार में नैना की पूछ जानवरों जैसी भी नहीं होती थी, वो कल रात से गायत थ किन्तों आज समराट के आदेश की वज़े से उसे खोजना अमात्य की मजबूरी बन गई थी, नैना को खोजने के लिए अमात्य के सैनिक जैसे ही निकलते हैं, वैसे ही नैना का आगमन मुख्षी दौर से महल में होता है, उसी प्रवेश दौर पर खड़ा अमात्य, नैना क का रंग भी आज काफी निखरा हुआ था और उसके टीड़े मेड़े दात बिलकुल ठीक हो चुके थे नैना के चेहरे की बनावट तो ही थी लेकिन आज नैना काफी बदली हुई थी नैना के महल के भीतर आते ही अमादते उसके उपर चीखते हुए कहता है बेशर्म लड़क तुम्हें यहां आने में इतना विलंब क्यों हो गया अमादते की बातों को सुन रही नैना को कोई जवाब नहीं सूज रहा था अमादते से सच्चाई को कैसे छुपा पाएगी नैना युवराज के जन्म दिन पर क्या होगा धमाल और गरून सैनेबल का क्या है रहस्य है इसी के साथ नैना के पुराने सभी जखम भी भर जाते हैं और उसके चेहरे पर भी काफी निखार आ जाता है नैना की पूरी रंगट ही बदल चुकी थी उधर राजमहल में भी युवराज के जन्म दिन का उत्सव शुरू होने वाला था और नैना का दादा अमात्य उसका बेसब्बरी से इंतिजार कर रहा था नैना को अपने सामने देखते ही अमात्य ने उसके उपर सवालों की बच्छार कर दी थी और अब नैना के लिए उसके सवालों का जवाब देना मुश्किल हो रहा था नैना को यूचुप देख अमात्य फिर से एक बार गरचते हुए कहता है बोल लड़की तेरी जुबान में लकवा मार गया क्या तुम अभी तक कहा थी मेरे सवालों का जवाब दो वरना देव वर्मन से पहले मैं ही तेरा गला काट दूँगा अपने दादा अमात्य की ये बाते सुन नैना उसका चेहरा देखती रह जाती है नैना उसके सवालों का कोई जवाब देती उससे पहले ही नैना के कंधे पर एक लड़की हाथ रखती है और कहती है दादा जी नैना मेरे साथ थी हमें जरा तयार होने में समय लग गया इस आ उसे भी काफी कुछ सुनाना चाहता था लेकिन वो निशा की असली पहचान से वागिए था दरसल निशा कुसान राज्य के महामंतरी की पोती थी इसलिए उसे डाटना अमात्य के वश की बात नहीं थी अपने कंधे पर निशा का हाथ देख और उसका ये जबाब सुनने के ब उन कपड़ों को देख अमात्य कहता है अगर तुम्हें तैयार होने में इतना समय लग गया तो तुम्हारे कपड़े इस तरह के क्यूं है खाने के लिए तो तुम्हारे पास बहुत पैसे होते हैं लेकिन कपड़े तुम भिकमंगी की तरह पहन कर गूम रही हो नैना को महिने के खर्च के लिए महस चार चांदी के सिक्के मिलते थे इतने पैसों में दो दिन लगाता रोटी भी ढंक से नहीं खाई जा सकती थी इस बात को अच्छे से समझ रही निशा बात को टालने और अपनी दोस्त नैना को बचाने के लिए कहती है ये कपड़े भी तो सही है दाला जी मेरे कपड़े भी लगबग ऐसे ही है अमात्ते और निशा की बातें सुन नैना अपने कपड़ों को देखती है अपने पुराने कपड़ों को देख नैना को खुद शर मारे थी तब ये अमात्ते कहता है चलो अब हमारे पास कपड़े बदलने का समय नहीं है गरुण सैन्यबल के लोग उतसब में शामिल होने के लिए राज महल में पधार चुके हैं युवराज भी बस आते ही होगे तुम जल्दी राजसभा के भीतर से होते वे शाही बगीचे में चली जा अमात्य के इस आदेश को मानने या फिर युवराज के जन्दिन के उतसब में जाने की इच्छा नैना को बिल्कुल भी नहीं थी लेकिन गरुण सैन्यबल के विशेशग्यों की आने की खबर नैना को मिल चुकी थी और इसलिए वो दोड़ी दोड़ी शाही बगीचे की और चल देती है नैना को भीजने के बाद आमात्य भी पर आज दरवार की ओर चल देता है लेकिन आज उसके मन में धेरो सारे सवाल थे ये गरुण सैन्यबल के विशेशग्य महल में क्या करने आए आमतार पर तो वे ऐसी यद्धाओं की भरती करते ही नहीं है जो सातो राज्यों की युवरात से कम ताकत वर हो फिर उनका आज इस तरह से भरती अभियान चलाने का मकसद क्या है यही सोचते हुए अमात्य काफी परिशान भी था अलाकि उस से राज्य सभा में अमात्य एकलौता ऐसा नहीं था जिसे इस बात की चिंता हुड़े थी अमात्य के साथ कुसान राज्य के बागी दरवारियों और राजनित के बीच भी इसी बात की चर्चा थी उस उत्सव में मौजूद जितने भी लोग गरुण सैन्य बल के महत्व को जानते थे वे सभी उनकी यहां पर मौजूद्गी से काफी हैरान थे उधर भीड के बीच किसी तरह से जगा बनाते बनाते नैना और निशा मुख्य मंच के आ कि वज़े से उस समय तो मैं तुम्हारा शुक्रिया भी नहीं कर पाई थी आज तुमने बचा लिया वरना मुझे तो कोई जवाब ही नहीं सूज रहा था नैना की बातों को सुन निशा मुस्कुराते वे कहती है इसमें शुक्रिया की क्या बात है बैन वैसे तुमने मुझ किसी के साथ भी नहीं घुम रही थी वो तो मैं बस थोड़ा अभ्यास कर देती था कि मेरी शक्ती बढ़ जाए बस नैना का जवाब सुन निशा हसने लगती है अच्छा जी अब तुम अपनी सहीली से जूट बोलोगी तुम्हारे चेरे की रोना और बदली-बदली सी चाल ढली ये बताने के लिए काफी है कि तुम किस चीज का अभ्यास कर रही थी चार दिन पहले तक इतनी शांत नैना अब अक्यले अभ्यास भी करने लगी है निशा की मुस्कुरहट नैना को छेड़ने के लिए काफी था नैना और निशा की बात्चित जारी ही थी तब ही वहाँ नैना की चचेरी बहन हिना आ जाती है हिना को देखने के बावजूद नैना और निशा उसे नजर अंदास करती है लेकिन नैना से थोड़ी ही दूरी पर खड़ी हीना के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था उस दिन ये नक्चड़ी नैना बहुत बड़ी बड़ी बाते कर ली थी ना अभी मैं इसे मज़ा चखाती हूँ यहाँ पर मौजूद लोगे ने तो अभी इस पर ध्यानी नहीं दिया सबका ध्यान इसकी तरफ करती हूँ फिर आएगा असली मज़ा अपने दिमाग की इस खुरावाती विचार को हिना तुरंथी काम में लाती है नैना से थोड़ी ही दूर पर खड़ी हीना काफी जोर से चिल्लाते हूए उसे पुकारती है नैना जरा अधेर आना हीना से नैना की दूरी महज कुछी कदमों की थी लेकिन हीना की इस हरकत की वज़़जे से वहां मजूद सभी लोगों का ध्यान नैना की और चला जाता है नैना का जिक्र होते ही उस जश्न में शामिल अधिकतर लोग खुसुर फुसुर में लग जाते है ओ, तो ये वही नैना है तीज साल तक जिसकी बुद्धी नहीं कुली वो आज वर्मन परिवार के युवराज को ललकार रही है इसकी तो मती मारी गई है किसने सोचा था कि वीर भद्धर के घर में भी कोई ऐसी नकारा लड़की पैदा हो सकती है हिना द्वारा नैना का नाम का बस जिक्र भर करते ही वहां मौजूद सभी लोग खुसुर फुसुर करने में लग जाते है नैना को अधितर लोग अभी तक चहरे से तो नहीं पैचानते थे लेकिन वीर भद्धर की मंद बुद्धी बेटी नैना को उसके नाम से सभी जानते थे नैना को अब हर तरफ से सिर्फ उसका मजाक उड़ाय जाना ही सुनाई दे रहा था तब भीड में से एक आवाज आती है माना की यहाँ पर सभी लोगों का आना अनिवार यह था लेकिन कोई ऐसे मंद बुद्धी को राज परिवार के साथ कैसे खड़ा होने दिया जा सकता है इसे अभी उठा कर पीछे फेक दिया जाना चाहिए पता नहीं आजकल कैसे कैसे खंदान के लोग राजमहल में आने लगें भीड में सबसे आगे खड़ा अमाते भी इन बातों को सुन रहा था नैना का मजाक उड़ाने तक तो ठीक था लेकिन अपने खंदान के बारे में इस तरह की बाते सुनते ही उसका खून खौल उटता है ओँ इस लड़की नैना की बज़ज़ से नजाने मेरे परिवार की और कितनी बदनामी होगी मुझे मौका मिलते ही इसका सर काट कर फेक देना चाहिए ये लड़की हमारे परिवार पर कलंक बन कर रहे गी है नैना का मजाक बनता देख उसके अपने तो उसका साथ नहीं दे रहे थे लेकिन उसके साथ खड़ी निशा की दोनों आखें घुसे से लाल हो रही थी अपने खंजर को हाथों में लिए निशा आवाज आने वाली दिशा में जान ही वाली थी कि तभी नैना उसे रोक लेती है नहीं निशा तुम ये मत करो तुम दोशी क्यों बनोगी नैना को इस तरह रोकते देख निशा उससे कहती है अरे नहीं नैना तुम मुझे मत रुको तुम्हारे बारे में फाल्तू बोलने वालों का तो मैं आज भुलिया ही बदल कर रख दूँगी निशा काफी ज़ादा घुसे में थी उसके घुसे को शांत कराते वे नैना कहती है एक कोई बात नहीं निशा वैसे भी तुमने कहा बत तो सुनी होगी जब हाथी बाजार जाता है तो कुट्थे का भागना शुरू हो जाता है ये सब बस वही कुट्थे हैं इसलिए तुम इनके मुझ मत लगो वैसे भी हम लोग कुट्थों का शिकार नहीं करते हैं इतना क्या है नैना हस पड़ती है नैना की इस हसी और उसकी बातों को सुन भीड से आती सारी खुसुर खुसुर शांत हो जाती है नैना ने भालतु बोलने वालों के मुझ पर ऐसा चाटा जड़ दिया था कि उनकी जुबान अब बिल्कुल शांत हो गए थी नैना कभी बोलने में इतनी जादा महिर नहीं थी उसका ये बदला रूप देखकर निशा और अमात्य दोनों हैरान थे निशा मुस्कुराते हुए कहती है वाह वाह नैना अब वो नैना नहीं रही अब फूल नहीं आग है अपनी नैना छोगे तो जल जाओगे नैना के इस जवाब से निशा काफी खुश थी अमात्य भी नैना के इस जवाब से काफी हैरान था ये नहिना नहीं हो सकती, नहिना की इतनी जुबान कब से चलने लगी? अमात्य अभी ये सोची रहा था, तभी कुसान राज्जी का एक मंत्री उसके पास आते वे कहता है सेना पती जी, मैंने सुना है, आज यहाँ पर गरोन सैने बलके कुछ लोग आने वाले अपने वफादार मंत्री की बातों को सुन, अमात्य कहता है हाँ, वैसे ये बात तो सभी जानते हैं, तुम खास जानते हो क्या, जो मेरे पास आयो सेना पती अमात्य जान चुका था, कि उसका मंत्री कुछ खास जानकारी लिख रहा है अपने वफादार मंत्री की बातों को सुन अमात्य कहता है हाँ, वैसे ये बात तो सभी जानते है तुम खास जानते हो क्या जो मेरे पास आयो सेनापती अमात्य जान चुका था कि उसका मंत्री कुछ खास जानकारी लेकर रहा है अमात्य का आशारा मिलते ही साथ साथ गरुन सेने बलके संचालक और उसके सेना पती अरुन जी की बेटी अरुनीमा भी इस जश्न में मौजूद रहेगी उनका काफिला भी यूवराज के साथ है। वर्मन परिवार की बेटी की शादी युवराज के साथ होने के बाद से कुसान राज्य का राजमहल सातो राज्यों के लिए शक्ति का एक महतपूरुन केंद्र बन गया था इस केंदर पर इतने महतपूरुन लोगों के जुटने की बात पता चलते ही अमात्य की हैरानी कई गुना बढ़ चुकी थी ये लोग आखिर चाहते क्या है गरुन सैन्ने बल से जुड़े इतने महतपूरुन लोग आखिर आज कुसान राज में क्या करने आ रहे हैं यही सोचता हुआ अमात्य काफी चिंतित था क्या है कुसान राज्य में गरुन सैन्ने बल से जुड़े महतपूरुन लोगों के जुटने का रहसे राज महल और राज्यों के बीट चल रहे ही इस राजनीती से कैसे पार पाएगी नेना गरुन सैन्ने बल के मुख्ये गुरु के साथ साथ इस बल के संचालक और सिनापती अरुन की बेटी अरुनी मा के राज महल में आने की बात सुनते ही अमात्य की चिंता काफी बढ़ जाती है राज महल में यो राज के साथ इतने महतपूरुन लोग आ रहे हैं इसका मतलब कुछ न कुछ खिचडी तो जरूर पक रही है। राजमहलों की बड़ी मारते हैं सिर्फ लोगों की सुरक्षा के लिए ही नहीं बनाई जाती है। बलकि वे दिवारें इसलिए भी बड़ी होती है। ताकि राजनीती के प्यादों को आराम से तयार किया जा सके। वर्मन खांदान के वेटी और कुसान देश के युवराज देव वर्मन की बड़ी बहन की। सातों सामराज्यों के वराज से शादी होने के बाद, कुसान राज्य का राजमहल, शक्ती और सत्ता का एक महत पूरुन केंदर बन गया था. इस बात को अच्छे से समझ रहा आमात्य भी अब फूंक फूंक कर कडम रख रहा था. अमात्य अब इस चिंता में डुबा हुआ ही था तभी उसके कानों में नगाले की आवाज आती है थोड़ी दूर से आरी ये आवाज बताने के लिए काफी थी कि सातों राज्यों के युवराज जल्दी जश्न में पधारने वाले हैं नगालों की अवाज कान में जाने के साथ ही अमात्य वहां की सुरक्षा बेवस्था को दुरुस्त करने में लग जाता है युवराज राजमहल में प्रवेश करने के बाद सीधे यहीं आएंगे इस बाग में युवराज के प्रवेश के साथ ही सबी लोगों का सर नीचे जुख जाना चाहिए तुम लोग जाओ और युवराज के लिए रास्ता तैयार करो युवराज के दोनों तरफ लोग होने चाहिए उनकी सुरक्षा की वेवस्था तो उनके अंग्रक्षा की समालेंगे लेकिन भीड को समालना हमारी जिम्मेदारी होगी अपने सैनिकों को आदेश तेरह अमात्य है युवराज की सुरक्षा में कोई भी चूक नहीं करना चाहता था उसान काज्य के शाहिबाग में इस वक्त काफी संख्या में लोग थे और इनमें साधिकतर 16-25 वर्ष के युवा थे आपसी बादचीत में उलजे लोगों को जब नगाड़े की अवाज सुनाई देती है तो सब एकदम से शौकन्ने से हो जाते हैं सभी की नजरें अब बाग में प्रवेश के लिए बने मुख्य दर्वाजे पट्टी की थी इस मुख्य दर्वाजे पर युवराज के सैने बल का आगमन हो चुका था और उन्होंने इसे पूरी तरह से अपने कबजे में लिया था हिमाले के उत्तरी तरफ से ऐसे तो कई राज्ये थे लेकिन हिमाले के ठीक आगे आने वाले साथ राज्ये मिलकर वत्सल सामराज्य का निर्मान करते थे वत्सल सामराज पर वरत वंच के शक्तिशाली राजा व्रिहद वरत का शासन था ये विरहत वरत की बहादुरी और युद्ध कोशल का परिणाम था कि साथ बड़े बड़े राज्ये आज वत्सल सामराज की सीमा में समाए हुए थे इन साथो राज्यों के राजा तो अलग-अलग थे लेकिन उनकी शक्तियां सीमित कर दे गई थी इन राज्यों से जुड़े अधिकतर महतपूरण फैसले सीधे विरहत वरत या उसके बेटे और वत्सल सामराज की युवराज ओम वरत के द्वारा लिये जाते थे कुसान देश के राजमहल में ओम वरत अपनी पत्नी हेमा के साथ पहुँच चुका था युवराज के शाही बाग में प्रवेश करते ही एक सैनिक आगे आता है और कहता है वत्सल सामराज की सेमा के प्रहरे और महान शासक वरिहत वरत के बेटे तथा इस विशाल सामराज के युवराज ओम वरत इस शाही बगीचे में पधार रहे हैं ओम वरत के आसपास अंगरक्षकों का काफी तगड़ा पहरा था और वो आगे आगे चल रहा था ओम वरत देखने में काफी ज़्यादा अकरशक और मनमोग था राज्य की सारी लड़कियों का सपना ओम वरत से शादी करना या उसके साथ कुछ पल बिता लेना होता था ओम वरत के साथ उसकी पतनी हेमा भी चल रही थी इन दोनों के पीछे चल रहे देव वर्मन के हाव भाव ये बताने के लिए काफी थे कि हेमा वर्मन खांदान की बेटी और ओम वर्मन खांदान का दामाद है शाही बगीचे में युवराज ओम वरत के प्रवेश करने के साथ ही सभी लोग अपना सर जुका कर गुटनों पर बैठ चुके थे लेकिन इस भीड में एक ऐसी लड़की भी थी जिसने अभी तक अपना सर नहीं चुकाया था उस लड़की पर नजर पढ़ते ही युवराज ओम और उसकी पत्नी हिमा भी एक पल के लिए ठहर जाते हैं ये लड़की कोई और नहीं बलकि नैना ही थी वहाँ ठहरने के बाद नैना को देख रहा युवराज अमात्य पर भी एक नजर डालता है युवराज का ये इशारा अमात्य समझ चुका था युवराज के वहाँ से गुजरते ही अमात्य तुरंट नैना के पास जाता है और कहता है नैना ये क्या बेहुदगी है यहां सब जहां अपना सर जुका रहे हैं फिर तुम इस तरह से सीधी खड़ी क्यों हो मेरी आग्या के बाद भी तुमारे इतनी हिम्मत कैसे हुई युवराज के इशारे को समझ रहा मात्य जान चुका था कि नैना के नहीं जुकने स उसकी काफी बेजज़त ही हुई है नैना के ऊपर अमात्य तो पहले सही काफी खुचा था विवराज के सामने इसके ना जुकने से अमात्य का हुस्सा और भी भलक चुका था चुपचा उसकी बातों को सुन रहे नैना कहती है दादाजीब दादाजीब आप ये क्या बोल रहे हैं मेरी इतनी हिम्मत कैसे हो सकती वो तो बस मेरे शरीर के जोड़ों में आजकल थोड़ा दर्द रह रहा है इसलिए पहले मैं घुटनों पर बैट नहीं पाई और फिर गर्दन भी नहीं जुक पाई नैना की बातों को सुन अमात्य का मात हठानक चाता है ये लड़की आज कितने बहाने बना रही है इसके जोड़ों में दर्द कब से रहने लगा पहले ये देरशाई और फिर अब भाणा बना रही है इसकी इतनी हिम्मद कैसे हो सकती है इनी बातों को सोच रहा अमात्य काफिक उस्से में नैना को देख रहाथा उधर नैना के मन में कुछ और ही चल रहा था यही सोचते वे नैना भी अपने दादा को दिख रही थी नैना की बातों को सुन अमात्य उसे कोई जवाब देता उससे पहले ही हेमा वहा जाती है दूद से भी गोरा बदन, मोरनी से तीखे नैन, गुलाब से लाल गाल और सुडोल बदन रादशाही अंदाज में तैयार हुई हेमा स्वर्ग से उतरी किसी अपसरा से कम नहीं लगती थी हेमा को देखते ही नैना सोचती है हेमा को अपनी और आता देख नैना को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था नैना के पास जा रही हेमा अकेले नहीं थी उसके पीछे उसका भाई भी खड़ा था वत्सल सामराज का युवराज ओम वरत्तो इस जश्न में आए बाकी महमानों से बादचीत में व्यस्त हो गया था लेकिन हेमा की नजरें कब से नैना को ही ढूंड रहे थी नैना के पास जाती ही हेमा उससे कहती है नैना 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 ओ तो तुम वही नैना हो आजकल कुसान देश में तो तुम्हारे ही चर्चे हैं मैंने सुना है तुमने मेरे भाई देव को युद्ध के लिए ललका रहा है क्या ये सही बात है हेमा ने ये बाते काफी तंज के तोर पर गही थी इन बातों को सुन नैना कहती है हाँ मैंने इसे युद्ध के लिए ललका रहा है एक माँबाद होने वाली राजस्तर्य युद्ध कौशल प्रतियुकता में हम दोनों हिस्सा लेंगे नैना की बातों को सुन हेमा मुस्कुराते वे कहती है वा, मुझे तुमारे हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी मात तुमारे सर पर खड़ी है और तुम इतना खुशोकर ये बात मुझे बता रियो क्या तुम्हें डर नहीं लग रहा है देव युद्ध कौशल के पांचवे स्तर पर पहुँच चुका है और तुम्हारा तो कोई स्तर भी नहीं है क्या तुम उसके सामने दो पल भी टिक पाओगी उस बगीचे में मौझूद सभी लोग अब नैना और हेमा के बीच इस बातचीत को सुन रहे थे हेमा के बोलने के बाद सब अब चुप थे और उन्हें नैना के बोलने का इंतजार था उस भीड में नैना बिलकुल चुप खड़ी थी नैना को इस तरह चुप देख लोगों के बीच खुसूर खुसूर भी बढ़ गई थी लगता है मा की बातों को सुन, नैना की बुद्धी खुल गई है, बिचारी ने ताउ ताउ में डेव से युद्ध की बात तो कर दी थी, लेकिन अब सच्चाई के सामने आती ही, उसकी हालत खराब हो गई है, हाँ वैया, सही कह रहे हो, लगता है नैना आज, डेव से माफी मा लेकिन उन्हें ये नहीं पता था, नैना अब बदल चुकी है, नैना अपने गले को साफ करते हुए कहती है, देव चाहे किसी बिश्रेनी का युद्धा हो, राजस्तर ये युद्ध कोशल प्रतियुक्ता में ये मेरे सामने ठीक नहीं पाएगा, इसलिए आप मेरी चिंता चोड़िये और देव को बचाने की तैयारी कीजिया, नैना की इन बातों को सुनने के साथ ही बगीचे में मौजूद सभी लोग एक साथ हस पढ़ते हैं, नैना को इस भीड में अब बस उसकी दोस्त निशा और उसका दादा अमाती ही हसते हुए नजर नहीं आ रहे थे, इ उसे दातों को पीस्ता देख नैना उससे कहती है, निशा निशा शांत हो जा, जो लोग कुछ नहीं कर सकते, वो बोलकर ही जीतना चाहते हैं, देव को हमसे डर लगने लगा है, तभी तो वो अब अपनी बहन को हमें समझाने के लिए बिज रहा है, इतना कह नैना और निश बेज़ती तो कर दी थी, लेकिन इसके जवाब ने देव वर्मन की धच्जियां उड़ा दी थी, भरी सभा में अपनी इस तरह की बेज़ती को देख, देव के घुस्य का कोई ठीकाना नहीं रहता, वो तुरंत ही अपनी बहन से आगे आते हुए कहता है, गंदी नाली की प पहस में उलचते देख, कुसान राज्जी के सैनिक भी उसकी रक्षा के लिए तैयार कड़े थी, देव कीन बातों को सुन नेना उससे कहती है, अपने से कमजोर के उपर जल्म करना हो और उसे सताना, गंदी नाली के कीड़ों का काम होता है, यहाँ पर मौजूद सभी अज़वार निकालता है और नैना की तरफ दोड़ पड़ता है, क्या होगा देव और नैना की दुश्मनी का परिणा, कुसान राज के राजमहल में रचा जा रहा है, ऐसा कौन सा खेल, जिसके लिए इतने महतपूर्ण लोगों का राजमहल में हुआ है आगमन, वत्सल सामराज के युवराज, ओम वरत के जन्दिन के जश्न में शामिल होने के लिए, काफी संख्या में लोग कुसान राज के शाही बगीचे में चुटे थे, उधर इस भारी सभा में नैना की बातों से देव वर्मन की काफी बैज़्यती होती है, इस बैज़्यती को देव बरदाश्त नहीं कर पाता और वो अपनी तलवार लेकर नैना की और दोड़ पड़ता है, देव के तलवार निकालकर इस तरह दौड़ने के साथ ही नैना की दोस्त निशा भी अपना कटार निकाल चुकी थी वो कटार को निकाल चीखते है वे कहती है अरे आज़ाओ देव आज़ाओ नैना से पहले आज मैं ही तुमारी मौत लिख दूँगी देव को इस तरह नैना की और दोड़ते दिख वहां मौचूद सभी लोगों में हलचल मच जाती है तब ही देव की बड़ी बहन हेमा थोड़े उचे आवाज में कहती है अरे रुक जो देव, ये कोई रणभूमी नहीं है हेमा देव की बड़ी बहन होने के साथ उम रत की पतनी भी थी देव चाहकर भी उसकी आग्या को नकार नहीं सकता था अपनी बहन की बात को मान देव वहीं रुक जाता है देव के रुकते ही हेमा उसके पास जाते वए कहती है अपने दिमाग को शांत रखना सिखो देव वरना ये दुनिया इज़त कम और गाली ज़्यादा देगी केवल यूवराज बन जाने से लोगों को इज़त नहीं मिल जाती है यूवराज बनने के बाद इज़त को कमाना भी पड़ता है हेमा की बातों को सुन रहा देव उससे कहता है तो मैं क्या करू दीदी इस नैना की उकात कल तक मेरी जूती के दी बराबर नहीं थी पर आज आज ये मुझसे युद्ध लड़ने की बात कर रही है मैं इसे छोड़ूँगा नहीं हेमा की चहरे की मुसकान अभी भी कम नहीं हुई थी वो मुसकुराते वे देव को समझाती है कौन कह रहा है तुम उसे छोड़ दो तुमें उसे छोड़ना नहीं है उसने तुम्हें युद्ध के लिए ललका रहा है और तुम उसका गला वहीं काटना लेकिन अभी सबके सामने तुम अपनी बिजज़ती मत करवा हो बस अपनी बहन की बातों को सुनने के बाद देव वहीं खड़ा हो जाता है उसके आसपास मौझूद लोग अभी भी उसी का चहरा देखे जा रहे थे इन बातों से देव को काफी जादा तकलीफ होती है वो नैना की और देखते हुए कहता है मैं तुम्हें छोड़ोंगा नहीं तुम्हारी मात इतनी दर्दनाख होगी जितनी तुमने सोची भी नहींगी देव की धंकियों से डर तो पुरानी नैना को भी नहीं लगता था और फिर ये तो बदली भी नैना दी नैना देव को कुछ जवाब देती उससे पहले ही निशा आगे आते हुए कहती है अपनी दीदी के पीछे क्यों चिप गया दुस्ट इमत है तो आगया अपनी बेहन के दौरा समझा दिये जाने से देव शान तो हो गया था लेकिन निशा की इन बातों ने उसके खुन के उबाल को एक पर फिर से बढ़ा दिया था घुसे में लाल देव निशा की और छपटता ही है तब ही निशा के दादा जी उसके आगे आकर खड़े हो जाते है निशा के दादा जैराम कहने के लिए तो कुसान देश के महमंतरी थी लेकिन उससे पहले ये वत्सल सामराजी के लिए उसकी सेना का नित्रुत भी कर चुके थे जैराम की कुसान देश के साथ पूरे वत्सल सामराजी में काफी पूच थी और कोई जल्दी उनसे टकरानी की कोशिश नहीं करता था जैराम की एक खोबी ये भी थी कि वो अपने घर के पोते पोतियों को काफी मानता था निशा के आगे खड़े जैराम के होने से ही देव की हिम्मत वहीं जवाब दे जाती जाओ जाकर उनसे भीड़ जाओ अपने दीदी के तंच को समझता हुआ देव कहता है दीदी वह महामंतरी जैराम उसके आगे आगे इसलिए मैं ज्यादा कुछ कर नहीं पाए अगर मैं उनसे भीड़ जाओंगा तो युवराज उम्वरत और दादाजी क्या करेंगे ये त अगर तुम खुद युद लड़ने जाओगे तो एक ने एक दिन मृत्यों जरूर मिलेगी ये वैजजती उसी मृत्यों के समान है इसलिए खुद से युद लड़ने के बजाए अपनी सेना का इस्तमाल करो अपनी बहन की बातों को देव वर्मन समझ चुका था वह चुप गरुण सेनने बल के संचालक और उनके सेनापती महा युद्धा अरुण जी की बेटी अरुणी मा और गरुण सेनने बल के साथ हमारे युद्धराच के भी मुख्धी गुरू श्री जगदीश जी यहां पधार रहे हैं गरुण सेनने बल का नाम सुनते ही पूरे बगीचे में सन्नाटा चा जाता है बेहदी खास मकसदों को पूरा करने के लिए बने और शनबार में जुद्ध का परिणाम बदल देने में माहीर गरुण सेनने बल की पूरे वत्सल सामराजी में काफी ज्यादा इज़त थी गरुन सेनने बल के हरे की उद्धागों पूरे वत्सल सामराज्जी में काफी इज़त दी जाती थी और आज तो इस जश्न में उसके मुख्य गुरू तथा इस बल के सेनापती की बेटी भी आने वाली थी शाही बगीचे में मौजूद सभी लोगों को अब बिसबरी से गरुन सेनने बल के लोगों का इंतजार था उन लोगों का इंतजार जल्द ही समाथ होता है गरुन सेनने बल के चार युद्धा जल्द ही आकर दर्वाजे के दोनों तरफ खड़े हो जाते हैं इन युद्धाओं में दो पुरुष और दो महिलाएं शामिल थी। युद्धाओं का वजनी का बच, इनके धारदार हथियार और चहरे का तेज किसी भी दुश्मन में खाफ पैदा कर सकता था। गरुन सैन्नेबल वजसल सामराज्य का सबसे खास बल तो था ही। साथ ही इसमें पुर्षों के साथ महिलाओं को भी शामिल होने की अनुमती थी। गरुन सैनने बल के इन युद्धाओं के पीछे गरुन सैनने बल के संचालक और उसके सिनावती अरुन की बेटी अरुनी मा तथा गरुन सैनने बल का मुख्य गुरु जगदीश चल रहे थे इन लोगों के साथ गरुन सैनने बल से जुड़े और भी कई महतपुरुन लोग इस जश्न में शामिल होने के लिए आएगे शाही बगीचे में मुख्य गुरु जगडीश के प्रवेश के साथ ही वतसल सामराज का युवराज ओम वरत उसके पास जाता है प्रणाम गुरु देव ओम वरत के इस अविवादन को स्विकार करते हुए जगडीश कहता है सदेव सुखी और शक्तिशाली रहो ओम वरत अपने पिता के ख़द्मों पर चलते हुए तुम भी हमारा और वतसल सामराज का नाम आरूचा करो अपने गुरु से अशिर्वाद लेने के साथ ही ओम वरत अपने पास में खड़ी अरूणेमा का भी स्वागत करता है वतसल सामराज के ही अंग और साथ ही हमारे ससुराल कुसान राज के इस राजमहल में आपका स्वागत है अरूणेमा जी मध्धम गोरा बधन, सलीके से सवारिह हुए बाल, चहरे पर कुटिल मुस्कान और दिल में कई राज शुपाय अरूणीमा यूवराज के अभिवादन के बाद मुस्कुराते वे गहती है आपका बहुत-बहुत शुक्रिया यूवराज आपने अपने जन्वदेवस के इस अवसर पर पिता जी को भी आमंतृत किया था और उन्हें या आने की बहुत इच्छा भी थी लेकिन अचानक कुछ आवश्यक कारे आ जाने की वज़े से वो यहां नहीं आ सके पिताजी ने आपको जन्म दिवस के लिए शुपकामनाई दी है और यहां से सर्वश्रिष्ट लड़ाकों को इस बार चुनकर लाने के लिए कहा है अरुनिमा की बातों को सुन उम्वरत मुस्कुराते वे खहता है आपके पिता और गरुन सेनेबल के सिनापती मेरे लिए आधरनी है उनकी शुपकामनाई मेरे लिए आशिरवात के समाने उनकी जैसी इच्छा है उसे पूरा करने के लिए मैंने भी सारी तैयारियां कर रखी है राजमहल के साथ ही मैंने पूरे कुसान शहर से युवाओं को यहां एकत्रिट किया है आप इनके परिक्षा लीजी और इने गरुन सैन्नेबल में शामिल कीजिए अरुनिमा के चेहरे की कुटिल मुस्कान अभी भी खत्म नहीं हुई थी युवराज ओम की बातों को सुन वो कहती है जी युवराज हम यहां के सरस्रेष्ट लडाकों को अपने साथ ले जाएंगे लेकिन आप तो जानते हैं गरुन सैन्नेबल में शामिल होने के लिए इन्हें एक या दो या तीन नीबल की कई परिक्षाएं देनी होगी इन युद्धाओं को अगले कुछ दिनों उनी परिक्षाओं से गुजरना होगी और फिर आखिर में महा परिक्षा में उत्रिन होकर ये गरुन सैन्नेबल में शामिल हो सकेंगे अरुनिमा के बातों को सुन युवराज कहता है ठीक है अरुनिमा जी आप अपने आगे की कारवाई शुरू कीजिए युवराज ओम् वरत की बातों को सुनने के बाद अरुनिमा मुख्य मंच पर जाकर खड़ी हो जाती है गरुन सेनने बलके सिनापती और संचालक अरुन की बेटी होने के साथ ही अरुनीमा का गरुन सेनने बलके संचालन में भी महत पुरुन योगदान होता था अरुनीमा के मंच पर जाते ही पूरे शाही बगीचे में शांती छा जाती है उधर मुख्य मंच पर खड़ी अरुनिमा भीड की और देखते वे बोलना शुरू करती है आज मेरे इस राजमहल में आने के दो कारण है सबसे पहले तो मैं युवराज उम्वरत को उनके जन्मदिन के लिए शुकामनाई देती हूँ मैं जानती हूँ ये जश्न का मौका है और मुझे ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए लेकिन आज मैं और गरुन सैनेबल के बाकी लोग युवराज के जन्मदिन में शरीक होने के साथ ही यहां से कुछ प्रतिभाशाली लोगों का चैन भी करने आये हैं गरुन सैनेबल के लोग यहां प्रतिभाशाली युद्धाओं का चैन करने आ रहे हैं ये बातें तकरीबन सभी को पता थी अरुनिमा के मुझे से इस बात को सुनने के बाद इस बात पर मुहर भी लग जाती है अरुनिमा आगे बोलते वे कहती है हमारे गरुन सैनेबल में इस वक्त युद्धाओं की कमी है इसलिए हम इस भरती प्रक्रिया को जल्दी पूरा कर लेंगे वैसे भी कुसान राज में प्रतिभाओं की कमी नहीं है इस राज जी के कितने ही जवान अभी भी हमारी सेना की ओर से युद्ध लड़ रहे है इस राज जी के बारे में ये कहाबत भी मशूर है कि यहां यहां तो आपको बच्चे मिलेंगे या बुड़े क्योंकि यहां की एक पीड़ी आज भी वत्सल सामराज की सीमाओं को सुरक्षित करने में जुटी हुई है कुसान राज के प्राक्रम का ही ये कमाल है कि जब युद्धाओं की भरती की बात आई कि मेरे पिताजी ने सबसे पहले मुझे कुसान राज की ओर से जाने के लिए का अरुनिमा के इतना कहते ही पूरा शाही बगीचा तालियों की गलगला हाट से गूंज उठता है एक तरफ अरुनिमा गरुन सैन्नेबल में युवाओं की भरती की बात कर रही थी तो धर दूसरी ओर अरुनिमा को देख नैना को कुछ अजीब सा हैसास हो रहा था अरुनिमा की आँखों में देखने के साथ ही नैना को काफी राज दबे होने का हैसास होता है नहीं नहीं ये नहीं हो सकता ये सब शैतानी तरीके तो कब के समाथ होगे गरुन सेनिबल के सेनापती की बीटी ऐसा नहीं कर सकती नहीं इनी बातों को सोच रही नैना की नजर जैसे ही अरुनिमा से मिलती है उसे फिर से नैना की आँखों में शैतान के बसे होने का अंदेशा होता है ये एसास इतना खतरनाक था कि नैना पूरी तरह से काप उठती है अरुनिमा को लेकर हो रहे इस एसास का नैना से क्या है संबंद क्या गरुन सेनिबल में युद्धाओं की भरती ही है अरुनिमा का मकसद या फिर उसके पीछे चुपे हुए हैं और भी कई राज कुसान गाज के राजमहल में अरुनिमा और जग्दीश आये तो गरुन सेनिबल के युद्धाओं की भरती के लिए थे लेकिन अरुनिमा की आँखों में देख नैना को काफी शैतानी एहसास हो रहा था इस ऐसास के बारे में नैना को कुछ समझ में नहीं आ रहा था पैरान परिशान नैना एक बार भिर से अरुनिमा की आँखों में देखने की कोशिश कर दिये नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता इतने पवित्र और शक्तिशाली बलके मुखिया की बेटी को देख मुझे ऐसा ऐसास कैसे हो सकता है इस अरुनिमा के भीतर तो हजार शैतानों से भी ज़्यादा नकारात्मक उर्जा दिख रही है लगता है ये शैतानों का आवान प्रते दिन करती है नैना के चहरे पर आ रहा पसीना उसकी परिशानी को बया कर रहा था नैना को अब कुछ सूज नहीं रहा था तब ही उसे कुछ सुनाई देता है अरुनीमा को देख तुम्हें जो मैसूस हो रहा है न उसे मैं समझ सकता हूँ इसे देख मुझे भी काफी कुछ ऐसा ही ऐसास हो रहा है नैना को ये आवाज कुछ जानी पहचानी लगती है आरिमान तुम कहां पर हो तुम उसे बाते कैसे कर रहे हो आरिमान की अवास तो नैना को सुनाई दे रही थी, लेकिन उसका शरीर नैना को दिखाई नहीं दे रहा था आरिमान की अवास सुन नैना काफी चौक जाती है नैना को इस तरह से परिशान होता देख आरिमान कहता है मैं यहीं हूँ नैना अरुनिमा को देख तुम्हें जो एसास हुआ है उसे मैंने भी महसूस किया था इसलिए मैं यहां चलाया आरिमान नैना से बाते तो कर रहा था लेकिन वो अभी भी दिखाई नहीं दे रहा था आरिमान का न दिखना नैना को और परिशान कर रहा था वो कहटी है आरिमान लेकिन तुम मुझे दिखाई क्यों नहीं दे रहे हो तुम यहीं हो या फिर कहीं और हो तुम गायब कैसे हो सकते हो आरिमान नैना की परिशानी को देख, आरिमान उसे समझाता है नैना, मैं कोई आम इंसान नहीं हूँ, मैं आरिमान हूँ मैंने अभी खुद को अद्रिश कर लिया है अब तुम पहले अरुणीमा पर ध्यान दो, इन बातों पर हम बाद में चर्चा करेंगे आरिमान की बातों को सुन, नैना अरुणीमा की और देखते हुए कहती है अरुणीमा के बारे में हम क्या बात कर सकते हैं, आरिमान उसकी तरब तो सिर्फ देखने भर से मुझे ऐसा ऐसास होता है मानू मैंने एक हजार शतानों को एक साथ देख लिया है इससे नजर मिलते ही मैं काप उठती हूँ नैना की इन बातों से आरिमान भी सहमत होता है तुम्हें जो ऐसास हो रहा है ना, उसे मैं महसूस कर सकता हूँ नैना यारुणीमा जरूर कुछ बहानक कर रही है इसके आखों को देख मुझे इसके साथ काली शक्तियों के होने का साथ पता चल रहा है शतानों की पूजा करने वाली या औरत अपने अंदर भेंकर तबाही समेटे चल रही है आरिमान की बातें नैना को काफी डरावनी लग रही थी ये तुम क्या कह रहे हो आरिमान अगर मैं इसे महसूस कर पा रही हूँ तो फिर बागी लोग इसे क्यों नहीं महसूस कर पा रहे है और फिर ये अरूनी मा क्या कर रही है इस बात का पता कैसे चले गामे नैना का सवाल सुन आरिमान हस पड़ता है इस दुविधा की घड़ी में आरेमान की हसी नैना का घुस्सा और भी बढ़ा देती है नैना के चहरे पर घुस्सा देख आरेमान उसे फिर से समझाता है तुम भी कैसी बाते कर रही हो नैना तुम में और यहां मौझूद बाकी लोगों के दिमाग में अब काफी अंतर है ब्रह्मियंतर का आशिरवाद और मेरा साथ मिलने की वज़े से तुमारे दिमाग की शक्तियां काफी बढ़ गई है इसलिए तुम अरुनिमा की आखों में शैतान की मौझूदगी तथा उसके उपर काले सायों के प्रभाब को देख सकती हो आरिमान की बातों को सुन नैना को उसके एक सवाल का जवाब मिल गया था वो आरिमान से कहती है आरिमान लेकिन ये अरुनिमा कर क्या रही है इस बात का पता कैसे चलेगा नैना के सवाल का आरिमान कोई जवाब नहीं देता है नैना को तो वो पहले ही दिखाई नहीं दे रहा था लेकिन अब उसके आवाज भी नैना को सुनाई नहीं पड़ रही थी आर्यमान से कोई जवाब नहीं मिलने के बाद नैना बुदबुदाते वे कहती है जरूरत के समय पर खायब हो जाता है नैना अपनी बात को पूरा करती उससे पहले ही आर्यमान कहता है नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं यहीं परूँ मैं इस अरूरूणिवा की आँखों में देखने की कोशिश कर रहा था आर्यमान की अवाद सुन नैना हड़ बढ़ाते हुए कहती है ओ तो तुम यहीं हो, वैसे तुमने अरूरूणिवा की आँखों में क्या देखा अर्यमान नैना के सवाल का जवाब देते हुए आरिमान कहता है नैना ये अरुनीमा काली शक्तियों को जानने वाली है इसके पास काफी ज्यादा काली शक्तिया है नकारात्मक शक्तियों के प्रवाब को और बढ़ाने के लिए अरुनीमा प्रेतात्माओं की भी पूजा कर रही है आर्यमान की ये बाते नैना के डर को बढ़ाने के लिए काफी थी वो जब तक कौशल देश में नलिनी के रूप में थी उसने इन सभी के बारे में कभी सुना भी नहीं था लेकिन कुसान राज्जी में नैना के शरीर में आने के बाद उसका इन चीजों से प्रतेक्श तोर पर सामना हो रहा था वो आर्यमान से कहती है तो तुम क्या कर रहे ओ आर्यमान? यह सब क्या है? नैना के चहरे पर हैरानी और डर के मिश्रित भाउ को देख आर्यमान कहता है अभी हैरान मत हो नैना सबसे बड़ी بादतों मैंने तुम्हें बता ही नहीं ये अरुनीमा काली शक्तियों के साथ जो भी कर रही है न, उसके लिए इसे काफी ताकत की जरुवत पड़ती है, इन काली शक्तियों के साथ काम करने के लिए इनसान का दिमाग काफी मजबूत होना चाहिए, अगर वो कमजोर रहेगा, तो काली शक्तियों के प्रभाव से वो प्रभाब देते वे कहता है यही तो सबसे अधिक डराने वाली बात है नहीं न यह रूनीमा भी एक आम इंसानी थी लेकिन शैतान के प्रभाब में आने के बाद उनके साथ काम करने के जिद में इसने कई जादू टोना सीख लिए अपनी शक्तियों का प्रियोक करके अपनी दूर्जा को अराधिक बढ़ाने तथा काली शक्तियों के साथ काम करने के लिए अरूनीमा अब लोगों को अपना निशाना बना रही है एक बार इसके चंगुल में फस जाने के बाद ये लोगों को अपने साथ ले जा रही है और उनके दिमाग की सारी शक्तियों को अपन की तरह हो जाता है अपनी शक्तियों को बढ़ाने के लिए अरुणिमा अभी तक न जाने कितने लोगों को अपना शिकार बना चुकी है नैना के लिए ये सारी बातें बिल्कुल नहीं थी उसने सोचा भी नहीं था कि कोई भूत प्रेत और आत्मा के साथ भी मिलकर काम कर सकता है कुसान राजजी की भूमी नैना को चुकाने का कोई भी माका नहीं छोड़ रही थी एक और नैना तथा आरिमान की बात्चित चल रही थी तो उधर दूसरी और अरुणिमा का भी बोलना अभी खत्म नहीं हुआ था अपनी बातों का आगे बढ़ाते वे अरुणिमा कहत है आप सभी अभी तक तो जान चुके हैं हमारा यहां आने का मकसद क्या है आप ये भी जानते होंगे कि गरुण सैने बल में युद्धाओं की बहाली आम तोर पर ऐसे नहीं होती है लेकिन कुछ विशेश परिस्थितियों के वज़े से इस बार गरुण सैने बल यहां आक का जश्न मनाईए इसके बाद संधिया होने से पहले हम राजमहल के भार मिलेंगे वत्सल सामराज जी के सबसे खास बल गरुण सैने बल में हिस्सा लेने के लिए युवा कितने भी दिन अपने घर से दूर रहने के लिए तैयार थे अरुनिमा की बातों के पूरा होने के ब सर्व स्टेष्ट निर्थ संगीत का आयूजन किया गया था युवराज के जन्मदिन के उतसब में बच्चों का मन जादूगर मोह रहे थे तो वहीं युद्धाओं के मनुरंजन के लिए हाथी और शेर को आपस में लड़ाय जा रहा था युवराज के जन्मदिन के बाद गरुन सैन्नेबल के आयूजित होने वाली परिक्षा ने युवाओं के उतसा को और अधिक बढ़ा दिया था राजमहल में मौजूद लोग युवराज के जन्मदिन के खुशी में डूबे थे लेकिन अमात्ते को दाल में कुछ काला लगने लगा था अपने ही खयालों में डूबा अमात्ते अरुनिमा की ओर देख काफी परिशान था गरुन सैन्नेबल में आज तक इस तरह से किसी की बारती नहीं की गई ये लोग कुछ न कुछ खेल तो जरूर कर रहे हैं मुझे सच्चाई का पता लगा नहीं होगा अमात्ते कभी अरुनिमा की तो कभी युवराज उमवरत को देखे जा रहा था उधर राजमहल में मौजूद बाकी लोग इस जशन का जम कर मज़ा उठा रहे थे अपनी सहली के साथ कब से हाथी और शेर का युद्ध देख रही नैना अब ठक हार कर एक जगह बैठने जा रही थी तब ही रास्ते में वो युवराज से टकराते टकराते बचती है नैना को इस तरह लड़कडाते देख युवराज उमवरत वहीं रुख जाता है उसके सैनिक तुरंथ ही नैना को पकड़ते हैं और उसे युवराज के सामने लाकर खड़ा कर देते हैं तब ही युवराज के साथ चल रही उसकी पतनी हेमा कहती है अरे अरे हराम से महान युद्धा विर्भद्र की बेटी और प्रताब की बहन नैना का तुम लोग ऐसे अपमान न करो वैसे तो इसे युवराज से शादी करने का बहुत शौक है लेकिन मुझे ये नहीं पता था ये उन्हें आकरशित करने के लिए इस तरह यहां तक आप पहुँचेगी हेमा से अचानक इन बातों को सुन नैना हैरानी भरी निगाहों से उसका चहरा देखे जा रही थी हेमा का बोलना अभी खत्म नहीं हुआ था वो आगे कहती है तुम्हारी चचेरी बेहन इना ने पहले ही कहा था तुम मेरे पती के उपर डोरे डाल रही हो आज तुमने ये साबित भी कर दिया अपनी बड़ी बेहन का साथ देने के लिए वहाँ देव वर्मन भी पहुँच चुका था देव के पास नेना की बेजज़ती करने का ये शांदार आउसर था क्योंकि उसे ये मौका उसकी दीदी से मिला था वो कहता है तभी आज ये इतनी तयार होकर आईए बेचारी के पास अच्छे कपड़े नहीं है वर्मन परिवार के भाई बहन की ये बाते नेना के समच से बाहर थी जश्न के बीच में इस तरह की बाते सुनकर नेना शर्म से पानी-पानी हो जा रही थी बैस्ज़ती के इस जाल से कैसे बाहर निकलेगी नेना काली शक्तियों वाली अडूनिमा को लेकर आगे क्या करेगी नैना और कैसे सामने लागी उसकी सच्चाई वदसल सामराज के युवराज ओम वरत के जन दिन के जश्न में हिस्सा ले रही नैना के साथ अभी तक कई घटनाई घट चुकी थी पहले अपने दादा की डांट फिर देव वर्मन से बहस तथा अरूनिमा के भीतर की काली शक्तियां देखने के बाद अब नैना को हेमा सब के सामने जलील किये जा रही थी देव वर्मन की बहन और उम्वरत की पत्नी हिमा अपने भाई की बैजज़ती का परला लेने के लिए सब के सामने नैना को जलिल किये जा रही थी तुम ठीक कह रहे हो भाई इस दो कोड़ी की लड़की की नजर हमेशा से मेरे पती के उपर रही है जब मेरी शादी नहीं हुई थी ना उस बक्त भी ये अपने भाई प्रताप का सहारा लेकर युवराज के पास आने की कोशिश करती थी आज इसका भाई यहाँ पर नहीं है तो ये उनसे टगरा कर उनका ध्यान आकरशित करना चाहती है नैना की अपनी बैस्जती तक तो ठीक थी लेकिन भाई का नाम बीच में आते ही उसके पूरे तन बदन में आग लग जाती है वो चिखते हुए कहती है आप युवराज की पतनी है इसलिए कुछ मत बोलिए मेर प्रेमन में युवराज के लिए कभी भी कुछ नहीं था इस तरह सब के सामने आप मेरी मर्यादा को तार-तार मत कीजिए युवराज उम्वरत की हर जगा काफी इज़त थी नैना वर्मन परिवार के इज़त तो बिलकुल ही नहीं करती थी लेकिन युवराज की पतनी होने तुमारी चचेरी बेन हिनाने मुझसे खुद का है कि तुम युवराज का ध्यान अकरशित करना चाहती हो और उनके साथ शादी करना चाहती हो पानी को सर से उपर जाता देख नैना को अब रहा नहीं जाता है वो हेमा से कहती है वीर भद्र और प्रतिभा की इस बेटी के दिन अब इतने भी खराब नहीं हो गए है कि राज महल में रानी बनने के लिए वो किसी दूसरे के पती से शादी कर ले ये संसकार मेरे खुन में नहीं है अब अगर आप ऐसा सोचती है तो इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ हो सकता है या आपके संसकार हो लेकिन ना तो मेरा संसकार इसकी अनुमती देता है और ना ही मेरा रक्त इस तरह का है समझें आप नैना की ये बाते हेमा का घुस्सा साथवे आस्मान पर पहुंचाने के लिए काफी था वो चीखते हुए कहती है हाँ तुम्हारी इतनी हमत तुम ऐसा बोल भी कैसे सकती हो हेमा को इस तरह घुस्सा देख नैना का मुस्कुराना कम नहीं हो रहा था दरसल वतसल सामराज जी का युवराज ओम वरत पहले सही शादी शुदा था कुसान राज जी के राजमहल में आने जाने की वज़े से उसकी हेमा से जान पहचान बढ़ी और उसकी खुबसूरती पर मोहित होकर उसने हेमा से शादी करने का फैसला किया था यूवराज की पहली पतनी इस शादी के बाद एक साधारन रानी बन कर रह गई थी और अपनी खुबसूरती की बलालत हेमा ने उमवरत को अपने वश में कर लिया वचसल सामराज्य के कई मंतरियों का भी ये मानना था कि वर्मन परिवार ने जान भूचकर यूवराज उमवरत और हेमा के बीच नजदीकियों को बढ़ा है ताकि वे वचसल सामराज्य में अपना प्रभाव बढ़ा सके नैना ने हेमा का सामना सच से करवा दिया था और इससे हेमा काफी भढ़क गई थी ये बहस धीरे धीरे लोगों का ध्यान कीच रही थी पर इस थितियों को बिगड़ता देख यूवराज उमवरत कहता है इस बात का फैसला हम बाद में कर लेंगे जशन का समय खत्म होने वाला है और अरुनिमा किसी भी वक्त लोगों को महल के बाहर बुला सकती है इसलिए अभी हम यहां से बस चलते हैं जिन बातों को अभे तक उमवरत के पीट के बीछे बोला जाता था आज किसी ने पहली बार वही बातें उसके मूपर बोलने की हिम्मत गी थी इन बातों को अब अपने उपर आता देख, ओम वरत बहस को ही खत्म करवा देना चाहता था युवराज के बीच में बोलने के बाद, अब किसी की भी आगे बोलने की हिम्मत नहीं होती है नैना तुरंथ ही वहां से आगे बढ़ जाती है नैना ने पहले देव वर्मन की बेज़्जती की थी और अब उसने हेमा के भी धज्जियां उड़ा दी थी अपनी इस बेज़्जती से हेमा को काफी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी इस नैना की बच्ची को तो मैं छोड़ूँगी नहीं इससे तो मैं बदला लेकर रहूँगी यही सोचते हुए हेमा अपने दाथ पीस रही थी उधर नैना के इस जवाब ने निशा को उसका दिवाना बना दिया था नैना के साथ बैठी वी निशा उससे कहती है वा नैना वा मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था तुम इने इस तरह से जवाब दोगी तुमने तो मेरा दिल खुश कर दिया उस हेमा की शकल तो ऐसी हो गई थी जैसे किसी ने उसके मुँ में खटा नीमू नी चोड़ दिया इतना के निशा हस पढ़ती है निशा की बातों को सुन नैना भी हसने लगती है निशा और नैना की हसी आज रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी तबी महल के उपरी मिनार पर लगा घंटा बचता है इस घंटे की आवाज सुनकर इसका मतलब सभी समच चुके थे और वहां माजूद सभी लोग एक साथ महल से बाहर जाने के लिए निकल जाते है अचानक भीड़ खटा हो जाने की वज़े से नैना और निशा का साथ छूट जाता है तबी नैना के कंधे पर एक युवक हाथ रख देता है नैना इस युवक को नहीं पहचानती थी वो तुरंट थी उसका हाथ जटकती वे बोलती है अरे तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे होगी जो तुमने मेरे कंधे पर हाथ रख दिया नैना की बातों को सुन वो युवक कहता है नैना मैं आरिमान हूँ मैंने राजमहल के एक युवक का रूप धारन किया है इसका नाम विवेक है और ये एक मंत्री का बेटा है आरिमान ने हर बार की तरफ फिर से एक बार नैना को हैरान कर दिया था आरिमान की बातों को सुन नैना उससे कहती है ये तुम क्या कर रहे हो आरिमान अगर तुमने उसका रूप धारन किया है तो वो लड़का कहा गया नैना फिर से दुविधा में थी ये देख आरेमान उसे समझाते वे कहता है नैना उस लड़के की काफी अच्छे हिद्मत हो रही है तुम उसी चिंता मत करो न आरेमान इस वक्त बिलकुल ही नै भेश में नाना के सामने था थोड़ी ही देर में वे लोग बाते करते करते राजमहल के बाहरी हिस्से में पहुँच चुके थे राजमहल के इस हिस्से के बाद थोड़ी धलान थी और फिर जंगलों की शुरुआत हो जाती थी ढलान के साथ ही ये जंगल घने होते चले जाते थे पुसान राज के राजपरिवार समित वहाँ के सभी मंतरी और आम परिवार के भी युवाँ वहां जुटे थे इन सभी युवाँ को अब आगे के निर्देशों का इंतजार था अरुनिमा का इशारा मिलते ही गरुन सेन्नेबल का मुख गुरू जगदीश आगे आता है और कहता है आज से आप सभी के जीवन में एक महतपूरुन बदलाव होने वाला है आज से अगले एक महेने तक आप गरुन सेनेबल द्वारा बनाएगे एक चक्रविव के भीतर रहेंगे गरुन सेनेबल काफी प्रतिष्ठित बल है और इसमें चैनित होने के लिए कई पैमानों पर खरा उतरना होता है गरुन सेनेबल में पहली बार युद्धाओं की सीधी भरती हो रही है इसलिए उनका हर पैमाने पर खरा उतरना जरूरी है इसी को देखते हुए इस चक्रविव का निर्मान किया गया है जगदीश की बातों को सुन वहां खड़े युवा काफी रोमान्चित हो रहे थे उन्हें अब जल्द से जल्द उस चक्रविव के भीतर जाने का इंतजार था जगदीश आगे कहता है ये चक्रविव बस एक स्थान तक सीमित नहीं है आपको इसके भीतर तकरेबन एक महिने तक रहना है और इस दोरान आपको गहरे घने जंगल में भी जाना होगा जगदीश की कही इस एक बात ने कई लोगों के भीतर दर पैदा कर दिया था दरसल कुसान गाज के बुजर्गों का मानना था की इनसान रुपी वो भीडिया इनी घने जंगलों में रहता है जगदीश के घने जंगलों के जिक्र करते ही वहां का महाल काफी तनाव पुर्ण हो जाता है हलाकि बाकी युवाओं के विपरित घने जंगलों में जाने की बात सुन नैना काफी खुश थी अगर मेरा इस भेडिये से सामना हुआ, तो मैं उससे अपनी दुश्मनी के बारे में पूछ लूँगी, उसान राज जी को मैं इस बार भेडिये के आतंक से मुक्त भी करा दूँगी, हाँ, यही सोच नैना की आँखों में काफी चमक थी, उधर सभी प्रतिभाग्यों को इस निर्धारित किये गए शित्र से, अगर आगे गए, तो आपकी जान को खतरा हो सकता है, पहले घने जंगल में जानवरों का खतरा, जिंदा रहने का संगर्श, और फिर इनसान रूप भीडिये से खतरे की बात सोचने के साथ ही, कई युवाओं का हांसला कमजोर पढ़ने लगता है, उन में से एक युवक, जगदीश तो कहता है, ये कैसी परिक्षा है, अगर कोई प्रतिभागी कमजोर हुआ, तो वह वहाँ जिंदा कैसे रह पाएगा, युवक के सवाल को सुन, जगदीश मुस्कुराते वे कहता है, कमजोरों के लिए इस गरुन सैनने बल में कोई जगा नहीं है, खैर, आपकी चिंता को मैं समझ रहा हूँ, इसलिए हमने अभी फैसला किया है कि इस चक्रवियू के भीतर सिर्फ तीसरे श्रेनी या उससे उपर के युद्धा जा सकते हैं, जिन युद्धाओं की श्रेनी इससे कम की है, उन्हें इस चक्रवियू में जाने का माका नहीं मिलेगा, गरुन सैनने बलके गुरुवों तथा उसके संचालकों त्वारा किये गए, इस एक निरने से कुसान राज्य के कई युवा चक्रवियू में जाने के लिए अयोग्ये घोशित हो चुके थे, चक्रवियू के भीतर जाने वाले अधिकतर लोग जगदिश की बातों को सुनने के बाद आयोग्ये लोग पीछे हटने लगते हैं, नैना की मुलाकात अब निशा से हो चुकी थी, और वो नैना के साथ खड़ी थी, उदर विवेक के भेश में आया आरेमान उनसे थोड़ी दूरी पर खड़ा था, तभी नैना की चचेरी ब हमारे परिवार की सदस से नैना कम बुद्धी के वज़े से दूसरे श्रेनी से आगे की युद्धा नहीं बन सकी थी, फिर ये आगे जाने वाले लोगों की पंक्ती में क्या कर रही है, धिना की इन बातों को सुन अब सब की नजरे नैना के उपर थी, क्या नैना को मिलेग चक्रवियू के भीतर जाने में कामिया दी, या उसे बतानी पड़ेगी अपनी सच्छाई, क्या होगा जब घने जंगलों में नैना का इनसान रुपी भेडिये से होगा सामना। इना की बातों को सुनने के बाद सब की नजरे नैना के उपर टिक जाती है, जगदीश भी नैना की तरफ दिखने लगता है। इना के चचेरी बेहन, इसका मतलब ये जरूर विर्भद्र की बेटी और प्रताब की बेहन है। लेकिन विर्भद्र की ओलाद ऐसे कैसे हो सकती है। जिस विर्भद्र के तलवार से शैतान भी कामते थे, उसकी बेटी सिर्फ दूसरे श्रेनी की उद्धा। यही सोचते वे, जगदीश भी नैना की तरफ देखे जा रहा था। इतने लोगों के बीच, इस तरह से अपनी बैजज़ती होते देख नैना को बिलकुल भी अच्छा नहीं लगता है। वो जवाब देने के लिए आगे बढ़ती है, तब ही जगदीश कहता है। दूसरे श्रेनी की युद्धा, क्या ये बात सच है? जगदीश के इस सवाल का नैना कोई जवाब देती, उससे पहले ही देव वर्मन कहता है। जी गुरुजी, सिनापति अमात्ते के परिवार के सदस्य अभी तक सिर्फ दूसरे श्रेनी की युद्धा ही बन पाई है। देव वर्मन और हिना की बातों को सुन रहा। जगदीश हैरानी भरी निगाओं से नैना की और दिखे जा रहा था। नैना को देख उसके मन में कई ख्याल आ रहे थे। वीरबद्र की बेटी ऐसी नहीं हो सकती। इसके भाई ने तो एहनकार पूरवक मुझसे सिक्षा लेने से भी मना कर दिया था। इसके भाई की वज़े से मुझे कितनी शर्मिंद्गी का सामना करना पड़ा था। फिर उसकी बेन इतनी कमजोर कैसे हो सकती है। नैना के भाई प्रताब से जगडीश काफी नफरत करता था। अब नैना के बारे में पता चलने के बाद उसे प्रताब से बदला लेने का एक मौका मिल गया था। अभी तो गरुन सेनने बल के लिए शक्रवियो का निर्मान हो रहा है। लेकिन समय निकाल कर इस नैना की खबर तो लेनी पड़ेगी। यही सूचते हुए जगडीश की नजरे अमात्ते के उपर जाती है। नैना की बैजजती होने के बाद भी उसके चेहरे के उपर दया का कोई भाव नहीं था। अमात्ते के दिल में नैना के लिए नाम मात्तर की भी हमदर दी नहीं थी। उधर इस पूरे घटना के मुख्य बिंदू नैना कबसे बोलना चाहती थी। लेकिन उसे इसका आवसर ही नहीं मिल रहा था। इस बार भी वो जैसे ही बोलने जा रही थी फिर से हिना बीच में बूल पढ़ती है। गुरुजी युवराज देव वर्मन की गवाई और यहां मौजूद बांकी लोगों की चुप्पी ये बताने के लिए काफी है कि मेरी चचेरी बेन इतना बड़ा शरीर लेने के बाद भी अभी तक एक छोटी बच्ची की तरह है। इसलिए मैं आपस तीसरे श्रेनी से कम के युद्धा नहीं जा सकेंगे। लेकिन यहां मौजूद कुछ लोग जूट का भी सहरा ले रहे हैं। ऐसे सभी लोगों को मैं एक बात सपश्ट रूप से बताना चाहूंगा। चक्रविव की रचना भले ही जंगलों के बीच की गई है। लेकिन इ तीसरे श्रेनी से कम के युद्धा जाते हैं तो वो तुरंत ही आग की गोले में बदल जाएंगे। जगदीश इन बातों को नैना की ओर देखते हुए बोल रहा था। जगदीश की बातों को सुन रही नैना। कभी जगदीश को तो कभी खिना की ओर देखे जा रही थी। जगदिश आगे कहता है इस शक्रवियू में जाने के लिए तीसरे श्रेणी का युद्धा होना भी सिर्फ नियूंतम युग गिता है इसके आगे आपके उपर इतनी मुसीबते आने वाली हैं जिनसे पार पाने में चौथे और पांचवे श्रेणी के युद्धा की भी आलत खराब हो जाएगी इसलिए आपको क्या करना है आप इसका फैसला सोच समझ कर करें जगदिश की बातों के खत्म होने के साथ ही इना तुरंट नैना की और देखते वे कहती है मुझे बहुत अपसोस है बेहन लेकिन क्या करोगी बिना मेहनत किये कुछ मिलने वाला भी तो न ही है वैसे मैंने तुम्हारी सच्चाई सब के सामने लाकर तुम्हारी जान ही बचा दी इसके लिए तुम मुझे कभी भी शुक्रिया कह सकती हो By Hina की इन बातों से नैना का जितना दिल नहीं दुखा था उससे जाधा बुरा निशा को लगा था इस हीना को तो आज मैं छो तबी नैना उसका हाथ पकड़ लेती है, बस दोशन मुझे बोलने का मौका दो, इतना कह नैना हिना की ओर देखते वे कहती है, तुम चिंता मत करो हिना, तुम्हें शुक्रिया करने की नौबता है, उससे पहले मैं इस दुनिया को अलविदा कहना पसंद करूँगी, वैसे मै तुम्हें ये बताना चाहूंगी कि काफी मेहनत के बाद, मैं तीसरे चरण की युद्धा बन गई हूँ, इसलिए तुम अब मेरी चिंता करना छोड़ दो, नैना की इस बात को सुन हिना, उसे उपर से नीचे तक देखती जा रही थी, उसे तो इस बात पर यकीन ही नहीं ह हो रहा था, वो चौक्ते वे कहती है, तिसरे चरण की युद्धा, तीन दिन पहले तुमने ही राजदरबार में कहा था, कि तुम दूसरे चरण की युद्धा हो, फिर तुम तीसरे चरण की युद्धा कबसे बन गई? नैना से तीसरे चरण की युद्धा बनने की बात कि इना के साथ मज़ूध आमात और देव वर्मन भी नैoff की बातों को सुन काफी हेराम था उन्हें अब नैन के जवाब का इंतजार था था सब को इस तरह से हैरान होते देख नैना हीना से कहती है नेरे प्यारी और लॉह निए तुम सब घरवालों के प्यार और समर्थन تथा अपनी सालों की मेहनत की बदौलत मैंने तीसरे चरण में कल राती प्रवेश किया है नैना की ये बात उसके घरवालों के होश उडाने के लिए काफी थी उसकी बातों को सुन हिना हैरान होते वे कहती है अच्छा तब तो तुम्हें बढ़ाई मिलनी चाहिए आखिर इतने सालों की असफलताओं के बाद तुमने तीसरे चरण में प्रवेश करी लिया अब अगले दस साल तक और भी मैनत करो हो सकता है तुम शौते श्रेनी की युद्धा भी बन जा हिना अपने दिल पर पत्था रखकर काफी तंज पूरुन तरीके से नैना को बढ़ाई तो दे रही थी लेकिन उसके दिमाग में और भी कुछ चल रहा था ये नैना तीसरे चरण की युद्धा कैसे बन सकती है हो नहो ये जूट बोल रही है अभी चक्रविव में प्रवेश करने के बाद जब यह आग के गोले में बदलेगी ना इससे देखने में मज़ा आ जाएगा यही सोच हिना अंदर ही अंदर काफी खुश हो रही थी उदर अमाट्य के दिमाग में भी नैना की बातों को सुनने के बाद काफी कुछ चल रहा था पहले उस राक्षत से बचकर ये लड़की जिन्दा रह गई और अब ये तीसरे चरण की युद्धा बन गई ओ नहो ये जूट बोल रही है अब सच्चाई का पता तो इसके चक्रवी के बीतर जाने के बाद ही बता चलेगा यही सूचता हुआ अमाट्य नैना की ओर देखी जा रहा था तभी हिना की बातों को सुन रही नैना उसे जवाब देते वे कहती है तुम छिंता मत करो बेहन मैं कब तक चौथे चरण की युद्धा बनूँगी ये तो मुझे नहीं पता लेकिन मैं इतना जरूर जानती हूँ तुम्हारी मृत्यू से पहले मैं चौथे चरण की युद्धा जरूर बन जाऊंगी नैना की इन बातों से हिना का चहरा बिल्कुल सफेद पढ़ने लगा था पहले सब को रोक कर उसने नैना के दूसरे चरण की युद्धा होने की बात बताई लेकिन नैना ने उसके इरादों पर पानी फेर दिया और अब वो हिना की बजज़ती भी कर रही थी नैना की इस तरह से बज़ज़ती होते देख और नैना को उसकी मरने की बात सुन अमाट्य को रहा नहीं जाता है वो तुरंथी बीच में बोलते वे कहता है नैना अपनी जुबान को लगाम दो वरना मैं अभी उसे खीच लूँगा तुम हिना से इस तरह से बात नहीं कर सकती हो अमाट्य को यूँ गुस्सा होते देख नैना कुछ बोलती उससे पहले ही निशा उसे जवाब देते वे कहती है दादा जी नैना के कहने का वो मतलब नहीं था ये कहना चाहती थी कि जब ये चौथे चैरण में जाएगी ये हिना तो ऐसे ही जलजल कर मर जाएगी इतना के निशा हस पढ़ती है निशा की बातों को सुनने के बाद नैना की भी हसी निकल पढ़ती है नैना और निशा की इन बातों से हिना की शर्बिंदगी का कोई ठिकाना नहीं रहता है उधर आमात्य भी घुस्से में लाल हुए जा रहा था वो चिखते हुए कहता है खामोश लड़की आमात्य तुरंथी वहां मौजूद जैराम की ओर देखता है और कहता है मामंत्री क्या आपने अपनी घर की बेटी को यही संसकार दी है ये किस तरह से मुझसे जुबान लड़ा रही है जैराम की जान उसके पोते पोतियों में ही बसती थी वो तुरंथी निशा का पक्ष लेते हुए कहता है संसकार तो मैंने उसे काफी हुचे दिये लेकिन वो किसी की बात नहीं सुन सकती और फिर मैं आपकी तरह तो हूँ नहीं जो जरा से घलती पर अपनी पोती को मौत के मुझसे धाके लड़ा दू जैराम की बातों को सुनने के बाद अमाट्ते को भी काफी शर्मिंदगी महसूस होती है वो आगे कुछ बोलने ही वाला था तभी गरुण सैन्नेबल का मुख्य गुरु जगदीश बीच में बोलते वे कहता है हमारे पास समय की काफी कमी है अगर ये लड़की तीसरे चरण की युद्धा है तो ये आगे जा सकती है जगदीश की बातों को सुन नैना अगली पंक्ती में खड़ी हो जाती है उधर कबसे नैना की और देखरा आरेमान उसकी आँखों में आखे डाल कर मुस्कुरा रहा था क्या होगा जब चक्रविव के भीतर प्रवेश करेगी नैना नैना से बदला लेने के लिए क्या करेंगे जगदीश, अमात्य, देव और हिना हिना और देव को मुतोड जवाब देने के बाद अम नैना चक्रविव के भीतर जाने के लिए खड़ी थी उसके एक बगल में निशा थी तो दूसरे बगल में विवेक का रूप धारण करके आरेमान खड़ा था नैना को अंदर जानी के अनुमती देने के बाद जगदीश और गरुन सेनेबल का वरिष्ट सदस्य राजिंद्र चक्रविव के दरवाजे पर जाता है जगदीश एक बार फिर से सब की उड़ देखते हुए कहता है आपको काफी हैरानी होगी आप भी यही सोच रहे होंगे चक्रविव तो युद्ध में बनता है फिर उसका परिक्षा में क्या काम है तो आप एक बात अच्छी तरह से जान लीजिए यह परिक्षा आपके लिए किसी युद्ध से कम नहीं है अंदर जाने के बाद आपको जंगली जानवरों और अन्य खत्रों से स्वैम को बचाना तो हो गई साथ ही इस परिक्षा के दौरान और भी कई तरह के देट्टे आपके सामने आएंगे इसलिए अंदर जाने के बाद आपको अपनी सुरक्षा सबसे पहले करनी होगी परना किसी भी शन आपकी जान जा सकती है जगदीश की बातें सभी के भीतर जितना डर पैदा कर रही थी उतना ही ज्यादा सभी रोमांचित भी हो रहे थे सब के चहरे पर डर और रोमांच के मिले जुले भाओं को देखते हुए जगदीश कहता है मैं और गरुन सैंडेबल के वरिष्ट गुरू राजिंदर जी इस शक्रवियू का दर्वाजा खोल रहे हैं हम आपकी मदद यहीं तक कर सकते हैं इसके आगे के किसी भी शेत्र में जाने के लिए आपको अपनी शक्तियों का इस्तमाल करना होगा इतना कहने के साथ ही जगदीश और राजिंदर कुछ मंत्रों का आवाहन करते हैं जगदीश और राजिंदर के मंत्र पढ़ने की रफ्तार काफी तेज थी थोड़ी समय में वहाँ एक चमतकार होता है सभी प्रतिभागियों के आँखों के सामने अभी तक सिर्फ हरा भरा जंगल और चक्रव्यू का दर्वाजा ही था लेकिन जगदीश और राजिंदर द्वारा मंत्रों का आवाहन की जाने के बाद अब वो दर्वाजा अगनी की तरह दहक रहा था साथ ही उस पूरे शित्र के चारों तरफ अगनी की ज्वाला जैसी कुछ प्रकाश की किरने चल रही थी और वो जंगल में अलग ही सनरचना का निर्मान कर रही थी इस सनरचना को देख सभी हैरान थे जगदीश और राजिंदर तुरंथी उस दहकते वे दर्वाजे को खुलते हैं और सभी प्रतिभागियों की ओर देखते वे कहते हैं अब आप अपने परिवार वालों को आखरी बार देख लीजी इसके बाद आप अगले एक महा के लिए इस शक्रवियों में प्रवेश कर जाएंगे इस शक्रवियों से निकलने के बाद आपको महा परिक्षा में हिस्सा लेना होगा और फिर गरुन सैनने बल के लिए युद्धाओं का चैन होगा इस शक्रवियू में एक महिने तक रहने की बात सामने आने के बाद नैना और देव एक दूसरे की तरफ देखते हैं नैना की नजरों से नजरे मिलते ही देव तुरंत जगदिश्ते कहता है आचारे अभी तक आपको इस बात की सूचना तो मिली गई होगी एक महिने बाद राजस्तरिय युद्ध कौशल प्रतियुकता भी आयुजित होने वाली है अगर हम एक महिने तक इस शक्रवियू में रहेंगे तो हम उस प्रतियुकता में कैसे हिस्सा लेंगे देव वर्मन की बातों को सुन जगदिश उसकी और देखते हुए कहता है खुसान राज्य के युवराज देव वर्मन ये चक्रवियू जब तक इस राज्य में है थब तक बाहर कोई भी खास कारक्रम या प्रतियुकता आयुजित नहीं हो सकती है इसलिए आप निशिंत होकर अंदर जाईए प्रतियुकता का आयुजन आपके आने के बाद ही किया जाएगा जगदिश की बातों को सुन देव वर्मन नैना की और देखते हुए मुस्कुराने लगता है नैना भी देव वर्मन के साथ मुकाबला करने के लिए काफी उत्सुप थी वो भी देव की मुस्कुराहट का जवाब अपनी मुस्कान से ही देती है देव को उसके सवालों का जवाब देने के बाद जगदिश कहता है आप सब अब अपनी इस जन्व भूमी को प्रणाम कीजी और इस खास शेत्र में प्रवेश कीजी अगले कुछ दिनों तक आपको अपने घरवालों से अपने मित्रों से किसी भी तरह का कोई संपर्क नहीं रहेगा साथ ही आप एक बात का सबसे ज़ादा ध्यान रखिएगा आप लोग अपने लिए निर्धारित किएगे शित्र के भीतर ही रहेंगे अगर कोई इधर उधर जाता है तो उसका सामना कई तरह के डैट्टियों से होगा और उनकी मृत्तियों निश्चित है उस समय आपको बचाने के लिए गरुण सेन्यबल भिवा नहीं आएंगे जगदेश की बातों को सुनने के बाद सभी तयार होते हैं और उसका इशारा मिलते ही सभी एक एक करके चक्रविव के भीतर प्रवेश करने लगते हैं चक्रव्यू के भीतर प्रवेश करते ही नैना समेत सभी लोगों को एक अजीब ओर्जा का एसास होता है यह एसास सबके लिए नया था इस ओर्जा को महसूस करती हुई नैना आर्यमान से कहती है आरिमान, मैं इस चक्रवियू के भीतर उस जानवर का पता लगाने को सोच कर प्रवेश्टों कर गई हूँ, लेकिन मुझे काफी डर लग रहा है एक आम इंसान के रूप में खड़ा आरिमान, नैना की बातों को सुनहस पड़ता है पता नहीं, ब्रह्मियंत्र ने क्या सोच कर तुम्हारे शरीर को चुना था तुम्हें तो भरबात में डर ही लगता है, ये साधारन से दिखने वाले युवा, जिनके पास कोई भी शक्ती नहीं है, वो निर्विक होकर खड़े हैं, और तुम्हें डर लग रहा है आरेमान की बाते नैना का घुस्सा और भी बढ़ाने के लिए काफी थी, वो तुरंथी भड़कते हुए कहती है आरेमान, तुमने मुझे समझ क्या रखा है, मैं डर इसलिए रही हूँ क्योंकि मुझे अपनी शक्तियों को आगे बढ़ाना है और ब्रह्मियंत्र को भी खोजना है न, मैंने दूसरा जन्मी इस प्रतियोकता के लिए नहीं लिया है, मुझे अपना बदला पूरा करना है तो मैं समझ भी आ रहा है, मैं किस दर्द में जी रही हूँ मेरे भाई, मेरी मा की आत्मा मुझे रोज पुकारती है, मेरे सपनों में कभी-कभी मेरे पहले का परिवार आता है तो कभी मुझे यहां की मौत दिखाई देती है, मुझे नीन तक नहीं आती आरिमान नैना की बातों को सुन, आरिमान गंभीर होते वे कहता है मुझे सब समझ में आ रहा है लेकिन अब साथ में तुम्हें भी कुछ समझने की जरूरत है अगर तुम्हें अपना बतला पूरा करना है तो तुम्हारे भीतर धीरज का होना आवश्यक है अभी तुम हडबड़ी में अपने दुश्मानों से भीड़तो जाओगी लेकिन वे काफी ताकतवर है इसलिए सबी सीड़ियों को चड़ कर ग्यान को अरजित करो और अपनी शक्तियों को बढ़ाओ ये शेतर मंतरों से तो बना हुआ है लेकिन तुम यहाँ पर ध्यान में लीन होकर तपस्या करो तुमारी तपस्या से तुम अपनी युद्धा किश्रेनी को आगे बढ़ा सकती हो इससे तुमारा अध्यात में ज्यान और भी जागरित होगा आर्यमान से यूं तो नैना काफी गुस्सा थे लेकिन उसकी बातें नैना को सही लगती है आर्यमान से बाते करने के बाद निशा के साथ नैना आगे बढ़ने लगती है और आर्यमान भी उनके पीछे पीछे चल रहा था नैना से आगे चल रही हिना मुड मुड कर नैना को देखी जा रही थी ये तो अभी तक जिन्दा है इसका मतलब ये सच में तीसरे चरण की युद्धा बन गई है लेकिन ये जमतकार कैसे हो सकता है जो भी हो इस चक्रवियू के भीतर मैं इस नैना की मौत लिख दूंगी हाँ यही सोच दिना मुस्कुराते हुए और तेजी सागे बढ़ने लगती है उदर चक्रवियू के बाहर खड़े सभी लोग अब धीरे धीरे अपने घर की और जा रहते अब अगले एक महिने तक उनके अपने घर के चिरागों से कोई संपर्क नहीं रहने वाला था सब इस बात को लेकर चिंतित तो थे लेकिन गरुन सैनने बल में शामिल होने के उमीद उनकी सभी चिंताओं को दूर कर दे रही थी हालाकि इस भीड में खड़े अमात्ते के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था ये नैना अभी तक जिन्दा कैसे बच गई इसका मतलब इसने सच में तीसरे चारण में प्रवेश कर लिया है उस दिन के बाद से कुछ न कुछ तो जरूर हुआ है उस राक्षस के हमले के बाद नैना मृत्य के अवस्था में बाग में पड़ी थी फिर ये जिन्दा कैसे हो गई और तो और उसका मन्दबुद्धी दिमाग भी अब चाकरित हो गया है कुछ न कुछ तो जरूर हुआ है जिसका पता मुझे नहीं चल रहा है इन्ही खयालों में डूबे अमात्य को अभी इस बात का तो पता ही नहीं था उसकी अपनी पोती तो सच मुझ भगवान को प्यारी हो चुकी है नैना के शरीर में रह रही वो लड़की अमात्य की जिन्दगी को पूरी तरह से बदलने वाली थी एक और अमात्य इन बातों को लेकर पारिशान था तो धर दूसरी ओर जगदीश और राजिंदर किसी और ही चिन्ता में डूबे हुए थे राजमहल के एक छट पर खड़े होकर आस्मान की तरफ देख रहा जगदीश कुछ सोच रहा था जगदीश को इस तरह खयालों में डूबा देख राजिंदर उससे कहता है क्या हुआ जगदीश जी आप इस तरह चिन्ता में क्यों डूबे हैं राजिंदर की बातों से जगदीश का ध्यान पटकता है वो राजिंदर की और देखते वे कहता है अब आप से क्या ही चुपा है राजिंदर जी आप तो सब जानते ही हैं जगदीश की बातों को सुनने के बात राजिंदर मुस्कुराते वे कहता है सब कहा जगदीश जी आप तो गरुण सेनेबल के मुख गुरू है और मैं इस बल का सिर्फ मुख की सदस से अब आप ही देख लिजे गरुण सेनेबल पहली बार यहां भरती करने के लिए क्यों आई है इस बात का पता तो आप कोई है ना मैं तो इस बारे में कुछ जानता भी नहीं राजिंद्र और जगदीश काफी पुराने मित्र थे और फिर राजिंद्र जगदीश का सबसे भरोसेमंद आदमी भी था उसकी बातों को सुनने के बाद जगदीश कहता है उस समय पर इस्थितियां कुछ और थी और साथ ही मेरे पास समय भी नहीं था इसलिए मैं आपको कुछ बता नहीं पाया दरसल वतसल सामराज जी की सीमा में अभी हाल फिलाल में एक तारा देखा गया था इसे लेकर महराज काफी परिशान थे जगदीश की बातों को सुन राजिंदर कहता है हाँ लगातार तिन दिन और तिन दाथ से ये तारा देखी रहा था और इस तारे को लेकर चर्चा करने के लिए महराज ने गरुन सैनने बलके मुक्ष संचालक तथा सेना पती आरुन जी को भी बुलाया था राजिंदर की बातों को सुन जगदीश गंभीर होते वे कहता है हाँ मैं उसी तारे की बात करना हूँ हमारे गरुन सैनने बलके मुक्ष संचालक तथा सेना पती के साथ उस दिन मैं भी राजमहल गया था वहाँ जाने के बाद उन्होंने उस तारे का अध्यान करके जो निशकर्ष निकाला है उसी की वज़े से आज हम गरुन सैनने बलके युद्धाओं की भरती के लिए यहां तक आए हैं जगदीश की बातों को सुन राजिंद्र उसकी और हैरानी भरी निगाहों से देखी जा रहा था क्या है वचसल सामराजी के भीतर दिखने वाले इस तारे का रहस से शक्रविव के भीतर कैसे जिवित रहेगी नैना और क्या उसे अपने ज्ञान के अस्तर को बढ़ाने में मिलेगी कामिया भी गरुन सैनने बलके मुख गुरु जगदीश के साथ उसका वरिष्ट सदस से राजिंद्र महल की छत पर बैठा हुआ था राजिंद्र ने आज जगदीश से गरुन सैनने बल के लिए इस तरह युद्धा के चैन पर सवाल पूछ लिया था और जगदीश उसी सवाल का जवाब दे रहा था जगदीश से तारों की बात सुनकर हैरान राजिंद्र कहता है तारों से गरुन सैनेबल का क्या संबंद है? हम तारों के हिसाब से तो अपना काम नहीं करते हैं राजिंदर की बातों को सुन जगदीश उसे समझाते वे कहता है हम तारों के हिसाब से तो काम नहीं करते हैं लेकिन हम वही करते हैं, जो प्रकृती हमसे करवाना चाहती हैं, आप मानिये या मत मानिये, लेकिन आस्मान में दिख रहे हैं, उस तारे की वज़े से ही, आज हम यहां आए हैं, और गरुन सैन्नेबल के लिए भरती की प्रकृतिया चल रही है। जग्दीश की बातों से राजिंदर को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, वो जग्दीश से कहता है, जग्दीश जी आप पहलिया मत बुझाईए, बताए इस तारे का रहसे क्या है? राजिंदर का सवाल सुन, जग्दीश काफी गंभीर होते हुए कहता है, आप तो गरुन सैन बलके पुराने सदस्य है, आपको तो पता ही है, हम वतसल सामराज्य के समराज से आदेश कम लेते हैं, और खुद से काम ज्यादा करते हैं, वैसे आप भी गरुन सैने बलके सारे राज जानते हैं, इसलिए मुझे उम्मीद है आप इस बात को भी राज ही रखेंगे, जग् अरिवार में लोग एक दुसरे के राज को राजी रखते हैं, राजिंदर की आखों से उसकी वफादारी साफ चलकती है, उसकी बातों को सुन जग्दिश कहता है, उस दिन हम समराज से मिलने तो गए थी, लेकिन गरुन सैनने बलके सिनापती और हम सभी के जैश्ट, अरु बोलते वे कहता है, जो तिश्य गणनाओं के आधार पर संचालक अरुण जी ने जो निशकर्ष निकाला था, वो ये था कि इस सामराज्य में किसी महा बलशाली युद्धा का आगमन हुआ है, उस युद्धा की दाकत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं, उस यु युद्धा इमाले के इस तरफ की भूमी पर बढ़े बदलाव का कारण बनेगा, उस युद्धा के आगमन मातर से यहां कई तरह की शक्तियां जाग उठी हैं, अरुण जी का मानना है, अगर हम उस युद्धा को गरुण सैन्यबल में शामिल कर लेते हैं, तो हमारा सैन्य बल इस दुनिया में सबसे उतकरिष्ट श्रेणी का हो जाएगा, उसके बाद हमें हरापाना असंभव हो जाएगा, जगदीश की बातों को ध्यान से सुन रहा राजिंद्र, उसकी बातों के पूरा होने के बात कहता है, लेकिन कुसानी क्यों, हमने इसी राजिकों आखिर क क्यों चुना? राजिंद्र के इस सवाल को सुन, जगदीश कहता है, उस महान युद्धा का आगमन कहां और कैसे हुआ है, इस बात का पता तो नहीं चल सका था, लेकिन जब संचालक अरुन जी ने अपनी जोतिशिय गननाओं का और भी विस्तरित तरीके सा ध्यान किया, उ इसकी जाच करने के लिए ही हमने चक्रव्यू को यहाँ पर बनाया है, इस चक्रव्यू से हमें उस युद्धा का पता चल सकेगा, और फिर हम उसे गरुन सेन्नेबल में शामिल करेंगे, जगदीश की बातों को सुन, राजिंद्र कहता है, जगदीश चे चक्रव्यू का य अशुस हो रहा है, ऐसा लगता है, हम कुछ तो हैं जिसको देख नहीं पा रहे हैं, राजिंद्र की बातों को सुन, जगदीश उसकी तरफ देखते हुए कहता है, क्या बात है, राजिंद्र जी, आपको कौन से चिंता खाये जा रही है, जगदीश का सवाल सुन, तीसरे अस्तर की युद्धा बनिये, राजिंद्र से इतना सुनते ही, जगदीश के सामने नैना का चहरा आ जाता है, वो राजिंद्र से कहता है, हाँ, वो नैना, शायद नैना नाम था उसका, मुझे तो इस बात पर यकीन ही नहीं हो रहा था, कि वीर भद्र की बेटी और प्रताप की बेहन इतनी कमजोर हो सकती है, वीर भद्र के परिवार के साथ काफी बुरा हुआ, वैसे उस दूसरे तीसरे अस्तर की युद्धा को देखकर, आपको क्यों चिंता हो रही है, जगदीश का ये सवाल सुनते ही, राजिंद्र काफी गंभीर हो जाता है, थोड़ भी यकीन नहीं है कि वो मंद बुद्धी है, सामने से देखने मों कितनी भी साधारन हो लेकिन उसके भीतर कुछ अलग बात है, राजिंद्र अब काफी घुमा फिरा कर बाते कर रहा था, उसकी बातों को सुन जगदीश कहता है, अब आप पहेलिया मत बुझाए ये राजि राजिंद्र कहता है, जगदीश जी शायद आपने उसकी आखों में नहीं देखा था, लेकिन मैंने उस लड़की की आखों की गहराईयों को देखा था, वो लड़की भार से दिखने में चाहे जितनी भी साधारन हो, लेकिन उसका दिमाग काफी ज्यादा मजबूत है, मु जगदीश भी सूच में पढ़ गया था, वो राजिंद्र से कहता है, वीर भार और सभी को नियंतरित करने में उस लड़की पर ज्यादा ध्यान ही नहीं दे पाया, वीर भद्र की बेटी होने की बात सुनने के बाद मेरा ध्यान उसकी और गया तो था, लेकिन उसके तूसर या तीसरे श्रेनी की युद्धा होने की जानकारी मिलने के बाद मुझे उसमें कोई रूची ही नहीं थी, जगदीश ने नैना के कमजोर होने की बात सुनने के बाद उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया था, लेकिन राजिंद्र नैना की सभी गतिविधियों को ध्यान से देखने के बाद मेरे दिमाग की शक्तियां भी प्रवावित होने लगी थी, अगर मेरे साथ ऐसा हो सकता है तो फिर उसके दिमाग की शक्तियों का अंदाजा आप तो लगाई सकते हैं ना, राजिंद्र की बातों को सुन, जगदीश गहरी सोच में डूप चुका था, राजिंद्र की के दिमाग की शक्तियां वास्तबिक में आहाम इंसानों से कहीं स्यादा आदिक हैं इन्ही बातों को सोच रहा जगदीश थोड़ी देर बाद राजिंद्र से कहता है, राजिंद्र जी अगर ये बात सच हुई तो तुम समझ रहे हो, हमारे साथ क्या होने व अगर इस लड़की के दिमाग की ताकत सचमुच इतनी जादा है तो ये हमारे बहुत काम आ सकती है, राजिंद्र की बातों को सुन, जगदीश कहता है, ये लड़की हमारी सबसे बड़ी परिशानियों को चुट्कियों में हल कर सकती है, अगर हमने इस लड़की को अरुनि एक पर्पिशानिमा का जिक्र कर दिया था, उसके नाम का जिक्र होते ही राजिंद्र के चेहरे पर पसीने आने लगता है, वो जगदीश से कहता है इनसानी दिमाग को अपने वश में करके उसकी शक्तियों को हासिल करने से ही अरुनिमा को ताकत मिलती है, गरुन सैनेWar के सं कोई होगा हमें किसी भी हाल में उस लड़की को अरुनिमा तक पहुचाना ही होगा राजंदर की बातों से जगदीश भी सहमत था आप ठीक कह रहे हैं राजंदर जी अरुनिमा हमारे लिए पूजनी है और उसकी उर्जा की पूर्ती के लिए हम कुछ भी करेंगे अगर जरु अरुनिमा ही गरुन सेन्ने बल का भविश्य है वतसल सामराज्य पर आने वाले खत्रों को रोकने के लिए अरुनिमा का थाकतवर होना बहुत जरूरी है और इसके लिए सौ तो सो लोगों की बली भी बड़ी बात नहीं है जगदीश और राजंदर दोनों अरुनिमा की उर अरुनिमा के अधीन कर दिया था एक बार अरुनिमा के पास जाने के बाद इंसान या तो मृत अवस्था में बहार आता था या वो पूरी तरह से पागल हो जाता था अरुनिमा की काली शक्तियां काफी तेजी से बॉल रही थी जगदीश की बातों को सुनने के बाद राज जादा कठिन तो नहीं होना चाहिए राजिंदर की बात को पूरा करते वे जगदीश कहता है सही कहा अपने राजिंदर जी उस लड़की के माता पिता है नहीं और जहां तक मुझे लगता है उसके खांदान में भी उसकी किसी को परवा नहीं है वो मरे या जीए कोई कुछ नहीं बोलने वाला अगर वो अरुनिमा को अपना दिमाग सहमती से दे देती है तो गरुन सैन्निबल उसका ख्याल भी रखेगी जगदीश की बातों को सुन राजिंदर मुस्कुराते वे कहता है वैसे तो किसी को कुछ बोलना नहीं चाहिए लेकिन अगर कोई ऐसी हिम्मत करता भी है तो हमारे पास गरुन सैन्निबल है अब अरुनिमा के रास्ते में जो भी आएगा उसकी मौत तो पक्की है ना राजिंदर की बातों को सुन जगदीश के चेहरे पर भी जब चक्रवीव के अंदर उसका डेव वर्मन से होगा सामना नैना के दिमाग की शक्तियों का अंदाजा लगने के बाद राजिंदर और जगदीश उसे अरुनिमा के लिए इस्तमाल करने का फैसला करते है राजिंदर की बातों को सुनने के बाद जगदिश थोड़ी देर तक कुछ सोचता है और फिर कहता है राजिंद्र जी ये सब तो ठीक है लेकिन हम लोग एक बात भूल रहे हैं बहले ही नैना की उसके परिवार में कोई एहमियत नहीं है किन्तु वो भी एक शाही परिवार की सदस्य है पर आपको तो पता ही होगा शाही परिवार के सदस्यों को हम उसकी खुद की अनुमती या उसके परिवार की अनुमती के बिना इस्तमाल नहीं कर सकते हैं फिर प्रताब भी तो है उसका भाई जिस दिन युद्ध से वापस लटा अपनी बेहन को ना देख वो भी काफी तभाई मुचा सकता है जगदीश की बाते सुनने के बाद राजिंडर थोड़ी देर तक चुप रहता है जगदीश के सारे सवालों का जवाब सोचने के बाद राजिंडर उससे कहता है जगदीश जी हम नैना के सामने गरुन सैने बल में शामिल होकर अपना योगदान देने की बात रखेंगे अकर वो उसमें सैमत हो गई तो ठीक है वरना हम उसके उपर गरुन सैने बल में शामिल ना होकर देश द्रोह करने का आरोप लगा देंगे आप जानते ही हैं, हमारे आरपों को वह जूटा नहीं कहेगा, फिर हम उसकी सहमती से या जबरदस्ती से उसके दिमाग का इस्तमाग कर चकेंगे। राजिंदर की बातों से जगदीश को रास्ता तो मिलिया था, लेकिन उसके दिमाग में एक सवाल अभी भी गूम रहा था, वो राजिंदर से कहता है, ये सब तो ठीक है राजिंदर, लेकिन मुझे प्रताप की चिंता सता रही है, उसने एक बार खुद गरुन सेंडबल में शामिल होने से मना करतीया था, अब अगर अम उसकी बहन को गरुन सेंडबल में बलपूर्वक शामिल करते हैं, और उसका इस्तमाल अरुनिमा के लिए करते हैं, तो प्रताप काफी तभाई मचा सकता है, उसकी ताकत का अंदाजा तो आप लगा ही सकते हैं, जगदीश को प प्रताप को हरा सकती है, साथ ये प्रताप के आने तक अरुनिमा के पास नहना के दिमाग के भी ताकत होगी, और कोई उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, राजंदर की बातों से जगदीश का सारा शक दूर हो जाता है, वो एक गहरी सांस लेते वे कहता है, ठीक है राज नहीं होगी और उसके चक्रवियू से बाहर आने का इंतिजार करना होगा, अगर सही में उसका दिमाग ताकतवर हुआ, तो फिर हमें किसी भी हाल में उसे अरुनिमा तक पहुचाना ही होगा, एक तरफ राजंदर और जगदीश, नैना के दिमाग का इस्तमाल करने के लिए साजिशों का जाल बुन रहे थी, तो उधर इन बातों से अंजान नैना चक्रवियू में प्रवेश के बाद आगे बढ़ रही थी, नैना के कहने पर आरेमान जान बूच कर उससे दूरी बना ली थी, और वो उससे थोड़ा आगे चल रहा था, नैना के साथ चल रही निश उससे कहती है, नैना, मेरी बेहन, मैं तुमसे एक बात पूचू, निशा का ये सवाल सुन, नैना हां में सरही लाती है, नैना का इशारा मिलते ही, निशा उससे कहती है, बेहन, उस लड़के को देख रही हो, वो वहाँ वहाँ, जिसके बात थोड़े लंबे, निशा की बा इसके शरीर में तो इस वक्त आर्यमान का वास है। कहीं से कुछ शक तो नहीं हो गया है। यहीं सोच नैना थोड़ा घबराते वे कहती है। हाँ निशा, बुल क्या हूँ। नैना के इतना बुलते ही निशा उससे आगे कहती है। बेन, वो लड़का तुम्हे कुछ ज़्यादा ही घूता है। लगता है, हमारी नैना बिटिया उसे पसंद आ गई है। एतना के निशा के चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कान आ जाती है। उधर निशा की इन बातों को सुन, नैना को थोड़ी रहात मिलती है। वो कहती है, अरे धक पगली, तुम भी क्या बात करती हो, वो भला मुझे क्यों पसंद करने लगा। निशा के चेहरे की मुस्कुराहट अभी भी कम नहीं हुई थी। वो नैना को और भी छेड़ते वे कहती है, अरे जलवा है हमारी नैना जी का, आजकल लोग इन पर कुछ ज्यादा ही मर मीट रहे हैं। निशा के मजाग को नैना हसकर टालती है, दोनों धीरे धीरे आगे बढ़ रहे थे। तब ही उनकी नजर डेव वर्मन के उपर पड़ती है, अपने चेले चपाटों के साथ बैठा डेव वर्मन खुद को यहाँ पर भी राजा घुशित कर चुका था। तुम से बात से हमेशा मेरे साथ रहोगे, इस जंगली इलाके में तुमारी रक्षा सिर्फ और सिर्फ मैं कर सकता हूँ, अगर हम साथ रहे हैं तब हम यहाँ जिन्दा रह सकते हैं। देव को इस तरह अपने चापलूसों के बीच स्वगुशित राजा बनते देख नैना हस पड़ती है। उसके सामने ही खड़ा देव नैना के इस हसी को देख अंदर तक जल उड़ता है। वो नैना की और देखते वए कहता है। नैना की चचेरी बहन हिना कहती है। तो निशा, अम अभी अपनी जुबान खराब क्यों करें। अधिया मिहां से चलते हैं। एतना के नैना उसका हाथ पकड़कर थोड़ा आगे बढ़ जाती है। थोड़ी दूर चलने के बाद निशा नैना से कहती है। तुमने मुझे रोक क्यों दिया? उस चमल की तो मैं आज खाली उधर देती। निशा को यूँ गुस्सा देख नैना उसे शांत कराती है। शांत मेरी शेरनी शांत। जाद़ गुस्सा नहीं करते हैं। वैसे भी उन बेमतलब की लोगों से बहस करके क्या ही फाइदा है। उन्हें तो कुछ कामदाम है नहीं। लेकिन तुम्हें और मुझे तो है न। नैना की बातों को सुन निशा उससे कहती है। तुम भी क्या बात करती हो। यहां पर हमें कई तरह की परिक्षाएं देनी होगी। इसके अलावा हमें कौन सा काम है। निशा को चक्रवियू के बारे में पूरी जानकारी नहीं थी। उसकी बातों को सुन उससे समझाते हुए नैना कहती है। नहीं बेहन इस जंगल में जिवित रहना ही हमारे लिए परिक्षा है। मेरे इसाब से जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे हमारे उपर मुसीबत बढ़ती जाएगी। हमारे पास 30 दिनों का समय है। लेकिन हम यहां से बाहर निकलने का रास्ता 15 दिनों में पूरा कर सकते हैं। इसलिए मैंने कुछ सोचा है। नैना से शक्रवियू के बारे में सुन रही निशा उससे कहती है। वा बेहन वा तुम इतनी छुपी रुस्तम हो मुझे तो यह पता ही नहीं था। तुम्हारे पास शक्रवियू के बारे में इतनी जानकारी है और तुमने इसे छुपा कर रखा था। बताओ बताओ तुमने क्या सोचा है। निशा के इतना कहते ही नैना के दिमाग में जैसे बिजली कौन जाती है। मुझे तो किसी ने चक्रवी के बारे में इसा कुछ बताया नहीं था, फिर मेरे पास इसकी जानकारी कहा सा लिए, मुझे इस बारे में आरिमान से बात करनी होगी। नेना भी सोच में डूबी हुई थी, तभी निशा उसे कहती है, क्या हुआ नेना, मुझे बताओ तो तुम, क्या करने वाली हो। निशा की आवाद सुनकर नेना अपने गोश में आती है, वो निशा से कहती है, मैं पंदरा दिनों तक ध्यान करने वाली हूँ, इससे मुझे अपनी अध्यात्मी कूर्जा को बढ़ाने में मदद मिलेगी। नैना की बातों को सुन, निशा कहती है, ठीक है नैना, तुम ध्यान करो, मैं भी कहीं रुप कर ध्यान करने की कुशिश करती हूँ। नैना भी इस वक्त अकेले रहना चाहती थी। निशा से ध्यान करने की बात सुनने के बाद, वो से तुरंथ आगे जाने की अनुमती दे देती है। निशा के जाते ही, नैना को अब आर्यमान की तराश थी। वो तुरंथ ही आर्यमान को आवास लगाती है। मुझे पता है आर्यमान, तुम यहीं कहीं हूँ, जल्दी से भार आजाओ नू। नैना की अवास सुनते ही पेड़ों के पीछे चुपा आर्यमान, उसके सामने आ जाता है। आर्यमान ने इस वक्त विवेक के शरीर को अपना घर बनाया था। आर्यमान को सामने देख, निश्रा उससे कहती है, आर्यमान, मुझे एक बात बताओ, मैंने अभी तक चक्रवी के बारे में कभी भी नहीं पढ़ा था। फिर मुझे ऐसा क्यों लग रहा है, मैं इसके बारे में सब कुछ जानती हूँ, क्या ये तुम्हारी वज़े से हुआ है। नैना का सवाल सुन, आर्यमान थोड़ी देर तक कुछ सोचता है, और फिर कहता है, नहीं नैना, इस बारे में मैंने या ब्रह्मियंत्र ने तुम्हें कोई भी जानकारी नहीं दी, ओ नहोग ये ये नैना के अफचेतन दिमाग से आई जानकारी है, नैना ने इन बातों को क नैना को थोड़ी थोड़ी जानकारी तो मिल गए थी, लेकिन उसकी जिग्यासा अभी तक शान्त नहीं हुई थी, खुद से ही सच्चाई का पता लगाने की बात सोचते हुए, वा आर्यमान से कहती है, ठीक है आर्यमान, वैसे मैं आप कोई गुफा देख उसमें तपस्या करने जा रही हूं, मुझे अपनी शक्तियों को जल से जल बढ़ाना है, नैना की बातों को सुन, आर्यमान कहता है, ठीक है नैना, तुम तपस्या में लीन हो जा, मैं तुम्हारी रक्षा के लिए उस गुफा की पहरेदारी करूँ, ठीक है, आर्यमान से इतना सुनते हुए नैना हस पड़ती है, तुम भी क्या बात कर रहो, आर्यमान, तुम मेरी रक्षा वैसे ही करोगे, जैसे तुमने उस वक्त की थी, जब मैं आश्टियों से वो दिब्ध ध्रब बना ली थी, तुमें मेरी चिंता करने की जरुरत नहीं, आर्यमान, मैं अपनी सुरक्षा स्व की एक गुफा मिल जाती है, गुफा में जाने के साथ ही नैना अपने ध्यान के लिए जरुरत के सामान को जमा करने में लग जाती है, इस तपस्या और ध्यान से नैना को क्या होगा फाइदा, नैना को कहां से मिला है, चक्रवियू का पूरा ग्यान, और इसके भीतर वो कैस प्रवेश करने वाले अपने सभी दोस्तों और दुश्मनों से काफी दूर नैना, गुफा के भीतर ध्यान में बैठी वी थी, मंत्रों के लगातार जाप से नैना के चहरे पर एक अलग ही नूर था, उसका चहरा किसी तेजस्वनी के समान चमक रहा था, अपने ध्यान में ही नैना को काफी कुछ महसूस हो रहा था, उसे ऐसा लग रहा था, मानो उसका ध्यात्मिक ज्ञान काफी ज़्यादा बढ़ गया है, लगातार तपस्या में लीन नैना, एक बार फिर से अपने शरीर को और अपनी आत्मा को अलग कर चुकी थी, नैना को ऐस से लगे हो चुकी थी लेकिन नलनी की बातों को सुन नैना की आत्मा कहती थी हाँ मैंने इस बात को काफी गहराई से महसूस किया है महान युद्धा वीरबद्र की बेटी होने के बावजूद मैंने आज तक कोई भी उपलब्दी हासिल नहीं की थी लेकिन इतने ही कम समय में म अबाजने के लिए तुम्हारा शुक्रिया। नैना की बातों को सुन नलिनी उससे कहती है। ये शरीर ही अब मेरा गार है। इसलिए इसके लिए मैं कुछ भी करने के साथ उसके सामने काफी बड़ी चुनातियान पड़ती है। अंतरिक्ष की गहराईयों में घूम रही नैना को लगता है। उसकी और नलिनी की आत्मा एक साथ सामने आ गई है। नैना के शरीर के भीतर इस वक्त नलिनी की आत्मा थी। लेकिन इसी के साथ उसके पास नैना की याददाश्त भी थी। नेना को अपने सामने देख नलनी, उससे कहती है, नेना मैं तो भूली गए थी कि मैं नलनी हूँ, तुम्हारे शरीर को धारन करने के बाद मैंने सिर्फ नेना बनकर ही जीआ और मैं बदले के लिए तयार हूँ, मैं तुम्हारा बदला भी जरूर लोँगी, मैं रुस इनसान को दंड दूंगी जिसने जीवन में कभी भी तुमारे साथ बत्तमिजी की हो मैं उन्हें उनके किय की सजा जरूर दूंगी नैना के उपर हुए जल्मों को याद करने के साथ ही नलिनी सिहर जाती थी नैना का बार बार भटक रहा था लेकिन अपने मन की द्रड़ता से वो उसको बांदे रखती है। तपस्या में डूबी नैना का शरीर अपनी तपस्या को जारी रखता है। और इस दोरान अंतरिक्ष की गहराईयों में उसकी मुलाकत कई लोगों से होती है। काफी कोशिशों के बाद आखिरकार नैना इन सबसे आगे जा पाती है और अब काफी समय से गंभीर ध्यान में लगी हुई थी। ध्यान में मगर नैना के लिए समय मानो एक जगा रुख गया था। नैना को अब अपना अध्यात में ग्यान दिख रहा था। मैं अभी तीसरे श्रेणी की उद्धा हूं लेकिन मेरा अध्यात में ग्यान काफी बढ़ गया है। अपने ध्यान में ही मगर नैना चोथे श्रेणी में प्रवेश के लिए अपने शरीर को मुक्त कर देती है। चोथे श्रेणी में प्रवेश के लिए नैना को अब हट योग करके अपनी इस अध्यात्मिक उर्जा को अपनी शक्ती में बदलना था समय का पईया चलता रहता है और इसी के साथ नैना के तपस्या और भी कठिन होते जा रही थी अपने एक उंगली पर अपने शरीर के पूरे वजन को केंद्रित करके नैना अपनी अध्यात्मिक उर्जा को अपनी शक्ती में बदल रही थी उधर नैना को काफी दिनों से ना देखने की वज़े से देव और हिना समयत उनके साथियों को ये लगने लगा था कि नैना की मृत्ती हो चुकी है अपने साथियों के साथ जंगल में धीरे धीरे आगे बढ़रा देव कहता है हिना मुझे तो लगता है तुमारी बेहन किसी जानवर का शिकार बन गई बेचारी की हड़िया तक नहीं मिल रही है देव की बातों को सुन अपने चेहरे को उसकी तरफ घुमाते वे हिना कहती है देव तुम उसे मेरी बेहन मत को अगर तुम मेरी इस तरह से बेज़ज़ती करोगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा वैसे अगर वो सच में मर गई है तो मेरे लिए इससे ज़्यादा खुशी की बात कुछ होई नहीं सकती है कम से कम अब मेरे परिवार में एक आदमी का खाना तो बचेगा पैसे भी वो किसी काम धाम की नहीं थी सिर्फ खाने में तेज थी मैं तो कब का उसका खाना बंद करके उसे मारना चाहती थी हिना की बातों को सुन देव और उसके साथ ही हस पढ़ते हैं देव और उसके साथ ही एक और जहां नैना को मरा हुआ मान कर खुश हो रहे थे वहीं निशा अपने दो-चार साथियों के साथ नैना को खोचते-खोचते परिशान थी ये नैना पता नहीं कहां चली गई उसने पास सी की तो किसी गुफा में रेकर ध्यान करने की बात कही थी लेकिन मैंने तो इधर की सारी गुफाओं को चान मारी है अब मैं चक्रवियू के अंतिम द्वार पर ही नैना का इंतजार करूँगी यही सोचते वे निशा अब अपने चक्रवियू के सफर को पूरा कर रही थी उधर काफी समय से हटियोग में डूबी नैना को अचानक असीम ताकत का हैसास होता है उसे एक बार फिर से ऐसा लगता है मानो उसके सभी चक्र जाग उठें मेरे सभी चक्र जाग उठें मैं अब अपनी आखों को खुल सकती हूँ अगर मेरे सभी चक्र जाग जाते हैं तो मैं हनन्त श्रेनी की युद्धा बन जाओंगी नैना अभी अपने चक्रों को महसूस ही कर रही थी तब ही अचानक एक काफी तेज रौश्णी चमकती है निशा ने अपने ध्यान के लिए काफी गहरी गुफा को चुना था लेकिन वो रौश्णी इतनी तेज थी कि उससे पुरी गुफा उदय मान हो जाती है रौश्णी के चमकने के साथ ही नैना की आँखे भी खुल जाती है अपनी आँखों को खुलते ही नैना को अपने सामने विवेक के शरीर में खड़ा आरियमान दिखाई देता है विवेक की तरह दिखने के बाद वो कहती है आरिमान, तुम यहाँ क्या कर रहे है, और ये रोशनी कैसे थी, इसकी वज़े से मेरा ध्यान तोट गया, वरना इतना कहने के साथ ही नैना चुप हो जाती है नैना की बातों को सुन, बसीने से तर बतर आरिमान कहता है राशनी का तो मुझे कुछ पता नहीं, लेकिन मैं यहां क्या कर रहा हूँ, इससे तुम पीछे मुड़कर जान सकती हूँ आरेमान की बातों को सुन, नैना पीछे मुड़ती है, तो उसे अपने पीछे जंगली जानवरों के शबों का अमबार लगावा दिखाई देता है यह अमबार देख, नैना कहती है, तो तुमने इन जानवरों से मेरे शरीर की रक्षा की है, वैसे तुमें इसमें ज्यादा कटनाई का सामना तो नहीं करना पड़ा होगा नैना की बातों को सुन आरिमान उसकी तरफ देखते हुए कहता है, इन जानवरों को मैंने विवेक से उसकी ताकत का इस्तमाल करके मरवा है, अगर मैं अपनी असली उर्जा का प्रियोक करता तो गरुन सेन्य बलवालों को इस बात का पता चल जाता कि किसी ने अत्यादिक पूर्जा का इस्तमाल किया है, आरिमान की बातों को सुन नैना उसकी और देखते हुए कहती है, ठीक है, वैसे एक ही दिन में इतने जानवरों ने मेरे उपर हमला कर दिया, नैना की इस बात को सुनते ही आरिमान के चेहरे पर हसी आ जाती है, इस हसी को नैना अच्छी तरी तुम चिंता मत करो इस बार मैं दो दिन नहीं कहने वाला हूं क्योंकि तुम्हें यहां ध्यान करते करते और मुझे तुम्हारी रक्षा करते हुए 15 दिन का समय बीच चुका है आरिमान से 15 दिन सुनते ही नैना के हैरानी का कोई ठिकाना नहीं रहता है 15 दिन? लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? नहीं नहीं मुझे ध्यान में गय हुए 15 दिन नहीं बीच सकते अगर मुझे चौथे चरण की युद्धा बनने में 15 दिन का समय लग गया तो फिर उसे आश्टी का क्या फाइदा? कौशल देश में नलिनी के शरीर में भी मैं एक मैने में चौथे श्रीनी की युद्धा बन गई थी फिर उस फिशेश आश्टी का क्या मतलब है? एक दिन में तीसरे श्रीनी की और 15 दिनों में चौथे श्रीनी की युद्धा बन गी अगर वो आश्टी ना होती तो तुम अभी भी दूसरे श्रीनी की युद्धा ही रहती एक और नैना और आरेमान बहस में उलजे हुए थे तो उधर दूसरी और गुफा के पास से ही गुजर रहे देव वर्मन और उसकी टोली ने भी उस रौश्णी को देखा था उस रौश्णी को देखने के बाद देव वर्मन अपने साथियों को निर्देश देते हुए कहता है उस गुफा में जरूर कोई ने कोई जादूई वस्तू प्रकट हुई है अब हम वहाँ चलते हैं और उस वस्तू को हासिल करते हैं देव वर्मान और उसके साथियों को इस चक्रवियू में आये 20 दिन बीच चुका था एक साथ चल रही उनकी टोली पर अभी तक कोई बड़ा संकट नहीं आया था उधर बहस में उलजीवी नेना की नजरे अचानक जमीन के भीतर से आ रही एक रोशनी पर पड़ती है उस रोशनी को देख नेना आर्यमान से कहती है रुको आर्यमान उस राशनी को देखो जमीन के भीदर से ये राशनी आ रही है लगता है वहाँ पे कुछ चमक रहा है नैना की बातों को सुन आर्यमान तुरंट वहाँ पहुंच जाता है वहाँ पहुंचने के बाद भी आर्यमान खड़ा रहता है लेकिन नैना उस शित्र की मिट्टी को साफ करने लगती है थोड़ी देर की मेहनत के बाद नैना को एक शीशे की तरह दिखने वाला तलवार मिलती है आरिमान ये देखो क्या है नैना तुरंट ही उस तलवार को निकाल कर आरिमान को दिखाती है शीसे से बनी उस तलवार से काफी तेज रोशनी आ रही थी उस तलवार के बारे में नैना तो कुछ नहीं जानती थी लेकिन आर्यमान को काफी बातों का आभास हो चुका था वो नैना की और देखते वे कहता है नैना या ध्यात्मिक तलवार है ये सिर्फ उन यद्धाओं को नसीब होता है जो महान हो और जिनके युद्ध करने की शमता काफी ज्यादा हो आरेमान की बातों को ध्यान से सुन रही नैना उसका चेहरा देख रही थी क्या है इस शीशे की तलवार का रहस्य क्या होगा जब गुफा के बाहर देव वर्मन से नैना का होगा सामना कुसान देश के घने जंगलों के भीतर गरून सैनने बल में भरती के लिए चक्रवियू का निर्मान किया गया था और उसी चक्रवीव के शेत्र में बने एक गुफा में नैना काफी दिनों से तपस्या कर रही थी अपनी युद्धा की श्रेनी को बढ़ाने के लिए नैना पहले अपनी अध्यात्मिक ज्यान को बढ़ा रही थी और उसके बाद उसकी युद्धा की श्रेनी बढ़ रही थी, नैना अब चौथे चरण में प्रवेश कर चुकी थी, लेकिन उसे सबसे ज़ादा हैरानी उस वक्त होती है, जब उसे गुफा में चमकती हुई काँच की तलवार मिलती है, आरिमान से ये जानने के बाद, कि ये तलवार अध्यात्मिक तलवार है, नैना के आश्यरे का कोई ठीकाना नहीं रहता है, अध्यात्मिक तलवार के महत्व को जान रही नैना को ऐसा लगता है, मानो उसके दिल की धालकन है, उसके सीने को चीर कर बाहर आ जाएंगी, खुद को समालती हुई नैना, आरिमान की औ अध्यात्मिक तलवारें फिर ये यहां पर कैसे आई और फिर ये शित्र गरुन सैने बलकि मंतरों के अधीन है उन्हें इस बारे में कैसे पता नहीं चला अध्यात्मिक तलवार बेहदी मुश्किल से मिलने वाला हत्यार था ये तलवारें आम तलवारों की तरह नहीं होती थी बलकि इनकी सनरचना और इनके इस्तमाल का तरीका भी काफी अलग होता था ये तलवारें इनसान के अध्यात्मिक कुणों के अधार पर उसके साथ रहती थी उस तलवार को काफी द्यान से देख रहा हारेमान उसको पूरी तरह से देखने के बाद मुस्कुराते वे कहता है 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 तो ये अध्यात्मिक तलवार लेकिन ये काफी निचली श्रेनी का थियार है ये तलवार जिसकी भी रही होगी उसे इससे अधिक श्रेनी के तलवार मिल गई होगी इसलिए वो इसे यहां छिपाकल चला गया रही बात गरून सैनेबल की तो ये तलवार काफी समय से इस्तवान नहीं हो है इसलिए इसकी शक्तियां इस वक्त जागरित नहीं है शायद इसी वज़े से गरुन सेन बलवाले इसे नहीं देख पायोंगे आरिमान की बातों को सुनने के बाद नैना को उसके कुछ सवालों का जवाब तो मिल गया था लेकिन उसके मन में अभी भी एक शंका थी वो आरिमान से कहती है आरिमान ये तलवार तो लोगों के अध्यात्मिक पूर्जा से जुड़ी हुई होती है फिर ये अभी क्यों जागरित होगी जबकि अभी भी इसके साथ किसी की अध्यात्मिक उर्जा नहीं जुड़ी हुई है नैना काफी ज़ादा दुविदा में थी नैना को यूँ दुविदा में देख आरिमान उसे समझाता है नैना चाथे चरण में जाते वक्त तुम्हारी अध्यात्मिक शक्ती काफी ज़ादा बढ़ गई थी हो सकता है इस तलवार को वापस पुनरजिवित करने के लिए भी उतनी ही अध्यात्मिक उर्जा की ज़दत हो शायद इसलिए ही ये तलवार जागरित हो गई है आर्यमान की बातों को सुन नैना अब चुक खड़ी थी थोड़ी देर तक कुछ सोचने के बाद नैना कहती है मैं इसे धारन करती हूँ इतना कहने के साथ ही नैना उस तलवार को अपने आगे ले आती है और उसी से अपने हाथ में एक चीरा लगाकर उसके उपर अपनी खुन की कुछ बुंदे किरा देती है नैना के खुन की बुंदे उस तलवार पर पड़ते ही उसकी रोशनी तेज होने लगती है थोड़ी ही देर में वो काच्च की तलवार जौला मुखी के देहकते लावे की तरह लाल हो जाती है नैना से थोड़ी दूरी पर खड़ा आरिमान इस पूरे द्रिश को देख रहा था उसकी आँखों के सामने नैना की अध्यात्मिक शक्ती उस तलवार को अपने आगोश में ले रही थी अपनी तलवार के साथ इस मिलन से नैना के हाथ पैर भी काप रहे थे थोड़े समय के बाद नैना अपने होश में आती है उसकी हाथों से वो तलवार अब गायब हो चुकी थी और वो नैना के अध्यात्मिक शक्तियों के साथ मिल गई थी अपनी आखों को खुलने के साथ ही नैना की नजरे वहीं खड़े होकर मुस्कुरा रहे आरिमान पर पड़ती है आरिमान को देखने के बाद नैना उससे कहती है आरिमान देखा तुमने इस अध्यात्मिक तलवार ने मुझे अपना मालिक बना लिया है नैना की बातों को सुन आरिमान मुस्कुराते वे कहता है हाँ नैना मैंने देखा वैसे इस तलवार ने तुम्हें अपना मालिक तो मान लिया है लेकिन इसकी शक्तियां भी काफी कम है खैर कोई बात नहीं अभी तुम इससे काम चलाओ समय के साथ हम तुम्हारे लिए आगे कुछ बहुती जादे अध्यात्मिक शक्तियां वाली तलवार ले आएंगे आरिमान नैना की इस तलवार को कोई महत्व ही नहीं दे रहा था आरिमान की बातों को सुन नैना सोचती है ये तो अध्यात्मिक तलवार को ऐसे समझ रहा है जैसे जंगल में पेड़ों पर फल की तरह उग रही है इसे क्या ही समझ आएगा वैसे मुझे तो इस तलवार से जुड़ने के बाद काफी अच्छा मैसूस हो रहा है ऐसा लगता है मानो इससे मेरे सालों पहले का नाता हो यही सोचते हुए नैना अपने बाएं हाथ को आगे करती है हाथ को आगे कर तलवार को याद करने के साथ ही नैना के हाथों में वो तलवार चली आती है आस्मान में उमरने वाले बादलों की तरह उस तलवार के भीतर भी अध्यात्मिक उर्जा का संचार हो रहा था ये देख नैना आरिमान से कहती है आरिमान ये देखो इस तलवार ने मेरी अध्यात्मिक उर्जा के साथ जुड़ कर काम भी शुरू कर दिया बस इसका उपरी सीरा किसी तरह से नश्ट हो गया है वरना कोई इसे एक पुरानी तलवार नहीं बूल सकता है नैना के हाथ में जगमगाती उस तलवार को देख आरिमान भी हैरान था हाँ नैना, तुमारी अध्यात्मिक शक्तियों के साथ जुड़ने के बाद इस तलवार ने इतनी जल्दी काम शुरू कर दिया है ये बात तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा वैसे तुमारी बढ़ती हुए अध्यात्मिक शक्तियों के साथ इसका शतिग्रस्त हिस्सा खुदी ठीक हो जाएगा इसलिए तुम इसकी चिंता मत करो चौथी श्रेनी की युद्धा बनने के बाद नैना को अब अपना वो काम याद आता है जिसके लिए तो चक्रविव के भीतर आई थी वो तुरंथ ही आरिमान से कहती है आरिमान मैं चौथे चरण की युद्धा तो बन गई लेकिन इसके साथ ही मुझे यहाँ पर और भी एक काम है मैंने सुना है यहाँ के घने जंगलों में एक मनुष्य रूपी भेडिया निवास करता है मुझे उसे भी खुझना है नैना से मनुष्य रूपी भेडिये के बारे में सुन आरिमान चौक चाता है वो नैना से कहता है नैना ये तुम क्या बोल रही हो तुम्हारा इन सब चीजों से जो भी हिसाब है तुम उसे बाद में पूरा करना हमारे पास अभी इसके लिए समय नहीं है साथ ही इस वक्त मैं अपनी पूरी शक्तियों का इस्तेमाल भी नहीं कर सकता हूँ वरना मैं तुरंट गरुन सेंबल के नजर में आ जाऊँगा आरिमान की बातों को सुन नैना उससे कहती है आरिमान तुम इस बारे में मुझे ग्यान मत दो मुझे जो करना है न मैं वही करूँगी नैना के मना करने के बाद भी आरिमान ने तपस्या के समय उसकी जान बचाई थी उसके बाद भी नैना के इस वैबार को देख आरिमान उससे कहता है नैना मेरा काम तुम्हारी जान बचाना और तुम्हें सही सलाह देने का है, मैं अपना काम कर रहा हूँ, वैसे तुमसे मिलने बाहर कोई आया है, तुम जाकर उनसे मिलो, परना वो अंदर आ जाएंगी। आर्यमान की बातों को सुनने के बाद नैना को कुछ समझ नहीं आता है, अलाकि इस वक्त वो आर्यमान से बात नहीं करना चाहती थी, इसलिए चुप चाप बाहर निकल जाती है। इश्टवार पर खड़ा देव गुफा के अंदर देखते हुए कहता है। ये भगवान, इस गुफा में तो रोशनी खुदरास्ता बूल जागी, इतनी अंधेरी गुफा तो आज तक मैंने देखी नहीं है। गुफा के अंदर से नदियों, नालों तथा जानवरों की आर ये आवाजें देव और उसके साथियों को डराने के लिए काफी थी। गुफा के पास से थोड़ा पीछे हटने के बाद, देव अपने साथियों की और देखता हुआ देव, अमन से कहता है, अमन, तुम अभी एक मशाल बनाओ, हम सभी इस गुफा के भीतर जाकर उस जाद अमन, उसके लिए मशाल बनाने चला जाता है, थोड़ी देर में वो दो, तीन बड़ी बड़ी मशाले बना कर लिया आता है, मशालों के आने के बाद, देव एक मशाल को अपने हाथ में लेता है, और कहता है, डरने की कोई बात नहीं है, अब मैं आगे आगे चलूँगा, और तुम से मेरे पीछे-पीछे आना, इतना कै मशाल को हाथ में लिये वे, देव अपना पहला कदम उस गुफा के भीतर जाने के लिए बढ़ा देता है, लेकिन तभी अचानक चमगादणों के बोलने की आवाज आती है, और वे तुरंत ही बाहर निकलने लगते हैं, काद़ों के इस खाफ को देख, देव वर्मन की सांसें काफी तेजी से चलने लगती है, वो तुरंत ही पीछे आते वे कहता है, मैंने, मैंने आज तक जितनी भी गुफाई देखी थी, वे सब इसके आगे बच्चों के समान थी, इतनी बड़ी और खतरना गुफा के बारे म मैं अपने सपने में भी नहीं सोच सकता हूँ, डर के मारे काप रहा देव वर्मन, इतना बोलने के साथ ही वही बैठ जाता है, देव के बैठते ही हिना उसे पानी पिलाने लगती है, देव को पानी पिला रहे हिना की नजरे अचानक उस गुफा के मुख्चे दौार पर ज जाने के साथ ही हिना के हाथ से पानी का बरतन गिर जाता है, और देव पूरा पानी से भीग जाता है, हिना को इस तरह बरताफ करता देख, देव उससे कहता है, तुम यह क्या कर दियो, क्या हुआ तुमें सब बरताफ क्यों कर रही हो, जैसे तुमने किसी भूत को देख लि नैना, तुम ऐसे बरताव क्यों कर रही हो? देव की बातों को सुन इना, अपने हाथ को उठा कर देव को पीछे देखने का इशारा कर दिये. इना को इस तरह इशारा करता देख, अब देव और उसके सारे साथ ही पीछे मुड़ कर देख रहे थे. नैना तुम अभी तक जिन्दा हो तुम इस गुफा से कैसे आ रही हो इतना कै देव वर्मन हैरानी भरी निगाहों से नैना को देखे जा रहा था क्या होगा जब देव वर्मन और नैना का होगा सामना क्या नैना को मिलेगा आधे भेडिया और आधे इंसान के शरीर वाला वो जानवर चक्रविव के भीतर बने जिस गुफा पर आस्मान से राशनी गिरी थी देव बर्मन और उसके साथ ही डर के मारे उसके भीतर जा नहीं पाते हैं तबी नैना को वहां से बाहर निकलता देख उन्हें और भी कुछ समझ नहीं आ रहा था वो सब अब और भी ज़्यादा हैरान थे उधर उस गुफा से बाहर निकलने के बाद नैना की नजर गुफा के बाहर खड़े देव बर्मन इना तथा उसके दोस्तों पर पड़ती हैं इन सभी को एक साथ बाहर बैठे देख नैना भी चुप चाप वहीं रुख जाती है इना के रिखाने के बाद देव की भी नजरें नैना पर पड़ती हैं उसके होश फाक्ता हो जाते हैं वो नैना से कहता है अरे हो मन्द बुद्धी लड़की तुम इस गुफा में क्या कर रही थी और तुम अभी तक जिन्दा कैसे हो हमने तो सोचा तुमें किसी जानवर ने अपना शिकार बना लिया लेकिन अफसोस अभी तक तुम जिन्दा ही हो नैना को जिन्दा देख हीना भी अपना मुह बनाते हुए कहती है अरे इस मन्द बुद्धी के रूप में भगवान नेनजाने कैसा इंसान बनाती है नर्क में भी बोज बढ़ जाने के डर से वो इसे वापस भी निले जा रहे है लगता है इसका गला काटना तुम्हारे ही हाथों से लिखा हुआ है इटना क्या है वो देव की ओर देखते हुए मुस्कुराने लगती है नैना की बातों को सुन देव भी अस्ते हुए कहता है भगवान भी मुझसे मेरा हक नहीं चिनना चाते थे इसलिए उन्होंने इस मंद बुद्धी को अभी तक जिन्दा रखा है इसे तो मैं इतनी दर्दनाक मातूंगा न जिसे पुरा कुसान राजी क्या वतसल साम राजी भी याद रखिया देव वर्मन की इन बातों को सुन इना को काफी ज़ाधा खुशी मिल रही थी उसके चैरे पर जो हशी आ रही थी वह नैना को काफी चुब भी रही थी लेकिन इसके बाद भी वह अभी तक चुब थी तब ही देव वर्मन का दोस्त अमन कहता है देव इसका गला बात में क्यों कातना ये गुफा के अंदर से आ रही है, इसका मतलब इसने जरूर कोई गड़वाल की है, क्या हम इसका गला अभी नहीं काट सकते हैं, बाद में कह देंगे कि चक्रवीर के देप्तियों वाले हिस्से में चली यही थी, अमन की बातों को सुन, देव वर्मन कुछ सोचते वे कहता है तुम ठीक कह रहे हो, अमन, लगता है इस मंद बुद्धी नहीं उन्चमगादलों को भगाया था, इस मंद बुद्धी को तो मैं छोड़ूंगा नहीं, इतना कह देव अपनी पूरी पल्टन के साथ नैना के आगे जाकर खड़ा हो जाता है, इन सब को एक साथ अपनी मैं अभी कोई जगड़ा नहीं करना चाती हूँ, तुम सब की भला इसी में है कि तुम सब यहां से चले जा, देव और उसके साथियों की नजरों में नैना सिर्फ और सिर्फ एक मंद बुद्धी लड़की ही थी, जिस नैना को उसने जिन्दगी भर अपने पैरों की धूल भी नहीं समझी थी, उससे इस तरह की बाते सुनकर देव को हसी आनी लाजमी थी, क्या बोला तुम मैं, मेरी भला इसी में है कि मैं यहां से चले जाओ, तुम शायद भूल गई हो, यह राजमेल नहीं है, जो कोई तुमारी जान बचाने वाला आएगा, वैसे तुम पहले यह बताओ, क्या तुम अंदर उस राशनी से उत्पन कोई जादूई वस्तू को लेने गई थी, देव वर्मन की बातों का जवाब देना नैना जरूरी नहीं समझती है, वो चुपचाप वहीं खड़ी रहती है, नैना की इस चुप़ी को देख, हिना आगे आते हुए कहती है, देव, यह कोई जवाब नहीं दे रही है, इसका मतलब यह जरूर उस जादूई वस्तू को लेने ही गई होगी, इसकी खाल को अभी उधर दो, तब ही यह तुम्हें सच्चा ही बताएगी, वैसे भी लातों के भूत जोते हैं न, वो बातों से नहीं मानते हैं, हिना की बातों को सुन नेना अपनी आखों को बढ़ी कर उसकी तरफ देखने लगती है, नेना को इस तरह घूरते देख, हिना थोड़ा आगे बढ़ते हुए कहती है, घूर क्या रही हो मंद बुद्धी, अब अगर मुझे घुसा आगया न, तो सबसे पहले न, मैं तुम्हारी आ तुम्हें इस दोरान जो करना है न, वो कर लो, नेना की इन बातों को सुन वहां मजूद देव और उसके सभी साथ ही एक बार फिर से हसने लगते हैं, देव वर्मन हसते हुए नेना से कहता है, लगता है मुझे आस तुमारी चमड़ी को उधेड़ना ही पड़ेगा, अमन अपना चाबुक निकालो और इस मंद बुद्धी की चमड़ी को इसकी खाल से अलग कर दो, देव कादिश मिलते ही अमन उसकी तरफ बढ़ने लगता है, नेना के पास जाते ही वो कहता है, देव इस मंद बुद्धी को मैं कितने कोड़े मारू, कहीं तलवार के बरले क्यों न हो जाए, फिर इसके उस मनूस भाई को भी लगेगा, उनके घर में कैसा कलंक पैदा हो गया है, जो कोडों से ही परलोक सिधार जाती है, अपनी बैजज़ती को नेना आज तक सहती आई थी, लेकिन अब ये सब उसके बरदाश्ट के बाहर था, उसकी आखें अमन के हाव भाव को देख रही थी, अमन जैसे ही उसकी तरफ अपना चाबुक चलाता है, नेना अपने हाथों से उसके चाबुक को पकड़ लेती है, अमन अभी नेना को चाबुक पकड़ते हुए देखी रहा था, तब तक नेना उसे इतना जोर का जटका देती है, जिससे अमन स शाती पर एक जोर का लाद मार देती है नैना का ये प्रहार इतना घातक था कि हवा में उड़े रहे अमन को ऐसा लगता है जैसे उसकी आत्मा ने उसका शरीर छोड़ दिया है है मा बचा मुझे नैना के सिर्फ एक प्रहार से अमन देव वर्मन की तरफ जा गिरता है चौथे श्रेणी के युद्धा अमन की ये हालत देख देव वर्मन को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था ने नहीं ये नहीं हो सकता है चौथे श्रेनी का युद्धा अमन इस मन्द बुद्धी से मार कैसे खा सकता है। इस मन्द बुद्धी के वितर इतनी ताकत कहां से आ गई। देव वर्मन अभी इन बातों को सोची रहा था। तब तक नैना चिलाते हुए कहती है। यमराज के पास पहुचा दूँगी, मेरे पिता और भाई का अपमान करने वाले को भी मैं वैसा ही दंड दूँगी। नैना का यूँ गरजना और उसकी इस धंकी से देव वर्मन के बांकी सभी चाटूकारों की भी हालत खराब हो गई थी। अब किसी के पास इतनी हिम्मत न मारकर तुम खुद को बहुत बड़ी युद्धा मत समझो नैना, अभी मैं जिन्दा हूँ और तुमारे मिर्ट्यू का कारण भी मैं ही बनूँगा। देव वर्मन ने नैना को चुनौती तो दे दी थी, लेकिन आमन के उपर उसके प्रहार को देख, देव के भीतर भी मना करना अकलमंदी की बात नहीं है, यही सोचते वे देव वर्मन नैना से कहता है, नैना, अगर तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें जिन्दा छोड़ दूँ, तो तुम्हें जो भी वस्तु मिली है ना, तुम उसे मुझे दे दो, हाँ, देव की बातों को सुन, नैना उसकी और अपने कदम बढ़ाती है, और कहती है, जो भी वस्तु यहां मिली है ना, वो तुम्हारे बाप की तो है नहीं, जो तुम उसे इतने हक के साथ मांग रहे हो, अगर तुम उसके लाइक थे, तो तुम्हें वो खुद जाकर हासिल करना चाहिए था, नैना की बातों को सुन देना पड़े, लेकिन मैं आज तुम्हारी मौट लिक कर रहूंगा, इतना कहने के साथ, देव खुद के पीछे खड़े अपने साथियों की और देखता है, और कहता है, मेरे मित्रो, आज इसने मेरे पिताजी का नाम लेकर, ना सिर्फ मेरा, बल्कि इस पूरे राजजी का भी अपमान किया है, आज इससे हम उस जादोई वस्तु को लेकर ही रहेंगे, मेरे दादाजी कहते हैं, ऐसी वस्तुें किसी खजाने से कमनी होती है, आज वो जो भी वस्तु है, वो जादोई खजाना हम सभी का होगा, अब चाहे उस खजाने के लिए, हमें इसके शरीर के ह जाद टुकड़े ही क्यों न करना पड़े, लेकिन हम आज इससे अपना बदला लेकर रहेंगे, इतना कहने के साथ ही देव अपनी तलवार निकलता है, देव के साथियों को डर तो लग रहा था, लेकिन वो गद्दार नहीं थे, देव की बातों को सुनने के बाद, उनके भीतर भी काफी जोश आ जाता है, और वे सभी भी अपना तलवार निकल कर नैना के खिलाफ युद्ध छड़ेने के लिए खड़े थे, देव वर्मन का ये भाशन और उसके साथियों को इस तरह तलवार निकलते देख, नैना मुस्कुराते वे खहती है, वहा देवा, क्या हांसला भरा है तुमने अपने इन चापलूसों के अंदर, वैसे तो मैं बच्चों के साथ युद्ध नहीं करती हैं, लेकिन अब तुम सब की इतनी इच्छा है तो मैं तुम्हें युद्ध से मना भी तो नहीं कर चकती हूँ न, आ जाओ, सारे के सारे आजाओ, आज तुम युद्ध छेड़ने के लिए तैयार थी नैना और देव किसे न एक दूसरे से युद्ध के लिए तैयार तो खड़ी थी लेकिन उनसे थोड़ी ही दूर परूगी जाड़ियों के बीच से कोई उनके उपर नजर भी रख रहा था लोगों की बात सही थी नैना अब सचमुच बंदबुद्धी नहीं रही है इतना कैवो शक्स नैना के चेहरे को ध्यान से देखे जा रहा था क्या होगा जब चक्रविव के भीतर युद्ध के लिए देव और उसके दोस्तों से अकेले भीड़ेगी नैना कौन है ये शक्स जो चक्रविव के भीतर भी नैना के उपर रख रहा था नजर गुफा के प्रवेश दोआर पर एक और नैना अकेले खड़ी थी तो उधर दूसरी और उसके सामने देव वर्मन अपने दोस्तों के साथ खड़ा था देव वर्मन और उसके सभी दोस्तों ने अपने हथियार को बाहर निकाल लिया था और अब वे नैना को किसी भी हाल में सबक सिखाना चाह रहे थे देव वर्मन और उसके दोस्तों को एक साथ देख नैना के दिमाग में कई तरह के विचार आ रहे थे अब इन गदों को मारने के लिए मैं अध्यात्मिक कलवार को तो निकाल नहीं सक्किए लेकिन इनका सामना करने के लिए मेरे पास और कोई हधियार भी तो नहीं है इसी बात को सोच रही नैना बेहदी गंभीरता के साथ देव और उसके दोस्तों की उर्थ देख रही थी नैना को इस तरह सोच में डूबा देख देव वर्मन उससे कहता है नैना तुम्हारे पास अभी वी वक्त है अगर तुम मुझे वो जादूई खजाना दे दोगी तो मैं तुम्हें प्रतियोगिता तक का वक्त दे दूँगा फरना मैं तुम्हें आज ही मिट्टी में मिला दूँगा देव की बातों को सुन नैना मुस्कुराते वे उसकी तरफ देखती है देव वीर युद्धा भाशन कम देते हैं और युद्ध की तरफ जादा ध्यान देते हैं अगर तुम्हें भी युद्ध करना है तो तुम भाशन कम दो और इस तरफ आप नैना और देव की इन बातो को जाड़ी के पीछे चिपा वो शक्स काफे द्यान से सुनगा था नैना की बातों को सुन वो शक्स सोचता है ये नैना के बारे में तो मैंने जितना सुना था ये तो उससे भी आगे निकल गई है इस तरह से ये युट्टी के लिए इतने लड़कों को ललकार रही है मानो ये उसके आगे कुछ भी नहीं है इस नैना के उपर अब मुझे हमेशा नज़र रखनी होगी पताब की ये बेहन तो लगता है उससे भी एक कदम आगे निकल गई है जाडियों के पीछे से नैना के उपर नज़र रख रहा ये वैक थी कोई और नहीं बलकि खुद वचसल सामराजी का युवराज ओम वरत था ओम वरत और गरून सैन्ने बलकि कुछ सदस्यों के अलाबा पूरे वचसल सामराजी में और किसी के पास भी इस तरह सीधे चक्रवियू के भीतर देखने की अनुमती नहीं थी उसान राजी के महल में बैठा ओम वरत भी एक खास यंतर के सहारे उस चक्रवियू के भीतर नैना के उपर नज़र रख रहा था थोड़ी देर तक नैना के उपर नज़र रखने के बाद ओम वरत खास यंतर को बंद कर देता है और अपनी दिंचर्या में वापस लौटाता है उधर इन सभी बातों से अंजान नैना देव वर्मन को ललकारने के बाद उसकी प्रतिक्रिया का इंतिजार कर रही थी नैना की बातों को सुनने के बाद देव वर्मन उसकी और देखते वे कहता है नैना अब तुम्हारा बचना मुश्किल है अपनी मौत की इस घड़ी को तुम हमेशा याद रखोगी नैना से इतना कहने के बाद देव वर्मन अपने साथियों की ओर देखता है आकरमन तूट पड़ो इसके उपर देव वर्मन का आदेश मिलते ही उसके 10 से 12 साथी एक साथ नैना के उपर तूट पड़ते है नैना ने जान बूच कर अभी तक अपनी तलवार नहीं निकाली थी इन लड़कों को आगे बढ़ता देखने के बाद नैना सोचती है इनके सामने अपनी आत्मा और शक्ती से जुड़ीवी तलवार निकाल कर मैं उसकी बैस्जती नहीं कर सकती इस शक्रवीव के भीतर आने के बाद मुझे इतनी तो शक्ती मिली है मैं हाथ से ही इन में से पुछ को तो निक्टा दूगी यही सोचते हुए नैना देव के साथियों का अपने पास आने का इंतजार करती है अपने हाथ में तलवार को पकड़े उन साथियों को एक साथ आगे भेज देव काफी खुश था यह एक से तो लड़ सकती है लेकिन एक साथ इतनों से कैसे लड़ेगी इसके पास तो अतियार भी नहीं है देव अपने मन में यही सोच कर खुश हो रहा था लेकिन उसके साथियों के साथ अगले ही शन जो होता है उसकी उमीद देव को भी नहीं थी नहीं नहीं यह नहीं हो सकता यह नैना इतनी ताकतवर नहीं हो सकती देव के साथ ही नैना की तरफ गए तो उसके उपर हमला करने के लिए थे लेकिन चीते की फूर्ती दिखाते हुए नैना ने उनके उपर पहले ही वार कर दिया था नैना का ये वार सब के उपर भारी था उसने सिर्फ अपने हाथों के इस्तमाल से देव के सभी साथियों को जमीन पर पठक दिया था उसने सिर्फ उन लड़कों को छुआ भार था लेकिन बस इतने ही वार से वो जमीन पर चित होकर लिट गए थे नैना की फूर्ती देख सभी हैरान थे उधर नैना को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था ये सब हो कैसे गया आखिर मेरे अंदर इतनी ताकत कहां सा आगी ये ताकत तो ऐसी थी जिसकी मुझे उम्मीद ही नहीं थी देव वर्मन के आदमियों को चुटकी बजा कर चित करने वाली नैना अभी दिव आउश्दी के पूरे प्रयोग से वाकिफ नहीं थी नैना के इस पूरे कारनामे को दूर खड़ा होकर देख रहा आरेमान मनी मन मुस्कुरा रहा था बिना दिव आउश्दी के अगले श्रेनी की युद्धा बनने पर सिर्फ तुम्हारे युद्ध काशल का विकास होताने ना लेकिन इस दिव्य द्रव की वज़े से तुम्हारा शरीर हर तरह से विक्सित हो रहा है शक्रवियू के शेत्र में पहले से मौजुद दिव्य उर्जा की वज़े से तुम्हारी शक्तियां और भी कही गुना बढ़ गई है इस शक्रवियो के शेत्र में तुम ताकतवर हो ही साथ ही इससे बाहर निकलने के बाद भी तुम्हारी ताकत काफी ज़्यादा बनी रहेगी तुम अब सिर्फ हत्यारों का ही नहीं बलकि उसके बगार भी युद्ध करने में माहिर बन चुकी है इस दिव्य आश्टी ने तुम्हारे शरीर की सभी शक्तियों को कई गुना बढ़ा दिया है तुमने इस दिव्य आश्टी पर सवाल तो उठाया था लेकिन तुम्हें अब उसका जवाब मिल जाएगा यही सोचता वार यमान मुस्कुराते वे नैना को देखे जा रहा था उधर अपनी शक्तियों से अचम्भित नैना को अभी भी कुछ समझ नहीं आ रहा था वो हैरान तो थी लेकिन उसकी नजर अब देव वर्मन के उपर थी अपने साथियों को इस तरह गिरते देख देव वर्मन अभी तक हैरान था हैरान देव वर्मन की ओर देखते हुए नैना उससे कहती है देव वर्मन तुमने आज तक मुझे किसी भी कीमत का नहीं समझा है तुमने मेरा तो मेरा, साथ में मेरे भाई और फिता का भी मजाक उड़ा है न, सिर्फ तुमारी वज़ा से मैं मौत के मूध तक जाकर वापस लटी हूँ, तुमारी हर उस करतूत का मैं आज हिसाब करूँगी, तुमने मुझे इतने सालों तक जो परेशान किया है न, उसका बदला में आज जरूर लोगी, इतना कह नैना बिजली की फूर्ती से देव वर्मन के उपर तूट पड़ती है, नैना को इस तरह अपनी तरफ आता देख, देव वर्मन उससे बचने की काफी कुशिश करता है, लेकिन वो नैना के पंजे से दूर नहीं जा पाता है, अगल अग बबुला नैना देव के उपर अभी तक कई मुक्के जड़ चुकी थी, वैसे तो देव वर्मन चौथे श्रिनी का युद्धा था, लेकिन आज नैना की गती के आगे वो थोड़ी देर भी ठिक नहीं पाता है, नैना के घुसों की रफतार अब देव वर्मन की जान ल अग रहा था, मानो नैना सब को चित कर देगी, नैना को इस तरह देखने के उमीद देव को भी नहीं थी, यह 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 नैना की शक्तियां कुछ ज़्यादा बढ़ गी यह, अब मुझे, मुझे कुछ करना होगा, दादा जी मुझे मार्द कीजिएगा, लेकिन मेरे पास अपने गले में पहने वे माला को तोड़ता है, और उसमें फसी हुई शीशी को निकाल लेता है, शीशी को निकालने के साथ ही देव उसको खोलता है, और कुछ मंत्रों का जाप करते हुए उसमें भरे हुए जल को वहां छिड़कने लगता है, देव के द्वारा उस जल को तो कभी उस धुए को दिख रहे थे। थोड़ी ही देर में वो धुआ पतला होते होते एक गोलाकार अकार ले ले लेता है। नैना अभी भी काफी ध्यान से उस धुए से बने गोले को देख रही थी। कुछी शणों के बाद उस गोले की आकरिती से देव वर्मन का दादा सिंग वर्मन बहार निकलता है। कि एक शिशी लाने में मुझे पूरे राज जिके कई सालों की आमदनी को कुर्वान करनी पड़ती है। फिर ऐसी क्या आप दान पड़ी जो तुमने इसका इसका इस्तमाल करके मुझे यहां बुलाया है। इन बातों को कहते हुए सिंग वर्मन की आँखें लाल हो रही थी। अपने दादा को इस तरह घुसे में देख वर्मन कहता है। मुझे माफ कीजिएगा दादा जी लेकिन मेरी जान इस वक्तरे में है। देव की बातों को सुन सिंग वर्मन उससे कहता है। क्या हुआ देव वर्मन तुम्हारी जान को किस से खत्रा हो गया अपने दादा का ये सवाल सुनते ही देव वर्मन नैना की तरफ इशारा करते हुए कहता है दादा जी ये ये लड़की ये लड़की मेरे जान की दुश्मन बन चुकी है आप मुझे बचा लीजिए नहीं तो मेरा पूता नैना जेसी लड़की से कैसे डर सकता है इतना सोच सिंग वर्मन देव की तरफ देख देव evident कहता है देव ये तुम कैसी बखबास कर रहे हो ये मन्द बुद्धी कैसे तुमारी जान ले सकती है नैना से देव की डरने की बात सुन सिंग वर्मन काफी हैरान था वो कभी नैना को तो कभी देव वर्मन को देखे जा रहा था क्या होगा जब सिंग वर्मन को चलेगा सच्चाई का पता सिंग वर्मन के साथ भी क्या युद्ध करेगी नैना वचसल सामराज का युवराज क्यों रख रहा है नैना पर निज़र नैना के साथ भीड़े रहे देव वर्मन ने ऐसा सपने में भी नहीं सोचा था कि उसे अपनी जान बचाने के लिए किसी की मदद लेनी पड़ी नैना को अपने उपर भारी पढ़ते और उसके अंदर के जुनून को देख देव वर्मन अपने दादा के दुआरा दिये गए एक तक्नीक का इस्तमाल करके सिंग वर्मन को चक्रवियू के भीतर बुला लेता है चक्रवियू के भीतर सिंग वर्मन को देख नैना जितनी हैरान थी नैना से देव के जान को खतरा होने की बात सुन, सिंग वर्मन भी उतना ही अहरान था देव की बातों को सुन रहा सिंग वर्मन तुरंट उसके उपर चीखते हुए कहता है अरे ये सब तुम कैसी बक्वास बाते कर रहे हो दिव वर्मन ये मंद बुद्धी कैसे तुम्हें परेशान कर सकती है तुमने इतने कीमटी द्रव क्यों इस मंद बुद्धी से बचने के लिए बर्बाद कर दिया मुझे तो यकीन ही नहीं होता है कि तुम तुम मेरे पोते हो होश में आओ दिव बर्मन होश में आओ तुम कुसान के होने वाले राजा हो तुम अगर ऐसे मन्द बुग्दियों से डरने लगे तो तुम राज कैसे चलाओगे नैना को कुसान राज्य में सभी एक बोच से जादा कुछ नहीं समझते थे आज तक किसी को भी उसके अंदर एक भी गुण नहीं दिखाता अचानक नैना के इतने ताकतवर हो जाने की बात सुनने के बाद सबका हैरान होना लाजमी था उधर अपने दादा की बातों को सुन देव वर्मन उसे दुबारा समझाते हुए कहता है दादा जी आप मेरी बात को समझे न आप जैसा सोच रहे हैं वैसा बिलकुल भी नहीं है इस नैना ने आज तक हमें सिर्फ बेपकुब बनाया है आज तक ये सिर्फ कमजोर और मन्दबुद्धी होने का नाटक करती आई है देव की बातों को सुन सिंग वर्मन हैरान था वो देव से कहता है देव ये सब तुम क्या बूल रहे हो तुमें कुछ समझ भी आ रहा है एक मन्दबुद्धी लड़की जो कल तक दूसरे श्रेणी की युद्धा थी जिसे महल के नौकर के बेटे भी मार पीट कर रुला सकते थे उससे मेरा पोता यूव राज देव वर्मन डर रहा है राज में जब सब को इसका पता चलेगा तुम्हारी इज़त फिर कौन करेगा देव बर्मन इस मन्दधी से डरने वालों की इज़त राज में कौन करेगा है देव के दौरा काफी समझाय जाने के बाद भी सिंग वर्मन उसकी बात को मानने के लिए तयार नहीं था अपने दादा की इन बातों को सुन देव एक बार फिर से उसे समझाते हुए कहता है दादा जी दादा जी आप सबसे पहले इसे मन बुद्धी कहना बंद कीजिए वरना ये आपके उपर भी हमला कर देगी दादा जी बिना जान पर संकटा है मैं आपको कैसे बुला सकता हूँ आप यहाँ पर मवजूद मेरे ये सभी सातियों से पूछ लिजिए आज सभी ने इस नैना को युद्ध करते हुए देखा है अगर दादा जी आप भी इसे एक बार युद्ध करते हुए देख लेंगे न तो आपके भी आश्यर की कोई सीमा नहीं रहेगी जिस नैना को महस अपनी रक्षा के लिए आवास उठाने पर राज महल के भीतर पीट पीट कर आदमरा कर दिया गया था उसके बारे में ऐसी बाते सुन, सिंग वर्मन को बिलकुल भी यकिन नहीं हो रहता वो देव से कहता है देव, ऐसा कैसे हो सकता है ये कम अकल और मंदबुद्धी को इतनी जल्दी ताकत कैसे मिल सकती है अभी तो ये तीसरे श्रेनी की युद्धा भी नहीं मनी है फिर ये तुम्हारे उपर कैसे भारी बढ़ सकती है सिंग वर्मन के इन बातों को सुन देव उसकी तरफ देखते हुए कहता है दादा जी मुझे तो लगता है ये लड़की हमेशा से ताकतवर रही होगी इसने आज तक हमसे जूट बोलकर अपनी ताकत को चिपाया होगा ये एक दिन अचानक हमारी बेज़ज़ती करके हमारी जान लेना चाहती होगी तबी इसने अपनी वास्तविक शक्तियों को अभी तक हमसे चुपा कर रखा है ये नैना ना बहुत ही खतरना के दादा जी आप इसे जल से जल ठिकाने लगाएए देव की बातों पर सिंग वर्मन को अभी भी यकिन नहीं हो रहा था वो हैरानी भरी निगाहों से नैना को घूरे जा रहा था उधर दादा और पोते को इस तरह बातचीत में उल्जा देख नैना उनसे कहती है तुमने चक्रवियू के बीच में इस तरह अपने दादा जी को कैसे बुला लिया युद्ध तो यहां तुमारे और हमारे भी चो रहा था ना नैना के आत्म विश्वास को सिंग वर्मन एक बार पहले भी राज दरवार में देख चुका था लेकिन इस बार नैना का आत्म विश्वास और उसके बोलने का तरीका काफी ज्यादा बदला हुआ था नैना की बातों को सुनने के बाद सिंग वर्मन उसकी ओर देखते वे कहता है मैं यहां का राजा हूँ और कहीं भी आ जा सकता हूँ मेरे पोती की जान खतरे में थी इसलिए इसने मुझे यहां बुला है मुझे इस बात का शक है कि अचानक तुमने अपनी शक्तियों को वढ़ाने के लिए घाले जादू का इस्तमाल किया है सिंग वर्मन की इन बातों को सुन नैना की जो हसी निकलती है फिर वो खुद को बहुत मेहनत से रोक पाती है वो सिंग वर्मन की ओर देखते वे कहती है यह सब आप क्या बकवास कर रहे है माराज मैंने किसी भी तरह के काला या लाल या फिर पीले जादू का इस्तमाल नहीं किया है आपका पोता सिर्फ कमजोरों पर जुल्म ढ़ाता है आज इसका एक असली युद्धा से सामना हो गया तो इसके फ्राणी संकट में आगे नैना की बातू को सुन सिंग वर्मन कहता है तुछ लड़की तुम मुझे मेरे पोते के बारे में मत बताओ तुमने काले जादू का प्रेयोक करके इस राजजी के कई नियम को तोड़ा है काले जादू के लिए इस राजजी में मौत की सजा का प्रावधान है तुमने काला जादू का इस्तमाल करके अपनी मौत को अपने पास बुला लिया है अब तुम बहुत जादा खतरनाक हो चुकी हो, इसलिए मैं तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ सकता। इतना कहने के साथ ही सिंग वर्मन अपनी मयान से अपनी तलवार को निकाल लेता है। सिंग वर्मन की चमचमाती तलवार इस दुनिया की सबसे मजबुत हात्वों को जौला मुकी के भीतर तपा कर बनाई गए थी। उसकी तलवार में नैना अपना चेहरा बिलकुल साफ साफ देख सकती थी। शिंग वर्मन के तलवार को देख, नैना अपने अध्यात्मिक तलवार को निकालने का मन मनाती है. अपने हाथों को आगे कर वो उसे याद करती है, लेकिन उसकी तलवार सामने नहीं आती है. अरे यार, लगता है मेरी तलवार खुद की मरम्मत करने में वैस्त है, अब मुझे किसी और तलवार को उठानी होगी इतना सोचने के साथ ही, नैना जल्डी से जुक कर पास में ही पड़ी एक तलवार को उठा लेती है नैना के तलवार उठाने उठाने तक सिंग वर्मन भी उसके पास पहुँच जाता है नैना के पास पहुचने के साथ ही सिंग वर्मन उसके उपर अपने तलवार से पहला प्रहार कर देता है सिंग वर्मन के सामने खड़ी नैना अपने दोनों हाथों से अपनी तलवार को उपर उठाते वे खुद का बचाव करती है सिंग वर्मन का ये प्रहार काफी शक्तिशाली था और उससे नैना बाल-बाल बचती है सिंग वर्मन के तलवार के प्रहार से बचने के क्रम में नैना की तलवार भी दो टुकडों में बढ़ जाती है सिंग वर्मन के शक्तियों का अंदाजा अभी तक नैना को अच्छे तरीके से नहीं था वो एक काफी ज़्यादा उच्च श्रेणी का युद्धा था साथी तरह तरह के युद्धों में हिस्सा लेने की वज़े से उसके पास काफी ज़्यादा अनुवब भी था सिंग वर्मन के इस प्रहार को दूर खड़ा आर्यमान भी शांती से देख रहा था अपनी वर्तमान शक्तियों के साथ नैना कभी भी सिंग वर्मन को नहीं हरा सकती है नैना की मदद अब मुझे करनी ही होगी यही सोचता हुआ आर्यमान तुरंत ही अद्रिश होता है और नैना के पास जाकर कहता है नैना मैं आरिमान तुम अपनी वर्तमान शक्तियों के साथ इस सिंग वर्मन का मुकाबला नहीं कर सकती हो मुझे अब तुमारी मदद करनी ही होगी नैना के उपर एक प्रहार कर उसकी तलवार तोड़ने के बाद सिंग वर्मन अपने पोते की और देख उसे कुछ सिखा रहा था इसी दोरान वहाँ पर आये आरिमान की बातों को सुन नैना कहती है नहीं आरिमान तुमने अगर अभी मेरी मदद की तो गरुन सैनिबल वालों को तुमारी पूर जाता था तुम्हारी यह उपस्तिती के बारे में पता चल सकता है नैना की बातों को सुन आरिमान कहता है अगर तुमने मेरी मदद नहीं ली तो तुम इस सिंग वर्मन से कभी भी जीत नहीं पाओगी इसलिए तुम जल्द फैसला करो क्या करना है तुमें आरिमान की बातों को सुन नैना तुरंत ही उसे जवाब देते वे कहती है मेरे पास एक उपाई है आरिमान अभी तुम्हारा सामने नहीं आना ज़रूरी है अगर तुम सामने आए तो सारे समी करन गड़बड हो सकते है इसलिए तुम यहां से जाओ वरना सिंग वर्मन को तुम्हारी उपस्तिती के बारे में पता चल जाएगा नैना की बातों को सुनने के साथ ही आरिमान वहां से तुरंत निकल जाता है आरिमान के जाने के बाद नैना सिंग वर्मन की और देखते वे कहती है तुम मुझ पर काला जादू का जूटा आरोप लगा कर मुझे मारना चाहते हो सिंग वर्मन लेकिन ये सही नहीं है सही तो ये भी नहीं है कि एक दादा अपने पोते के लिए युद्ध करने आए तुम युद्ध के कई नियम को तोड रहे हो इसलिए मैं तुम से बाद में युद्ध करूँगी अभी मैं जा रही हूँ इतना कहने के साथ ही नैना तुरंत अपनी उर्जा और शक्तियों का इस्तमाल करके वहां से निकल जाती है नैना को युद जाते देख सिंग वर्मन भी तुरंत अपनी तलवार को रखता है और नैना के पीछे लग जाता है पहले दिव ध्रव गोपीने और चक्रूईू के भीतर अध्यात्मिक शक्तियों की वज़ा से नैना काफी तेज रफ़तार में वहां से निकल रही थी नैना को इस तरह तेज रफ़तार में जाता देख सिंग वर्मन कहता है रुक जाओ लड़की, तुमारी रफ़तार तेज है तो मेरी रफ़तार प्रकाश की तरह है तुम मुझसे ज़्यादा देर तक बचनी सकती हो सिंग वर्मन की बातें जल्द ही सही साबित होती है वो बेहद ही जल्द नैना के बरावर में आ जाता है सिंग वर्मन को अपने इतने पास आता देख नैना अपनी सारी उर्जा को भागनी में लगा देती है नैना तेश तो थी लेकिन सिंग वर्मन का अनुवव और उसके पास मौजूद शक्तियां नैना से कहीं ज़्यादा ताकतवर थी थोड़ी देर में नैना एक उचे पहाल की चोटी पर पहुँच चुकी थी उसके एक तरफ अब सिंग वर्मन खड़ा था तो दूसरी और गहरी घाटी थी नैना को घिरा देख सिंग वर्मन कहता है अब तुम कहां जाओगी आखिर उट आही गया न पहाल के नीचे सिंग वर्मन की बातों को सुन दही नैना कभी उसकी और तो कभी घाटी की और नीचे देख रही थी समय के मजधार में एक बार फिर से फसी नैना अब लेगी कौन सा फैसला सिंग वर्मन से बचेगी नैना की जान या उसकी एक जिंदगी फिर से होगी कुर्बान चक्रवियू के भीतर नैना का युद्ध देव वर्मन से हो रहा था लेकिन देव ने वहाँ पर अपने दादा को बुला कर पूरी बाजी पलट दी थी नैना का पीछा करते करते सिंग वर्मन उसके पास पहुँच चुका था और अब नैना फिर से एक बार मजधार में फसी थी नैना के एक और गहरी खाई थी तो उसके दूसरे तरफ सिंग वर्मन उसकी मात बन कर खड़ा था ऐसी परिस्थिती में फसने के बाद नैना को कुछ समझ नहीं आ रहा था अगर मैं सिंग वर्मन से इस्थिती में लड़ी तो मेरा जीतना तो समभब नहीं है ना तो मेरे पास वैसे अस्तर है और ना ही मेरी शक्तियां भी सिंग वर्मन के बराबर है। दूसरी तरफ यह अनंद खाई हैं, यहां से नीचे जाने का भी कोई रास्ता नहीं है। पहाड़ी के किनारे पर खड़ी ना कभी अपने नीचे की गैरी खाई को देख रही थी, तो कभी उसकी नजरे सिंग वर्मन को देख रही थी। ना को इस तरह दुविधा में फसा देख सिंग वर्मन, उसकी तरफ देखते हुए कहता है। अमात्तिकी पोती हो तुम, हमने तो कभी नहीं सोचा था, कि तुम ऐसी निकलोगी, लेकिन आखिर तुम भी अपने खानदान के उपर चली ही गई, तुम्हारा बाप तु मारा ही गया, जुद्द पर गए तुम्हारे भाई का भी कुछ पता नहीं है, वो जिन्दा है या मर इसकी भी खबर सालों से नहीं आई है, और अब तुम भी मात के मुँ में जाने वाली हो, तुम्हारे परिवार का सोच कर मुझे बहुत दुक हो रहा है, लेकिन अफसूस मैं तुम्हारे उपर धया नहीं कर सकता, अगर तुम जिन्दा रही, तो आगे भी मेरे परिवार से भीड़ती रोगी, इसलिए तुम्हारी मात तो आज पक्की है, हाहा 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 हा, सिंग वर्मन की बातों को सुन रही नैना, उस पहाडी से नीची देखने की कोशिश कर रही थी, अलाकि काफी कोशिश के बाद भी बादलों से भरी हुई उस घाटी में नैना को कुछ नैना उस तरफ मत देखो उस खाई से नीचे गिरने वालों का मृत शरीर भी आज तक नहीं मिला है अगर तुम मेरे हाथों मरी तो कम से कम तुम्हारे घरवालों को तुम्हारी अस्थियां तो नसीब होगी चलो अब मैं ज्यादा देर तक यहां नहीं रुख सकता मेरे सामने और मुझसे युद्ध करो परिस्थितियों के जाल में फसी नैना को अभी भी कुछ समझ नहीं आ रहा था वो खुद को शांत करते हुए कुछ सोचने की कोशिश कर रहे थी नेरे सामने अब कोई रास्ता नहीं सिंग वर्मन से युद्ध तो मैं अभी जीत नहीं पाऊंग और कहती है कहानी अभी खत्म नहीं हुई है महराज तुमारी हर नाइंसाफी का हिसाब मैं करके रहूंगी इतना कहने के साथ ही नैना तुरंत उस घाटी में छलांग लगा देती है बादलों को चीरती हुई नीचे जा रही नैना चाहकर भी अपनी आँखों को खोल नहीं पारी थी बादलों के बीच से गुजरती हुई नैना को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो ठंड के मारे बीच रास्ते में जम जाएगी उधर दूसरी और पहाडी के किनारे पर खड़ा सिंग वर्मन नैना को उस पहाडी से छलांग लगाते दिख हैरान था अगर इसे मरना ह नहीं था तो मेरे हाथों से मरती यहां से गिरने के बाद उसकी मौत तो पक्की है लेकिन अफसोस नीचे जाकर उसके मिट शरीर को अब मैं देख नहीं पाऊंगा पहाडी के किनारे पर खड़ा सिंग वर्मन अभी इन बातों को सोची रहा था तब ही वहां उसका पोता डे जाता जी वह तुछ ललकी कहा गई उसने मुझे बहुत परेशान किया है उसके मरे हुए शरीर को मैं खुद भी देखना चाहता हूँ तब ही मुझे शांती मिलेगी देव वर्मन को इस तरह घुसे में देख सिंग वर्मन उसकी और देखता है शांत देव अपने घुसे का सुन उसका सर शर्म से जुख जाता है अपने पोते को इस तरह सब के सामने शर्मिंदा होते देख सिंग वर्मन उससे कहता है देव मैं ये सब तुम्हें शर्मिंदा करने के लिए नहीं कह रहा हूँ उस लड़की की शक्तियां यहाँ पर कुछ ज्यादा ही बढ़ गई थी क्योंकि मेरे हिसाब से उसने कुछ काली शक्तियों को जमा किया था इसलिए तुम्हें शर्मिंदा होने की जरुवत नहीं है सिंग वर्मन इस बात को अच्छी तरह से जानता था कि नैना के पास कोई भी काली शक्ति नहीं है लेकिन अपने पोते की सब के सामने इज़द बचाने के लिए उसे जूट का सहरा लिना पड़ता है सिंग वर्मन की बातों को देव और उसके साथ ही धान से सुन रहे थे तब ही इना आगे आते हुए कहती है महराज लेकिन वो नैना है कहां? आपने उसके मृत शरीड का क्या किया? हिना ने जो सवाल सिंग वर्मन से किया था वो अभी वहां पर मौजूद सभी लोगों के दिमाग में चल रहा था इना की बातों को सुन सिंग वर्मन उसकी तरफ देखते हुए कहता है इना तुम उसकी चचेरी बेहन हो तुमें सारी सच्चाई पता होनी चाहिए उस दरपोक लड़की को जब मैंने युद्दे के लिए ललका रहा तो डर के मारे उसकी हालत खराब होगी अपनी मौत को सामने देखकर उसने इस पहाड़ी से चलांग लगा दी मेरे हिसाब से अभी तक तो वो भगवान को प्यारी हो गई होगी सिंग वर्मन की बातों को सुन हिना पहाड़ी के किनारे पद जाती है वो नीचे देखने की कोशिश तो कर रही थे लेकिन उसे अब सिर्फ बादल ही बादल दिखाई दे रहे थे वो सिंग वर्मन की और देखते वे कहती है आपका बहुत बहुत शुक्रिया महराज इस लड़की की वज़े से मेरा पुरा खानदान परेशान था अब ये बस सही में मर जाए ये लड़की धिट भी तो उतनी है न हिना नैना को बिलकुल भी जिन्दा नहीं देखना चाहती थी हिना का गुस्सा देख रहा देव भी आगे आता है और नीचे खाई में जाकते हुए कहता है हाँ अब तुम लोग चिंता मत करो इस खाई से नीचे जाने के बाद पक्षी लोग भी अपने जीने की उम्मीद छोड़ देते हैं फिर वो नैना क्या चीज है यहां से उसका वापस आना पूरी तरह से असंबव है इन बातों को कहते हुए देव के चेहरे पर उसकी खुशी साफ छलक रही थी देव और हिना के साथ वहां खड़े उसके बाकी साथी भी काफी खुश थे देव आगे आता है और अपने दादा की और देखते वे कहता है दादा जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया अगर आप आज नहीं होते तो शायद नैना और उसकी काली शक्तियां मुझे जिन्दा नहीं छोड़ती अपने पोते की बातों को सुन सिंग वर्मन उसके पास जाता है और कहता है कोई बात नहीं है बेटा ये तो मेरा फर्स था वैसे अब तुम सब को बहार क्या कहना है ये तुम जानते हो ना अपने दादा के इशारों को देव अच्छी तरह से समझ रहा था वो कहता है दादा जी नैना के मरने का हम कोई न कोई बहाना तो बनाई देंगे लेकिन सबसे जरूरी बात ये है कि किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि आप यहाँ पे आये थी अपने पोते की बातों को सुन सिंग वर्मन उसकी और देखते वे कहता है राजनीती के दाओं पेच अब तुम भी समझने लगे हो बिटा तुम्हें जादा कुछ नहीं करना है बस तुम भार जाकर कह देना नैना चक्रवियू में भटक कर दूसरे हिस्से में चली गई थी जहां पर चक्रवियू के भीतर मौझूद जानवरों ने उसे अपना शिकार बना लिए अपने दादा की बातों को सुन देव कहता है ठीक है दादा जी मैं आपकी बातों को समझ गया यहां मौझूद सभी लोग यही जवाब देंगे अपने पोते को सारी बाते समझाने के बात सिंग वर्मन कहता है देव अब मेरा यहां से जाने का समय हो गया है चक्रवियू में और ही कुछ दिन बचे हैं अब तुम लोग इससे निकलने का रास्ता खोजो और बहार की तरफ आगे बढ़ो तुमें तैस समय पर भारी निकलना होगा सिंग वर्मन की बातों को सुन देव कहता है ठीक है दादाजी मैं आपकी बातों को समझ गया देव को सारी बाते समझाने के बात सिंग वर्मन तुरंथ ही अपने गले से माला निकालता है और उसमें लगी हुई शिशी को खोल कर उसमें से जल जमीन पर छड़कता है थोड़ी देर में एक बार फिर से धुए का गुबार बन चुका था और तुरंथ ही सिंग वर्मन उसी रास्ते से बाहर चला जाता है सिंग वर्मन के जाने के बाद देव अपने साथियों से कहता है तुम सभी अब सारी बातों को समझ चुके हो न अब हम आगे बढ़ते हैं और चक्रवी उसे बहार निकलने का रास्ता खुशते हैं देव से आदेश मिलने के बाद उसके सभी साथी एक एक करके वहां से आगे बढ़ने लगते हैं एक और देव और उसके साथी नैना को मरा वो मान कर आगे बढ़ चुके थे लेकिन उधर दूसरी तरफ पहाड़ी से नीचे गिर रही नैना बादलों से आगे बढ़ते ही वहाँ पर बहरे नदी को साफ साफ देख रही थी नैना की नजरों के सामने पानी तो बह रहा था लेकिन उसके सामने एक बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी थी अगर मैं इतनी रफतार से पानी पर गिरी मैं तो घाल हो सकती है यही सोच नैना खबरा रही थी लेकिन तब ही उसे महसूस होता है जैसे किसी ने उसे अपनी बाहों में जकड़ लिया है एरान परिशान नैना जब उपर देखती है तो यह आरेमान था आरेमान को देख नैना को खुशी भी हो रही थी और घुसा भी आ रहा था लेकिन हवा के प्रभाव की वज़े से वो कुछ बोलने ही पाती है नैना को जकड़े आरेमान थोड़े ही देर में नैना को लेकर सही सलामत पानी के किनारे उतर जाता है नीचे उतरने के साथ ही नैना खुद को आरेमान से चुड़ाती है और उससे काफी घुसे में कहती है तुमने मेरे मना करने के बाद भी अपनी शक्तियां शक्रवीव के भीतर क्यों दिखाई नैना की बातों को सुन रहा आरिमान चुप चाप खड़ा था शक्रवीव के भीतर आरिमान द्वारा शक्तियां दिखाने के बाद अब क्या होगा आगे? क्या होगा जब मौत के मूँ से दूसरी बार निकली नैना आएगी सब के सामने? चक्रवियों के भीतर सब की नजर में आने से बचने के लिए आरेमान अपनी शक्तियों का प्रयोग नहीं कर रहा था लेकिन नैना के पहाड से गहरी गाटी भी कुदने के बाद आरेमान उसे बचाने के लिए चला आता है आरेमान ने नैना को बचा तो लिया था लेकिन नीचे बह रही नदी के किनारे पहुँचते ही नैना आरेमान के उपर भड़क उठती है बोलो आर्यमान, तुमने मेरे मना करने के बाद भी अभी अपनी शक्तियों का इस्तमाल क्यों किया? मैं जब तुमसे बोलती हूँ, तब तो तुम मेरी मदद करते नहीं हो, फिर इस वक्त तुमने ऐसा क्यों किया? हाँ? अब अगर तुम सबकी नजर में आगे होगे, तो मैं क्या करूँगी? नैना की बातों को सुन रहा आर्यमान, अभी भी विवेक के शरीर में ही था. नैना को यूँ गुस्सा होता देख, आर्यमान कहता है, नैना, मेरी पहली प्राथमिक्ता तुम्हारी जान बचानी थी, इसलिए मैं तुम्हें बचाने चला आया, वैसे तुमने क्या सोचकर इतनी उची घाटी से चलांग लगा दिया? तुम्हारे दिमाग में चल क्या रहा था? आर्यमान की पहली प्रात्मिक्ता नैना को बचाना था और वही काम आर्यमान कर रहा था लेकिन उसके इस काम से नैना काफी नरास थी वो आर्यमान के उपर चिखते हुए कह दिये आर्यमान तुम भी मुझे बेवकुप मत समझो उस पहार से चलांग लगाने से पहले मैंने बादलो के नीचे बहती वी नदी का अंदाजा लगा लिया था इस नदी के बहने की आवाज मुझे उपर तक सुनाई दे रही थी और इसलिए मैंने वहाँ से चलांग लगा दी तो तुम तुम अपनी बेपकुफी की वज़े से सब के सामने आगे हो अब तुम ही मुझे बताओ गरुन सेनिबल वाले क्या करेंगे अब नैना इस वक्त काफी गंभीर और घुसे के साथ आर्यमान से बाते कर रहे थी लेकिन नैना का हुस्सा और भी तेजी से उस वक्त बढ़ जाता है जब वो आर्यमान को मुस्कुराते वे देखती है आर्यमान तो तुम मुस्कुरा रहे हो मेरे उपर इतनी बड़ी मुसीबत आगी और तुम तुम हो की मुस्कुरा रहे हो इतने बेशर्म कैसे हो सकते हो आरिमान नैना की इन बातों को सुन अभी तक मुस्कुरा रहा आरिमान अपनी हसी को रोकनी की कोशिश करता है कुछ नैना बस तुम जब इतना घुस्सा करती हो न तो मुझे तो बहुत ज्यादा प्यारी लगती हो तुम्हारे इस मासुम से चेहरे के उपर घुस्से से भर यांखी आहाँ मज़ा ही आ जाता है इस गंभीर परिस्थिती के बीच नैना को आरिमान से इन बातों को सुनने की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी वो अपना सर धीरे से उसक्योर घुमाते हुए कहती है आरिमान क्या तुम सच में ये सब बोल रहे हो नहीं नहीं तुम मुझे बताओ क्या ये सब सच है क्या सच में तुम्हें अभी मजाक सूज रहा है नैना के चेहरे पर अब गुस्से की जगह चिंता के भाव थे और इस तरह चिंता करते देख आरिमान कहता है नैना तुम इतनी चिंता मत करो न मैंने अपनी कुछ शक्तियों का इस्तमाल किया है इसके बारे में किसी को भी कुछ नहीं पता चलेगा आरिमान की बातों को सुन नैना चौकते हुए कहती है ये तुम क्या कह रहो आर्यमान आखिर ऐसा क्या हुआ जो गरुन सैनेबल वाले तुम्हारे बारे में नहीं जान पाएंगे मुझे जल्दी पूरी बात बताओ अब कब से चिंता और डर में डूबी नैना अब जल्द से जल्द सच्छा ही जानना चाहते थी उसकी बातों को सुन आर्यमान कहता है जब तुमने उस पहाड़ से चलांग लगा ही नहीं मैं वहीं पर था तुम्हारे नीचे की ओर जाते ही मुझे ऐसा महसूस हुआ कि यहाँ पर कोई और भी खास शक्ती है उस शक्ती का प्रवाव ऐसा है जिससे चक्रवीव की उर्जा और उसके मंत्र यहाँ पर काम नहीं कर रहे है यह शेत्र चक्रवीव के भीतर होते हुए भी उस चक्रवीव से अलग है आर्यमान की बातों को सुन नैना की हैरानी और भी बढ़ती जा रही थी वो आर्यमान से कहती है लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है आर्यमान तुम्हें अचानक से यह एसास कैसे हुआ नैना के प्रशनों को सुन रहा आर्यमान उसे जवाब देते हुए कहता है मुझे सिर्फ इसी बात का ऐसास नहीं हुआ है नैना मैं जब से यहां आया हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि यहां पर कोई बहुत टाकतवर उर्जा तो जरूर है और वो उर्जा खतरनाक भी साबित हो सकती है ऐसा लगता है जैसे यह सब ब्रह्मियंत्र का इशारा है ब्रह्मियंत्र कुछ इशारा कर रहा है इतना कहते कहते आर्यमान भी काफी गंभीर हो चुका था आर्यमान को गंभीर होते देख नैना कहती है लेकिन आर्यमान ब्रह्मियंत्र तो हमारे पास नहीं है फिर वो ऐसा इशारा कैसे कर सकता है? क्या ये संभव है? नैना की बातों को सुन आरिमान उसकी उर जाता है और कहता है ब्रह्मियंत्र के साथ कुछ भी संभव है वो इस वक्त जहां भी है उसने वहीं से इशारा किया है अब तुम बस उसे जल से जल ढून निकालो आरिमान की बातों को सुन नैना कहती है आरिमान मैं कोशिश तो कर रही हूँ न मैं जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अपनी उर्जा को बढ़ा रही हूँ लेकिन मुझे ब्रह्मियंत्र का कोई पता ही नहीं मिल रहा है मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं उसे कैसे ढूंडू नैना की बातों को सुन आरेमान उसे समझाता है नैना तुम ब्रह्मियंत्र को अपने भीतर खुजने का प्रयास करो उस ब्रह्मियंत्र ने तुमें चुना है और तुमसे जुड़ चुका है अगर तुम उसे अपने भीतर ढूंडोगी तो वो भी तुम्हें कोई रास्ता जरूर दिखाएगा आरेमान की बातों को नैना चुपचाप सुन रही थी तबी आरेमान आगे बोलते वे कहता है नैना वैसे मुझे एक बात का और पता चला है इस शक्रिव्यू की परिक्षा में तुम इस वक्त आई थी उसे गरून सैनेबल में किसी ने नहीं बनाए इस शक्रिव्यू के अस्थापना के मंत्र और इसको स्थापित करने के विदे किसी और ने खोजी है आरेमान से ये जानकारी मिलने के बाद नैना आश्यरे भरी निगाहों से उसकी और देखते हुए कहती है आरेमान ये ये तुम क्या बूल रहे हो इस शक्रिव्यू का इस्तमाल तो गरून सैनेबल बाले कर रहे है न और इसके जरी यो दाओं की भरती भी हो रही है फिर इसे और कौन बना सकता है नैना के मन में आरेमान के इस बात को सुनने के बाद हजार तरह के सवाल उमड़ रहते है नैना के सवालों को सुन आरेमान कहता है नैना मुझे अभी इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है मुझे अभी तक बस इतना पता चला है कि हिमाले की पहाड़ियों को पार करने के बाद जब तुम उसके दूसरी तरफ जाओगी तो तुमें कई सारे राज्य और देश मिलेंगे उसी तरफ के किसी महान परम युद्धा ने इस चक्रवियू की रचना की थी उस परम युद्धा के बारे में अभी मेरे पास कोई जानकारी तो नहीं है उसका चहरा मैं देख नहीं पा रहा हूँ लेकिन मुझे लगता है वो कोई बहुती महान युद्धारा होगा चक्रवियू की उत्पत्ती और उसके यहां तक आने के रहसे ने नैना का दिमाग खराब करकर रख दिया था वो आर्यमान की और देखते वे कहती है आर्यमान ये सब है क्या मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है आखिर यहां पर बने इस चक्रवियू की रचना ही माले की दूसरी तरफ का कोई शक्स वो कैसे कर सकता है नैना को जबाब देते देते आर्यमान को एक बार फिर से खतरे का भास होने लगता है वो कहता है मुझे इस बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है नैना वैसे सबसे जरूरी बात ही है कि तुम्हारा पुराना घर भी ये माले के उन पहाड़ियों के उस पहारी है आठ से दस अजार फीट की उची ये पहाड़ी पृत्वी को दो हिस्सों में बाट देती है आर्यमान की इस बात को सुनने के बाद नैना को ऐसा लग रहा था मानो उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई हो वो आर्यमान से कहती है आर्यमान ये तुम क्या बोल रहे हो उतनी उची पहाड़ीयों को पार करके आखिर कोई उस तरब कैसे जा सकता है या फिर कोई इस तरब कैसे आ सकता है क्या ये संबव है नैना की बढ़ती हुई बेचैनी को देख आरेमान तुरंत ही उसे शांत करता है नैना मुझे अभी इस बारे में कोई स्पष्ट जानकारी नहीं मिल पा रही है मुझे ना तो उसका स्पष्ट चहरा दिख रहा और नहीं उससे जुड़ी कोई अन्य जानकारी मिल रही है मेरी शक्तियां भी अभी तक पूरी तरह से मुझे नहीं मिल लिए उनके एक बार वापस आ जाने के बाद शायद मैं सारी जानकारी देख सकूँ इतना क्या है आरेमान शुप हो जाता है आरेमान से कोई स्पष्ट जानकारी ना मिलते देख नैना बेचैनी में इधर उधर गूमने लगती है उस दुनिया का कोई आदमी इधर आकर इतने महत पोरुन चक्रवियू की रचना करता है और मुझे अब उससे जुड़ी कोई जानकारी भी नहीं मिल दी पर मुझसे ब्रह्मियंतर भी बिछड़ा है मुझे उसको भी खुजना होगा मेरे साथ ये सब सही नहीं हो रहा है मुझे चल्दी कुछ करना होगा इधर उधर घूंकर इन बातों को सोच रही नैना की नजर अचनक नदी के उदगम स्थल पर पढ़ती है ये नदी निकल कहां से रही है इसका उदगम स्थल तो यही गुफा है उस गुफा के उपर नजर पढ़ने के साथ ही नैना मानों उसकी तरफ हीची चली जा रही थी वो तुरंथ ही आरिमान से कहती है आरिमान चलो हम उस गुफा के भीतर चल रहे है मुझे पता नहीं वो गुफा क्यों अपनी और खीच रही है नैना की बातों को सुन आरिमान उसकी तरफ हैरानी भरी निगाहों से देखता है नैना, मुझे उस गुफा को देखकर कुछ अच्छा महसूस नहीं हो रहा है हम अभी वहाँ नहीं जाते हैं, मेरी शक्तियां भी इतनी ज्यादा नहीं है जो मैं किसी मुसीबत में तुम्हें बचा सकू प्रम्यंतर के बिना मुझे पहले सी कम शक्तियां पराप्त हुई थी अब उससे दूर रहने के बाद मेरी ताकत और भी कम होती जा रही है इसलिए वहाँ जाना सहीं नहीं होगा आरिमान की बातों को सुन, नैना उससे कहती है नहीं आरिमान, मैं वहाँ जा रही हूँ मुझे वहाँ जाना ही है, तुम अभी विवेक के शरीर में हो तुम यहाँ से जाओ, वरना लोग उसे खूजने लगेंगे मैं अकेले वहाँ जाओंगी नैना अच्छानक गुफा में जाने के लिए काफी ज्यादा आकरमक हो गई थी उसके इस बैवार को देख, आरिमान को भी कुछ समझ नहीं आता है क्या नैना को अकेले उस गुफा के भीतर जाने देगा आरिमान क्या होगा जब नैना जाएगी उस गुफा के भीतर क्या उसे मिल जाएगा उसके सारे सवालों के जवाब या वो मुल लेगी कोई नई मुसीबत झालों के भीतर जाएगी नहीं आता है क्या जाएगी नहीं लाएगी नहीं जाएगी तया झालों के लाएगी कोईपा के भीतर जाएगी झाल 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 को झाल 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 झाल